Hello everyone and once again welcome to digital marketing course by WsCube Tech, myself Umar Tazkeer. Guys, इस पर्टिकुलर मॉड्यूल में जो कि है हमारा मॉड्यूल नंबर 4, इसमें हम लोग बात करेंगे social media optimization के बारे में, समझेंगे social media optimization क्या होती है और किस तरीके से हम social media optimization करते हैं अलग-अलग social media platforms के लिए, अलग-अलग सोशल मीडिया अकाउंट्स के लिए, यानी कि फेसबुक के लिए, क्योंकि सोशल मीडिया की अगर हम बात करें तो फेसबुक है, ट्विटर है, Instagram है, लिंक्डइन है, राइट। तो किस तरीके से फेस-, फेसबुक के लिए हम social media optimization करते हैं, किस तरीके से हम लिंक्डइन के लिए social media optimization करते हैं, किस तरीके से हम, अ, Instagram के लिए क्या हमारे स्टेप्स होते हैं जब हम Instagram के लिए social media optimization करते हैं, तो इन सारी चीज़ों को हम लोग समझेंगे। बट उससे पहले एक बार ये चीज़ फिर से हम लोग क्लियर कर लें कि social media optimization का मतलब क्या होता है और इससे हमें क्या फ़ायदा होने वाला है, किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो से बिल्कुल प्रैक्टिकली मूव करेंगे, एक एक चीज़ को समझेंगे किस तरीके से social media optimization करते हैं, यानी कि बिल्कुल बेसिक से social media optimization के लिए किस चीज़ की, गाइस आप खुद सोचिए इस बात को कि social media optimization के लिए सबसे पहले आपको किस चीज़ की जरूरत पड़ेगी, सोशल मीडिया प्रेजेंस की। यानी कि अगर फेसबुक के ऊपर आपकी एक प्रोफाइल है तो उस प्रोफाइल के साथ आपका कोई एक पेज जरूर होना चाहिए। यानी एक चीज़ मैं अगर आपको यहीं पर समझाने की कोशिश करूं तो गाइस Facebook प्रोफाइल एक अलग चीज़ होती है और Facebook page एक अलग चीज़ होता है। जब कभी भी आप किसी बिजनेस को, किसी ऑर्गेनाइजेशन को सोशल मीडिया के ऊपर या फेसबुक के ऊपर स्पेसिफिकली रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो आपको Facebook page की जरूरत पड़ती है, राइट। Facebook page जो आप लोग फेसबुक के ऊपर अकाउंट बनाते हो उसको हम बोलते हैं Facebook profile. Facebook profile, Facebook कहता है कि जो Facebook प्रोफाइल है वो इंडिविजुअल के लिए होती है, यानी कि एक इंडिविजुअल पर्सन की Facebook प्रोफाइल होती है। वहीं पर अगर हम बिजनेस की बात करें, कम्युनिटी की बात करें, ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, राइट, तो उनके क्या होते हैं, उनकी फेसबुक प्रोफाइल नहीं होती गाइस, उनके फेसबुक पेजेस होते हैं। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो कभी भी अगर आप किसी बिजनेस का रिप्रेजेंटेशन करें, बिजनेस का, सेलिब्रिटी का, किसी भी चीज, ऑर्गेनाइजेशन का, किसी एनजीओ का, ठीक है, इन सारी चीजों का अगर आप रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं फेसबुक के ऊपर, उनको दिखा रहे हैं, उनका प्रेजेंस बना रहे हैं फेसबुक के ऊपर, तो आपको Facebook page की जरूरत पड़ेगी, ना कि प्रोफाइल की। बात क्लियर हो गई, पेज होना चाहिए उस एंटिटी का। तो चलिए फिर से बात करते हैं कि आखिर social media optimization क्या होता है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो, डेफिनेशन आपको दिख रही है। ये सोशल मीडिया की जो हमारी स्ट्रेटजी उसके लिए बहुत जरूरी है। यहाँ पर हम लोग देखते हैं इसका मतलब क्या है। Some companies tend to just set up profiles on Instagram, Facebook, on Twitter to be where their customers are, right. यहाँ पर कहने का मतलब ये कि बहुत सारी कंपनीज क्या करती हैं, वो केवल Instagram के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, ट्विटर के ऊपर अपनी प्रोफाइल बना देती हैं, बस वहां पे उनके कस्टमर है, उन्होंने अपनी प्रोफाइल बना दी, उसके बाद वो कोई एफर्ट नहीं करते। बट SMO है क्या आखिर? Social media optimization is about strategically. Strategically का यहाँ पर मतलब ये है कि प्लान करके strategically creating.
building and maximising your social media plan to connect with your target audience. इसका मतलब ये हो कि आपको क्या करना है, स्ट्रैटेजिकली क्रिएट करना है, एक प्लान को क्रिएट करना है, उसको इंप्लीमेंट कराना है, उस प्लान को बिल्ड करना है और इंप्लीमेंटेशन के बाद उस प्लान को स्केल करना है। मतलब पहले अगर आपका कोई टारगेट 100 विजिटर्स तक पहुंचने का था तो स्केल करने का मतलब ये हो गया कि अब आपका टारगेट 1000 विजिटर्स तक पहुंचने का होगा। ये सारी चीजें, ये सारी प्लानिंग हम एसओ में, SMO के अंडर करते हैं और इनका जो मेन पर्पस होता है वो यही होता है कि आप अपनी टारगेट ऑडियंस के कनेक्ट में आ सकें, आप अपने टारगेट ऑडियंस के साथ कनेक्ट रहें। टारगेट ऑडियंस कौन सी? वही प्रोस्पेक्ट जो हमारे भविष्य में हमारा प्रोडक्ट या सर्विस ले सकती है। तो ये बेसिक सी डेफिनेशन हुई। समझना है हमें इसको कि ये स्ट्रेटेजिकली इंप्लीमेंट होती है। स्ट्रेटेजिकली मतलब प्लानिंग करके आपको कुछ सीक्वेंस, कुछ स्टेप्स, कुछ जो है गाइडलाइंस, कुछ रोड मैप प्लान करना पड़ेगा, उनके अकॉर्डिंग आपको Social Media Optimization करना होता है। नेक्स्ट हम बात करें क्या हमें फायदा देगा ये? ये हमारी ब्रांड की स्ट्रेंथ को बढ़ाता है, यानी हमारी जो ब्रांड अवेयरनेस है उसको जो है इम्प्रूव करता है, लोगों को हमारी ब्रांड के बारे में पता चलता है। सोशल मीडिया के ऊपर अगर हम रेगुलर पोस्ट करेंगे, हमारी प्रोफाइल्स बनी होंगी, तो ऑडियंस को पता चलेगा कि ऐसी भी कोई ब्रांड है जो एग्जिस्ट करती है। Second, generate leads, leads generate करने में हमारी हेल्प करेगी। विजिबिलिटी ऑनलाइन होगी, मतलब हमारी जो ब्रांड है उसको ज़्यादातर लोग जान पाएंगे। कनेक्ट विद योर ऑडियंस, आप अपनी ऑडियंस के साथ, जो मैंने अभी आपको बताया, आप अपने प्रोस्पेक्ट्स के साथ, आप अपने ऑलरेडी जो आपके कस्टमर्स हैं उनके साथ आप एक कनेक्ट स्टैब्लिश कर पाएंगे। ये होते हैं हमारे Social Media Optimization. अब इसमें होता क्या है, राइट, मतलब स्टेप्स कैसे हम Social Media Optimization करते हैं और कौन-कौन सी ऐसी इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो Social Media Optimization में इन्वॉल्व रहती है, हम लोग इसकी बात करते हैं। तो जो पहला स्टेप आप यहाँ पर देख रहे हो, वो पहला स्टेप आपको दिख रहा होगा ऑप्टिमाइज योर स्ट्रेटजी, यानी सबसे पहले आपको प्लानिंग करनी है कि हमारा मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, हम इस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म से यानी फेसबुक से हम क्या अचीव करना चाह रहे हैं। अगर हम क्लाइंट्स कस्टमर लाना चाह रहे हैं तो हम देखेंगे कि हमारी प्लानिंग क्या होनी चाहिए, किस तरीके से हम क्लाइंट्स ला सकते हैं। Then optimise your profile. Second चीज क्या है, हमें अपनी प्रोफाइल को ऑप्टिमाइज करना है। मैंने पहले भी आपको बताया, profile photo, user name, bio, ये सारी चीजें हमारी ऑप्टिमाइज्ड होनी चाहिए। जैसे यहाँ पर प्रोफाइल गाइस इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि फेसबुक के लिए अगर हम बात करें फेसबुक में, तो फेसबुक में तो ये पेज होता है, लेकिन अगर हम बात करें Twitter में, तो Twitter में इसको हम हैंडल बोलते हैं गाइस, Twitter हैंडल जो आप देखते हो ना एट द रेट ऐसे करके, जैसे अमिताभ बच्चन का है तो at the rate Amitabh Bachchan अगर लिखा हुआ है तो ये इसको हम बोलते हैं Twitter handle, right. At the rate अगर एप्पल लिखा हुआ है तो this is basically Twitter handle.
तो फेसबुक के केस में Facebook प्रोफाइल तो इंडिविजुअल की होती है, बिजनेस रिप्रेजेंटेशन में Facebook page हो जाता है, Twitter में हैंडल हो जाता है और Instagram में भी हमारी प्रोफाइल होती है, इसलिए यहाँ पर प्रोफाइल लिखा हुआ है, राइट। बात समझ में आई? तो आपका जो भी है उसमें आपको profile photo, user name, bio को ऑर्गेनाइज रखना है। मैं सब सिखाऊंगा किस तरीके से हम लोग रखेंगे। हमें अपने कंटेंट को ऑप्टिमाइज रखना है, ओरिजिनल कंटेंट रखना है। ऐसा नहीं है कंटेंट में स्पेलिंग मिस्टेक कर दी आपने, ग्रामेटिकल मिस्टेक कर दी, इमेजेस हैं तो इमेजेस ही आप पोस्ट करते जा रहे हैं, टेक्स्ट पोस्ट ही नहीं कर रहे हैं। इमेज अगर आपने पोस्ट करी तो उसके बारे में कुछ नहीं लिखा आपने। तो your content should be optimise, your content should be original and your content should be relevant to the audience, right. अगर आपका बिजनेस जिस भी फील्ड का है, आपको उससे रिलेटेड जो है कंटेंट वहां पर पब्लिश करना है, right. Next, use images and videos. ये बहुत हाई इंगेजमेंट लाते हैं गाइस, बहुत सारे लोग इसके ऊपर इंगेज करते हैं, क्लिक करते हैं, देखते हैं। तो हम कोशिश क्या करनी है कि आज के टाइम में हमें इमेजेस और वीडियोस को अपनी सोशल मीडिया की स्ट्रैटेजी में ज़्यादा से ज़्यादा यूज करना है। Do proper research on hashtags, बहुत सारी आपको रिसर्च करनी। गाइस आप हैशटैग्स देखते होंगे, जैसे हैशटैग्स आप Twitter के ऊपर देखते हैं तो Twitter के ऊपर हैशटैग्स बहुत अच्छी तरीके से काम करते हैं, हैशटैग Instagram के ऊपर भी काम करते हैं, बट अगर हम बात करें फेसबुक के ऊपर तो हैशटैग्स काम नहीं करते हैं। अगर इन दो चीज़ों को आप देखोगे, Twitter को और Instagram को, तो गाइज इस पे हैशटैग बहुत अच्छे तरीके से काम करते हैं। Lengthy post gets more reach. अगर आप कोई पोस्ट कर रहे हैं, जैसे कोई पोस्ट आप करते हैं, तो आपको क्या करना है, थोड़ी सी लेंथ इसकी इंक्रीज रखनी है। और लेंथ इंक्रीज करने का ये मतलब नहीं कि सबको एक साथ लिखना है, बीच में पैराग्राफ वगैरह ब्रेक करके आपको प्रॉपर एक पोस्ट लिखनी है। Keep looking at the analytics and keep improving. आपको देखना है, अब यहाँ पर क्या करना है, आपको ये समझना है आपको कि आपने इस वीक दो पोस्ट करी, राइट। फॉर एग्जाम्पल मैं कुछ एग्जाम्पल आपके सामने रखता हूं तो और ज्यादा आपको क्लियरिटी हो जाएगी। हमने एक पोस्ट करी सैटरडे को और हमने एक पोस्ट करी संडे को। अब आपने देखा कि जो सैटरडे को मैंने पोस्ट करी थी, इसमें मैंने इमेजेस यूज करी थी, इसमें मैंने वीडियो यूज किया था। तो मैंने देखा कि जो संडे की हमारी पोस्ट थी, अगर हम संडे को देखें तो जो संडे को हमने पोस्ट करी थी, इसके ऊपर बड़ा हाई इंगेजमेंट आया, लोगों ने इसको लाइक किया, इसको शेयर किया, ये सारी चीजें करी। तो हमें समझ में आता है कि हमें एनालिटिक्स देखनी है, हमें देखना है कि उस पोस्ट की परफॉर्मेंस किस तरीके से रही, उसके बेसिस पे हमें फर्दर डिसीजंस लेना। तो अगर इसमें कुछ इंप्रूवमेंट हुआ, यहाँ कुछ जो है हमें संडे वाली पोस्ट में कुछ अच्छी एनालिटिक्स देखने को मिली, तो हम क्या करेंगे, हम नेक्स्ट स्ट्रेटजी में कोशिश करेंगे कि हम वीडियोस को ज़्यादा यूज़ करें और फिर उसको देखेंगे कि उसकी एनालिटिक्स हमें क्या पता है। एनालिटिक्स क्या होती है? एनालिटिक्स बेसिकली एक रिपोर्ट टाइप की है। आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि it's a kind of a report जिसके बेसिस पे आप फर्दर कुछ स्ट्रेटजी बनाते हो। तो ये सारी चीज़ें SMO का पार्ट है, यही सारी चीज़ें हमें करनी होती हैं।
गाइस, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग अलग-अलग प्लेटफॉर्म के बेसिस पर social media optimization को समझने वाले हैं। गाइस, एक बात हमें हमेशा ध्यान रखनी कि जब हम social media optimization की बात करते हैं तो हमारे जो एफर्ट्स हैं वो सारे ही प्लेटफॉर्म्स के लिए होंगे। हम अपने एफर्ट्स फेसबुक पे भी करेंगे, हम अपने एफर्ट्स ट्विटर पे भी करेंगे, हम अपने एफर्ट्स इंस्टाग्राम पे भी करेंगे, लिंक्डइन के प्लेटफॉर्म पे भी हम अपने एफर्ट्स करेंगे। यानी social media optimization जब हम करेंगे तो जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं इन सभी के लिए हम social media optimization करेंगे। बट गाइज, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको हमेशा ध्यान रखनी है, वो ये है कि सारे social media platforms अलग होते हैं। अगर आपने जो strategy बनाई है Facebook page के लिए, ज़रूरी नहीं है कि वो strategy ट्विटर पे भी काम आए, वो strategy Instagram पे भी काम आए। जो कंटेंट आपने बनाया, जैसे कोई इमेज आपने फेसबुक पे पोस्ट करने के लिए बनाई है, ज़रूरी नहीं है कि वो इमेज आपकी इंस्टाग्राम में भी काम आ जाए, क्योंकि हर एक प्लेटफॉर्म एक दूसरे टाइप का प्लेटफॉर्म होता है और हर एक प्लेटफॉर्म के ऊपर जो यूजर्स होते हैं वो अलग टाइप के यूजर्स होते हैं। जैसे एग्जांपल मैं लेता हूं तो आपको और ज़्यादा क्लियरिटी हो जाएगी। जैसे फेसबुक, अगर हम फेसबुक की ऑडियंस की बात करें तो गाइस फेसबुक की जो ऑडियंस है वो बड़ी ही कॉमन ऑडियंस होती है, मतलब इन जनरल ऑडियंस। हम ये नहीं कहेंगे कि फेसबुक के ऊपर बिजनेसमैन ज़्यादा होते हैं, हम नहीं कहेंगे कि फेसबुक के ऊपर स्टूडेंट्स ज़्यादा होते हैं, ये हम नहीं कह सकते। फेसबुक एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो मिक्स प्लेटफॉर्म है, यहाँ पर आपको सभी टाइप की ऑडियंस मिलेगी। अगर हम चाहते हैं हाई जो इनकम ग्रुप के लोग हैं उनको टारगेट करना चाहते हैं, वो हमारे पोटेंशियल क्लाइंट या कस्टमर भविष्य में बन सकते हैं, तो वो ऑडियंस भी फेसबुक के ऊपर अवेलेबल है। अगर हम स्टूडेंट्स चाहते हैं तो स्टूडेंट्स भी हमारे फेसबुक के ऊपर अवेलेबल हैं। तो फेसबुक के ऊपर हमें मिक्स ऑडियंस मिलती है, हम कहें हर तरीके की ऑडियंस हमें मिलती है। वहीं पर हम कंपेयर करते हैं इसको ट्विटर से, राइट। तो ट्विटर के ऊपर आप क्या देखते हो, किस टाइप का कंटेंट आपको मिलता है? ट्रेंडिंग टाइप का, न्यूज़ बेस्ड कंटेंट, जो ट्रेंडिंग कंटेंट कंटेंट होता है, लेटेस्ट होता है, न्यूज़ बेस्ड कंटेंट होता है, हैशटैग्स जो वायरल होते हैं, इस टाइप के जो कंटेंट है वो आप देखते हो कि आपको ट्विटर पे ज़्यादा मिलता है। ट्विटर पे आप क्या देखोगे कि सारे गवर्नमेंट के अकाउंट्स हैं, ट्विटर पे आप क्या देखोगे सारे पॉलिटिशियंस के अकाउंट हैं, वहाँ पर सेलिब्रिटीज़ के अकाउंट्स आपको मिलेंगे, जो फेमस पर्सनालिटीज़ हैं, फेमस कंपनीज हैं, वो अगर कुछ जो है इन्फॉर्मेशन पब्लिक में देना चाहती हैं तो वो ज़्यादातर क्या करती हैं, ट्वीट करती हैं, राइट, ट्वीट करते हैं। तो ट्विटर एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो दूसरे तरीके से काम करता है, फेसबुक एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो दूसरे तरीके से काम करता है। तो क्या हमारी strategy जो हम बनाते हैं social media optimization के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो फेसबुक के लिए भी सेम रहेगी और ट्विटर के लिए भी सेम रहेगी? ऐसा नहीं, हमारी strategy फेसबुक के लिए अलग होगी, ट्विटर के लिए अलग होगी। अब सपोर्ट की भी बात आती है, जैसे ट्विटर में जो कैरेक्टर सपोर्ट है, यानी ट्विटर में जब आप ट्वीट करने जाते हो तो वहां पर आपको एक कैरेक्टर सपोर्ट मिलता है। ऐसे आप यहाँ पर देख सकते हो, मेरी लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर अगर आप देखोगे तो मैं यहाँ ट्विटर में हूँ, ठीक है, ट्विटर अकाउंट में हूँ मैं बेसिकली अभी। तो अगर मैं ट्विटर अकाउंट में होता हूँ, यहाँ देखो मैं ट्वीट करना चाह रहा हूँ, कुछ भी पोस्ट करना चाह रहा हूँ बेसिकली, तो जब मैं यहाँ पोस्ट करना शुरू करूंगा तो ऐसा नहीं कि आप यहाँ पर सब कुछ पोस्ट कर सकते हैं। ये देखो यहाँ पर आप देख रहे होगे ये सर्किल टाइप का आपको यहाँ पर दिख रहा है। जैसे मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ कुछ WsCube Tech is a digital marketing agency in India, right? We provide Digital marketing consultancy and services across the globe. तो ये आप क्या देख रहे हो, यहाँ पर आपके पास कुछ लिमिट है, राइट। बहुत सारी चीजें जो है यहाँ पर नहीं पोस्ट कर सकते। आप चाहो कि बड़ा सा पैराग्राफ आप यहाँ पर कर दो तो नहीं कर सकते। तो अगर आपने कंटेंट ऐसा बना लिया जो 10 लाइन का है, 20 लाइन का है, 50 लाइन का है, तो यहाँ नहीं पोस्ट हो सकता। तो Twitter तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल बेकार हो जाएगा, आप उसका इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो हर social media platform यूनिक होता है, unique with respect to the audience that they are having, मतलब किस टाइप की ऑडियंस उनके प्लेटफॉर्म के ऊपर है, इस ऑडियंस के बेसिस पर वो यूनिक होता है और क्या फैसिलिटीज वो प्रोवाइड कर रहा है उसके बेसिस पे वो यूनिक होता है। जैसे हम बात करें लाइव जाने की या ऐसे बहुत सारे फंक्शंस की जो Twitter पे अवेलेबल नहीं है, बट वो फेसबुक के ऊपर और Instagram के ऊपर अवेलेबल है। तो हर एक प्लेटफॉर्म यूनिक होता है। तो बात समझने वाली ये है कि हमें हमेशा हर प्लेटफॉर्म के अकॉर्डिंग अपने कंटेंट को बनाना है। Twitter के लिए हम शॉर्ट कंटेंट बनाएंगे, फेसबुक पोस्ट के लिए हम थोड़ा लेंदी कंटेंट बना सकते हैं। इसी तरीके से Instagram की अगर हम बात करें, वापस हम लोग आते हैं यहाँ पर और आप देख सकते हो यहाँ पर जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि हर एक सोशल मीडिया चैनल, हर एक social media platform वो डिफरेंट है, राइट। Instagram के ऊपर जैसे इमेजेस ज़्यादा फेमस है, शॉर्ट वीडियोस ज़्यादा फेमस है। तो Facebook page जो हम लोग बनाते हैं उसका optimization हम किस तरीके से करते हैं, हमें राइट नेम चुनना है, हमें यूआरएल यूनिक करना है। मैं आपको इस चीज़ को भी दिखाता हूँ प्रैक्टिकली, तो आपको और ज़्यादा समझ में आएगा। मैं यहाँ पर आ जाता हूँ अपने Facebook page के ऊपर। अभी आप इस बात से कंफ्यूज मत हो कि पेज कैसे क्रिएट करेंगे। मैं आपको एक स्ट्रैटेजी बता रहा हूँ कि social media optimization में आपको किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना है। पहले इस चीज़ को समझ लेते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख रहे हो Facebook dot com slash W S Cube Tech India, ये कस्टम यूआरएल होता है जो हमारी आइडेंटिटी होती है। अब हम क्या कोशिश करेंगे गाइस कि WsCube Tech India यही नाम हमारा सारे प्लेटफॉर्म पे रहे, तभी तो यूनिकनेस है। अगर आपने यहाँ पर फेसबुक पे डाला WsCube Tech India, उसके बाद Twitter पे चले गए WsCube Tech Jodhpur, उसके बाद Instagram पे चले गए WsCube Tech केवल, और उसके बाद फेसबुक किसी और प्लेटफॉर्म पे चले गए, लिंक्डइन पे चले गए, वहाँ डब्ल्यू एस सी डाल रखा है आपने, तो this is not a great thing, ये एक अच्छा optimization नहीं है। आपको क्या करना है, आपका जो नाम है वो यूनिक रखना है सारे ही प्लेटफॉर्म पे। ये जो यू आर एल्स बनते हैं ये गाइज आपको यूनिक रखने हैं सारे ही प्लेटफॉर्म के ऊपर। इनको सेटिंग्स में जाके हम लोग चेंज कर सकते हैं, ऐसा नहीं इनको चेंज कर सकते हैं, बट कोशिश करनी है कि आप यूनिक रखो। बहुत केसेस में ऐसा भी होता है गाइज कि यूनिक नहीं मिलेंगे तो उससे मिलते जुलते रख सकते हैं आप, बट कोशिश ये करनी है कि आपके जो नेम्स हैं वो यूनिक रहें, राइट। ये, यही पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ है। तो फिल योर प्रोफाइल, इसका क्या मतलब है गाइज? इसका मतलब ये है कि ये जो सारे ऑप्शंस आप देख रहे हो, जैसे यहाँ आवर स्टोरी, ये भरी होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे हो ये जो लोग रिव्यूज दे रहे हैं होना चाहिए। ये जो बैनर, जो मैं बैनर की आपसे बात कर रहा था वो ये अप साइड में आप बैनर, यहाँ आप इमेज भी लगा सकते हैं, वीडियो भी, ये होना चाहिए। लोगो जो है प्रॉपर डायमेंशन में होना चाहिए, ठीक है, प्रॉपर डायमेंशन में होना चाहिए। इतना छोटा भी आप लोगो मत लगा दो कि वो दिखाई ना दे, क्योंकि मोबाइल के ऊपर वो फिर दिखाई नहीं देगा, फिर गाइस प्रॉब्लम होने वाली, राइट। तो इन सारी चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। उसके बाद pay attention to about a section, वही जो मैं बता रहा हूँ, about a section, story section, वो सब आपको ध्यान रखना है। Plan a social media calendar which is rich in photos and videos. आज के टाइम में फोटोज और वीडियोस ज़्यादा पॉपुलर हैं। तो आपको जो अपना सोशल मीडिया कैलेंडर बनाना है, मतलब फेसबुक में हमें क्या पोस्ट करना है, इसके लिए आपको फोटोज और वीडियोस की तरफ जाना पड़ेगा। Also go for Facebook groups which are organically strong. Guys Facebook में तीन चीजें हैं, एक Facebook profile, एक Facebook page और एक फेसबुक ग्रुप। मैं आपको दिखाता हूं इस चीज को और आपको क्लियरिटी हो जाएगी। गाइस ये जब मैं पेज ओपन कर रहा हूँ, this is basically Facebook profile. Facebook profile हमेशा एक इंडिविजुअल की होती है, एक पर्सन की होती है। तो ये है, जैसे ये आप देख रहे हैं, तो ये मेरी Facebook profile हो गई, इसको बोलते हैं Facebook profile. आप लोग जो बनाते हो Facebook profile है। बिजनेसेस के लिए गाइस क्या होते हैं, Facebook page. यहाँ पर जो आप देख रहे हो this is basically a Facebook page, ये आपके सामने एक Facebook page है। इसी तरीके से गाइस फेसबुक ग्रुप्स भी होते हैं। अगर मैं वापस आऊँ यहाँ पर और मैं यहाँ WsCube Tech type करता हूँ एक बार, तो आप देखोगे यहाँ पर आपको फेसबुक ग्रुप्स भी दिखाई देंगे। मैं WsCube Tech यहाँ पर टाइप कर रहा हूँ तो फेसबुक ग्रुप, क्योंकि हमने ऑलरेडी फेसबुक ग्रुप बना रखा है, तो फेसबुक ग्रुप पे एक तरीके की एक कम्युनिटी है, क्लोज ग्रुप। जैसे आप व्हाट्सएप ग्रुप देखते हो उसी तरीके से एक क्लोज्ड जो है कम्युनिटी है, ग्रुप्स हैं जहाँ पर बहुत सारे लोग इंटरेक्ट करते हैं। तो अब मैंने यहाँ WsCube Tech सर्च किया तो गाइस आप देखोगे WsCube Tech page दिख रहा है, WsCube Tech page दिख रहा है और ये WsCube Tech हमें ग्रुप दिख रहा है, तो WsCube Tech group भी होता है। ओके गाइस, तो आपको समझ में आ गया होगा कि फेसबुक में अलग-अलग चीजें होती हैं, इन सभी का हमें ध्यान रखना है। उसके बाद Twitter की बात करें तो Twitter जैसे मैंने आपको दिखाया, आपको बायो, जो बायो यहाँ पर आपको दिखती है ये बहुत प्रॉपरली आपको लिखनी है। मैं इसको कैंसिल करता हूँ और वापस हम लोग इसको कर देता हूँ मैं डिस्कार्ड एक बार, और यहाँ आ जाता हूँ मैं प्रोफाइल पे। तो यहाँ बायो, बायो मतलब जो आप यूनिक चीज़ लिखते हो अपने बारे में, अगर आपकी इंडिविजुअल प्रोफाइल है तो उसके बारे में, अगर आपकी कंपनी की प्रोफाइल है उसके बारे में, तो ये बायो जो है ना, ये आपकी बायो बड़ी ही यूनिक होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ जो आप देख रहे हो ये, ये आपके बिजनेस को रिप्रेजेंट करे, यहाँ आपकी वेबसाइट है तो वो हो। तो this all comes into the optimization. ये सारी चीजें हमें optimization में करनी। प्रॉपर हेडर इमेज करना है, जैसे यहाँ पर प्रॉपर हेडर यहाँ पर लगा हुआ है तो प्रॉपर हेडर आपको यहाँ पर लगाना है कि वो विजिबल हो, और मोबाइल पे जा जाके भी आपको चेक करना है। Get trending content easily, you have to post content which is trending. इसके ऊपर आपको किस टाइप का कंटेंट पोस्ट करना है, जैसे कोई न्यूज ओरिएंटेड कंटेंट है, कोई लेटेस्ट कंटेंट है, उसको आपको ज्यादा पोस्ट करना है। हैशटैग्स की रिसर्च करके प्रॉपरली आपको यहाँ पर हैशटैग लगाने हैं और उसके बाद उसको पोस्ट करना है। तो ये Twitter optimization के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ इंपॉर्टेंट चीज थी। हैशटैग्स अगर आपको पता हो, मैं इसके बारे में और बताऊंगा आपको। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो एंड्रॉइड डेवलपमेंट, ये एक हैशटैग है। मैं नीचे पोस्ट पे आता हूँ, ये देखो क्रोम एक्सटेंशन, ये एक हैशटैग है। हैशटैग गूगल, ये एक हैशटैग है। तो हैशटैग जब आप लगाते हो तो आपके जो पोस्ट है उसके वायरल होने के, ज़्यादातर लोगों तक पहुंचने के चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं। जैसे मैं यहाँ एक्सप्लोर में आता हूँ, जब आप कभी एक्सप्लोर में आओगे तो देखोगे यहाँ देखो हैशटैग करण जौहर ट्रेंडिंग है, बहुत सारे लोग इसके बारे में बात कर रहे हैं, इससे रिलेटेड पोस्ट करना है, ठीक है। बॉलीवुड माफिया ये ट्रेंडिंग है। कितने ट्वीट्स हो चुके हैं गाइस, 28,600 के आसपास ट्वीट्स हो चुके हैं इसके ऊपर। मतलब उन लोगों ने जिन्होंने हैशटैग बॉलीवुड माफिया यूज किया अपने पोस्ट में, वो कितने लोग हैं गाइस? 28,600 ऐसे लोग हैं जिन्होंने इसको यूज किया है। तो ये क्या है, ये ट्रेंडिंग है। अगर आप भी इसको यूज करते हो तो इसका मतलब क्या है कि आपकी पोस्ट भी ज्यादातर लोगों तक पहुंच सकती है। तो आप क्या आउटडेटेड चीज यूज करोगे? नहीं। आईपीएल 2019 आज के तारीख में आप आईपीएल 2019 हैशटैग यूज करोगे, आईपीएल 2020 या 21 जो करंट होगा उसको यूज करोगे, करंट को यूज करेंगे, राइट। इसी वक्त इसीलिए आप देखते होंगे जब आईपीएल वगैरह चल रहा होता है उस वक्त बड़े सारे हैशटैग्स जो है वो कॉमन हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि हैशटैग जब बहुत सारे लोग हैशटैग यूज करते हैं तो हैशटैग का एक बंच टाइप का बन जाता है कि इस हैशटैग को लेकर कितनी पोस्ट हुई, वो सभी दिखती हैं। तो मैं एक बार आपको करके भी दिखा देता हूं। जैसे इकोनॉमी ऑन ट्रैक है, इसको मैं क्लिक करता हूं तो अब मुझे क्या दिख जाएंगी, सारी पोस्ट दिख जाएंगी जिसमें economy dot economy on track hashtag को यूज किया है। देखो इकोनॉमी ऑन ट्रैक, ठीक है, नीचे आते हैं आ, और यहाँ पर हम लोग देखते हैं इकोनॉमी डॉट ट्रैक, देखो इकोनॉमी ऑन ट्रैक ये भी यूज हुआ है, इकोनॉमी ऑन ट्रैक यहाँ पर भी यूज हुआ है, ये वाले आ, पवन आर्य वाला ये जो आपको दिख रहा है इसमें भी इसमें भी दिखा हुआ है, ठीक है। तो वो सारी पोस्ट जो एक हैशटैग से रिलेटेड वो हमें एक साथ दिख जाती है। ये इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज है हैशटैग की। तो अगर आप भी ऐसे ही ट्रेंडिंग जो पॉपुलर हैशटैग्स हैं उनको यूज करोगे, बट कंटेंट भी उसी से रिलेटेड हो, कंटेंट पता चला आपका कुछ और है, हैशटैग आपने कुछ और ले लिया, तो ये थोड़ी सी गड़बड़ बात हो जाएगी। आपको दोनों ही चीजें सेम लेनी है, तभी आपकी पोस्ट जो है वो वायरल होने की कंडीशन में आ सकती है। हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं कि वायरल हो जाएगी, फिर उस पर शेयर आएंगे, लोग उस पर रीट्वीट करेंगे, बहुत सारी चीजें हैं जो होंगी आपकी, राइट। तो गाइस देखो ये जो चीज है जैसे हैशटैग का, ये चीज फेसबुक में उतनी कॉमन नहीं है, उतनी पॉपुलर नहीं है। ये चीज Instagram में भी काम करती है और Twitter पे और अच्छे तरीके से काम करती है, राइट गाइस। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखो हैशटैग्स आर इंपॉर्टेंट है, जो मैंने अभी आपको पॉइंट बताया, तो हैशटैग्स हमें ट्रेंडिंग हैशटैग्स ढूंढने और उनको हमें यूज करना है। उसके बाद हम बात कर रहे हैं Instagram की। It is ideal for the businesses which have visual appearance. मतलब Instagram गाइस जो है वो फेमस है इमेजेस और शॉर्ट वीडियोस के लिए, एक मिनट के अंदर वाले वीडियोस के लिए। तो अगर आप कुछ इस टाइप के animation, video, short content, images, visual images, models, influencers, इस टाइप का आपका प्रोडक्ट है, राइट। जैसे कुछ भी आप चीज बेच रहे हैं तो उसको अगर आप विजुअली रिप्रेजेंट कर सकते हैं, आपकी कोई सर्विस है उसको विजुअली रिप्रेजेंट कर सकते हैं, then Instagram is very great thing for you, right. तो हर प्लेटफॉर्म की यूनिकनेस है। जैसे Twitter के ऊपर विजुअल चीज की इतनी यूनिकनेस नहीं है, Twitter के ऊपर ट्रेंडिंग चीज की यूनिकनेस है। Twitter के ऊपर आप हैशटैग को कितनी अच्छी तरीके से यूज कर रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट है। तो बात क्लियर हुई ना कि सारे ही प्लेटफॉर्म्स अलग हैं और अपने बिजनेस के हिसाब से हमें सारे ही प्लेटफॉर्म्स को स्ट्रैटेजिकली यूज करना है। गाइज यही social media optimization होता है। अब देखो only images and short videos are going to work on Instagram. Influencers can perform well on Instagram. Influencer, fashion influencers, बहुत सारे आपने फैशन इन्फ्लुएंसर्स देखे होंगे, मॉडल्स देखे होंगे, वो सब अच्छा परफॉर्म करते हैं Instagram के ऊपर, राइट। उनकी फैन फॉलोइंग बढ़ जाती है, जब उनकी फैन फॉलोइंग बढ़ जाती है यानी उनके फॉलोअर्स बढ़ जाते हैं, तो क्या होता है, बहुत सारी ब्रांड्स उनसे अप्रोच करती हैं कि आप मेरे प्रोडक्ट को भी जो है अपने प्रोफाइल में शो कर लो, या मेरे प्रोडक्ट से, मेरी सर्विस से रिलेटेड भी आप जो है एक वीडियो बना दो, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि उससे आ, उनकी भी अर्निंग होगी और जो ब्रांड है वो वो रिकॉग्नाइज होगी, राइट, ब्रांड रिकॉग्नाइज होगी और जो इन्फ्लुएंसर है उसकी भी अर्निंग बढ़ेगी। तो ये इस तरीके से काम करता है। विद टिकटॉक गॉट बैन, अभी रिसेंटली टिकटॉक को इंडिया से बैन कर दिया गया और भी बहुत सारी चाइनीज जो ऐप्स हैं उनको बैन कर दिया गया। तो हमारे पास Instagram की और अपॉर्चुनिटी बढ़ गई, क्योंकि Instagram ने एक नया फीचर Instagram रील्स जो है उसको लॉन्च कर दिया। तो रील्स बिल्कुल टिकटॉक की तरह काम करता है और Instagram में भी अगर आप देखें तो हैशटैग काम करते हैं, ठीक है, आ, और हैशटैग काम करते हैं, बट Instagram की ऑर्गेनिक रीच, मतलब अगर आप कोई पोस्ट डालो तो बहुत सारे लोगों तक पहुंच जाए वो पोस्ट, वो उतनी अच्छी नहीं है जितनी लिंक्डइन में। लिंक्डइन एक और प्रोफेशनल जो है प्लेटफॉर्म है। अब लिंक्डइन पे कौन से लोग प्रोफाइल बनाते हैं, कौन से लोग एक्टिव रहते हैं, प्रोफेशनल जॉब जो ढूंढ रहे हैं, सीईओज, वाइस प्रेसिडेंट्स, कंपनी के कंपनी को रिप्रेजेंट करने वाले लोग लिंक्डइन के ऊपर होते हैं। तो अगर आपको जॉब ढूंढनी है, प्रोफेशनल रिलेशनशिप्स बिल्ड करनी है, आपको प्रोफेशनल कंटेंट पोस्ट करना है, तो आप कहाँ जाओगे? लिंक्डइन पे, ना कि Instagram पे। तो हर एक प्लेटफॉर्म अपने आप में गाइस यूनिक होता है, कुछ यूनिकनेस रखता है। तो गाइस हमें ये भी समझना है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, हमें इस बात को समझना है कि हर प्लेटफॉर्म यूनिक होता है और उसकी यूनिकनेस के हिसाब से हमें optimization करना है। गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं किस तरीके से हम लोग फेसबुक के ऊपर पेज जो है वो क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि फेसबुक के ऊपर पेज हमें बड़ी चीज़ों के लिए ज़रूरी होता है। अगर हम अपना जो बिजनेस है उसको रिप्रेजेंट करना चाहते हैं फेसबुक पे तो हमें पेज की ज़रूरत होती है, क्योंकि प्रोफाइल जो होती है वो बेसिकली एक इंडिविजुअल को रिप्रेजेंट करती है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मेरी Facebook प्रोफाइल ओपन है, अगर आप यहाँ पर मेरी फेसबुक प्रोफाइल को देख रहे हैं, right, this is my Facebook profile, तो ये बेसिकली एक इंडिविजुअल को रिप्रेजेंट करती है। वहीं पर अगर हम पेजेस की बात करें, जैसे अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ WsCube Tech page के ऊपर, this is basically the page, right. तो ये हमारे बिजनेस को रिप्रेजेंट करता है, किसी प्रोफेशनल बंदे को रिप्रेजेंट कर सकता है, कोई एथलीट है, कोई पॉलिटिशियन है, उसको रिप्रेजेंट कर सकता है। तो अगर कोई सेलिब्रिटी है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए भी हमें पेज की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। अगर कोई बिजनेस है तो उसको भी रिप्रेजेंट करने के लिए हमें पेज की ज़रूरत पड़ती है। पेजेस के थ्रू ही हम लोग जो है अपने एड्स भी रन करते हैं, इसलिए पेज जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर गाइज हम लोग देखने वाले हैं किस टाइप से हम लोग पेज क्रिएट कर सकते हैं। तो अगर आपने पहले वाले बेसिक वाले वीडियोस देखे होंगे, ये जो है ये कंप्लीटली चेंज हो गया है। तो यहाँ पर जो Facebook page क्रिएट करने का जो ऑप्शंस हैं वो भी चेंज हो गया है, जो लेआउट किस टाइप से हम Facebook page क्रिएट करते हैं वो चेंज हो गया है। तो गाइस हमें क्या करना है, सिंपली प्लस के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आ जाना है हमें पेज के ऊपर। यहाँ से हम पेज जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। तो गाइस मैं कुछ और जो हमें एसेट्स की ज़रूरत पड़ेंगी उनको मैं यहाँ से आ, निकाल लूँगा। जो हमारा एग्जिस्टिंग पेज है उससे ही हम लोग एसेट्स को निकाल लेंगे। तो मैं एक बार यहाँ पर WsCube Tech टाइप करता हूँ, मतलब कि हमें लोगो वगैरह की जो ज़रूरत पड़ेगी, ऊपर जो बैनर की ज़रूरत पड़ेगी, कंटेंट की ज़रूरत पड़ेगी, तो वो मैं यहीं से निकाल लूँगा, राइट। तो गाइस मैं क्या करता हूँ, यहाँ से मैं इस इमेज को सेव कर लूँगा, सेव इमेज एज डेस्कटॉप के ऊपर, फाइन। एंड यहाँ पर कवर, ये कवर इमेज है तो मैं एक बार इसको कवर इमेज लिख देता हूँ, फाइन। यहाँ से मैं एक और जो ये हमारा लोगो वाली इमेज है इसको भी मैं सेव कर देता हूँ, सेव इमेज एज लोगो, ठीक है। तो इन लोग इन चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ेगी, फाइन। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने इनको यहाँ पर कॉपी कर लिया। Now I will come over here और जो बेसिक्स इन्फॉर्मेशन है उसके बेसिस पे हम लोग एक बार पेज तो क्रिएट कर लेंगे और उसके बाद बड़ी सारी चीज़ें हम लोगों को सेटअप करनी पड़ती है। बहुत सारी सेटिंग्स के ऑप्शंस हमारे पेजेस में, बहुत सारे कंट्रोल के ऑप्शंस हमारे पेजेस की सेटिंग्स में होते हैं। तो मैं पेज का नेम यहाँ पर रख देता हूँ WsCube Tech इंस्टीट्यूट, ठीक है। आप कुछ भी पेज का नाम यहाँ पर रख सकते हैं। कोशिश करें ऑथेंटिक पेज का जो नाम है वही आप यूज़ करें, ऐसा ना करें कि कुछ भी रैंडम सा आपने नाम यहाँ पर यूज़ कर दिया। कैटेगरी जो है वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं, जैसे मैं मेंशन कर देता हूँ एजुकेशन, राइट। हम एजुकेशन कैटेगरी में है तो हम एजुकेशन मेंशन कर सकते हैं। आ, आप कुछ भी मेंशन कर सकते हैं जो भी आपकी कैटेगरी है। जैसे अगर आपकी कैटेगरी ट्रैवल से रिलेटेड है तो मैं ट्रैवल एंटर करूंगा तो आप देखोगे ट्रैवल से रिलेटेड बड़े सारे हमें यहाँ पर ऑप्शंस दिख रहे हैं। तो according to our requirement, according to our niche, जो भी हमारी निच है, जो भी हमारी बिजनेस कैटेगरी है, उसको हम लोग यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर जो हमारी बिजनेस निश है एजुकेशन, उसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो एजुकेशन में एंटर करता हूँ तो देखोगे और भी चीज़ें आपको यहाँ पर समझ में आएंगी, ठीक है, एजुकेशन से रिलेटेड, बट मैं यहाँ एजुकेशन सेलेक्ट कर लेता हूँ। Now choose a category that describes what your business organisation और topic of the page represents, ये हम लोग कर सकते हैं यहाँ पर। Write about what your business does, the services that you provide और the purpose of the page, right. तो इसकी जो कैरेक्टर लिमिट है वो यहाँ पर आप देख सकते हो 255 कैरेक्टर लिमिट है। तो अभी हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर जो हमारा अबाउट वाला सेक्शन है, डिस्क्रिप्शन वाला, उसको हम लोग एंटर कर देते हैं यहाँ पर। तो अगर हम लोग अपने पेज के ऊपर आ जाएं तो आप देखोगे यहाँ पर आपको जो है ये सेक्शन मिल जाएगा। मैं नीचे आता हूँ एक बार, फाइन। तो यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ एक बार, फाइन। बट आप देखोगे तो ये थोड़ा सा लेंदी है, तो इस वाली चीज़ को मैं कॉपी कर लूँगा यहाँ से। ओके परफेक्ट, मैंने इसको कॉपी कर लिया और इसको मैं यहाँ डिस्क्रिप्शन में एंटर कर देता हूँ। उसके बाद गाइस हम लोग क्या करेंगे, एक बार जो इतनी हमें बेसिक जो यहाँ पर ऑप्शंस दिख रहे हैं इनके बेसिस पर हम लोग क्रिएट कर सकते हैं पेज। बट यहाँ पर हमें कवर पेज ऐड करने का ऑप्शन मिलता है, वो भी हम लोग कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप लोग जाओगे तो न्यू मैसेजेस जो होंगे वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। मैं यहाँ पर देख सकता हूँ इसका जो मोबाइल प्रीव्यू है कैसा आएगा। तो दोनों पे आप नजर रखो किस टाइप से चीज़ें आपको दिख रही हैं। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एक बार के लिए मैं क्रिएट पेज कर देता हूँ। तो एक बार आपका पेज तो क्रिएट हो गया, राइट। इसका लेआउट चेंज हुआ इसलिए मैं जो है इसको आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर बहुत सारे जो ऑप्शंस हैं वो आपको चेंज हुए हैं। Now you can see WsCube Tech institute was created. Now can you add images और go to your page to add more details, fine. तो मैं यहाँ आ जाता हूँ पेज के ऊपर, इसको हम लोग यहाँ पर अगर आप देखो तो इमेजेस की भी ऑप्शंस है आपके पास।
तो मैंने जो भी यहाँ पर इमेजेस निकाली हुई उनको मैं एंटर कर देता हूँ। लोगो मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ, प्रोफाइल फोटो जो है, हे यू कैन सी, ये हमारी लोगो हो गई। और ये हमारा कवर इमेज जो हम लोगों ने निकाला था ये हम यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, कवर इमेज और हमारा लोगो। और यहाँ पर हम दोनों का प्रीव्यू देख सकते हैं। देखो हाँ, यहाँ मोबाइल पे भी ठीक दिख रहा है और यहाँ पर डेस्कटॉप पे भी देख, ठीक दिख रहा है। आप थोड़ा सा मेक श्योर करो कि मोबाइल और डेस्कटॉप पे दोनों ही जगह आपको ठीक ही दिखे। फाइन, उसके बाद हम लोग यहाँ पर सेव कर सकते हैं। अगर ठीक नहीं है तो फिर आपको थोड़ा सा लेआउट वगैरह में चेंजेस करने की ज़रूरत है। तो एक बार मैं इसको सेव कर देता हूँ ताकि जो बेसिक चीज़ें हैं हमारे पेज की वो सेटअप हो जाएँ। अब हमारे पेज जो है वो बेसिक जो सेटिंग्स है वो हमारे पेज की सेटअप हो चुकी हैं। फाइन, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये सारा जो हमारी सेटिंग्स है वो आपको यहाँ पर दिख रही हैं। फाइन, ये हमारा कवर पेज हो गया, यहाँ पर लोगो हो गया, यहाँ पर हम बटन्स अपने जो कॉल टू एक्शन बटन्स हैं उनको हम लोग यूज़ कर सकते हैं। और ये हमें बहुत सारी चीज़ें जो है यहाँ पर बता रहा है कि हमने कुछ ही चीज़ों को यहाँ पर एंटर किया हुआ है, हम बाकी चीज़ों को भी हमें एंटर करना है। तो मैं क्या करता हूँ गाइज, यहाँ पर आप देख सकते हो पेज की identity, created, create a page name, choose a category, profile, picture, cover photo, description, ये सारी चीज़ें हम लोग कर चुके हैं। और भी बहुत सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो हमें एंटर करनी है। जैसे पहले तो हम लोग को क्या करना है कि अपने पेज पे सारी इन्फॉर्मेशन एंटर करनी है। जब भी हम social media optimization की बात करते हैं गाइस, social media optimization में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि जो भी आपकी आइडेंटिटी है, आ, अगर आप फेसबुक के ऊपर अपनी प्रोफाइल बना रहे हो, फेसबुक के ऊपर पेज क्रिएट कर रहे हो, लिंक्डइन के ऊपर पेज क्रिएट कर रहे हो, कहीं पर भी आप कोई भी अपनी आइडेंटिटी स्टैब्लिश करो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि वहाँ पर जो भी इंफॉर्मेशन है वो कंप्लीट और एक्यूरेट आपकी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। तो optimization का यही सबसे पहला स्टेप होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो वेबसाइट पे मैं ऐड वेबसाइट करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर जो हमारी वेबसाइट है उसको हम लोग एंटर कर देंगे। तो यहाँ से आप चाहो तो यहाँ से भी आप इसको कॉपी कर सकते हो। ये देखो मैं यहाँ से ही कॉपी कर रहा हूँ ताकि हम लोग को ज़्यादा टाइम ना लगे, ठीक है, चीज़ों को करने में। Now our website is added, ठीक है। उसके बाद हम लोकेशन की इन्फो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं लोकेशन ऐड कर सकता हूँ अपनी, मैं यहाँ से ही लोकेशन कॉपी कर लूँगा जो हमारा ऑफिशियल पेज है वहीं से हम लोग लोकेशन ले लेंगे एक बार के लिए। तो यहाँ पर लोकेशन में हमें नहीं दिख रहा है, एक बार मैं नीचे आता हूँ, यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं phone number, send message, info, business hours, और यहाँ पर ये सारी चीज़ें हमें मेंशनड है। तो मैं क्या करता हूँ, एक बार यहाँ से मैं लोकेशन जो है वो टाइप करता हूँ, फाइन, या हम लोग गूगल माई बिजनेस से ले सकते हैं लोकेशन, फाइन। तो आप कोशिश करें कि इंटरनेट के ऊपर जहाँ कहीं भी आपके बिजनेस का प्रेजेंस है, जो आपकी लोकेशन है वो सेम रहे। तो मैं यहाँ से गूगल माई बिजनेस से लोकेशन यहाँ पर ले लेता हूँ एक बार के लिए, ठीक है। सिटी में मैं जोधपुर एंटर कर दूंगा एंड यहाँ पर पोस्टल कोड में मैं ये चीज़ एंटर कर देता हूँ, फाइन। जोधपुर राजस्थान में यहाँ से रिमूव कर देता हूँ एक बार के लिए। तो यहाँ पर हमारा जो एड्रेस है वो भी सेट हो गया है, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे बिजनेस आवर्स, मतलब आपका जो बिजनेस है वो कब कब ऑपरेट होता है।
तो मैं नो आवर्स रखता हूँ, या फिर अगर मेरा बिजनेस कुछ स्पेसिफिक टाइम पीरियड में ऑपरेट होता है तो वो भी मैं यहाँ पर मेंशन कर सकता हूँ। तो अभी के लिए मैं इसको लीव करता हूँ, ठीक है। यहाँ मोर में अगर आप जाओगे तो this does not apply to my page का भी ऑप्शन, अगर आपको लगता है कि ये चीज़ आपके पेज के ऊपर अप्लाई नहीं होती तो उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। एंड मैं इसको कर देता हूँ सेव एंड फिनिश लेटर। एक बार फ़ोन नंबर हम लोग को ऐड करना है, तो मैं एक बार के लिए जो यहाँ पर ऑफिशियल फ़ोन नंबर है उसको हम लोग एंटर कर देते हैं यहाँ पर, राइट। फ़ोन नंबर हमारा एंटर हो गया। नाउ कमिंग बैक, यहाँ पर हमारा फ़ोन नंबर जो है एक बार फिर से हमें एंटर करना पड़ेगा। Okay, here we have to select India. देखिए ब्लैक थीम सेलेक्टेड है इस वक्त। इंडिया सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पर फ़ोन नंबर जो है उसको एंटर कर देता हूँ। यहाँ पर आप देखोगे फ़ोन नंबर हमारा सेव हो गया। बिजनेस आवर्स को मैंने बात के लिए रखा हुआ है, ठीक है। इंट्रोड्यूस योर पेज, ठीक है। तो सबसे पहले आपको 10 लोगों को इनवाइट करना है, ठीक है, और उसके बाद आपको वेलकम पोस्ट एक क्रिएट करनी है पहली, ताकि जो भी आपके पेज के ऊपर आ रहा है पहली, क्योंकि ये तो नया पेज क्रिएट हुआ है, राइट। तो जो भी आपके पेज के ऊपर आ रहा है उसको एक वेलकम मैसेज या वेलकम पोस्ट आप, आप जो है दिखा सकें। तो गाइस इस टाइप से जो हमारा बेसिक जो पेज का सेटअप है वो हो चुका है। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ गाइस, मैं यहाँ पर WsCube Tech institute search करता हूँ एक बार के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हो इंस्टीट्यूट मैंने सर्च किया और यहाँ पर हमारा ये पेज जो है वो एग्जिस्ट कर रहा है। मैं इसको ओपन करता हूँ इस पेज को, तो कुछ आप इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देख सकते हो जो आपको यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दिख रही जो अभी हम लोगों ने फिल करी है, ठीक है। कंप्लीट योर पेज पे अगर हम लोग जाएँ तो what is WsCube Tech's email address, तो वो भी मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ। जैसे मैं फिलहाल के लिए ये लिख देता हूँ। एक्चुअली हमें इस पेज को कैरी फॉरवर्ड नहीं करना है, हमें तो इस पेज को बाद में डिलीट कर देना है, केवल आपको समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग इसको कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं इसको सेव एंड फिनिश कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी हम लोगों की इन्फॉर्मेशन जो अभी तक हम लोगों को भरनी थी वो हम लोगों ने यहाँ पर इन्फॉर्मेशन भर दी। और भी बड़ी सारी इन्फॉर्मेशन होती है जैसे प्राइवेसी पॉलिसी, तो वो हमारी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जो प्राइवेसी पॉलिसी का लिंक होता है या पेज होता है उसी का लिंक मैं यहाँ पर मेंशन कर सकता हूँ। तो मैं नीचे आ जाता हूँ एक बार एंड यहाँ पर अगर आप देखोगे तो प्राइवेसी पॉलिसी हमें दिख रहा है, फाइन। तो मैं प्राइवेसी पॉलिसी को यहाँ से कॉपी मारूंगा और इसको मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ मैं लिख देता हूँ प्राइवेसी पॉलिसी, राइट। जो भी हमारे प्रोडक्ट्स हैं वो हम यहाँ पर इम्प्रेशन नहीं करते हैं हम लोग यहाँ पर, जो भी हमारे प्रोडक्ट्स हैं वो हम मेंशन कर सकते हैं। एडिशनल इन्फॉर्मेशन अगर हमें कुछ जो है प्रोडक्ट्स के जो प्राइस रेंज है वो हमें मेंशन करनी वो हम कर सकते हैं। जो हमारे अदर अकाउंट्स हैं, चाहे Instagram का हो या कोई और दूसरा अकाउंट हो हमारा, हम उसको भी ऐड कर सकते हैं यहाँ से। तो वैसे इस टाइप से हम लोग अपना जो बेसिक हमारा पेज का सेटअप है वो हम लोग कर सकते हैं। एक बार मैं फिर से आ जाता हूँ इसी पेज के ऊपर, राइट ओवर here, इस पेज के ऊपर मैं वापस आ जाता हूँ। तो आप देख सकते हो बड़े सारे ऑप्शन हैं। मैं create at the rate user name के ऊपर जाता हूँ एक बार, मैं यहाँ पर एंटर करता हूँ WsCube Tech institute, right. तो अभी आप क्या देख रहे हो कि यहाँ पर मैं इस वाले यूज़र नेम को सेलेक्ट कर चुका हूँ। अब मैं कर देता हूँ क्रिएट यूज़र नेम।
फाइन। तो ये आप देख सकते हो कि ये हमारा एक यूज़र नेम क्रिएट हो गया। तो अगर कोई टैग करना चाहेगा तो उन सारे पॉइंट ऑफ व्यू से जो हमारा यूज़र नेम है दैट इज़ इंपॉर्टेंट, राइट। अभी भी कुछ स्टेप्स बचे हुए हैं, पेज आइडेंटिटी तो हमारे सारे हो गए। यहाँ पर देखो ऐड आवर्स, कनेक्ट व्हाट्सएप, इसकी भी हम लोग बात करेंगे। ऐड एन एक्शन बटन, इसको हम लोग किस टाइप से ऐड करते हैं, यहाँ पर जो हमारे एक्शन बटन होते हैं उसको हम किस टाइप से ऐड कर सकते हैं। इंट्रोड्यूस योर पेज, तो हम अलग अलग लोगों को यहाँ पर इन्वाइट कर सकते हैं ताकि बड़े सारे लोग जो है हमारे पेज से कनेक्ट हो सके। उसके बाद अगर हम इस साइड आएँ तो हमारे पेजेस की ये न्यूज़ फीड है एक टाइप से, राइट। अभी हम लोगों ने नया सेटअप किया है इसलिए ये इस टाइप से हमें गाइडलाइंस दे रहा है। जो भी आप इंटरेस्ट यहाँ पर जो आप लाइक करते हैं वो आप कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद go to my news feed के ऊपर जा सकता हूँ। उसके बाद जो भी आपके अपडेट्स हैं पेज से रिलेटेड वो आपको यहाँ पर दिखेंगे। जो भी अगर आप कोई एड्स वगैरह रन कर रहे हैं तो वो उसके लिए यहाँ पर ही आपको ऑप्शन दिख रहा है। कोई भी अगर आपके पेज से इंटरेक्ट करता है तो वो ये इनबॉक्स का सेक्शन आप देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। बिजनेस ऐप्स हैं, मैनेज जॉब्स, आप जॉब्स पोस्ट कर सकते हो थ्रू योर पेज। तो अगर मैं एप्लीकेशन पे जाऊँ, I can create a job, ठीक है, मैं एक जॉब क्रिएट कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं जैसे बहुत सारी चीज़ें जो है हम लोग सेट कर सकते हैं। Job title, let's say we are looking for digital marketing manager, ठीक है, work location is Lucknow, fine, और what ever it is, Jodhpur में हम लोग सेलेक्ट कर सकते हैं। वर्क लोकेशन जोधपुर है, जॉब टाइम, जॉब का जो टाइप है फुल टाइप टाइम जॉब है, and then we can write description, right, what what is actually required. So मैं लिख सकता हूँ at least three years of experience, hands on experience on Google Ads, Facebook ads and SEO, right, and knowledge of paid tools, fine, team leadership skills. तो it is up to you कि क्या आपका जॉब डिस्क्रिप्शन है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। सैलरी रेंज लेट से मैं twenty thousand to thirty five thousand इसके बीच में मैं मेंशन कर सकता हूँ। Salary type is monthly, right, per month, वो मैं मेंशन कर सकता हूँ। And when are you available to start, ये सारे ऑप्शंस जो हमारे सामने, वो सारे ऑप्शंस हम लोग फिल कर सकते हैं। Then we can click on next, और यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, एक जॉब जो है वो हम पोस्ट कर सकते हैं, फाइन। तो यहाँ पर जो भी हमारे लाइक करने वाले हैं, पेज लाइक करने वाले हैं, उन तक ये जॉब पहुँच जाएगी। तो whenever you are representing right your business, आपके सामने ऐसे भी केसेस होंगे जहाँ पर आपको जॉब्स जो हैं वो पोस्ट करनी पड़ती हैं, फाइन। उसके बाद अगर हम लोग सेटिंग्स वाले ऑप्शंस में आए तो आप देखोगे बड़ी सारी जो सेटिंग्स हैं यहाँ पर आपको दिख रही हैं, ठीक है। इन सारी सेटिंग्स में क्या-क्या चीज़ें हैं इनको हम लोग देखेंगे। जब हम सेटिंग्स में आते हैं तो सेटिंग्स में भी आप देख सकते हो मैसेजेस रिलेटेड सेटिंग्स हैं, पेज इन्फो रिलेटेड सेटिंग्स हैं।
Templates and tabs, notification, advanced messaging, page roles, इन सारी चीज़ों से रिलेटेड आप देख सकते हो यहाँ पर सेटिंग्स हैं, ठीक है। तो सेटिंग्स का सेक्शन जो है वो भी बहुत डीप है, बट इस सेक्शन पे आप कब पहुंचोगे जब आप अपना एक बेसिक पेज जो है वो क्रिएट कर लोगे। तो गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोगों ने यही समझने की कोशिश करी कि किस टाइप से हम लोग एक अपना बेसिक पेज क्रिएट कर सकते हैं फेसबुक के थ्रू। नेक्स्ट वाले वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो बहुत सारी सेटिंग्स हैं, यहाँ पर जो बहुत सारी आपको सेटिंग्स दिख रही हैं, ये सेटिंग्स अलग-अलग सेटिंग्स क्या हैं, किस तरीके से काम करती हैं। जैसे अगर हम लोग यहाँ पर सेटिंग्स वाले सेक्शन के अंदर जा रहे थे तो यहाँ पर पेज इन्फो से रिलेटेड जो सेटिंग्स हैं उसका क्या मतलब है, जो जनरल हमारी सेटिंग्स हैं उनका यहाँ पर आप चीज़ें देख रहे हो इनका क्या मतलब है, ठीक है। यहाँ पर टैब्स एंड जो टेम्पलेट्स हैं इनका क्या मतलब है, इन सारी चीज़ों को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाले हैं। फाइन गाइस, पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात करी थी किस टाइप से हम लोग जो हमारा फेसबुक का पेज है उसको क्रिएट कर सकते हैं। फेसबुक का जो पेज हम लोग क्रिएट करते हैं वो हम लोग अलग-अलग जो है एंटिटीज़ उनके लिए क्रिएट कर सकते हैं। हम आ, किसी इंडिविजुअल के लिए क्रिएट कर सकते हैं, कोई सेलिब्रिटी उसके लिए क्रिएट कर सकते हैं, और अगर हम कोई बिजनेस रन कर रहे हैं तो हम उसके लिए Facebook page क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं और बहुत सारी सेटिंग्स की जो Facebook page में अवेलेबल है और हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। बहुत सारी सेटिंग्स गाइज अवेलेबल है। तो गाइज ये वाला पेज आप देख सकते हो मेरे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर, ये वाला डमी पेज हम लोगों ने क्रिएट किया था और कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन भी हम लोगों ने एंटर करी थी in the form of Facebook profile picture, और यहाँ पर जो आप कवर इमेज देख रहे हो वो हम लोगों ने एंटर किया था और उसके साथ साथ कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन हम लोग ने एंटर करी थी। उसके बाद गाइज यहाँ पर हम लोग आते हैं, आप देख सकते हो एडिट पेज इन्फो, एक तो ये वाला सेक्शन और एक ये सेटिंग्स वाला सेक्शन, ये दो बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है गाइज। यहाँ पर मैं अगर एडिट पेज इन्फो पे आ जाऊँ तो जो भी हम लोगों ने बेसिक इन्फॉर्मेशन एंटर करी थी जब हम लोग इसको क्रिएट कर रहे थे इस पेज को, तो वो इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी यहाँ पर। जैसे नेम आप देख सकते हो यहाँ पर है, यूज़र नेम जो हम लोगों ने क्रिएट किया था, जो डिस्क्रिप्शन मेंशन किया था, कैटेगरी आप चाहो तो फर्दर और भी कैटेगरीज यहाँ पर ऐड कर सकते हो, ईमेल एड्रेस, लोकेशन, और यहाँ पर अगर आपकी कोई लोकेशन नहीं है तो फिर तब भी आपके पास ऑप्शन है my page doesn't have a location, आप सेलेक्ट कर सकते हो। सर्विस एरिया, किस एरिया में आप सर्व करते हो वो, एंड टेम्परेरी सर्विस चेंजेस अगर कुछ हुए हैं, जैसे अगर कोई कोई कुछ जैसे कोविड के ही केस है तो इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बीच में जहाँ पर लॉकडाउन वगैरह आप किस टाइप से ऑपरेट कर रहे हैं वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। मोर में प्राइवेसी पॉलिसी, प्रोडक्ट्स आपके क्या है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन, प्राइस रेंज, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने पहले भी देखी थी और जो दूसरे हमारे अकाउंट्स हैं उनको भी हम यहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये हमारी बेसिक जो है वो इन्फो है। तो सबसे पहले गाइज आपको क्या करना है, यहीं पर आना है, ठीक है, पेज स्टैब्लिश करने के बाद, और मेक श्योर करना है कि ये वाली जो इन्फॉर्मेशन है हंड्रेड परसेंट करेक्ट हो, एक्यूरेट हो, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर फिल हो। उसके बाद हम लोग गाइज सेटिंग्स वाले सेक्शन में आते हैं। अब सेटिंग्स वाले सेक्शन में अगर आप आओगे तो आप देखोगे बहुत सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिख रहे हैं, ठीक है। मैसेजिंग की हम लोग बात बाद में करेंगे क्योंकि एक सेपरेट सेक्शन है। उसके अलावा हम लोग यहाँ पर अगर पेज इन्फो पे आए तो देखोगे आप वही वाले ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिख रहे हैं। उसके बाद गाइज अगर हम लोग यहाँ पर टेम्पलेट्स एंड टैब्स के ऊपर आ जाते हैं, ठीक है, टेम्पलेट्स एंड अभी मैं जनरल के ऊपर वापस आऊंगा, ठीक है, टेम्पलेट्स एंड टैब्स के ऊपर आते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है गाइज। यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर आप क्या देख रहे हो, home, events, reviews, about, more में जाएंगे तो ये सारे आपको यहाँ पर ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं। फाइन, तो ये जो गाइज ऑप्शन आपको यहाँ पर दिख रहा है इनको हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। देख रहे हो आप, इवेंट्स, रिव्यूज, अबाउट, वीडियोस, फोटोज, जॉब्स, ऑफर्स, किसी को अगर आप नहीं दिखाना चाहते, लेट्स से आप ऑफर्स नहीं दिखाना चाहते हो या किसी चीज़ को आप कुछ जो है किसी सीक्वेंस में सेट करना है, जैसे रिव्यूज़ को मैं ऊपर सेट शो करना चाहता हूँ तो दैट आई कैन डू, ठीक है। मैंने रिव्यूज़ को ऊपर यहाँ पर जो है वो शो कर दिया है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम लोग कर सकते हैं। देखो अब होम्स के बाद सीधे यहाँ पर रिव्यूज़ आ गए and then we have events, right. तो यहाँ पर हम लोग ये सारे ऑप्शंस जो है उनको सेट कर सकते हैं। कम्युनिटी सर्विसेज, अगर हमारी कोई सर्विसेज है हम उन्हें शो कराना चाहते हैं, आई कैन गो अहेड और यहाँ पर मैं सर्विसेज वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकता हूँ। जो भी हमने सर्विसेज मेंशन करी वो यहाँ पर शो होने लगेंगी। शॉप है अगर हमारी तो शॉप वाले ऑप्शन को हम लोग ओपन कर सकते हैं। तो गाइस ये एक्चुअली इस बात पे डिपेंड करता है कि आपकी टेम्पलेट कौन सी सेलेक्टेड है। देखो टेम्पलेट का क्या मतलब है कि हमारे पेज के ऊपर यहाँ यहाँ कौन कौन से ऑप्शंस आ रहे हैं और ये ऑप्शंस हम लोग या जो हमारी जो टेम्पलेट है वो इस बेसिस पे सेलेक्ट करते हैं कि हमारा बिजनेस टाइप क्या है। हम अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर टेम्पलेट सेलेक्ट करते हैं। तो अगर मैं यहाँ पर आऊँ तो आप देख सकते हो करंट टेम्पलेट हमारी वेन्यूज है, राइट। उसके बाद हम देख सकते हैं यहाँ पर बिजनेस वाली हमारी टेम्पलेट है। उसके बाद नॉन प्रॉफिट अगर हमारी ऑर्गेनाइजेशन, अगर हम पॉलिटिशियन हैं, ठीक है, तो उससे रिलेटेड ये टेम्पलेट, अगर हम सर्विस बिजनेस में हैं ये है, पब्लिक फिगर है ये है, तो हम किस टाइप का बिजनेस रन कर रहे हैं, हम किस टाइप के पेज बनाना चाह रहे हैं, उसके हिसाब से हमें टेम्पलेट सेलेक्ट करनी है और उसी के हिसाब से हमें यहाँ पर ऑप्शंस दिखाई देंगे। बात समझ में आई? कौन से वाले ऑप्शंस गाइस? ये वाले ऑप्शंस जिनकी हम बात कर रहे हैं। तो अगर आप कंफ्यूज हैं कि किसी दूसरे के पेज पर आप गए और देखा कि अरे इसके पेज पे तो ये ऑप्शन दिख रहा है, हमारे पेज पे ऑप्शन क्यों नहीं दिख रहा है, ये इसलिए नहीं दिख रहा है क्योंकि आपने यहाँ पर वो टेम्पलेट नहीं सेलेक्ट करी है। तो लेट से अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ और मैं मान लेता हूँ कोई एक हम लोग सेलेक्ट करते हैं जैसे पब्लिक फिगर, तो पब्लिक फिगर में आप देखोगे तो यहाँ पर अबाउट, वीडियोस, इवेंट्स और मोड्स में आपको ये सारी चीज़ें आपको दिखाई देंगी, ठीक है। और ये वाले जो हमारे टैब्स हैं वो आपके हिडन हैं और यहाँ पर जो बटन्स हैं वो ये आप बटन्स यहाँ पर लगा सकते हो, ठीक है। बटन्स ऑन टूल बार जो हम लोग सेट करते हैं यहाँ पर, right over here I have that option कि मैं वो बटन्स लगा सकता हूँ। बट यहाँ पर आप देखो ये सारे हमारे सामने बटन्स हैं, तो अकॉर्डिंग टू our रिक्वायरमेंट हम ये सारे बटन्स यहाँ पर लगा सकते हैं, फाइन। तो अगर हम लोग यहाँ पर, मैंने पॉलिटिशियन ओपन किया था, अगर हम लोग बिजनेस पे आ जाएं तो बिजनेस में भी आप देख रहे हो ये बटन ऑन टूल बार आपको ये वाले ऑप्शंस दिख रहे हैं और यहाँ पर होम, ग्रुप्स, जॉब्स, इवेंट्स। तो पिछली बार टैब कुछ और थे, इस बार टैब्स आप देख रहे हो कुछ और है। तो जो भी आप यहाँ पर टेम्पलेट सेलेक्ट करोगे, जैसे यहाँ पर एक स्टैंडर्ड टेम्पलेट भी है, स्टैंडर्ड टेम्पलेट भी हम लोग यहाँ पर सेट कर सकते हैं। यहाँ पर अगर हम लोग जाएं तो शॉपिंग टेम्पलेट भी अगर आप देखो, ठीक है, तो शॉपिंग टेम्पलेट भी हम लोग यहाँ पर सेट कर सकते हैं, फाइन। यहाँ पर हम लोग फिर से वापस आते हैं तो आप देख सकते हो कि ये सारे जो है हमें ऑप्शंस यहाँ पर दिख रहे हैं, फाइन। एक बार हम लोग वापस आते हैं टेम्पलेट्स एंड टैब्स के ऊपर, तो जो भी हमारी रिक्वायरमेंट होगी, ये ये हमारा मेन लैंडिंग पेज होता है, you can not change this thing. और अगर आपने कुछ चेंजेस किए हैं तो इस टेम्पलेट के जो डिफॉल्ट्स हैं उनको आप सेलेक्ट कर सकते हो, उसके हिसाब से वापस चीज़ें सेट हो जाएंगी, फाइन। तो ये हमारा टेम्पलेट्स एंड टैब का सेक्शन है, जो यहाँ वाली जो चीज़ है ना, इसको हमारे इस पर्टिकुलर सेक्शन को जो है ये कंट्रोल करता है, राइट गाइस। और यहाँ पर आप देख रहे हो ये जो लाइक शेयर्स वाले ऑप्शंस आप देख रहे थे वो सारे यहाँ के हमारे ऑप्शंस हैं। हम बटन्स भी ऐड कर सकते हैं, यहाँ पर हम बहुत सारे ऑप्शंस हैं हमारे पास, हम बटन्स भी ऐड कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू our रिक्वायरमेंट। उसके बाद हम नोटिफिकेशंस में आते हैं।
तो यहाँ पर आ, किस टाइप से हम लोग नोटिफिकेशन चाहते हैं वो हमें यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। पेज के ऊपर अगर इंटरेक्शंस हो रहे हैं, ठीक है, हमारे पेज के ऊपर, तो उनके नोटिफिकेशंस आपको किस टाइप से चाहिए वो सारे ऑप्शंस हैं। तो ये आपके ऊपर है कि आप किस टाइप से नोटिफिकेशंस जो है उनको यहाँ पर जो है वो एक्टिवेट करना चाहते हो। एडवांस्ड मैसेजिंग और मैसेजिंग के बारे में जैसे मैंने आपको बताया मैं बाद में बताऊंगा। पेज रोल्स के बारे में हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। उसके बाद अगर आप इस पेज से कोई पॉलिटिकल एड्स रन करते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर कुछ परमिशंस लेनी पड़ेंगी, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर कर सकते हो। उसके बाद आप अपने पेज को Instagram से कनेक्ट कर सकते हो, आप अपने पेज को व्हाट्सएप से यहाँ से कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। पेमेंट्स वगैरह चीज़ें अगर हमें सेट करनी है तो वो भी हम लोग कर सकते हैं। जो भी हमने चेंजेस किए हैं पेज मैनेजमेंट से लेकर वो आप देख सकते हो, उनकी हिस्ट्री आपको यहाँ पर दिखेगी कि कब क्या चेंज किए गए हैं पेज मैनेजमेंट से लेकर, राइट। अब मैं आ जाता हूँ जनरल वाली सेटिंग्स के ऊपर, फाइन। तो सेटिंग्स की अगर हम बात करें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, पेज इन्फो। उसके बाद आप टेम्पलेट्स एंड टैब सेट कर सकते हो, नोटिफिकेशन सेट कर सकते हो, और उसके बाद गाइस हम लोग आ सकते हैं जनरल वाले ऑप्शन के ऊपर। अब गाइस यहाँ पर देखो जनरल वाले ऑप्शन में क्या है, पेज विजिबिलिटी। तो अगर मैं चाहूँ तो मैं अपने पेज को अगर अनपब्लिश करना चाहूँ तो मैं अनपब्लिश कर सकता हूँ, बाद में मैं फिर से इसको पब्लिश कर सकता हूँ। विजिटर्स पोस्ट, ठीक है, कौन यहाँ पर मतलब आप जो है ऑप्शन है आपके पास कि आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो कि anyone who can publish to this page और anyone who can add and add and add photos and videos to this page, right. तो यहाँ से मेरे पास ऑप्शन है, I can change this thing कि अगर मुझे लगता है कि पोस्ट बाय अदर पीपल मुझे नहीं अलाउ करना है, ठीक है, तो ये इस टाइप से जो प्राइवेसी के ऑप्शन है वो हम लोग कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो news feed audience and visibility for post है। तो गाइज जब कभी भी आप पोस्ट करोगे ना, you can narrow down, you can narrow down कि आपकी जो पोस्ट है उनको न्यूज फीड में आ, किन लोगों को दिखे, ठीक है, तो वो आप नैरो डाउन कर सकते हो according to their interest and gender etcetera etcetera. Post and story sharing ये ऑन है या नहीं ऑन है इसको आप लोग देख सकते हो। Messages people can contact to your page, right. Tagging ability का एक्सेस आप देना चाहते हो, तो बहुत सारे ऑप्शंस हमारे पास हैं। Page moderation is again a very important thing. यहाँ पर गाइस जाके आप क्या कर सकते हो, अगर आपको लगता है कि कुछ फ्रेजेस या कुछ वर्ड्स या कुछ ऐसी चीजें जिनको आपको ब्लॉक करना है जो आपके पेजेस के ऊपर ना आए, then you have this option, ठीक है। यहाँ पर आप वर्ड्स को ऐड करके ब्लॉक पोस्ट और comments containing the following words इस टाइप से कर सकते हो। थोड़ा सा जो है कुछ अगर जो ऐसे वर्ड्स या ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं जो आपको नहीं चाहिए तो वो चीज़ें आप कर सकते हो। प्रोफेनिटी फिल्टर्स हैं यहाँ पर जो कि अभी टर्न ऑफ है, अगर आप देखो इसको आप टर्न ऑन कर सकते हो। तो ये बेसिकली जब आपके बहुत ही कोई कॉमन रिपोर्टेड वर्ड्स होते हैं ना तो उनको ब्लॉक कर देता है। सिमिलर पेजेस के सजेशंस, पेजेस के updates, post in multiple languages आपको अलाउ करनी या नहीं अलाउ करनी वो भी आपके ऑप्शंस हैं। ट्रांसलेशन जो है आपके, अगर आप कोई पोस्ट कर रहे हो, ठीक है, तो अदर लैंग्वेजेस में अगर कोई देख रहा है उसको तो उसको ट्रांसलेशन का ऑप्शन दिखेगा कि नहीं दिखेगा। कमेंट्स किस टाइप से दिखेंगे, सारे दिखेंगे या जो मोस्ट कॉमन कमेंट्स हैं आपके पोस्ट पे वो दिखेंगे, ठीक है।
कंटेंट डिस्ट्रीब्यूशन है, डाउनलोडिंग अलाउ है या नहीं है, पेज को डाउनलोड आप कर सकते हो यहाँ से, ठीक है। आप देख सकते हो आपका जो जो भी चीज़ें हैं उसकी कॉपी आप ले सकते हो। तो अगर आप पेज डिलीट वगैरह कर रहे हो और उस पेज के सारी चीज़ों की आप कॉपी लेना चाहते हो, ठीक है, तो उस पेज को डाउनलोड करके रखना चाहते हो, रख सकते हो। छोटे छोटे बड़े सारे ऑप्शंस जो हैं वो प्रेजेंट हैं यहाँ पर, आपको एक एक करके सारे ऑप्शंस को देखना है। अगर आपको फुल पोटेंशियल पर जो Facebook page है उसको यूज़ करना है, you can merge duplicate pages, you can remove, या यहाँ पर हम बात करते हैं डिलीट करने की, ठीक है। अगर आप परमानेंटली डिलीट करना चाहते हो, जो कि <laughs> इन ट्यूटोरियल्स के बाद हम लोग इस पर्टिकुलर पेज को कर देंगे because it's not the official one, तो अगर आप डिलीट करना चाहते हो तो यहाँ से ही जाकर आप अपने पेज को भी डिलीट कर सकते हो। तो यहाँ पर बड़े सारे हमें ऑप्शंस दिखे, कुछ जो मेजर ऑप्शंस जो इस पर्टिकुलर वीडियो में शेयर करने थे वो मैंने किए आपसे। जैसे जनरल में गए हम लोग, messaging is something very different जिसकी हम लोग बाद में बात करेंगे। पेज इन्फो हो गया यहाँ पर जो हमें कंप्लीट करनी है, टेम्पलेट्स एंड टैब्स हो गया, नोटिफिकेशंस की हम लोगों ने बात करी, पेज रोल्स भी बाद में हम लोग डिस्कस करेंगे। पीपल एंड अदर पेजेस जो आपके पेज को लाइक करते हैं, ठीक है, जो लोग आपके पेज को लाइक करते हैं, जो लोग आपके पेज को फॉलो करते हैं, ठीक है, पेजेस जो इस पेज को लाइक करते हैं, you have all that list over here, right. तो अगर मैं आपको जो पुराना अपना पेज है उसके ऊपर मैं लेकर जाऊं तो यहाँ पर आपको वो सारे ऑप्शंस दिखेंगे। फाइन, मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ एक बार, इस पर्टिकुलर पेज को मैं सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ से गाइस हमें कहाँ जाना है, सीधे सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद हमें यहाँ पर कहाँ जाना है, पीपल एंड अदर पेजेस के ऊपर। तो यहाँ पर people who like this page आप देख सकते हो इतने लोग आपको दिख रहे हैं जो इस पर्टिकुलर पेज को लाइक करते हैं, ठीक है। एंड देन यहाँ पर people who follow this page वो भी पूरी लिस्ट है। Pages that follow this page वो भी आप देख सकते हो यहाँ पर, जो भी पेजेस इस पर्टिकुलर पेज को फॉलो करते हैं वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर दिख रही है। बैंड पीपल एंड पेजेस, अगर हमने किसी को बैन किया हुआ है तो वो भी आप देख सकते हो यहाँ पर, वो बैंड जो है आ, लोग भी यहाँ पर आपको दिख रहे हैं, ठीक है। तो ये सारे जो हमारे ऑप्शंस हैं आप देख सकते हो, ये सारे ऑप्शंस हमें यहाँ पर दिख। Then we have ad limits option over here. उसके बाद हमारे पास जो हमारे अलग दूसरे प्रोडक्ट्स हैं फेसबुक ओन्ड, उनको कनेक्ट करने का हमें ऑप्शन मिलता है। पेमेंट्स का ऑप्शन है, एक्टिविटी लॉग जैसे बताया, तो ये सारी चीज़ें हमें पेज सेटिंग्स वाले सेक्शन के ऊपर मिलती हैं। अगर मैं वापस एक बार बैक आता हूँ यहाँ पर, right, let's come over here, back आता हूँ मैं, तो ये हम लोग सेटिंग्स वाले सेक्शन में चले गए थे। ओके, ये हमारा ऑफिशियल पेज वापस हम लोग ओपन कर रहे हैं, राइट। तो यहाँ पर हमें बड़े सारे ऑप्शंस और भी दिखते हैं। अगर हम इवेंट्स क्रिएट करना चाहते हैं तो वो हम लोग कर सकते हैं। यहाँ पर हमें रिसोर्सेज एंड अदर जो हमारे बहुत सारे टूल्स हैं उनके भी हम लोगों को यहाँ पर ऑप्शंस दिखते हैं, ठीक है। अगर आपको कोई पेड ऑनलाइन इवेंट होस्ट करना है तो उसको आपको ऑप्शन दिख रहा है, ग्रुप्स ज्वाइन करने हैं, ये सारी जो चीज़ें हैं आप देख सकते हो, ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिखते हैं। ठीक है, बिजनेस ऐप्स अगर आपको कनेक्ट करनी है तो वो आप कर सकते हो। उसके बाद गाइज यहाँ पर हमें अपॉइंटमेंट्स, क्रिएटर स्टूडियो जैसे बड़े सारे ऑप्शंस मिलते हैं। मैंने जॉब्स जॉब्स के लिए मैंने पहले आपको बताया।
कि जॉब्स का पूरा सेपरेट सेक्शन है। And then we have insight section also. यहाँ पर गाइज आप देख सकते हो जैसे पेज इनसाइट्स में हमें पूरी जो हमारी एनालिटिक्स है, जो भी हमने पेड पोस्ट अगर कोई रन करी है इस पेज से, तो उसकी अगर हमने कोई uh, जो है ऑर्गेनिक पोस्ट यहाँ पर करी हुई है तो उनसे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है एनालिटिक्स वाली वो सारी हमें यहाँ पर दिख रही है। फाइन, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें एनालिटिक्स वाली भी यहाँ पर दिखती है। एक बार मैं फिर से वापस आ जाता हूँ यहाँ पर। एंड देन यहाँ पर पब्लिशिंग टूल्स हैं हमारे जो भी पेजेस से रिलेटेड हैं। And then we have this page quality thing, edit page info जिसकी हम लोगों ने बात करी, और कुछ सेटिंग्स। गाइस Facebook page का हम लोग optimization देख रहे हैं, Facebook page का हम लोग सेटअप देख रहे हैं। इसमें हम लोग बात करने वाले हैं पेज रोल्स ऑप्शन की। गाइस पेज रोल ऑप्शंस का मतलब क्या है पहले इसको हम लोग समझ लेते हैं। और इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं दो चीज़ें डिस्कस करूंगा आपसे। एक तो हम लोग ये देखेंगे कि किस तरीके से हम लोग जो हमारे पेज का एक्सेस है वो अलग-अलग यूजर्स को हम लोग दे सकते हैं और उनके पास क्या-क्या कंट्रोल हो सकता है। इसका हम लोग डिस्कशन करेंगे, क्यों इसकी जरूरत पड़ती है इसका भी हम लोग डिस्कशन करेंगे और क्यों ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सेकंड जो पॉइंट हम लोग डिस्कस करेंगे वो किस टाइप से हम अपने Facebook page को व्हाट्सएप के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, यानी कि हमारे पेज के ऊपर कोई विजिटर आ रहा है तो किस टाइप से सिंगल क्लिक से वो हमारे व्हाट्सएप के ऊपर भी मैसेज कर सकते हैं या हमसे वो व्हाट्सएप के थ्रू भी कनेक्ट हो सकता है। तो पहली चीज़ जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो एक्सेस के बारे में डिस्कस करने। गाइस एक्सेस की ज़रूरत क्यों पड़ती है, आखिर क्यों हम अपने पेज का एक्सेस जो है वो किसी को देना चाहते हैं। तो गाइज जब आप किसी बड़े पेज के ऊपर काम कर रहे होते हैं तो आपको बहुत सारे यूजर्स चाहिए होते हैं, टीम चाहिए होती है, क्योंकि जब हम पेज को देखते हैं, एक जो हमारा Facebook page है तो ये हमारे बिजनेस को भी रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। इसी Facebook page के थ्रू गाइज हम लोग क्या करते हैं, अपने एड्स भी रन करते हैं, बड़े सारी चीज़ें हम लोग इस पर्टिकुलर Facebook page के थ्रू करते हैं। तो जो लोग हमारी एड्स टीम में, जो लोग हमारे पेड एड्स कैंपेन्स रन कर रहे हैं, उन्हें भी हमारे Facebook page का एक्सेस चाहिए होता है। हमारी टीम में कुछ लोगों को जो हमारे पेज की इनसाइट्स है उसकी भी ज़रूरत पड़ती है, यानी कि एनालिसिस करते हैं। कुछ केसेस में हमें उन लोगों की ज़रूरत पड़ती है, उन लोगों को एक्सेस देना पड़ता है जिनको हमारे Facebook page के ऊपर पोस्ट करना है। तो हम सभी को एडमिन एक्सेस नहीं दे सकते, हम सभी को अपना यूजर नेम पासवर्ड नहीं दे सकते। हम क्या करते हैं, हम उस पेज का स्पेसिफिक एक्सेस देते हैं या उस पेज के अंदर हम उस यूजर को कुछ रोल्स असाइन करके दे देते हैं। तो ये ऑप्शन कहाँ मिलता है हमको, मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर। तो गाइस हमें आना है सीधे, आप यहाँ पर देख सकते हो, हमें आना है हमने हमारी पेज सेटिंग्स वाले सेक्शन में, इसका हम लोग पहले भी डिस्कशन कर चुके हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो पेज रोल्स का आपको ऑप्शन दिख रहा है। आपको सीधे जाना है पेज रोल्स के ऊपर और पेज रोल्स के ऊपर जाने के बाद आप यहाँ पर देखोगे assign a new page role और एग्जिस्टिंग पेज रोल, ठीक है। तो यहाँ पर जो एग्जिस्टिंग पेज रोल, जैसे मैंने ये पेज बनाया हुआ था तो आप देख सकते हो केवल एक ही एडमिन अभी यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। तो ये मेरा एक्सेस यहाँ पर है, ठीक है, एडमिन वाले सेक्शन में, तो ये आप देख सकते हो। अगर गाइज मैं जो हमारा पुराना वाला Facebook page है अगर हम उसके ऊपर जाएं, या जो स्टैब्लिश्ड हमारा Facebook page है अगर हम उसके ऊपर जाएं तो उसके पेज रोल में आप देखोगे कि और भी हमें मेंबर्स वहां पर दिखाई देंगे। फाइन, तो मैं यहाँ पर आ जाता हूँ अपने पेज के ऊपर। तो गाइज यहाँ पर मैं आ चुका हूँ सीधे अपने पेज के ऊपर।
और यहाँ से हम लोग को जाना है सबसे पहले सेटिंग्स में। सेटिंग्स में मैंने आपको बताया था और यहाँ से हम आ जाते हैं पेज रोल्स में। तो सेटिंग से पेज रोल्स में आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो, नीचे आप देख सकते हो यहाँ पर पेज के जो एग्जिस्टिंग पेज रोल्स हैं वो देख रहे हो, बहुत सारे जो यूजर्स हैं वो इस पेज के एडमिन हैं, बहुत सारे जो यहाँ पर एडिटर्स हैं वो भी आप देख सकते हो इस पेज का जो कंट्रोल है उनके पास है। तो ये अलग-अलग रोल्स हैं बेसिकली, ठीक है। और यहाँ पर एजेंसी जो है वो भी यहाँ पर अटैच है, ठीक है। प्राइमरी पेज ओनर भी आप देख सकते हो यहाँ पर जो प्राइमरी पेज ओनर है, और मैं किसी और को भी अगर एक्सेस देना चाहूँ तो मैं यहाँ से दे सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर आता हूँ वापस अपने पेज के ऊपर जो हम लोगों ने नया बनाया। तो यहाँ से हम लोग नए जो भी हम लोग नए यूजर्स को ऐड करना चाहते हैं, उनको कुछ रोल्स असाइन करना चाहते हैं, वो हम कर सकते हैं। तो यहाँ पर गाइज आप देखोगे यहाँ पर एडमिन, एडिटर, मॉडरेटर, एडवर्टाइजर और एनालिस्ट, यहाँ पर पांच ये रोल्स हैं। तो इन रोल्स का क्या मतलब है, क्या स्कोप है, वो मैंने यहाँ पर चार्ट में रखा हुआ है। आप चाहो तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो, तो वो आपके फ्यूचर रेफरेंस के लिए यूज हो जाएगा। तो एडमिन के पास देख रहे हो आप सारे ही ऑप्शंस होते हैं, सारे ही ऑप्शंस जो हैं वो एडमिन के पास होते हैं, यानी कि वो एक मास्टर जो है कंट्रोलर होता है हमारे पेज का। उसके बाद अगर हम देखें एडिटर के पास, उसके बाद एडिटर के पास जो है सेकंड नंबर के रोल्स होते हैं, ठीक है। और एडिटर को अगर देखें आप तो edit the page and add apps, ये यहाँ से लेकर जितने भी नीचे ऑप्शन है वो कर सकता है, बस पेज रोल्स एंड सेटिंग्स जो है वो एडिटर नहीं दे सकता, ठीक है। मतलब दूसरे लोगों को जो पेज का एक्सेस वगैरह है वो नहीं दे सकता। वहीं पर मॉडरेटर की बात करें तो मॉडरेटर जो है वो create and delete post as pages ये नहीं कर सकता, लेकिन वो पेजेस की दूसरी चीज़ें कर सकता है, जैसे कमेंट्स वगैरह को डिलीट कर सकता है, उनके ऊपर काम कर सकता है। तो ये सारे ऑप्शंस मॉडरेटर्स के पास होते हैं। एडवर्टाइजर के पास केवल तीन ऑप्शंस होते हैं, वो ऐड क्रिएट कर सकता है, इनसाइट्स देख सकता है और आ, किसने पब्लिश किया है एज अ पेज वो आप देख वो देख सकता है, right, see who published as the page. Analyst को अगर आप देखो तो एनालिस्ट जनरली एनालिसिस के पॉइंट ऑफ व्यू से होता है, वो केवल इनसाइट्स देख सकता है और किसने पेज पे पब्लिश किया है वो वो देख सकता है। तो ये आप देख रहे हो ये सारे कंट्रोल्स हैं। तो अगर मुझे किसी यूजर को देना है तो मैं यहाँ पर जाऊंगा, जैसे मैं यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ कुछ भी, जैसे मैं यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ अभिषेक, ऐसे रैंडम नेम, तो जो भी मेरा अभिषेक फ्रेंड होगा उसको मैं यहाँ पर एक्सेस दे सकता हूँ। तो मुझे पहले उसको एज अ फ्रेंड ऐड करना पड़ेगा और उसके बाद मैं उसको यहाँ से एक्सेस दे सकता हूँ, ठीक है। जो भी मैं एक्सेस देना चाहता हूँ आप देख सकते हो यहाँ से मैं वो एक्सेस को दे सकता हूँ। तो गाइज इस टाइप से हम लोग जो है वो एक्सेस दे सकते हैं, पेज रोल्स हम लोग कर सकते हैं। उसके बाद मैंने बताया आपको कि किस टाइप से आप जो व्हाट्सएप है उसको आप कनेक्ट कर सकते हैं अपने Facebook page से। तो गाइज इसके लिए हमें क्या करना है, मैं यहाँ पर वापस आ जाता हूँ। गाइज यहाँ से मैं इस वाले अपने पेज के ऊपर आ चुका हूँ और यहाँ पर मुझे ऐड अ बटन के ऊपर क्लिक करना है। अब आप देख सकते हो यहाँ पर सेंड व्हाट्सएप मैसेज आ रहा है और यहाँ पर मैं गाइज क्या करता हूँ, इस नंबर को मैं अपने एंटर करता हूँ, ठीक है, और यहाँ से मैं सेंड कोड कर देता हूँ। तो मुझे यहाँ पर मेरे व्हाट्सएप के ऊपर एक कोड आ जाएगा, मैं उस कोड को यहाँ से एंटर कर दे रहा हूँ।
राइट। एंड इसके बाद गाइज मैं कर देता हूँ यहाँ पर कंफर्म, फाइन। तो आप देखोगे कि मेरा जो नंबर है वो यहाँ पर कंफर्म हो चुका है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर जो है नंबर ऑफ लिमिट हमारी जो है एक्सीड हो चुकी है, इसलिए यहाँ पर नहीं दिख रहा है, नो इश्यूज। बट यहाँ पर फिर आपका व्हाट्सएप का बटन आ जाएगा और उसके ऊपर कोई क्लिक करेगा उस व्हाट्सएप के बटन के ऊपर तो वो आपसे व्हाट्सएप में कांटेक्ट कर सकता है। तो गाइज ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। इस टाइप के जो छोटे छोटे कॉल टू एक्शंस होते हैं हमें अच्छी लीड्स दिला सकते हैं, लोग हमसे डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं। तो आपको ध्यान रखना है इस टाइप के ऑप्शंस जो हैं फेसबुक के अंदर आपको उनको सेटअप करके रखना है। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं किस तरीके से जो हम लोग Facebook page अपना बना रहे हैं उस पर हम ऑटोमेटेड मैसेजेस सेट कर सकते हैं। गाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट, बड़ा ही इंटरेस्टिंग फीचर है ये कि किस तरीके से हम ऑटोमेटेड जो मैसेजेस होते हैं उनको हम अपने Facebook page के लिए सेट कर सकते हैं। मैं दिखा देता हूँ होता क्या है ये। तो गाइस जैसे कि ये हमारा पेज आप देख सकते हो हमारे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर, और अगर कोई यहाँ पर आएगा और टेस्ट बटन, मैं इसको एक्चुअली टेस्ट कर रहा हूँ, बट कोई भी हमारे पेज के ऊपर अगर आएगा तो उसे इस टाइप से दिखाई देता है, राइट। इस टाइप से उसे मैसेज दिखाई देगा। अब आप क्या देख रहे हो कि वो यहाँ पर कुछ टाइप करेगा और फिर आपके पास वो मैसेज आएगा, आप मैनुअली वहाँ पर कुछ रिप्लाई करोगे। बट क्या हम इस प्रोसेस को ऑटोमेट कर सकते हैं? क्या कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बेसिस पर हम इस प्रोसेस को ऑटोमेट कर सकते हैं? अगर हम कर सकते हैं तो किस तरीके से कर सकते हैं? मैं एग्जांपल आपको बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल हमारा जो आ, हम मान के चलते हैं कि ये हमारे जो इंस्टीट्यूट है WsCube Tech इंस्टीट्यूट की अगर हम बात करें तो WsCube Tech इंस्टीट्यूट में बहुत सारे लोग हैं जो क्वेश्चंस, बहुत से जनरल क्वेश्चंस होते हैं। जैसे कौन से जनरल क्वेश्चंस हो जाएंगे जिनको हम एफ ए क्यूज बोलते हैं, अगर आपको पता हो तो ये एफ ए क्यूज हम इनको बोलते हैं, which is like frequently frequently asked question, ये हम बोलते हैं इसको एफ ए क्यूज। तो अब गाइज होता ये है कि आप ये चाहोगे कि जो जनरल क्वेश्चन जैसे when is your institute open, right, institute open, right, या यही हो सकता है what what are your what are your timings, right. Next question क्या हो सकता है, what courses do you provide, right, where your branch where your branch is located. तो ये सारी चीजें गाइस आप क्या देख रहे हो। उसके बाद और भी बहुत सारी चीजें आ, जो है यूजर जो है वो पूछ सकता है, ये जनरल क्वेश्चंस हैं तो यूजर पूछ सकता है। अब अगर कोई यूजर कोई क्वेश्चन पूछ रहा है, इस टाइप का कोई क्वेश्चन पूछ रहा है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, मैनुअली उसको रिप्लाई करना पड़ेगा। हर बार आपको क्या करना पड़ेगा, मैनुअली रिप्लाई करना पड़ेगा। Okay our timings are like, जैसे ये वाला क्वेश्चन है व्हाट आर योर टाइमिंग्स, तो इसमें आप क्या रिप्लाई करोगे, our timings are like, our timings are from nine A M to seven P M, ये आप रिप्लाई करोगे। तो ये हो जाएगा क्वेश्चन, और मैं इसको लिख देता हूँ यहाँ पर, ये हो गया हमारा क्वेश्चन, ओके, ये क्वेश्चन हो गया और ये हो गया हमारा आंसर। और उसके बाद what courses do you provide, ये भी हमारा क्वेश्चन हो गया। और इसके नीचे हम मैं एक बार आंसर लिख देता हूँ, यहाँ पर आंसर हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा digital marketing courses, digital marketing course यहाँ लिख सकते हैं हम, वेब डेवलपमेंट कोर्स जो हम प्रोवाइड करते हैं, third can be Android एंड्रॉयड, एंड्रॉयड डेवलपमेंट कोर्स हम लिख सकते हैं इसको, हम इसको लिख सकते हैं आईओएस डेवलपमेंट कोर्स। जो सारी चीज़ें हम प्रोवाइड करते हैं सी, सी और इसके साथ साथ सी प्लस प्लस कोर्स, तो ये सारी चीज़ें हम लिख सकते हैं, जो भी हम कोर्सेज प्रोवाइड कर सकते हैं लिख सकते हैं। Where is your branch located, तो ये चीज़ भी हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं। Where is your Jodhpur, right, ये भी हमारा आंसर हो गया। तो आप ये देख रहे हो ये सारी चीज़ें जो है जनरल जो है क्वेश्चंस हैं, ठीक है। और उसके बाद हम यहाँ पर अपनी वेबसाइट के बारे में भी बता सकते हैं। जैसे कोई अगर पूछ रहा है what is your website, तो मैं ये भी इसका आंसर दे सकता हूँ यहाँ पर, और website is like W S cube tech dot com. तो ये सारी चीज़ें क्या है गाइस, ये सारी चीज़ें जो है एफ ए क्वीज कहलाती हैं, एफ ए क्वीज कहलाती हैं, यानी कि फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस। तो अब बार बार आप नहीं चाहोगे कि इसका आप आंसर दो, राइट, मैनुअली आप इसका आंसर बार बार टाइप करो, तो आप क्या करते हो, ये सेट ऑफ क्वेश्चंस हैं जो ऑटोमेटिकली वहाँ शो हो जाएंगे। मतलब जैसे ही यूजर यहाँ पर क्लिक करेगा कुछ सेट ऑफ क्वेश्चंस भी ऑटोमेटिकली शो हो जाएंगे और उन्हीं के साथ जो आंसर्स हैं वो आपके भी ऑटोमेट हो जाएंगे। मतलब क्वेश्चन भी दिखेगा यूजर को, जब क्वेश्चन के ऊपर वो क्लिक करेगा तो उसे आंसर भी दिखेगा। तो प्रोसेस आप देख रहे हैं किस तरीके से ऑटोमेट हो सकती है। तो अब हम इसको सेट कैसे करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसको हम किस तरीके से सेट करते हैं। तो गाइज इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, ज़्यादातर जो सेटिंग्स है हमारी वो कहाँ से होती हैं, इस सेटिंग्स वाले सेक्शन से। तो सीधे मैं यहाँ पर सेटिंग्स वाला जो सेक्शन आपको यहाँ पर दिख रहा है इसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा और यहाँ से सीधे हमें इस साइड जो मैसेजिंग वाला टैब है वहाँ पर हमें जाना है, ठीक है। तो ये देख रहे हो आप मैसेजिंग वाला जो टैब है यहाँ पर हमें जाना है और यहाँ पर हमें कुछ चीज़ें सेट करनी पड़ेंगी, राइट। तो जब हम ये कुछ चीज़ें सेट कर लेंगे तो इसी टाइप से हम देखेंगे कि हमें रिस्पॉन्स दिखाई देगा। अब यहाँ पर अगर आप देखो तो ये गो टू रिस्पॉन्सेज आपको दिख रहा होगा, गो टू रिस्पॉन्सेज, हमें यहाँ गो टू रिस्पॉन्सेज के ऊपर क्लिक करना है। मैं न्यू पेज में इसको एक बार ओपन कर देता हूँ, ठीक है। न्यू पेज में मैं ओपन कर रहा हूँ, इस वाले पेज को हम लोग ओपन ही रखते हैं और यहाँ पर नए पेज में हम लोग ऑटोमेटेड रिस्पॉन्सेज जो हमको बेसिकली सेट करने हैं, रिस्पॉन्सेज वही मतलब क्वेश्चन आंसर्स जो हमें सेट करने हैं वो हम यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पर हमें ऑप्शंस मिलेंगे, हम इनको बड़ी आसानी से सेट कर सकते हैं। तो मैं इंस्टेंट रिप्लाई को एक बार ऑफ कर देता हूँ। ये क्या लिखा होगा इस फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन, वही एफ ए क्यूज, ठीक है। तो एफ ए क्यूज हमारे ऑन हो गए हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखो क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, suggest questions that people can ask your page. खुद ही हम क्वेश्चंस भी बताते हैं उनको, देखो ये क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं और उन क्वेश्चंस के बेसिस पर हम जो है उसको रिस्पॉन्स देते हैं। जो भी क्वेश्चन के ऊपर वो क्लिक करेगा उसके बेसिस पर हम उसे रिस्पॉन्स प्रोवाइड करेंगे। This is very powerful thing, right. ये आपका काम को बड़ा आसान कर देता है, सारी चीज़ें ऑटोमेट हो रही हैं। तो हम लोग चलिए यहाँ पर करते हैं, हम लोग जो है क्वेश्चंस सेट करते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से दिखेगा, तो मैं इसको एडिट करता हूँ और अलग-अलग जो है हम लोग क्वेश्चंस यहाँ पर सेट करते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन हो गया, आ, वो हो सकता है हमारा where where what is the timing वाला ही रखते हैं हम लोग, what is the timing What is the office timing लिख देते हैं, ठीक है। अभी जो है ये आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, मैं आपको समझाने के लिए केवल कर रहा हूँ। What is the office timing, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ hi the office timing, office timing, office timing is from nine A M to six P M, right, Monday to Friday, right, Monday to Friday, thanks. तो ये हमारा रिस्पॉन्स जाएगा, फाइन, परफेक्ट है। अभी ये एक ही हुआ है गाइस, हम और भी करते हैं, ऐड सेकंड क्वेश्चन करते हैं, दूसरा क्वेश्चन भी हमें ऐड करना है। दैट इज बेसिकली यहाँ पर हमने लिखा था what courses do you provide, what courses do you provide, right. किसी को अगर पता है हमारे बारे में, आ, हमारे कब ऑफिस ओपन करता है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन उसका यही होगा कि आप कोर्सेज क्या प्रोवाइड करते हैं, राइट। तो कोर्सेज को लेकर हम लोग यहाँ पर लिख देते हैं, राइट। कोर्सेज हो गए हमारे, जैसे मैंने लिख दिया Digital Marketing Course, और मैं इसको यहीं से कॉपी कर लेता हूँ गाइस, ठीक है, ताकि थोड़ा सा टाइम हमारा बच जाए। मैं इसको यहीं से कॉपी कर लेता हूँ, फाइन। ये हो गया हमारे जितने भी कोर्सेज थे हमारे, हमने इनको कॉपी कर लिया, और मैं इसको एक बार नंबरिंग दे देता हूँ, थोड़ा सा ये अच्छा लगे। देखो यूज़र एक्सपीरियंस को भी आपको ध्यान में रखना है, ऐसा नहीं है कुछ भी आप जो है वो लिख दोगे, ठीक है। यूज़र एक्सपीरियंस को भी देखना है कि प्रॉपरली वो सारी चीज़ें लिखी हुई नहीं, spelling mistake and all those things. तो ये दो हो गए। और where is your branch located, ये मैं थर्ड क्वेश्चन भी इसमें ऐड कर देता हूँ, like here it is, where is your branch located, और इसका जो आंसर है दैट विल बी, इसका जो आंसर है वो मैं रख देता हूँ यहाँ जोधपुर। परफेक्ट, ये हो गया जोधपुर, फाइन। तो ये देख रहे हो आप, ये अलग-अलग क्वेश्चंस हो गए हैं, अलग-अलग क्वेश्चंस हो गए हैं। हम क्या कर सकते हैं, आंसर्स के फॉर्म में हम कोई अटैचमेंट भी लगा सकते हैं गाइस, मतलब क्वेश्चन के साथ हम आंसर, जैसे ये किस केस में यूज होगा, जैसे फॉर एग्जांपल ये पेज है किसी ऐसे बिजनेस का जो फोटोग्राफी सर्विसेज प्रोवाइड करती है, तो अगर क्वेश्चन है yes I want to see some samples, can you provide some samples, ये क्वेश्चन आया, तो हम फिर आंसर में क्या उसको दिखाएंगे, कुछ इमेजेस, आंसर में हम उसे कुछ इमेजेस दिखा सकते हैं। तो ये कुछ हम बटन्स भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। बटन्स, मैं बटन वाला भी अभी आपको दिखाता हूँ, एक मिनट हम लोग इसमें लिख देते हैं, जैसे बटन में आ, मैं लिख देता हूँ what is your website, right, और यहाँ पर मैं बटन ऐड कर देता हूँ। वेबसाइट में बटन का नंबर लिख देंगे हम लोग, यहाँ नेम जो है ना विजिट वेबसाइट, और यहाँ मैं वेबसाइट का एड्रेस जो है उसको लिख देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। वेबसाइट का जो यूआरएल है बेसिकली उसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। ये हमारी वेबसाइट का यूआरएल मैंने कॉपी कर लिया और ये वेबसाइट यूआरएल यहाँ पर हो गया, ठीक है। अब मैं इसको गाइज यहाँ पर आप देख रहे हो क्या दिख रहा है आपको, सेव, तो मैं सेव कर दूंगा इसको, ठीक है। ये हमारा सेव हो गया। अब हमें क्या करना है, अब हमें इस चीज़ को टेस्ट करना है सही है कि नहीं है। तो उसके लिए हम गाइस क्या करेंगे, यहाँ वापस हम आते हैं, मैं एक बार इस पेज को रिफ्रेश कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ से रिफ्रेश कर देंगे हम लोग इस पर्टिकुलर पेज को। ओके, हेयर इट इज, एक बार रिफ्रेश हो जाएगा ये। उसके बाद आपका ये जो मैसेंजर है इसको आप टेस्ट कर सकते हो, बड़ी इजीली आप टेस्ट कर सकते हो। देखो यहाँ हम नीचे आते हैं, यहाँ आपको दिख रहा है योर मैसेंजर यूआरएल, हम इसको कॉपी करेंगे गाइज और इसको यहाँ पर हम पेस्ट कर देते हैं, और इसको हम लोग यहाँ पर पेस्ट करने के बाद आप देखोगे अभी तो ये मैसेंजर जो है ओपन हो जाएगा और ये जो हमने सीक्वेंसेस जो यहाँ पर बनाए हैं वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, ठीक है। तो जैसे लेट्स सी यहाँ पर अगर आप देखो WsCube Tech जोधपुर ये दिख रहा है। अब गाइज आप क्या देख रहे हो यहाँ पर, आप देखो what is the office timings, what courses do you provide, right, where your branch is located, ये वो सारे क्वेश्चंस हैं, राइट। तो अब ये सारे क्वेश्चंस यूजर को दिखाई देंगे जब वो आएगा हमारे मैसेंजर के ऊपर, जब वो क्लिक करेगा इस चीज़ के ऊपर जो यहाँ पर आप देख रहे थे गाइस, मैं वापस पेज के ऊपर आता हूँ, जो आप देख रहे थे वो जब इन चीज़ों के ऊपर क्लिक करेगा तो उसे कुछ इस टाइप का जो रिस्पॉन्स है वो दिखाई देगा, इस टाइप के यहाँ पर क्वेश्चंस उसे दिखाई देंगे। अब वो क्वेश्चन भी खुद ही, मतलब इस टाइप से दिख रहा है तो क्वेश्चन पे खुद ही क्लिक करेगा। जैसे मैं कह रहा हूँ यहाँ पर where is your branch located, ठीक है, इसके ऊपर यूजर ने क्लिक किया तो देखो आंसर ऑटोमेटिक आ गया जोधपुर। देखो दिस इज बेसिकली ऑटोमेशन, ये ऑटोमेशन आप कर सकते हैं। मैं एक बार इसको एक बार क्लियर कर देता हूँ, यहाँ से डिलीट कर देता हूँ एक बार, ठीक है, फिर से और फिर से नया कोई मैं क्वेश्चन लेने के लिए ये चीज़ कर रहा हूँ। तो मैं वापस एक बार इसको टेस्ट करता हूँ, ठीक है, वापस जो है किसी दूसरे ऑप्शन के साथ हम लोग इसको टेस्ट करते हैं एक बार, तो और ज़्यादा हमें प्रैक्टिस हो जाएगी और जो है क्लियरिटी हो जाएगी। गाइस आपको क्या करना है, साथ ही साथ थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस करते रहना है ताकि चीज़ें जो है वो आपको समझ में आती रहें। तो एक बार मैं फिर से गाइस क्या करता हूँ, इसको कॉपी करता हूँ, ये बेसिकली टेस्टिंग है और मैं इसको कॉपी करूँगा यहाँ पर और वापस मैं इसको पेस्ट करता हूँ। पहला वाला जो है गाइस वो हम लोगों ने आ, जो है रिमूव कर दिया था, ठीक है, तो मैं वापस इसको करता हूँ एक बार और वापस अगर आप देखेंगे तो फिर अलग से आपको वापस जो है क्वेश्चंस दिखाई देंगे, फाइन। तो लेट्स सी, ओके, ये यहाँ पर कुछ एक्चुअली अभी टेस्टिंग है तो ये मैं इसको डिलीट कर देता हूँ ताकि फ्रेश वापस ओपन हो जाए। एक बार मैं फिर से इसको क्लिक करता हूँ, ठीक है, वो पुरानी वाली डेटा दिखाई दे रही थी क्योंकि मैं कन्वर्सेट कर चुका हूँ, मैं करने कन्वर्सेशन स्टार्ट कर दिया इसलिए वो पुराने वाला दिखाई दे रहा है। मैं फिर से स्टार्ट करेगा कोई नया यूजर तो उसको वही चारों ऑप्शन दिखेंगे जैसे यहाँ पर दिख रहा है। तो अब जैसे हम यहाँ पर कर रहे हैं what courses do you provide, तो आप क्या देखोगे जब हम what courses do you provide तो देखो ये पांचों आंसर्स हमें यहाँ पर दिख गए। तो ये सारा गाइस क्या है, ये सारा ऑटोमेशन है। तो इसको भी आप ऑटोमेट कर सकते हैं, जो सारी प्रोसेसेस आपको दिख रही हैं इनको ऑटोमेट कर सकते हैं, बट इतना ईजी नहीं, आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा किस टाइप के क्वेश्चंस वगैरह आपको रखने। मैं आपको एक इमेज वाला भी दिखा देता हूँ गाइस, जैसे एक क्वेश्चन मैं इमेज वाला भी ऐड कर देता हूँ, नीचे ही हम लोग ऐड कर देते हैं, जैसे show show us your show us your portfolio, right, portfolio, मैं इसको पोर्टफोलियो लिखता हूँ यहाँ पर, शो अस योर पोर्टफोलियो, और यहाँ पर जो ऑटोमेटेड रिस्पॉन्स में क्या जाएगा, एट एन अटैचमेंट जाएगा, और अटैचमेंट में हम लोग चेंज कर देते हैं इमेज। मैं कोई रैंडम सी इमेज ले लेता हूँ पोर्टफोलियो के नाम पे, जैसे इसी को ले लेता हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है, ये हमारी एक इमेज हो गई, ये अपलोड हो गई, वीडियो भी हो सकता है, पर इमेज भी हो सकती है, वीडियो भी हो सकता है। ये चीज़ हो गई हमारी। अब हम इसको कर देंगे सेव। अब गाइज आपको पता है क्या करना है, वापस हमें आना है, इसको करना है डिलीट यहाँ से, ठीक है। लेट्स सी, ये सेव हो गया हमारा। हाँ, प्रॉपरली मैं एक बार इसको भी रिफ्रेश कर देता हूँ, फाइन। और यहाँ पर हम वापस आएंगे और वापस अपने मैसेंजर वाले यूआरएल को हम लोग हिट करेंगे, ठीक है। मैसेंजर वाले यूआरएल को हम वापस हिट करेंगे तो देखोगे वो वाला ऑप्शन भी वहाँ पर शो हो जाएगा। कई बार क्या होता है थोड़ा सा टाइम लग जाता है, बट नहीं, आप बार बार प्रैक्टिस करोगे तो ये सारी चीज़ें भी आप बड़ी आसानी से सीख जाओगे, ठीक है। मैं वापस आता हूँ यहाँ मैसेंजर के ऊपर जो हम लोगों ने यहाँ पर यूआरएल एंटर किया था अपने जो शॉर्ट लिंक है, बेसिकली ये टेस्टिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर किसी को आपको अपना मैसेंजर देना भी है तो भी आप उसको जो है मैसेंजर इसी तरीके से आप दे सकते हो, राइट। तो यहाँ पर आप देख रहे हो पांचवा ऑप्शन नहीं दिख रहा है। Let's come back this part, okay, हम वापस आते हैं एक बार, ठीक है। और ये ऐड टू मीनू है और ये क्वेश्चन नंबर फाइव है। ऐसा करते हैं गाइज, हम लोग यहाँ से कुछ चीज़ों को रिमूव कर देते हैं एक बार के लिए। इसको रिमूव कर दिया मैंने, तीन चीज़ों को मैं रिमूव कर देता हूँ, ठीक है, ओके फाइन। ये व्हाट इज़ योर वेबसाइट है यहाँ पर, और question number two show us your portfolio है, ओके। आंसर लिख देते हैं हम यहाँ पर, हेयर इज़ योर पोर्टफोलियो, और इसके साथ ये अटैचमेंट है, अटैचमेंट है, फाइन। और इसको हम लोग कर देते हैं सेव, राइट राइट। अब आप देख रहे हैं शो योर पोर्टफोलियो आ रहा था। कभी कभी थोड़ा सा एरर होता है, मैं इसको एक बार फिर से रिफ्रेश करता हूँ। तो इन सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, बार बार आप थोड़ा सा प्रैक्टिस करेंगे तो ये सारी चीज़ें आप जो है क्लियर हो जाएंगी। बस हमको ये समझना है कि एक्चुअल जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है। कॉन्सेप्ट ये है कि कब हम और किस तरीके से हम जो हमारी प्रोसेसेस हैं उनको हम ऑटोमेट करेंगे। शो अस योर पोर्टफोलियो के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, राइट। जब शो अस योर पोर्टफोलियो के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हेयर इज योर पोर्टफोलियो दिख रहा है और इसके साथ आपको ये वाली इमेज यहाँ पर दिख रही है। तो गाइज ये चीज़ आप ऑटोमेट कर सकते हैं। बड़े सारे ऑप्शंस जो यहाँ पर आपको दिखते हैं, ये जो भी आप चाहें, जिस भी टाइप के क्वेश्चंस जो आपके बिजनेस के, प्रोडक्ट के, सर्विस के जो है रिलेवेंट हो सकते हैं, उस टाइप के ऑप्शंस आप यहाँ पर रख सकते हैं। गाइज इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले कुछ और पॉइंट्स की जो इंपॉर्टेंट हैं, इस वजह से कि हमें ऐसे और कौन-कौन सी चीज़, कौन-कौन से एफर्ट्स करने हैं अपने Facebook page के ऊपर ताकि हम किसी भी बिजनेस को वहां से प्रमोट कर सके। गाइज हम लोगों ने लास्ट के वीडियो में सीखा है कि किस तरीके से हम Facebook page बनाते हैं। हम लोगों ने ये भी सीखा किस तरीके से हम लोगो वगैरह और जो भी हमारे ग्राफिकल एलिमेंट्स हैं, जैसे लोगो हो गया, जैसे कि बैनर हो गया, कवर पेज हो गया, कवर जो फोटो होती है वो हो गई, उन सबको किस तरीके से सेट करेंगे। फिर एक बड़ी ही इंटरेस्टिंग चीज़ हम लोगों ने देखी कि किस तरीके से व्हाट्सएप को हम अपने Facebook page से कनेक्ट कर सकते हैं। तो उसके बाद एक और चीज़ हम लोगों ने समझी ऑटोमेटेड मैसेजेस को, किस तरीके से हम ऑटोमेटेड मैसेजेस को फिट कर सकते हैं या फिक्स कर सकते हैं वहां पर। और उसके बाद हम लोगों ने एक्सेस वाले कॉन्सेप्ट को भी समझने की कोशिश करी कि जो एक्सेस होता है पेज लेवल पर, इसका मतलब क्या है और इससे हमें क्या फायदा होने वाला है। तो गाइस अभी और भी बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिनको हमें ध्यान में रखना है अगर हम किसी बिजनेस को Facebook page के थ्रू प्रमोट कर रहे हैं। तो हम लोग को इन सारे पॉइंट्स को ध्यान रखना है। एक एक करके मैं सारे पॉइंट्स आपको बता रहा हूँ, बट आपको इन पॉइंट्स को कहीं नोट करना है। अगर आप कोई क्लाइंट लेते हो या किसी भी तरह आपका अपना खुद का भी Facebook page है तो आपको ध्यान रखना है कि ये सारी चीजें आप उसमें करें।
तो गाइज आप यहाँ पर देख सकते हो जो पॉइंट्स हैं मैं एक एक करके डिस्कस करता हूँ। Keep adding to your Facebook story. Guys ये बहुत सारे लोग गलती करते हैं। इस वक्त जो फेसबुक स्टोरीज हैं, अगर आप देखेंगे फेसबुक स्टोरीज का जो ऑप्शन है तो आपको दिखता है फेसबुक के ऊपर आप स्टोरीज ऐड कर सकते हैं, राइट। फेसबुक पे भी दिखता है और Instagram पे भी दिखता है। तो फेसबुक और Instagram के ऊपर जो स्टोरीज का ऑप्शन है गाइज, ये ऑप्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा इंगेजमेंट आते हैं। गाइज कई बार मैंने वर्ड जो है इंगेजमेंट का यूज़ किया है, बट मैं आपको मतलब बता देता हूँ कि सोशल मीडिया में इंगेजमेंट का क्या मतलब होता है, या Digital Marketing की लैंग्वेज में जब हम इंगेजमेंट वर्ड यूज़ करते हैं तो आखिर इंगेजमेंट का मतलब क्या है। गाइस इंगेजमेंट का मतलब है जैसे कि आपने कोई पोस्ट करा या कोई भी आपने कंटेंट डाला, कुछ भी आपने एक्टिविटी करी सोशल मीडिया के ऊपर, तो अब उसको लोग लाइक कर रहे हैं, उसको लोग शेयर कर रहे हैं, वहां पर लोग कमेंट कर रहे हैं, ठीक है, मतलब उस पोस्ट से लोग इंगेज हो रहे हैं या नहीं। तो अगर अभी तक आपको ये कंफ्यूजन है कि इंगेजमेंट क्या होता है, तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो भी हम पोस्ट डाल रहे हैं, जो भी हम कंटेंट डाल रहे हैं, लोगों को उसको लाइक करना चाहिए, लोगों को उसको शेयर करना चाहिए, उसके ऊपर कमेंट करना चाहिए। अगर एक लाइन में इसी चीज़ को वापस कहें तो इंगेजमेंट आना चाहिए, हमारे कंटेंट के ऊपर इंगेजमेंट आना चाहिए। तो गाइज ये चीज़ होती है हमारी इंगेजमेंट। तो जो हमारी स्टोरीज होती हैं गाइज, फेसबुक स्टोरीज की बात करें चाहे हम Instagram स्टोरीज की बात करें, इनके ऊपर जनरली इंगेजमेंट ज़्यादा आता है क्योंकि ये टॉप पे दिखती हैं और लोग इसको ज़्यादा देखते हैं, तो व्यूज ज़्यादा आते हैं, इंगेजमेंट ज़्यादा आते हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं। Second point is don't post without a content calendar. यहाँ पर सीधा सा मतलब ये है, प्लानिंग के बिना आपको पोस्टिंग नहीं करनी, आपको प्लान्ड वे में पोस्ट करना है, आपको ऑर्गेनाइज्ड वे में पोस्ट करना है। जो मैंने कैलेंडर आपको बताया था, अगर आपको ध्यान नहीं है तो मैं फिर से एक बार आपको बता देता हूँ। हमें डे वाइज और टाइम वाइज हमें कैलेंडर बनाना पड़ेगा। Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, इस तरीके से हमें कैलेंडर बनाना पड़ेगा। यहाँ वापस हम संडे बना देते हैं, तो इस तरीके से हमें कैलेंडर बनाना पड़ेगा और यहाँ हमारे पास टाइम होगा, ठीक है, यहाँ हमारे पास टाइम होगा। अब मंडे को कितनी पोस्ट जाएंगी और कौन सी पोस्ट जाएंगी, तो इससे क्या होगा, जो बहुत सारे जो आपके एफर्ट्स हैं कंटेंट को ढूंढने के, ये सारे एफर्ट्स आपके ऑलमोस्ट जो है, जो है खत्म हो जाएंगे। मतलब जो एक्सेसिव आप एफर्ट्स करते हैं या बिना मतलब के जो एफर्ट्स हैं वो आपके खत्म हो जाएंगे, आपका टाइम मैनेज रहेगा, आपको इस बात की टेंशन नहीं रहेगी कि ट्यूसडे को मुझे क्या पोस्ट करना है, वेडनेसडे को हमें क्या पोस्ट करना है, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि सोशल मीडिया के ऊपर आपको रेगुलर पोस्ट करते रहना है। देखो सोशल मीडिया जो, जो भी पेज रेगुलर कंटेंट पोस्ट करते हैं, रेगुलर जो है कंटेंट डालते हैं, उन पेजेस को सोशल मीडिया भी पुश करता है, मतलब दूसरों तक लेकर जाता है, दूसरों के फीड में दिखाता है। तो ये ज़रूरी है कि हम कंटेंट को रेगुलरली पोस्ट करें। और जब बात आएगी कंटेंट को रेगुलर पोस्ट करने की, तो प्रॉब्लम ये आएगी गाइस कि आप देखोगे कि आप कभी-कभी आउट ऑफ कंटेंट हो जाओगे, यानी कि आपको समझ में ही नहीं आएगा कि हम कब कौन सा कंटेंट पोस्ट करें। तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप कंटेंट कैलेंडर बनाओ, तो ये आपके काम को बड़ा ज़्यादा ईजी कर देगा। Third is जो यहाँ पर हम लोगों ने लिखा था यही पॉइंट यहाँ पर रिपीट हो गया, ये सेम पॉइंट है। Then engage with your followers, start asking about polls, questions etcetera. मतलब आपकी पोस्ट ऐसी नहीं होनी चाहिए कि वन वे कम्युनिकेशन हो। वन वे कम्युनिकेशन मतलब आपने अपनी बात कह दी, बस बात वहीं पे खत्म हो गई, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप उसमें कुछ क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, कुछ पोल्स कर रहे हैं, तो सामने से जो आपके फॉलोअर्स हैं वो भी रिप्लाई करेंगे। मतलब एक टू वे कनेक्शन जो है एस्टैब्लिश होना चाहिए। उसके बाद interact with other pages and individual. देखो यहाँ पर एक और चीज़ हमें ध्यान रखनी है, हमें बहुत ज़्यादा ईगो में नहीं रहना है कि ठीक है हमारे पास हमारा पेज है, ठीक है कोई आएगा तो हमारे पेज के ऊपर खुद ही पोस्ट करेगा, हमें किसी से इंटरेक्ट करने की जरूरत नहीं, ऐसा नहीं। अगर आपसे कोई इंडिविजुअल क्वेश्चन पूछा है तो आप उसका रिप्लाई करें। अगर आपको लग रहा है दूसरे पेजेस के ऊपर जाके कोई वैल्यूएबल चीज़ आप डाल सकते हैं, ऐसा नहीं हमेशा आप प्रमोशन नहीं करेंगे। यहाँ पर मेरा कहने का मतलब ये नहीं कि आप अपने बिजनेस की एड जाके दूसरे पेजेस के ऊपर लगा दो, ये आपको नहीं करना है। आपको क्या करना है कि अगर कहीं कोई क्वेश्चन पूछ रहा है, जैसे मैं अगर Digital Marketing ट्रेनर हूँ, तो अगर कोई Digital Marketing से रिलेटेड कोई दूसरा क्वेश्चन कहीं पर पूछ, पूछ रहा है इंटरनेट के ऊपर, तो मैं क्या कर सकता हूँ, वहां पर जाके मैं उसका रिप्लाई दे सकता हूँ, दूसरे पेज के ऊपर रिप्लाई दे सकता हूँ। तो ये मैं वैल्यू एडिशन कर सकता हूँ, बाद में उसका हमें बेनिफिट मिलता है, हमारे बिजनेस को बेनिफिट मिलता है। बट ऐसा नहीं है कि हम वहां पर पोस्ट ही ना करें। तो एंगेजमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, इंटरैक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीजें हम कर सकते हैं। गो लाइव इन केसेस, कुछ केसेस में आप लाइव जा सकते हैं। Post behind the scene things, ये बहुत सारे लोग जो हैं इस चीज़ को इनकरेज करते हैं और बहुत सारे लोग जो है इसके ऊपर भी बहुत सारा आपका एंगेजमेंट आता है। तो, अ, बिहाइंड द सीन्स वाले जो एलिमेंट्स, मतलब अभी कभी आपके टीम की photo, team in the sense office की फोटो आप डाल सकते हैं, आ, आपका जो भी आपका जो वर्क एनवायरनमेंट है वहाँ की फोटो डाल सकते हैं, कभी आप पर्सनल फोटोज जो है वो डाल सकते हैं। जैसे मैं अगर इस स्टूडियो में रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो मैं अपने इस स्टूडियो की फोटो में डाल सकता हूँ कि ठीक है मैं इस तरीके से रिकॉर्ड करता हूँ। तो ये सारे बिहाइंड द सीन्स होते हैं, इन पे भी बहुत ज़्यादा इंगेजमेंट आता है। In starting you can run page like ads. देखो एक और बड़ी इंटरेस्टिंग मैं चीज़ बताऊँ जो आप लोगों ने फील करी होगी, अगर आप किसी पेज को देखते होंगे तो सबसे पहले आपके दिमाग में क्या आता है कि इस पेज के लाइक कितने हैं, 2000, 5000, 10000। अगर उस पेज के 100-200 लाइक होते तो आपको लगता है अच्छा पेज नया है या पेज अभी कोई नई चीज़ है, इतनी इसकी क्रेडिबिलिटी नहीं है। तो शुरुआत में क्रेडिबिलिटी बढ़ाने के लिए, क्योंकि पेज लाइक्स ऑर्गेनिकली, ऑर्गेनिकली मतलब, अ, नॉर्मली कंटेंट डाल के पेज लाइक्स लाना बड़ा मुश्किल है। तो ऐसे में स्टार्टिंग में आप क्या कर सकते हो, स्टार्टिंग में आप पेज लाइक के कैंपेन्स भी रन कर सकते हो, जिसके थ्रू बहुत सारे लोग आपके पेज को लाइक करेंगे। और पेज को लाइक करने का हो सकता है आपको कोई डायरेक्ट बेनिफिट ना मिले, लेकिन होगा क्या गाइस, होगा ये कि जब लोग आपके पेज को देखेंगे कि अच्छा इस पेज के ऊपर एटलीस्ट 500 लाइक तो हैं, तो थोड़ी सी आपकी क्रेडिबिलिटी बनती है कि लोग इस पेज को लाइक करते हैं। तो गाइज आई बिलीव अभी बहुत सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। जैसे फेसबुक के बारे में हम लोग इतना डिस्कशन कर रहे हैं, लास्ट में कुछ हम लोगों ने टेक्निकल एस्पेक्ट देखा, तो आपको क्लियरिटी हो गई होगी कि आखिर ये Facebook page जो है किस तरीके से काम करता है।
गाइज हम लोगों ने लास्ट के कुछ वीडियोस में फेसबुक के बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो सीखी और हम लोगों ने सीखा किस तरीके से फेसबुक काम करता है, Facebook page पे हम लोग कौन-कौन से इंपॉर्टेंट स्टेप्स लेंगे Digital Marketing के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हमें अपने बिजनेस को प्रमोट करना है। गाइस फेसबुक के बाद या फेसबुक के साथ ही जो एक दूसरा social media platform जो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है और बहुत ही ज़्यादा पोटेंशियल है उसमें, वो है हमारा Instagram. बट गाइस Instagram के बारे में एक चीज़ आपको स्टार्टिंग में ही बता देता हूँ, वो ये है कि Instagram अगर आपको यूज़ करना है तो आपको अपने मोबाइल की तरफ ही जाना पड़ेगा, क्योंकि Instagram को जो बनाया गया है वो बनाया गया है मोबाइल ऐप के फॉर्म में, ये एक वेब प्लेटफॉर्म के फॉर्म में नहीं बनाया गया। बट हाँ, कुछ हैक्स हैं या कुछ ट्रिक्स हैं जिनके थ्रू हम Instagram को डेस्कटॉप पे भी यूज़ कर सकते हैं। डेस्कटॉप कह लें हम या गाइज को लैपटॉप कह लें, हम उसको यूज़ कर सकते हैं। बट गाइज हमें मूव करना पड़ेगा आ, इसके लिए ऐप की तरफ, यानी Instagram की ऐप से ही सारा काम हमें करना पड़ेगा। अब एक बात जो मैं आपको शुरुआत में बता देता हूँ वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपको नोट करनी है, वो ये कि जब आप Instagram के ऊपर अपना अकाउंट बनाएंगे तो वो अकाउंट आपका बनता है personal account, right, personal account. इसके अलावा Instagram के ऊपर दो और तरीके के अकाउंट्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं बिजनेस अकाउंट और क्रिएटर अकाउंट। तो गाइज अगर आपको Instagram को अपने बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से यूज करना है, अगर आपको Instagram को इसलिए यूज करना है ताकि आप अपने बिजनेस को, आप अपने खुद के बिजनेस को या अपने क्लाइंट के बिजनेस को आप जो है प्रमोट कर सकें, तो आपको फिर Instagram का बिजनेस वाला जो ऑप्शन है उसको एक्टिवेट करना पड़ेगा। यानी ये अकाउंट के टाइप्स हैं गाइज, इसको ऐसे आप समझ सकते हो, ये दो अकाउंट के टाइप्स हैं। एक हमारा अकाउंट का टाइप है Instagram पर्सनल अकाउंट और एक जो है वो है हमारा Instagram प्रोफेशनल अकाउंट होता है जिसको हम बिजनेस अकाउंट बोलते हैं, और एक और है Instagram क्रिएटर अकाउंट, बट अभी उसकी हम लोग बात नहीं करेंगे, इन दो अकाउंट टाइप्स की हम लोग बात करेंगे। तो गाइज अगर आपकी ऑलरेडी कोई Instagram के ऊपर प्रोफाइल है, तो जैसा कि आप मेरे मोबाइल पे देख सकते हो, आपको मोबाइल स्क्रीन दिख रही होगी, तो यहाँ पर ये मैं अपने Instagram अकाउंट में हूँ, ठीक है। और मेरे Instagram अकाउंट का ये जो आप देख रहे हो WsCube Tech India, ये इसका क्या है, Instagram हैंडल हम बोल सकते हैं, ध्यान रखिएगा इस बात को, या हम इसको Instagram हैंडल बोल, बोल सकते हैं, या हम बोल सकते हैं इसको Instagram user name, right, Instagram user name बोल सकते हैं हम इसको, फाइन। और उसके बाद WsCube Tech यहाँ पर हमारी प्रोफाइल का नाम है, और उसके बाद कुछ छोटा सा डिस्क्रिप्शन है हमारा जो बायो हम बोलते हैं, और उसके बाद हम कुछ यहाँ पर लिंक्स जो है वो अटैच कर सकते हैं। अगर आपकी कोई वेबसाइट है तो ये ये सारी चीज़ें गाइस ज़रूरी हैं, क्योंकि अगर हम बायो में जो है कुछ कॉल टू एक्शन, इनको हम कॉल टू एक्शन गाइस बोलते हैं, अगर हम अपनी वेबसाइट वगैरह नहीं करेंगे तो फिर वहाँ तक हम ट्रैफिक नहीं ले जा पाएंगे, ठीक है। नॉर्मल केवल आपका यहाँ पर एक प्रोफाइल टाइप की आपकी शो होगी। तो गाइस जैसा मैंने आपको बताया कि सबसे पहले हमें क्या समझना है कि हमारे पास जो हमारा Instagram की प्रोफाइल है या Instagram का पेज है, Instagram का अकाउंट है, कुछ भी इसको बोल सकते हैं, ये पर्सनल है या ये बिजनेस है। तो गाइस पर्सनल में कुछ बहुत सारी लिमिटेशंस हैं, मैं आपको बताता हूँ क्या लिमिटेशंस हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने एक पोस्ट करी, अब इस पोस्ट के ऊपर मैं जाता हूँ तो मैं ये नहीं देख सकता कि इस पोस्ट का जो इनसाइट्स है, मतलब कितने लोगों को ये पोस्ट दिखी, कहाँ कहाँ दिखी, ये सारी चीज़ें हम नहीं देख सकते। इनको बोलते हैं इनसाइट्स या एनालिटिक्स। तो पर्सनल अकाउंट में आपको ये ऑप्शन नहीं दिख रहा है, बहुत ध्यान से आप देखिए, यहाँ पर कहीं पर भी आपको ये ऑप्शन यहाँ पर नहीं दिख रहा है, ठीक है। आपको केवल जो है ये लाइक्ड बाई, जितने लोगों ने लाइक किया है वो केवल आपको इन्फॉर्मेशन दिख रही है। तो हमें क्या करना होगा, अगर आपका Instagram का पर्सनल अकाउंट है तो पहले इसे कन्वर्ट करना पड़ेगा दोस्तों हमें बिजनेस अकाउंट में। बड़ा ही आसान है किस तरीके से करना है। जो मेजर सेटिंग्स हैं गाइज वो हमें मिलती है यहाँ राइट में, आप ऊपर देख रहे हो थ्री बार आपको दिख रहे हैं। ये मैं आईओएस के प्लेटफॉर्म पे हूँ, यानी एप्पल मोबाइल से मैं ऑनलाइन हूँ, ये एप्पल वाली मोबाइल ऐप है। अगर आप जाएंगे एंड्रॉयड वाले में तब भी आपको इसी टाइप से इंटरफेस दिखाई देगा, थोड़ा बहुत हो सकता है वहाँ पर डॉट्स आपको दिखाई दें, तो थोड़ा बहुत जो इंटरफेस में चेंज होता है, बहुत स्लाइटली, बट ज़्यादा इंटरफेस में चेंज नहीं होता है, सेटिंग सारी लगभग वही रहती है। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ जो फर्स्ट ऑप्शन सेटिंग्स का है उसके ऊपर क्लिक करना है। और उसके बाद गाइज आप देख सकते हो ये नीचे आपको अकाउंट्स दिख रहा है, ठीक है, एड्स के नीचे हमें अकाउंट्स दिख रहा है, हमें अकाउंट्स के ऊपर क्लिक करना है। और अकाउंट्स में आप देखो तो ये आपसे कह रहा है switch to professional account, right. Switch to, सबसे नीचे देखो ब्लू कलर में जो लिखा हुआ है स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट, इसके ऊपर हमें क्लिक करना है। अभी कह रहा है कौन सा professional account, business professional account या क्रिएटर प्रोफेशनल अकाउंट। तो गाइज मैंने क्या बताया, हमें कौन सा करना है अभी के लिए, बिजनेस, तो मैं बिजनेस कर देता हूँ। अभी कुछ बेसिक सी सेटिंग जो है हमें बताएगा, मैं इसको कंटिन्यू कर देता हूँ। अब बिजनेस है तो बिजनेस की कोई कैटेगरी भी होगी। अब जैसे WsCube Tech वाला मैंने आपको अकाउंट दिखाया तो WsCube Tech आपको पता है कौन सी कैटेगरी, तो मैंने सेलेक्ट कर लिया, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनी है। फिर से मैं इसको नेक्स्ट करता हूँ और जो बाकी की जो सेटिंग्स हैं, बड़ी ही बेसिक सेटिंग्स होती हैं, ऐसा नहीं है बड़ी कॉम्प्लिकेटेड सेटिंग्स आपको यहाँ पे मिलेंगी, वो सारी चीज़ें हम कर सकते हैं। देखो अब क्या कर सकते हैं हम यहाँ पर कॉन्टेक्ट के लिए अपनी जो है इन्फॉर्मेशन यानी जो हमारा मेल है वो हम डाल सकते हैं, बिजनेस का एड्रेस हम डाल सकते हैं और अपना फ़ोन नंबर डाल सकते हैं। तो फ़ोन नंबर भी आप यहाँ से डाल सकते हो। तो मैं क्या कर देता हूँ, नेक्स्ट कर देता हूँ। अभी जो हमारी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन है उसको हम लोग नेक्स्ट कर देते हैं। और उसके बाद क्या करना होता है गाइज, हमारा जो ये Instagram अकाउंट है, देखो Instagram और फेसबुक एक ही कंपनी के प्रोडक्ट है, राइट। फेसबुक ही Instagram को ओन करता है। तो जब कोई भी चीज़ें ऐसी होती हैं जब एक ही कंपनी दो प्रोडक्ट्स को ओन करती है तो उनके बीच में जो इंटीग्रेशन है या कनेक्शन है वो बड़ा ईजी हो जाता है। तो हम अपने Instagram अकाउंट को और Facebook page को कनेक्ट कर सकते हैं। बट अभी के लिए गाइज हम लोग क्या कर रहे हैं, जैसे ये WsCube Tech वाला पेज है तो मैं इसको एक बार इस पेज को सेलेक्ट कर लेता हूँ और मैं कर देता हूँ नेक्स्ट, क्योंकि ये हम लोग जो हमारा ऑफिशियल WsCube Tech का Instagram है उसको हम इस वाले अपने पेज से कनेक्ट कर देंगे। बस नेक्स्ट करना है हमें। बहुत ही सिंपल सिंपल स्टेप्स हैं, ये तीन चार जो है आपको स्टेप्स मिलते हैं, ठीक है। अब मेरा ये जो है प्रोफाइल क्रिएट हो गई, ठीक है। अब ये कौन सी प्रोफाइल गाइज हो गई, ये हो गई हमारी बिजनेस प्रोफाइल। तो अब अगर मैं इसके ऊपर वापस आता हूँ तो आप अगर कंपेयर कर पा रहे होंगे तो पहले जो मैं आपको दिखा रहा था पर्सनल प्रोफाइल, उसमें आपने देखा होगा यहाँ पर ये आपको ये सारे ऑप्शंस नहीं दिख रहे होंगे, ठीक है। प्रमोशंस नहीं दिख रहा होगा क्योंकि पर्सनल प्रोफाइल से आप ऐड नहीं रन कर सकते, तो आपको प्रमोशंस नहीं दिख रहा होगा, इनसाइट्स नहीं दिख रहा होगा, जो कॉन्टेक्ट में हमने ईमेल डाला वो हमको नहीं दिख रहा होगा, ठीक है। और मैं पोस्ट के ऊपर आता हूँ, देखो पोस्ट के ऊपर हम लोग आ रहे हैं। देखो पहले क्या था, ये जो व्यू इनसाइट का ऑप्शन है ये यहाँ पर नहीं शो कर रहा था, अभी जो आप देख रहे हो ये व्यू इनसाइट का आपको ऑप्शन शो कर रहा है। तो व्यू इनसाइट हमें ये पूरी डिटेल्स देती है कि कितने लोग जो है उन्होंने हमारी पोस्ट को देखा। जैसे हम यहाँ पर आते हैं तो आप देखो प्रोफाइल विजिट्स ये हमें देती, ये हमें फॉलोअर्स देती, ठीक है, कि इस पोस्ट के थ्रू कितने फॉलोअर्स आए हैं, कितनी रीच हुई है, कितने इंप्रेशंस आए हैं। अगर हमने इसको प्रमोट करना है तो हम प्रमोट दिस पोस्ट कर सकते हैं और यहीं से हम एड रन कर सकते हैं, ठीक है, हम एड की तरह इसको चला सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शंस हमें कहाँ पर गाइज मिलते हैं, ये सारे ऑप्शंस हमें मिलते हैं जब हम अपने जो हमारी Instagram की प्रोफाइल है उसको जब हम कन्वर्ट कर देते हैं बिजनेस में। तो गाइज अगर हमें Instagram को for business point of view use करना है, बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से यूज करना है, तो गाइज हमें किस चीज़ का ध्यान रखना होगा कि हमारी जो प्रोफाइल है वो बिजनेस प्रोफाइल होनी चाहिए। एक और मैं ऑप्शन आपको दिखाता हूँ गाइज, यहाँ पर हम वापस क्लिक करते हैं, ठीक है। तो आप देख रहे हो यहाँ इनसाइट्स का ऑप्शन आपको दिख रहा है। जब आप इनसाइट्स पे क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारा जो है इन्फॉर्मेशन मिलेगी, सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। जैसे यहाँ पर आप देखो 15 जुलाई से 21 जुलाई के बीच में कितने लोगों तक हमारी पोस्ट या हमारे Instagram अकाउंट के बारे में लोगों को पता चला। तो ये आप देखो अकाउंट रीच है हमारी 1650, ठीक है। इंप्रेशंस हमारे पोस्ट के लगभग 10,000 के आसपास इंप्रेशंस जो हैं इस टाइम पीरियड के बीच में आपने देखे। इंटरैक्शंस आप देख रहे हो इतने ज़्यादा इंटरैक्शंस हमारे हुए, ठीक है। वेबसाइट क्लिक्स कितनी हुई, कॉल्स कितने आए, प्रोफाइल विजिट्स कितनी हुई, ये सारे ऑप्शंस हमें यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो गाइज ये जो सारी चीज़ें हैं इनसाइट्स वगैरह और जो हम लोगों ने यहाँ पर ऑप्शन देखे प्रमोशन के, ये सारे ऑप्शंस अगर आपकी नॉर्मल प्रोफाइल है तो नहीं। तो नॉर्मल प्रोफाइल में आप क्या करोगे, केवल बेसिक चीज़ें ही आप कर सकते हो, बहुत ज़्यादा एडवांस चीज़ें आप नहीं कर सकते, बहुत ज़्यादा इंसाइट्स नहीं कर सकते, आप नहीं समझ सकते हो कि आपकी जो पोस्ट है वो लोगों तक पहुंच रही है या नहीं पहुंच रही, किन लोगों तक पहुंची, जो आप एफर्ट्स कर रहे हो वो प्रॉपर एफर्ट्स हुए हैं कि नहीं हुए हैं। कहने का मतलब है कि सारी जो आपकी रिपोर्टिंग वाला ऑप्शन है वो सारा ऑप्शन गायब हो जाता है अगर आप जो आपका Instagram प्रोफाइल है वो पर्सनल है। तो गाइस सबसे पहला जो हमें स्टेप लेना है, जो हमें अपनी प्रोफाइल बनानी है, तो हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमारी प्रोफाइल पर्सनल नहीं होनी चाहिए, हमारी प्रोफाइल बिजनेस होनी। अगर ऑलरेडी है तो आप कन्वर्ट कर लो, अगर बना रहे हो तो आपको ध्यान रखना है कि आपको बिजनेस प्रोफाइल ही बनानी है। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में और कुछ हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ों को डिस्कस करेंगे, Instagram प्रोफाइल से लेकर किस तरीके से optimization हमें करना है। इसको गाइस जो आप यहाँ पर देख रहे हो, जैसे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनी है, हमारी कैटेगरी है, तो कैटेगरी जो हम लोगों ने सेलेक्ट करी थी अभी जब हम बिजनेस अकाउंट बना रहे थे उस वक्त, उसके नीचे ये जो है सारी चीज़ें हमारी प्रोफाइल की बायो में आती हैं। तो इस बायो में हमें क्या-क्या चीज़ें रखनी है, कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिनका हमें ध्यान रखना है बायो के पॉइंट ऑफ व्यू से, प्रोफाइल यहाँ कैसे बनानी, क्योंकि ये वो चीज़ है जो अगर आपकी प्रोफाइल के ऊपर कोई आता है।
तो इसी को देखकर वो सबसे पहले इंप्रेस होता है और उसी के बाद ही वो फॉलो करता है। उसके बाद आपकी यहाँ पर जो पोस्ट हैं उनको भी वो देखता है, ठीक है। तो और भी ज़्यादा चीज़ें हम लोग आने वाले वीडियोस में डिस्कस करेंगे, बट जो पहला स्टेप मैंने आपको बताया वो आपको ध्यान रखना है। गाइस, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आखिर क्यों हम Instagram को ही यूज़ करें अपने बिजनेस को प्रमोट करने के लिए, या क्या बेनिफिट्स हमें मिलेंगे अगर हम अपने बिजनेस को Instagram के थ्रू प्रमोट करते हैं, या Instagram हमें ऐसी कौन-कौन सी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता है जिसके बेसिस पर हम ये कह सकते हैं कि हमारा चाहे वो बिजनेस छोटा हो या बड़ा हो, हम उसको Instagram के ऊपर प्रमोट कर सकते हैं। और प्रमोट ही नहीं कर सकते बल्कि वहाँ से कुछ हम बेनिफिट्स भी ले सकते हैं, यानी पर वहाँ पर हम, आ, जो है क्लाइंट्स क्लोज कर सकते हैं, या अगर हमारा कोई प्रोडक्ट सर्विस है तो हम वहाँ से उसको सेल कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं इन सारी चीज़ों की, और कुछ पॉइंट्स हैं यहाँ पर जिनको हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे। द फर्स्ट थिंग इज, जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, इंस्टाग्रामर्स आर शॉपर्स। ये गाइस एक मेंटालिटी है, हम मान लें, या एक तरीके से हम मान सकते हैं एक कैरेक्टरिस्टिक्स है कि ज़्यादातर जो यूजर्स हैं Instagram के ऊपर वो शॉप करते हैं, वो खरीदते हैं। ये देखा गया है कि जो यूजर्स Facebook के ऊपर होते हैं और जो यूजर्स Instagram के ऊपर होते हैं, कुछ यूजर्स जो Twitter के ऊपर जाते हैं, तो Twitter के ऊपर जो यूजर्स जाते हैं वो किसी भी चीज़ को परचेज करने नहीं जाते हैं, खरीदने नहीं जाते। बट वहीं पर अगर इसको Twitter को कंपेयर करते हैं Facebook से और Instagram से, तो देखने को मिला है, रिसर्च ये शो करती है, स्टडी शो करती है, फैक्ट्स डेटा ये शो करती है कि Instagram के ऊपर जो यूजर्स हैं वो शॉप करते हैं, मतलब चीज़ों को खरीदते हैं, इंगेज होते हैं, वहाँ पर किसी भी प्रोडक्ट को, सर्विस को खरीद सकते हैं, लीड अपनी दे सकते हैं वहाँ पर। तो ये एक बहुत ही बेन-, बड़ा बेनिफिट है जो Instagram प्लेटफॉर्म के साथ है। मतलब अगर क्वेश्चन ये है कि Instagram के ऊपर हम अपने प्रोडक्ट या सर्विस को क्यों प्रमोट करें, तो उसमें ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक आंसर है कि Instagram are shoppers, Instagrammers basically are shoppers, मतलब वो लोग जो Instagram को ब्राउज करते हैं वो शॉपर्स भी हैं, वो चीज़ों को खरीदते हैं। They engage with the shoppable post and purchases from there. बहुत सारी शॉपेबल पोस्ट भी होती है Instagram के ऊपर, तो वो उससे इंगेज करते हैं और वहां से चीज़ों को खरीदते हैं। Next is you have to be consistent on Instagram platform to grow Instagram and engagement. देखो, अगर आपको लगता है कि मेरे Instagram के फॉलोअर्स नहीं बढ़ रहे हैं, मैं जो पोस्ट डालता हूँ उसके ऊपर लाइक नहीं आ रहे हैं, कमेंट्स नहीं आ रहे, शेयर नहीं आ रहे हैं, कोई सेव नहीं कर रहा है, कोई किसी भी तरीके से इंटरेक्ट नहीं कर रहा है, बहुत ज़्यादा लोगों तक पहुंच नहीं रही मेरी पोस्ट, तो इन सब के पीछे एक बहुत बड़ा रीजन है, वो होता है हमारा इनकंसिस्टेंसी। गाइज, अगर आप अपनी पोस्ट को लेकर कंसिस्टेंट नहीं है, आज आपने पोस्ट करी उसके बाद 10 दिन के लिए आप गायब हो गए और 10 दिन बाद फिर आप कुछ पोस्ट कर रहे हैं वो भी रिलेवेंट नहीं है, फिर आप गायब हो गए एक महीने के लिए और फिर उसके बाद पोस्ट कर रहे हैं, तो कभी भी आपका जो Instagram अकाउंट है वो ग्रो नहीं हो पाएगा, लोग उसको शेयर नहीं करेंगे, लोग आपकी प्रोफाइल के साथ इंटरेक्ट नहीं करेंगे। इसके लिए देखो एफर्ट ज़रूर लगेंगे, बट ये ज़रूरी है कि आप कंसिस्टेंट कंटेंट पोस्ट करें, ठीक है, रेगुलर कंटेंट पोस्ट करें। और इसी के लिए मैं सोशल मीडिया में जो सबसे पहले मैंने आपको एक स्ट्रेटजी बताई थी वो थी हमारी कंटेंट कैलेंडर की, कि आखिर कंटेंट कैलेंडर क्या होता है और वो किस तरीके से दिखता है। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग। Any type of business can adopt Instagram, starting from small cake shop to giants like Apple, and even individuals and content creators can also, uh, run their account on Instagram. मतलब ये है कि अगर आपको ये लग रहा है कि Instagram केवल और केवल बड़े बिजनेसेस के लिए है या केवल Instagram छोटे बिजनेसेस के लिए है या केवल इंडिविजुअल्स के लिए है, फ्रीलांसर्स के लिए, तो ऐसा नहीं है। Instagram एक ऐसा प्लेटफॉर्म है गाइस जो छोटे बिजनेसेस के लिए भी है। इवन जैसे मैंने एक एग्जांपल बताया, अगर आपकी एक केक शॉप है, एक छोटी सी बेकरी शॉप है, तब भी आपके लिए जो है Instagram प्लेटफॉर्म जो है वो वैल्यूएबल हो सकता है। अगर आपकी छोटी सी कोचिंग क्लासेस है, कोचिंग क्लासेस भी, भी फिर भी थोड़ा सा बड़ा वर्ड हो गया। अगर हम बात करें ट्यूशन क्लासेस की, जो एकेडमिक ट्यूशन प्रोवाइड करते हैं, एट्थ नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ को अगर आप ट्यूशन प्रोवाइड करते हैं, इस टाइप का भी अगर आपका कोई बिजनेस है, छोटे से छोटा बिजनेस है, तो उसको भी Instagram प्लेटफॉर्म से बड़ी ज़्यादा हेल्प मिल सकती है। अगर कोई बहुत बड़ी कंपनी, आप देखो इस चीज़ को जाके आप Instagram पर रिसर्च करो तो आप देखोगे छोटे से छोटे बिजनेस की भी Instagram प्रोफाइल के ऊपर बहुत ज़्यादा एंगेजमेंट है। बड़े से बड़ा बिजनेस जो वेरीफाइड बिजनेस होते हैं, वो ब्लू टिक देखते हो ना आप, ब्लू टिक, बड़े से बड़े बिजनेस, एप्पल का अकाउंट आप जाके देखो, आप एचसीएल का अकाउंट जाके देखो, आप टीसीएस का अकाउंट जाके देखो, आप किसी और बड़ी कंपनी का जो बड़े ब्रांड है उसका अकाउंट, नाइकी का, एडिडास का, रिबॉक का, ठीक है, किसी का भी आप अकाउंट जाकर देखो वहां पर, तो आप क्या देखोगे, वहां पर आपको बहुत ज़्यादा एंगेजमेंट मिलेगा। तो जितना एंगेजमेंट आपको बड़े अकाउंट्स में मिल सकता है, उतना एंगेजमेंट आपको छोटे अकाउंट्स में मिल सकता है। ऐसा नहीं है कि छोटे बिजनेसेस यहाँ पर जा नहीं सकते Instagram के ऊपर, वो खुद को प्रमोट नहीं कर सकते, ऐसा बिल्कुल नहीं। Instagram के ऊपर छोटे बिजनेसेस भी प्रमोट होते हैं। इवन छोटे बिजनेसेस के साथ मैंने इंडिविजुअल्स भी लिखा है। इंडिविजुअल्स का मतलब ये हो गया जैसे फ्रीलांसर, अगर मैं Digital Marketing की ट्रेनिंग प्रोवाइड करता हूँ एज अ फ्रीलांसर, मैं किसी कंपनी के साथ नहीं अटैच हूँ, मेरी कोई कंपनी नहीं है, मैं केवल Digital Marketing की सर्विस प्रोवाइड करता हूँ या ट्रेनिंग प्रोवाइड करता हूँ, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी मैं Instagram को बहुत अच्छी तरीके से यूज़ कर सकता हूँ और वहाँ से बड़े सारे पोटेंशियल क्लाइंट्स मैं ले सकता हूँ। तो इंडिविजुअल्स को भी हेल्प करने वाला है। उसके बाद कंटेंट क्रिएटर्स को, कंटेंट क्रिएटर्स मतलब जैसे यूट्यूबर्स हो गए और जो अलग-अलग तरीके का कंटेंट बनाते हैं, हो सकता है टेक्स्ट बेस्ड कंटेंट बना रहे हो, हो रहा हो सकता है वीडियो बेस्ड कंटेंट बना रहे हो, तो उनके लिए भी Instagram है। तो एक बात ये समझ में आती है कि Instagram आज की डेट में इतना पावरफुल प्लेटफॉर्म है, इतना ज़्यादा इंगेजिंग प्लेटफॉर्म है कि आपका बिजनेस किसी भी साइज का हो, किसी भी टाइप का हो, आप जाकर इन सारी चीज़ों को आपको प्रैक्टिकली Instagram platform पे जाना है और वहाँ पर एक-एक चीज़ आपको सर्च करनी है, राइट? एक-एक चीज़ सर्च करनी है आपको कि देखो ये वाला बिज़नेस मैं सर्च कर रहा हूँ, तो इसके वहाँ पर कौन-कौन से हमें बिज़नेसेस दिख रहे हैं। एक दूसरे टाइप ऑफ बिज़नेस मैं सर्च कर रहा हूँ, जैसे मैं कोचिंग इंडस्ट्री के बारे में सर्च कर रहा हूँ, तो वहाँ पर हमें कौन-कौन से बिज़नेसेस दिख रहे हैं। इससे आपको पता चलेगा कि जो Instagram के ऊपर बिज़नेसेस हैं उनकी वैरायटी कितनी ज़्यादा है। एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, आप इस चीज़ की भी कोशिश ज़रूर करें कि जो आपकी निश है, निश का मतलब मैं बता देता हूँ आपको, ये वर्ड कई बार आप सुनेंगे आगे। निश का मतलब होता है दोस्तों कैटेगरी। कैटेगरी जैसे मैं किस निश में काम करता हूँ, Digital Marketing में। आप किस निश में हो, आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की निश में हो। कोई अगर किसी और जैसे कोई हेल्थ वगैरह की निश है, हेल्थ प्रोडक्ट्स वगैरह कोई बेचता है तो हम बोलेंगे वो हेल्थ निश में है, ठीक है। कोई अगर ट्रेनिंग्स प्रोवाइड करता है तो हम बोलेंगे वो एडुकेशन निश में, मैं Digital Marketing निश में हूँ, ठीक है। कोई फिटनेस निश में काम कर सकता है। तो ये होती है कैटेगरी, कौन किस फील्ड में है, इसको आसान शब्दों में समझें तो कौन किस फील्ड में है, ये चीज़ होती है हमारी निश। तो Instagram के ऊपर सभी तरीके के निशेस के लिए बिजनेसेस अवेलेबल हैं। <clears throat> इसके बाद organic reach can still be there using hashtags. ऐसा नहीं है कि ऑर्गेनिक रीच नहीं, ऑर्गेनिक रीच का मतलब क्या होता है कि आप कोई पेड ऐड नहीं चला रहे हो, आप पोस्ट अपनी कर रहे हो, प्रॉपर तरीके से टारगेटेड आप पोस्ट कर रहे हो और उसके बेसिस पर वो जो पोस्ट है वो अलग-अलग लोगों तक जा रही है, आप कोई पेड प्रमोशन नहीं कर रहे हो। तो जब कभी भी पेड प्रमोशन नहीं होगा वहां पर गाइस जो वर्ड यूज होगा वो होगा ऑर्गेनिक। तो अभी भी Instagram के ऊपर ऑर्गेनिक रीच है। अगर हम प्रॉपरली हैशटैग्स वगैरह को रिसर्च करके Instagram के ऊपर लगाते हैं तो देयर आर चांसेस कि हमारी पोस्ट जो है वो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक दिखे और यही हमारा अल्टीमेट गोल होता है। Then opportunity to run Instagram ads which is still not that costly and provide you maximum reach. मतलब हम Instagram ads भी रन कर सकते हैं और अभी Instagram ads बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं। ये सारे वो रीजंस हैं जो आपको कन्विंस करते हैं कि आपको Instagram के ऊपर जाना चाहिए और Instagram के ऊपर अपनी बिजनेस प्रेजेंस बनानी चाहिए और बिजनेस को प्रमोट करना चाहिए। You can directly engage with your competitors. आप ये भी कर सकते हैं कि आपके कॉम्पिटिटर्स हैं, जैसे जो भी आपके कॉम्पिटिटर्स हैं उनके नी-, उनकी पोस्ट के ऊपर जाकर अगर लोग कुछ कमेंट कर रहे हैं तो वहां पर भी जाके आप अपनी बात कर सकते हैं, अपने पॉइंट रख सकते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर आप इंगेजमेंट बहुत ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये वो सारे पॉइंट्स हैं दोस्तों जो इस बात को जस्टिफाई करते हैं कि आज की डेट में अगर आपको अपने बिजनेस को प्रमोट करना है तो Facebook के साथ-साथ आपको Instagram के लिए बड़ी ही रिजिड, सॉलिड और अच्छी strategy बनानी पड़ेगी। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और कुछ बात करेंगे हम लोग Instagram platform के प्रैक्टिकल एस्पेक्ट के ऊपर।
गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं किस तरीके से जो हमारी Instagram की प्रोफाइल है अब हम उसको थोड़ा सा ऑप्टिमाइज करेंगे, राइट। तो जब हम optimization की बात करते हैं Instagram प्रोफाइल की, तो जनरली कुछ चीज़ें जो बहुत इंपॉर्टेंट है उनमें से एक है हमारा यूज़र नेम और दूसरा है जो हमारा है ये बायो, ठीक है। ये दो जो एलिमेंट्स है गाइस ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। अब इनको हमें एडिट करना है। तो गाइस देखो, जैसे मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि Instagram जो है वो एक मोबाइल प्लेटफॉर्म है, मोबाइल फ्रेंडली प्लेटफॉर्म है, यानी कि Instagram की ऐप है, बट इसको आप डेस्कटॉप पे भी यूज़ कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो मेरी लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर, इसको मैं लैपटॉप के ऊपर इस वक्त यूज़ कर रहा हूँ। तो सिंपली हमें क्या करना है कि Instagram dot com type करके, जैसे आप यहाँ पर आएंगे, सिंपली आपको Instagram dot com type करना है और सिंपली आपको उसमें अपना यूज़र नेम और पासवर्ड एंटर करना है। उसके बाद आप इस टाइप के डैशबोर्ड में लॉगिन हो जाएंगे। बट गाइज एक चीज़ अगर बहुत बहुत ध्यान से अगर आप इसको नोटिस करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर गाइज आप पोस्ट ऐड नहीं कर सकते, यहाँ पर आप पोस्ट ऐड अपलोड नहीं कर सकते। तो डेस्कटॉप वाले वर्जन में आपको गाइज ये फीचर तो मिलता है कि आप देख सको इसको, जैसे कि मैं यहाँ जा रहा हूँ, देखो आप इसको देख सकते हो, इसको क्लिक कर सकते हो। बट यहाँ पर अगर आप देखो तो जो पिछले से पिछला वाला वीडियो था जहाँ पर मैंने आपको इनसाइट्स दिखाई थी कि देखो कौन सी पोस्ट कितने लोगों को दिखी, किस थ्रू दिखी, ये सारे हमको वहाँ पर इनसाइट्स दिखती थी, तो वो इनसाइट यहाँ नहीं दिख रही हैं। तो बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस जो हैं वो डेस्कटॉप वाले वर्जन में हो जाते हैं। ये सारी चीज़ें दोस्तों फेसबुक में नहीं है। अगर मतलब फेसबुक आप मोबाइल से ब्राउज कर रहे हो, फेसबुक अगर आप डेस्कटॉप से ब्राउज कर रहे हो, तो ऐसा नहीं कि बड़े सारे फीचर्स जो हैं इस टाइप के जो फीचर्स है वो गायब हो जाएंगी, दोनों ही चीज़ें अवेलेबल हैं। बट Instagram में ये चीज़ है कि अगर आप Instagram को Instagram डेस्कटॉप के फॉर्म में यूज़ कर रहे हो, लैपटॉप पे जाके लॉग इन करके यूज़ कर रहे हो, उस केस में आपको प्रॉब्लम होगी, आपको वो मोबाइल वाला जो इंटरफेस है वो गाइज नहीं दिखाई देगा, मोबाइल वाला इंटरफेस नहीं दिखाई देगा, ये सारी चीज़ें आप नहीं कर पाओगे। जैसे इमेज का जो है अपलोड करना या कोई पोस्ट यहाँ पर डालना, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर नहीं कर सकते। बट मैंने आपको बताया था कि इसकी एक छोटी सी ट्रिक है जिसको अगर आप यूज़ करेंगे तो ये चीज़ भी आप कर लेंगे। तो मैं पहले आपको ट्रिक बता दे रहा हूँ। तो वो ये है गाइस कि हमें यहाँ पर देखो इंस्पेक्ट करना है, कहीं पर भी आप राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट कर देंगे और इंस्पेक्ट करने के बाद आप देखेंगे तो जैसे आप यहाँ पर कोई ऊपर दिख रहा है आपको ये मोबाइल एक्स, आईफोन एक्स, तो आप कोई भी मॉडल यहाँ मोबाइल का सेलेक्ट कर लें। मोबाइल का मॉडल सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, बहुत ध्यान से देखना है, आपको यहाँ पर रिफ्रेश करना है इसको, ठीक है, अपनी विंडो को वापस रिफ्रेश करना है। तो अब अगर आप जो देख रहे हैं यहाँ पर बिल्कुल मोबाइल ऐप जैसा हो गया। देखो यहाँ पर देखो छोटा सा प्लस आ गया। अब ये प्लस के ऊपर अगर आप क्लिक करेंगे तो बड़ी आसानी से आप यहाँ पर नई फोटोज़ वगैरह ऐड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर जब आप प्लस पे क्लिक करेंगे तो ऑल फाइल्स में जाता हूँ, बहुत सारे आपको ऑप्शंस मिलेंगे जो आप काम यहाँ से कर सकते हैं। बट फिर भी मैं आपको ये चीज़ सजेस्ट करूंगा कि आप डेस्कटॉप पे मत यूज़ करें, थोड़ा सा फ्रेंडली ज़रूर लगता है डेस्कटॉप के ऊपर यूज़ करना, क्योंकि अगर आप कोई चीज़ टाइप कर रहे हैं, ठीक है, तो डेस्कटॉप पे थोड़ा सा वो ईजी हो जाता है टाइप करना जब हम कंपेयर करते हैं उसको मोबाइल से। और बहुत सारे लोग जो हैं वो मोबाइल से ही ऑपरेट करते हैं, डेस्कटॉप से बहुत कम लोग ऑपरेट करते हैं। वी एज मार्केटर, हम एज मार्केटर जो हमको एड्स भी रन करने होते हैं, अलग अलग प्लेटफॉर्म भी देखने होते हैं, तो हम ज़्यादा कन्वीनियंट होते हैं लैपटॉप्स की तरफ। बट अगर जनरल यूज़र्स की बात करी जाए तो वो लोग ज़्यादा लैपटॉप्स के प्रति या लैपटॉप्स की तरफ जो है ज़्यादा कन्वीनियंट नहीं होते, तो वो मोबाइल के ऊपर जाते हैं। बट मैं आपको केवल एक चीज़ समझाने की कोशिश कर रहा था, इस पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो गाइज मैं इसको एक बार वापस रिफ्रेश कर दूंगा, तो एक बार वापस अगर हम इसको रिफ्रेश कर देंगे तो आप देखेंगे कि आ, ये वापस ही जो है आपके जो नॉर्मल आपका डेस्कटॉप वाला वर्जन है उसमें आ जाएगा। मैं एक बार वापस इंस्टा इंस्टाग्राम डॉट कॉम को ओपन करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है, तो ये वापस ही आपको दिख जाएगा। मैं एक बार इसको क्लोज़ कर दूँ, ठीक है, इसको जो ये इंस्पेक्ट वाला हम लोगों ने खोला था इसको हम लोग क्लोज़ करके वापस हम इंस्टाग्राम ओपन करेंगे तो आप देखोगे कि आपको ये नॉर्मली ही दिखाई देगा, राइट। तो मैं एक बार फिर से इसको रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है, तो ये ब्राउज़र ये ब्राउज़र की बेसिकली सेटिंग्स हैं, ठीक है। तो अभी देखो आप वापस जैसा मैंने शुरुआत में आपको दिखाया था, पहले वाले स्टेप में था डेस्कटॉप, वो वाला आपको यहाँ पर चीज़ दिख रही है, ठीक है। तो ये नॉर्मल देखो इसी तरीके से आप इसको यूज़ करते हैं। Now the important thing is कि हमको यहाँ जाना है, जो छोटा सा आइकॉन दिख रहा है, और यहाँ जाने के बाद प्रोफाइल पे क्लिक करना है। अब यहीं से सारे हमारे फर्स्ट जो चेंजेस हैं वो होते हैं। तो सबसे पहले आप देख रहे हो WsCube Tech India लिखा हुआ है, तो इसको हम बोलते हैं गाइज यूजर नेम। दोस्तों इसको हम लोग बोलते हैं यूज प्रोफाइल नेम भी आप बोल सकते हो उसको, ये हमारा प्रोफाइल नेम होता है, मेन नेम है हमारा, ठीक है। यूजर नेम तो ये होता है जैसे WsCube Tech India है, ठीक है, और ये हमारा मेन नेम है WsCube Tech, और ये हमारा यूजर नेम है WsCube Tech India। तो आपका यूजर नेम बहुत परफेक्ट होना, मतलब आपका अकाउंट किस बारे में है इसको बताए आपका यूजर नेम। जैसे मैं एक एग्जांपल मान के चलता हूँ, मैं Digital Marketing पढ़ाता हूँ दिल्ली में, तो अगर मैं ब्रांड अपनी नहीं शो करना चाहता हूँ मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ Digital Marketing दिल्ली। तो वो जो अकाउंट है वो इस बात को शो करता है कि ये जो अकाउंट है ये किसी Digital Marketing चीज़ से रिलेटेड है जो दिल्ली में, Digital Marketing इंस्टीट्यूट से रिलेटेड है जो दिल्ली में। तो user name is very important. तो यूज़र नेम लिखने का तरीका ये है कि या आपका पर्सनल अगर है तो आप अपने पर्सनल नाम से लिखते हैं, अगर आप किसी ब्रांड के लिए कर रहे हैं तो ब्रांड का नाम आ जाता है, बट कई बार ब्रांड का नेम प्लस सिटी भी जुड़ जाती है, कई बार ब्रांड का नेम प्लस कंट्री भी जुड़ जाती है। तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं कि किस टाइप का कॉम्बिनेशन आप यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं, राइट। उसके बाद चेंज प्रोफाइल फोटो, इसके बारे में आपको बताऊं, इंस्टाग्राम में बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, वो ये है कि इस प्रोफाइल फोटो पे आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। रीज़न ये है कि प्रोफाइल फोटो का एक्चुअली ये जो सर्किल आप देख रहे हो बड़ा छोटा होता है, मतलब यहाँ पर अगर आप देखो तो प्रोफाइल फोटो आपको यहाँ पर देखो किस तरीके से दिखती है।
मैं प्रोफाइल पे जाता हूँ, यहाँ पर तो आपको ये प्रोफाइल फोटो इस तरीके से दिख रही है, ठीक है। बट अगर आप पूरी, जैसे आपने खुद की अगर फोटो लगा रखी है, खुद की इमेज लगा रखी है और वो पूरी इमेज अगर आपको यहाँ पर दिखाना है तो दोस्तों क्या होगा कि फिर आपका फेस तो शो ही नहीं होगा, मतलब पूरी इमेज बहुत छोटी सी टाइनी हो जाएगी, छोटी हो जाएगी, क्योंकि ये जो दिखता है यूज़र को बड़ा छोटा दिखता है और यहाँ पर तो फिर भी बड़ा दिखता है, मतलब प्रोफाइल में जाके तो फिर भी बड़ा दिखता है। बट अगर आप कमेंट्स वगैरह में जाएंगे ना, जैसे यहाँ पर आप जा रहे हैं और यहाँ पर अगर आप कोई कमेंट्स वगैरह देखेंगे, ठीक है, तो कमेंट्स के साथ जो यहाँ पर दिखती है, जो प्रोफाइल फ़ोटो दिखती है दोस्तों, वो बहुत ही छोटी प्रोफाइल फ़ोटो होती है। अगर आप कमेंट्स को देखें तो इस केस में बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो ऐसे में हमें किस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमारी जो प्रोफाइल इमेज है वो इस टाइप की हो, थोड़ी सी आ, हम उसको कहते हैं जूम्ड जो होती है, जूम टाइप की हो। अगर हम फेस वगैरह यूज़ कर रहे हैं तो पूरी बॉडी को यूज़ करने से अच्छा है, मतलब पूरी बॉडी का इमेज वहाँ लगाने से अच्छा है हम केवल फेस का इतना सेक्शन जो है इसकी इमेज हम लगाएं। तो ये ये सारी चीज़ें दोस्तों क्या करती हैं, ये सारी चीज़ें जो हमारे यूज़र का एक्सपीरियंस है उसको इन्हांस करती हैं। अगर आप लोगो लगा रहे हैं तो लोगो भी आपका प्रॉपर वहाँ पर होना चाहिए, ठीक है, प्रॉपर लोगो होना चाहिए। अगर आप देखें तो बहुत सारी ब्रांड्स लोगो अपना यूज़ करती हैं। जैसे मैं यहाँ आता हूँ, नाइकी मैं ओपन करता हूँ एक बार के लिए, और देखो नाइकी ने अपना यहाँ पर लोगो शो किया है, तो आप लोगो भी यहाँ पर शो कर सकते हैं, फाइन। उसके बाद हम लोग बैक करते हैं यहाँ पर, तो ये ये चीज़ आपको समझ में आ गई, यूज़र नेम है और उसके बाद यहाँ वेबसाइट है। गाइज मैं आपको एक चीज़ बता दूं, इसमें आप मल्टीपल अगर लिंक्स क्रिएट करना चाह रहे हैं Instagram के ऊपर तो ये आप नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर आपको एक ही लिंक लगाने की फैसिलिटी मिलती है, केवल और केवल एक ही आप लिंक लगा सकते हैं। अब वो चाहे अपने फेसबुक का लगा दें आप, आप चाहे अपने Instagram का लगा दें, मतलब Instagram का अगर आपका कोई दूसरा अकाउंट है तो उसका आप लिंक नहीं लगाते हैं, उसको एट द रेट करके करते हैं, तो फेसबुक का लगा लें, या आप चाहते हैं तो Twitter का लगा लें, या आपकी वेबसाइट है तो उसका लगा लें, कोई और चीज़ है तो उसका आप लिंक लगा दें। पर कहने का मतलब यह है कि आप एक से ज़्यादा लिंक यहाँ पर नहीं लगा सकते, आपको ऑप्शन बॉक्स एक ही मिलता है, एक ही लिंक लगा। तो उसको बाईपास करने का तरीका दूसरा है, जैसे ये हम लोगों ने टूल यूज़ किया है, इस टूल पे जब कोई क्लिक करेगा, मतलब इस टूल से हमने मल्टीपल लिंक्स बना लिए, तो इसके ऊपर अगर कोई क्लिक करता है, देखो क्योंकि लिंक जो यहाँ पर सबमिट करने की आ, हमें फैसिलिटी मिली है वो केवल ये मिली कि एक हम लिंक लगा सकते हैं, नो प्रॉब्लम। जब ये एक लिंक हम लगाएंगे, जैसे यहाँ पर मैं वापस आता हूँ, देखो ये लिंक लगा हुआ है और इसके ऊपर कोई यूजर क्लिक करेगा तो वो यहाँ पर पहुंच जाएगा सीधे, देखो यहाँ पर लिंक ट्री पे पहुंच जाएगा। अब यहाँ पर हमारे पास मल्टीपल लिंक्स हैं, हमारे Twitter का, फेसबुक का, लिंक्डइन का, कोर्स स्टोर लिंक है, WsCube Tech प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट है, WsCube Tech यूट्यूब चैनल है, WsCube Tech English YouTube channel है। तो ये सारी चीज़ें हमने, सारे ही जो हमारे लिंक्स हैं उनको हमने यहाँ पर मेंशन कर दिया है, राइट दोस्तों। तो ये ये चीज़ आप कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा कि ये लिंक ट्री क्या है और किस तरीके से काम करता है। बट अभी जो हमारा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है वो ये है कि यहाँ पर केवल आपको एक ही लिंक लगाने की फैसिलिटी मिलती है। सेकंड चीज़, यहाँ पर अगर आप देखो तो ये वेबसाइट जो है ऊपर लिखी है और बायो नीचे लिखा है, बट यहाँ जब शो होता है तो बायो ऊपर शो होता है, वेबसाइट नीचे शो होती है। तो यहाँ पर देखो थोड़ा सा, जैसे मैंने यहाँ बायो में ही अगर नीचे आएंगे आप तो यहाँ पर आप देखेंगे बायो में ही मैंने लिंक्स बिलो कर दिया है ताकि लिंक्स बिलो ये देखो किस तरीके से इंडिकेट कर रहा है। तो आपको यूज़र के एक्सपीरियंस को ध्यान में रखते हुए चीज़ें करनी है। जैसे मैंने यूज़र को एक्सपीरियंस को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर बायो लिखा और बायो लिखने के बाद मैंने बिलो लिंक लगा दिया यहाँ पर, और देखो यहाँ पर नीचे आपको लिंक दिख रहा है। तो ये चीज़ अगर यूज़र यहाँ पर आएगा तो उसके चांसेस ज़्यादा हैं कि वो इस लिंक के ऊपर क्लिक करेगा, फिर हमारी जो बाकी चीज़ें हैं उनको भी देखेगा। अगर सिंगल लिंक हम यहाँ पर लगा पाते, ये लिंक ट्री को नहीं यूज़ करते, केवल सिंगल लिंक यहाँ पर लगा पाते, तो प्रॉब्लम होती हमारे लिए भी कि हम केवल एक ही चीज़ दिखा पाते, या तो हम उसे अपनी वेबसाइट पे ले जाते या तो कहीं और अगर हम ले जाना चाहते हैं, बट एक ही जगह पे हम ले जा पाते हैं। बट ये लिंक ट्री को यूज़ करके हम ये चीज़ कर सकते हैं। तो जैसे मैं वापस आता हूँ एडिट प्रोफाइल के ऊपर, तो बायो आपको बहुत ही अच्छी लिखनी है, ठीक है। आ, जैसे यहाँ पर आपका एग्जैक्ट जो आपका पर्पस है वो डिफाइन होना चाहिए। देखो ये तो कंपनी की बायो है, बट अगर हम थोड़ी सी पर्सनल बायो देखते हैं तो आपको समझ में आएगा कि पर्सनल बायोस किस तरीके से दोस्तों आपको दिखाई देंगी। तो देखो मैंने अपना नाम लिखा हुआ है और उसके बाद अगर आप देखो तो यहाँ पर लिखा हुआ है digital marketer, community enabler and trailer, और उसके बाद Google ads and GTM certified, और उसके बाद कोर्सेज एंड अदर रिसोर्सेज। फिर मैंने भी यहाँ पर जी टी ओ जो लिंक ट्री है उसको मैंने यूज़ किया। तो पर्सनल में आपको यहाँ पर शो करना है कि आप एक्चुअली क्या काम करते हो, आपकी आइडेंटिटी यहाँ पर शो होनी चाहिए। उसी आइडेंटिटी की बेसिस पे जो लोग हैं वो आपको फॉलो करेंगे। ऐसा नहीं आप यहाँ पर कुछ भी मत डालो, ठीक है, बहुत ही, क्योंकि यहाँ पर लिमिटेड आपको जो है स्पेस मिलती है। ऐसा नहीं है कि आप कुछ भी यहाँ पर डाल सकते हो, बहुत ज़्यादा आपको स्पेस मिलती है, ऐसा नहीं है दोस्तों। यहाँ पर आपको लिमिटेड स्पेस मिलती है, तो आपको टू द पॉइंट चीज़ें लिखनी है। यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें नहीं डाली, बहुत सारे लोग बड़े लंबे लंबे सेंटेंस यहाँ पर डाल देते हैं, अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देते हैं, इन सारी चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं यहाँ पर। टू द पॉइंट जो आपका प्रोफेशन है, जो आप काम करते हैं, जो आपके इंटरेस्ट है, अगर कोई हॉबी है तो वो लग सकते हैं। लंबे चौड़े सेंटेंस यहाँ लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर इसी चीज़ को हम दूसरी ब्रांड से जो है कंपेयर करें तो जैसे मैं मैकडोनल्ड्स एक बार यहाँ पर ब्रांड खोलता हूँ, देखते हैं लेट्स सी ब्रांड किस तरीके से काम करती है। तो देखो बहुत बड़ा सा लोगो है, एम, बहुत बड़ा सा कैपिटल लोगो है। और अगर आप देखो तो ये देखो, we are proud to take your order, mobile order पे। देखो पॉइंट वाइज उन्होंने सारी चीज़ें लिखी, because they are very famous, ठीक है, वो तो बहुत बड़ी ब्रांड है, ठीक है, ग्लोबल ब्रांड है, इसलिए अगर ये जो है यहाँ पर बहुत ज़्यादा चीज़ें ना भी लिखें तब भी अपना काम चल जाता है, राइट। बट जो दूसरे लोग हैं वो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर लिखते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम लोग एक बार जो है आ, किसी और पर्सनालिटी को देखते हैं, हम लोग नरेंद्र मोदी जी को देखते हैं हम लोग कि इनके में जो है क्या लिखा हुआ है, ठीक है। तो आप देखो prime minister of India simple and sober लिखा हुआ है और इनकी जो वेबसाइट है वो यहाँ लिखा, बिकॉज ये इतनी बड़ी नोन पर्सनालिटी की इनको बाकी चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। Let's come back to some other thing. हम सचिन तेंदुलकर का देखते हैं एक बार, ठीक है। तो ये देखो थोड़ा सा एक और चीज़ आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी कि आपको आपके कॉम्पिटिटर और आपके जो हमने निश की बात करी थी उसको आपको फॉलो करना पड़ेगा। और यहाँ पर अगर आप देखो तो सचिन ने भी कुछ भी ज़्यादा नहीं लिखा हुआ है। लेट्स सर्च विराट कोहली, देखो ये सारी चीज़ें जैसे मैं रिसर्च कर रहा हूँ ऐसे ही आपको करनी पड़ेंगी। विराट कोहली मैं यहाँ पर ओपन करता हूँ, अभी आप देखो, देखो विराट कोहली में लेट्स सी क्या यहाँ पर आपको दिख रहा है, ठीक है। विराट कोहली ने वो बहुत ज़्यादा चीज़ें यहाँ पर नहीं लिखी हुई हैं, ठीक है। विराट कोहली ने बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं लिखी हुई हैं, बट ये आपको देखना है यहाँ पर।
जा जाकर अलग-अलग प्रोफाइल पे कहाँ पर कौन सी चीज़ें लिखी हुई हैं और उनका क्या मतलब है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं जैसे कोई कीवर्ड टाइप करता हूँ दोस्तों, यहाँ मैं टाइप करता हूँ digital marketing, right, digital marketing, तो यहाँ पर कुछ एक प्रोफाइल आ रही है डिजिटल अनुज नाम से। लेट्स सी इनका, देखो यहाँ पर देखो ये चीज़ देखो काफ़ी क्लियर हो रही है कि ये क्या करते हैं। I help you to learn digital marketing, I teach people how to grow Instagram, founder and CEO, और उसके बाद दूसरा अपना पेज इन्होंने दे दिया, ठीक है। Join Instagram growth mastery course इनका कोई है वो उसको यहाँ पर वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो सी बहुत ही चीज़ें क्लियर है। अब यहाँ पर कोई क्लिक करेगा तो उसको समझ में आता है कि इनका कोर्स है, उसकी बात हो रही है। तो these all things make very very great impressions, right. उसके बाद ये स्टोरीज जो है इन्होंने स्टोरीज को इन्होंने इस तरीके से uh, जो है शो किया। मैं आपको बताऊंगा ये किस तरीके से आप स्टोरीज को शो कर सकते हैं। वापस आते हैं हम लोग बायो के ऊपर। तो देखो यहाँ पर जो हम एडिट प्रोफाइल में जाते हैं, यही हम हमारा सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसका हमें ध्यान रखना है। यहाँ नाम लिखना है, यूज़र नेम लिखना है, वेबसाइट यहाँ एंटर करनी, बायो प्रॉपर जैसे मैंने बताया, ईमेल, फ़ोन नंबर, जेंडर और ये सारी चीज़ें लिख के आपको यहाँ पर सबमिट कर देना है। तो ये जो पहली चीज़ है, जब आप प्रोफाइल क्रिएट करोगे तो जो फर्स्ट चीज़ है वो ये होती है, आपको यही सारी चीज़ करनी है। उसके बाद जो सेकंड चीज़ होती है वो फिर आती है आपकी ये जो आप फीड बना रहे हो इसकी डिज़ाइन किस तरीके की होगी। जैसे अभी हम लोगों ने यहाँ पर ही देखा, देखो इनकी जो थीम है अगर आप थोड़ा सा रिलेट करो तो ये जो थीम है दोस्तों, ये थीम है येलोइश, ठीक है, इन्होंने येलोइश कलर को ज़्यादा फॉलो किया है, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम नाइकी पे आए तो आप देखोगे बड़ी जनरल थीम होगी, हो सकता है इनकी जो थीम है वो बहुत जनरल थीम हो। बहुत सारे लोग जो हैं वो अलग-अलग थीम को, अलग-अलग कलर कॉम्बिनेशंस को वो फॉलो करते हैं। ये थोड़ा सा ब्लैकिश ब्लैकिश जो है थीम को फॉलो करती है ब्रांड नाइकी, ठीक है। तो आपको ये बात समझ में आ रही होगी कि ये सारी चीज़ें, छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो हमारी प्रोफाइल को स्टार्ट करने में हमें हेल्प करती हैं, प्रोफाइल को शुरुआत में जो ऑप्टिमाइज़ करने में हमें हेल्प करती हैं, इन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। और सबसे पहले जो हमारी प्रोफाइल की यहाँ जो टॉप में चीज़ दिखती है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग Instagram के एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट की बात करेंगे जिसको कि हम बोलते हैं हैशटैग्स। तो गाइस हैशटैग्स क्या होते हैं, दिखते किस तरीके से हैं, थोड़ा सा बेसिक्स की पहली बात कर लेते हैं हम लोग और उसके बाद एडवांस कॉन्सेप्ट्स के ऊपर आएंगे। तो गाइस सबसे पहले अगर मैं आपको ये बताऊं कि हैशटैग्स किस तरीके से दिखते हैं, तो फॉर एग्जांपल मैं ये एक कोई पोस्ट है और यहाँ पर पोस्ट के साथ देखो आप ये कंटेंट है, ठीक है। तो इसमें ये देखो नीचे इन्होंने चार हैशटैग्स यूज किए हुए हैं। तो मैं एक बार नोटपैड यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ, ठीक है, नोटपैड ओपन कर ले रहा हूँ, आपको एक एक चीज़ हम लोग समझाते हैं। तो सबसे पहले जब आप पोस्ट करने जाएंगे, ठीक है, पोस्ट करने जाएंगे जब कभी भी आप Instagram के ऊपर, तो आपके पास क्या होता है, आपके पास एक फ़ोटो होती है, ठीक है, फोटो आप पोस्ट करेंगे या आप क्या पोस्ट करते हैं, इमेज पोस्ट करते हैं। और इसके साथ दोस्तों होता है एक कैप्शन। कैप्शन किसे हम बोलते हैं, कैप्शन ये चीज़ है, यहाँ पर जो आप कंटेंट देख रहे हो, these यहाँ पर देखो आप जो try these seven confidence boosting affirmation, right, ये जो पॉइंट्स आप देख रहे हो, ये जो यहाँ पर लिखा हुआ है, दिस इज बेसिकली कैप्शन, इसको हम लोग कैप्शन बोलते हैं। तो मैं इसको आपको अपनी प्रोफाइल के ऊपर भी दिखाता हूँ। एक बार हम लोग अपनी प्रोफाइल के ऊपर आते हैं और अपनी किसी पोस्ट के ऊपर आते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये मेरा एक वीडियो है और यहाँ पर आप देखो this is basically the caption, इसको हम लोग बोलते हैं कैप्शन। तो ये कैप्शन, ये सारे पॉइंट्स जो हैं वो उनको आपको याद रखना है, ठीक है, ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हैं। कैप्शन शुड बी लेंदी, तो पहला पॉइंट है वो ये है कि कैप्शन थोड़ा सा लेंदी होना चाहिए, ठीक है, और नेचुरल लैंग्वेज में होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल आप लग रहा है कि कॉपी पेस्ट कर रहे हो, आपको ऐसा लगना चाहिए कि आप जो कैप्शन में लिख रहे हो उससे आप अपनी ऑडियंस से कुछ बात कर रहे हो, ठीक है, इस टाइप से आपको इसको लिखना चाहिए। प्लस इसी के साथ आपको हैशटैग्स को यूज करना है, प्लस प्रॉपर गैप देना है, ठीक है, proper gap should be there, should be there within the caption. इसका दोस्तों मतलब ये हुआ कि यहां पर देखो, अगर मैं ये पूरा पैराग्राफ एक साथ लिख दूं सब, hello friends, in this video we are going to learn about some reasons for broken links, fix broken links, it will also help in SEO, ये सब मैं एक ही लाइन में लिख देता हूं, मतलब एक साथ ही लिख देता हूं, ये गैप नहीं होगा। तो क्या होगा दोस्तों, अगर गैप नहीं होगा यहाँ पर तो ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा यहाँ पर नजर आएगा। तो अगर यहाँ पर गैप है इन बिटवीन, अगर आपको यहाँ पर बीच में गैप दिख रहा है, प्रॉपर जो है अलाइंड चीजें हैं, तो ज्यादा जो यूजर का एक्सपीरियंस है वो ज्यादा इन्हांस होगा, वो पढ़ेगा पूरा कैप्शन को, राइट गाइस। तो कैप्शन में जैसे मैंने बताया कुछ पॉइंट्स जो हैं हमारे, आ, मैं यहाँ अगर लिखूं, देखो आ, यहाँ मैं लिखता हूँ points related to great caption. तो first point is it should be lengthy, second is there should be natural language होनी चाहिए, बनावटी नहीं लगना चाहिए। थर्ड हमें हैशटैग्स यूज करना है, अभी हैशटैग के बारे में बहुत और डिटेल में हम लोग बात करेंगे। फोर्थ इज बेसिकली कि प्रॉपर हमारा गैप होना चाहिए, कैप्शन में प्रॉपर गैप होना चाहिए। और दोस्तों फिफ्थ जो पॉइंट है that is C T A. Fifth point जो है उसको हम बोलते हैं सी टी ए, जिसको हम बोलते हैं कॉल टू एक्शन, ये होना चाहिए गाइस। अब मैं आपको बताता हूँ इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, देखो जैसे मैंने कोई एक इमेज डाली अपने Instagram के ऊपर, बट उस इमेज को डालने के बाद मैं यूजर से क्या एक्शन करवाना चाह रहा हूँ ये मुझे बताना पड़ेगा। तो अगर मैं कुछ लिखता हूँ, कोई कैप्शन लिखता हूँ, उसके बाद एंड में मैं लिख देता हूँ कि also subscribe our YouTube channel और उसका लिंक दे देता हूँ यूट्यूब चैनल का, या मैं लिख देता हूँ कुछ भी, कुछ भी दूसरी चीज़, also check out my products and services on this website, उसके बाद वेबसाइट का लिंक दे देता हूँ। या मैं लिख सकता हूँ don't follow to sub, don't follow to, don't forget to follow our Instagram profile, ये मैं लिख दे रहा हूँ। ये दोस्तों है क्या, ये है कॉल टू एक्शन। इसका मतलब आप यूजर को इनकरेज कर रहे हो कि कोई ना कोई वो एक्शन ले। तो ये जो आप पांच पॉइंट देख रहे हो, ये जब कभी भी आपको कैप्शन लिखना है, ये पांच पॉइंट में आपको ध्यान रखना है कि इन पांच पॉइंट्स को आप यहाँ पर कवर करो, ठीक है। और उसके बाद थोड़ा सा मैं और डिटेल में आपको समझाता हूँ हैशटैग्स के बारे में। तो हैशटैग्स क्या होते हैं, जैसे कुछ लोगों को मैंने देखा है, जैसे आ, उन, वो अपने ही हैशटैग्स बना देते हैं, हैशटैग्स।
गुड मॉर्निंग, बट ये ये जो हैशटैग है ये सही नहीं है। जैसे वो लिखते हैं हैशटैग गुड हैशटैग मॉर्निंग, ये भी प्रैक्टिस सही नहीं है, सही तरीके से आपने नहीं लिखा, इस तरीके से नहीं लिखा जाता है, ठीक है। या हैशटैग बॉय, ठीक है, तो these are not relevant hashtag. अगर आप इस टैग टाइप से जो है कुछ भी हैशटैग यूज कर रहे हो ये किसी भी काम का नहीं है, मिस स्पेलिंग कर रहे हो तो ये किसी भी काम का नहीं है। एक और चीज बहुत मैं आपको ध्यान से बता देता हूँ, जैसे मैं यहाँ लिखता हूँ हैशटैग और लिखता हूँ गुड मॉर्निंग। अब आपको लग रहा है ये हैशटैग है, नहीं, यहाँ पर जो हैशटैग है वो केवल गुड है, हैशटैग गुड। तो दोस्तों हैशटैग कभी भी ब्रेक नहीं होते हैं बीच में, कभी भी हैशटैग्स में बीच में स्पेसेस नहीं होंगी, हमेशा ये इस टाइप से होंगे, जैसे हैशटैग गुड मॉर्निंग, ठीक है। तो हैशटैग्स होते क्या हैं दोस्तों? हैशटैग का मतलब ये होता है, जैसे मैंने Twitter वाले में भी आपको एक बार एग्जांपल बताया था, Twitter जो हम लोग देख रहे थे उसमें मैंने एग्जांपल बताया था। तो हैशटैग्स का मतलब ये होता है कि एक साथ सारी पोस्ट हैं। जैसे देखो यहाँ पर आते हैं हम लोग और मैं यहाँ सर्च करता हूँ हैशटैग Digital marketing, मैंने हैशटैग Digital Marketing सर्च किया और मैं यहाँ सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। हैशटैग इस बार ओपन हो रहा है, ये किसी की प्रोफाइल नहीं है, आईडी नहीं है। तो आप देख रहे हो इस हैशटैग में अगर आप देखो तो कितनी सारी पोस्ट हैं, एक करोड़, एक करोड़ के आसपास ये पोस्ट हैं जो इस हैशटैग में यूज हुई, यानी कि बहुत सारे लोगों ने अपने पोस्ट के अंदर हैशटैग Digital Marketing को यूज किया, ठीक है। उन सब की पोस्ट आपको यहाँ पर दिख रही। तो जैसे मैं इस पोस्ट को ओपन करता हूँ, देखो इस पोस्ट में इन्होंने इतने सारे हैशटैग यूज किए, बट कोई भी हैशटैग जो है इररिलेवेंट नहीं, इन्होंने सारे ही जो है वो हैशटैग जो भी यूज किए हैं वो रिलेवेंट हैशटैग यूज किए हैं, ठीक है। तो अब जो दूसरा बड़ा क्वेश्चन बनता है दोस्तों वो ये है कि रिलेवेंट हैशटैग्स हम फाइंड कैसे करें, कैसे हमको हैशटैग्स यूज करना है। तो फॉर एग्जांपल जैसे मैं Digital Marketing के ऊपर कंटेंट लिख रहा हूँ तो मुझे Digital Marketing से रिलेटेड हैशटैग चाहिए, बट हमें इस बात का भी ध्यान रखना है कि हमें ऐसे हैशटैग्स नहीं उठा लेने जिनकी जो ये आप देख रहे हो जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा पोस्ट, अगर उनके ऊपर बहुत ज़्यादा दोस्तों पोस्ट हो रही हैं तो क्या होगा कि वो हैशटैग्स जो हैं वो हमें उतनी रीच नहीं देंगे, मतलब उतने ज़्यादा हमारी पोस्ट की विजिबिलिटी नहीं होगी अगर बहुत ज़्यादा पोस्ट है। तो हमें मॉडरेट, अगर हमारा नया अकाउंट है तो हमें मॉडरेट हैशटैग उठाने, जैसे दस हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार अगर पोस्ट हैं तो हमें वो लेना है। जैसे मैं यहाँ देखता हूँ Digital Marketing इंडिया, मैं ये एक हैशटैग उठाता हूँ Digital Marketing इंडिया, तो अब देखो इस पे पैंतीस हज़ार पोस्ट हैं। तो अगर हमारा नया अकाउंट है, दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ हमारे पास फॉलोअर्स हैं, तो हमें इस टाइप की तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार, पचास हज़ार जो आ, आ, पोस्ट वाले जो हैशटैग्स हैं उनको हमें यूज़ करना है। और गाइज हम हैशटैग्स कितने यूज़ कर सकते हैं, एक पोस्ट में हम तीस हैशटैग यूज़ कर सकते हैं। आप बीस से बाईस अगर हैशटैग रख रहे हैं तो ये एक अच्छा एवरेज माना जाता है। तो मैं फिर से एक बार जो है दोस्तों यहाँ पर मैं नोटपैड एक बार फिर से ओपन करता हूँ और अगर हम हैशटैग्स की बात करें तो मैंने आपको दो पॉइंट्स बताए, जैसे एक तो हैशटैग हमें कितने मैक्सिमम थर्टी मैक्सिमम हम हैशटैग यूज़ कर सकते हैं, बट हमारी कोशिश रहेगी कि हम बीस बाईस हैशटैग से यूज़ करें। एंड उसके बाद फॉर न्यू अकाउंट्स, जो नए अकाउंट्स हैं, नए अकाउंट्स का मतलब जिनके जो फॉलोअर्स हैं दोस्तों वो अगर उनके फॉलोअर्स लेस देन फाइव हंड्रेड हैं, फाइव हंड्रेड फॉलोअर्स हैं, तो उनको क्या करना चाहिए, दे डू नॉट सेलेक्ट, ठीक है। उनको क्या करना है, डू नॉट, मैं यहाँ लिख देता हूँ दोस्तों, do not select very high post hashtag, ठीक है। आपके अगर जो है कम फॉलोअर्स हैं तो बहुत ज़्यादा आपको नहीं सजेस्ट जो है वो हैशटैग पोस्ट वाले हैशटैग्स लेने हैं, आपको ऐसे हैशटैग्स लेने हैं जो आ, मान सकते हैं हम इसको थर्टी थाउजेंड से लेकर डेढ़ लाख तक भी है, ठीक है, थर्टी थाउजेंड से लेकर डेढ़ लाख तक भी पोस्ट है, तब भी उनको आपको सेलेक्ट करने हैं, ठीक है। And hashtag should be, you should not, एक और चीज, you should not repeat hashtags very frequently. अभी मैं इसको समझाता हूं आपको कि इसका मतलब क्या है। In all, in each and every, in each and every, मैं इसको लिख देता हूं, in each and every post. दोस्तों इसका मतलब ये है कि जैसे आपने अभी हैशटैग Digital Marketing यूज किया, फिर आपने हैशटैग इंटरनेट मार्केटिंग यूज किया, हैशटैग एसईओ यूज किया एक ही पोस्ट में। अब इन सबको ये जो हैशटैग आपने एक पोस्ट में यूज किया, सेम उठा के आपने दूसरी पोस्ट में कर दिया, सेम उठा के तीसरी, सेम चौथी, तो ये नहीं करना है, ठीक है। हम यूज कर सकते हैं, बाद में हम यूज कर सकते हैं, बट उस बंच को आपको अलग रखना है। इससे एक जो है वो चीज निकल के आती है कि आपको क्या करना है, आपको हैशटैग्स के हैशटैग्स के सेट्स बनाने हैं। जैसे मैंने यहाँ का हैशटैग का मेरा सेट बन रहा है ये Digital Marketing, और ये कैसे निकालने हैं दोस्तों, ये हैशटैग के सेट बनाने हैं। यहाँ पर जो हम लोग रिसर्च करेंगे, ये जो रिसर्च करेंगे Digital Marketing, ओके, और देखो बाकी मुझे नहीं ठीक लग रहे हैं तो बाकी हैशटैग मैं नहीं सेलेक्ट करूंगा, मैं Digital Marketing इंडिया सेलेक्ट कर लूंगा यहाँ से। तो मैंने Digital Marketing इंडिया वहाँ से कॉपी किया, पेस्ट किया, ये बना दिया मैंने। अब मैं आ जाता हूँ यहाँ पर गूगल एड्स के ऊपर, गूगल एड्स वाला हैशटैग देखता हूँ तो मेरे को ये देखो तीन लाख वाला है और यहाँ पर इकतीस हज़ार वाला भी है, गूगल एडसेंस है वो। तो अगर मैं इससे रिलेटेड कुछ कंटेंट लिख रहा हूँ तो मैं ये कर सकता हूँ, ठीक है। इसको मैं कॉपी करके वहाँ पर पोस्ट कर सकता हूँ। तो मैं एक बार इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पर मैं इसको भी पोस्ट कर दूंगा दोस्तों। तो ये जो चीज़ है ना, मतलब आप एक जो है वो बना रहे हो, आप एक सेट बना रहे हो, तो यहाँ पर आप एक सेट बना लोगे। जैसे मान लेते हैं इसी तरीके से मैं रिसर्च कर करके यहाँ पर मैंने कोई सेट बनाया, तो अब जो ये this is basically our set number one, इसको हम सेव कर देंगे सेट नंबर वन नाम से, और उसके बाद हम एक दूसरा सेट बनाएंगे। मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ दोस्तों और यहाँ मैं लिख देता हूँ सेट नंबर टू, और ये हमारा दूसरा सेट हो गया। यहाँ पर हम दूसरे हैशटैग्स को यूज़ करेंगे। तो एक पोस्ट में हम एक तरीके के हैशटैग्स को यूज़ करेंगे। यहाँ पर वापस आते हैं हम अपने ही किसी एक पोस्ट के ऊपर। तो एक पोस्ट में हम एक तरीके के हैशटैग्स को यूज़ करेंगे, दूसरे पोस्ट में हम दूसरे तरीके के हैशटैग्स को यूज़ करेंगे। उससे रिलेवेंट होना चाहिए। अगर मैं गूगल एड्स की बात कर रहा हूँ तो उससे रिलेवेंट हैशटैग्स मैं यूज़ करूंगा, अगर मैं Digital Marketing की बात कर रहा हूँ तो उससे रिलेवेंट जो है हम हैशटैग्स को यूज़ करेंगे। तो जैसे यहाँ पर अगर आप देखो ये क्रोम एक्सटेंशन की बात हो रही, यहाँ पर देखो यहाँ पर बहुत सारे जो हैं हैशटैग्स हैं, आप देख सकते हो ये बहुत सारे हैशटैग्स जो हैं, इन सभी हैशटैग्स को मैंने यहाँ पर यूज़ किया है, ठीक है। Which Chrome extension will you use, let us know in the comments below. अब ये देखो क्या कह रहा है, let us know in the comments below, मतलब आप इंकरेज कर रहे हो सामने वाले को कि कोई वो एक्शन ले और कमेंट्स में जाके वो कुछ ना कुछ टाइप करे, कुछ ना कुछ वो रिप्लाई करे। This is basically call to action. तो कॉल टू एक्शन इस फॉर्म में है, कॉल टू एक्शन इस फॉर्म में भी हो सकता था कि यहाँ पर क्लिक करो, हमारी वेबसाइट के ऊपर जाओ, वहां पर कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। तो कॉल टू एक्शन हमें इंक्लूड करने हैं क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। अब दोस्तों अभी भी आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा कि हैशटैग्स अब रिसर्च कैसे करें। तो दोस्तों इसके बहुत से छोटे बड़े टूल्स भी हैं। एक टूल है विच इज़ वेरी फेमस जिसका नाम है ऑल हैशटैग्स। तो मैं ऑल हैशटैग्स के ऊपर जाता हूँ। यहाँ आपको अपना एक ब्रॉड जो है वो टर्म लिखना है और उसके बाद यहाँ पर आपको मल्टीपल जो है वो सेट्स मिलेंगे, उनको आप यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों एक बार मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर जो है कुछ हैशटैग, जैसे मैं यहाँ पर हैशटैग Digital Marketing यूज़ करता हूँ, ठीक है, और मैं क्लिक करता हूँ जनरेट के ऊपर, तो मुझे बड़े सारे Digital Marketing से रिलेटेड जो हैशटैग्स हैं वो मुझे मिल जाएंगे। जैसे आप देखो यहाँ पर, तो आपको बड़े सारे हैशटैग्स यहाँ पर मिल गए। देखो ये सारे आपको दिख रहे हैं, ये आपको बहुत सारे हैशटैग्स मिल गए। उसके बाद और भी नीचे अगर आप देखोगे तो हैशटैग्स आपको मिल जाएंगे, जैसे ये हैशटैग्स हैं, ठीक है, ये हैशटैग्स हैं। तो इसी से, इन्हीं से हम फाइंड करके जो है वो अपने लिए सेट्स बना सकते हैं और फिर अलग-अलग जब हम पोस्ट बनाएंगे तो उसमें हम इनको इंक्लूड कर सकते हैं। दोस्तों इसी तरीके से ये काम करता है। अब जैसे यहाँ पर मैंने Digital Marketing लिया, अब कुछ मैं और भी यहाँ पर ले सकता हूँ, जैसे मैं ले सकता हूँ यहाँ पर इंडिया। तो इंडिया से रिलेटेड अब मुझे हैशटैग्स मिल जाएंगे, जो पॉपुलर इंडिया से रिलेटेड हैशटैग्स हैं वो मुझे मिल जाएंगे। तो अगर मैं कुछ इस टाइप की पोस्ट कर रहा हूँ, ठीक है, देखो इंडिया, इंडिया, इंडियन वेडिंग, वेडिंग, ठीक है, India pictures, India, Indian blogger, Indian bride, बहुत सारे जो हैं इंडिया से रिलेटेड जो है मुझे वो हैशटैग्स मिल रहे हैं। तो अगर मैं फोटोग्राफी, जैसे फोटोग्राफी जो है मैं वो कर रहा हूँ, फोटोग्राफी वाले हैशटैग्स को मैं यूज़ करना चाह रहा हूँ, तो वो मैं यहाँ से सर्च कर सकता हूँ। तो दोस्तों ये फ्री टूल्स हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो हैशटैग्स को रिसर्च करने के लिए। बट इन हैशटैग्स को जैसे आपने यहाँ से सेलेक्ट किया, उसके बाद थोड़ी सी मेहनत आपको और करनी पड़ेगी, यहाँ पर जाना पड़ेगा आपको और देखना पड़ेगा फोटोग्राफी वाले के ऊपर कितना जो है पोस्ट्स हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ फोटोग्राफी एक बार टाइप करता हूँ जैसे, तो ये देखो ये स्पेलिंग गलत हो गई, ठीक है। तो हमें यहाँ टाइप करना है फोटोग्राफी, राइट। तो अब देखो यहाँ पर फोटोग्राफी की कितनी सारी पोस्ट है, तो ये यूज़ करेंगे अगर तो हमारी पोस्ट जो है गायब हो जाएगी। मतलब इतने ज़्यादा पोस्ट वाला अगर हम हैशटैग लगाएंगे तो हमारे पोस्ट के चांसेस कम है कि वायरल हो, ठीक है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है कि आपको प्रॉपर जो है वो हैशटैग रिसर्च करनी, जो मैंने प्रोसेस बताई है उस तरीके से आपको हैशटैग रिसर्च करनी है, सेट्स बनाने हैं अलग अलग, और उसके बाद उनको आपको अपनी पोस्ट में यूज़ करना है। उसके बाद देखना है, क्लोजली आइडेंटिफाई करना है कि पोस्ट की एनालिटिक्स, जैसे मैंने मोबाइल में आपको दिखाया था कि पोस्ट की एनालिटिक्स आपको देखनी है कि हैशटैग से आपको कितना ट्रैफिक आ रहा है। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल के बारे में जिसका नाम है कैनवा। गाइज हम आपको बता देते हैं कि अभी तक हम लोगों ने सीखा है, जैसे हम लोगों ने फेसबुक सीखा, हम लोगों ने इंस्टाग्राम सीखा, बट अभी भी एक प्रॉब्लम आपके सामने होगी, वो ये है कि ये जो दोनों ही प्लेटफॉर्म्स हैं यहाँ पर हमें बड़े अलग-अलग क्रिएटिव्स बनाने पड़ेंगे, इमेजेस बनानी पड़ेंगी, पोस्ट बनानी पड़ेंगी, ग्राफिक्स बनाने पड़ेंगे। अब जब ये चीज़ें हमें बनानी है तो हमें उस टाइप के टूल्स की ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ेगी जिनकी हेल्प से जो है हम ग्राफिक्स बना सके, जिनकी हेल्प से हम पोस्ट बना सके, इमेजेस बना सके, फोटोज़ बना सके। तो फिर आपके सामने एक ये प्रॉब्लम आ जाती है कि अगर आप उस बैकग्राउंड से नहीं है, जो डिज़ाइनिंग का बैकग्राउंड है, उस टाइप के बड़े जैसे सॉफ्टवेयर्स हैं, फोटोशॉप वगैरह सॉफ्टवेयर्स हैं, अगर उनको आपको चलाना नहीं आता है तो फिर किस तरीके से आप बनाएंगे। और बड़े सारे कन्फ्यूजन रहते हैं, हर प्लेटफॉर्म के अलग डायमेंशन है कि यहाँ पर जो है इतने बाई इतने की इमेज लगेगी, ट्विटर में इतने बाई इतने की लगेगी, कवर इमेज जो है वो इतने बाई इतने की होगी, तो बड़ा सा कन्फ्यूजन रहता है। तो गाइस उसके लिए हमारे पास एक टूल है, बहुत ही सिंपल सा बेसिक सा टूल है। बस आपको इस टूल के ऊपर रजिस्ट्रेशन करना है, मतलब फ्री है ये टूल, बस आपको आईडी बनानी है इस टूल के ऊपर और उसके बाद जब आप लॉगिन करेंगे तो ये टूल आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। उसके बाद जैसे अगर हमें फेसबुक पोस्ट बनानी है, हमें फेसबुक स्टोरीज बनानी है, हमें फेसबुक की कोई भी दूसरी जो है इमेज बनानी है, इंस्टाग्राम स्टोरीज बनानी है, इंस्टाग्राम पोस्ट बनानी है, तो बस हमें यहाँ पर जाके उसको सेलेक्ट करना है। तो फॉर एग्जांपल आप देखो यहाँ पर क्रिएट अ डिज़ाइन लिखा हुआ है दोस्तों, और ये डिज़ाइन देखो आप कितने तरीके की हम डिज़ाइन बना सकते हैं। इवन हम लोगोज क्रिएट कर सकते हैं, फेसबुक पोस्ट आप देख सकते हो यहाँ पर फेसबुक पोस्ट आप क्रिएट कर सकते हो, वीडियो क्रिएट कर सकते हो। तो ये सारे दोस्तों इन्फोग्राफिक्स, इन्फोग्राफिक्स भी हम लोग बात करेंगे, इन्फोग्राफिक्स आप क्रिएट कर सकते हो, इनविटेशन अगर किसी को भेजना चाहते हो तो। तो गाइज ये जो टूल है हमारा कैनवा, इसको आप ऐसे समझ सकते हैं वन स्टॉप सोल्यूशन है जितने भी तरीके की आपकी ग्राफिक डिजाइनिंग से रिलेटेड चीज़ें हैं उनके लिए। फेसबुक कवर है यहाँ पर देखो, हम लोगों ने बात करी थी ना फेसबुक में जो टॉप कवर होता है उसका ऑप्शन है, यहाँ कार्ड क्रिएट करना है, फ्लायर क्रिएट करना है, तो ये सारी चीज़ें हैं जो आप कर सकते हो। बट हमें जो ज़्यादा ज़्यादा दोस्तों यूज़ करना होगा वो यूज़ करना होगा सोशल मीडिया के लिए। तो मैं एक बार सोशल मीडिया के ऊपर क्लिक करता हूँ, देखो क्रिएटर डिज़ाइन में मैं सोशल मीडिया के ऊपर आऊँगा। अब ये इंस्टाग्राम पोस्ट आपको बनानी है या इंस्टाग्राम स्टोरी बनानी है, तो कोई यहाँ पर नीचे आपको डायमेंशन दिख रही है इक्कीस साठ इक्कीस साठ, यहाँ पर हम आते हैं तो एक हज़ार अस्सी उन्नीस सौ बीस, एनिमेटेड सोशल मीडिया पोस्ट बना सकते हैं, फेसबुक पोस्ट, फेसबुक कवर। तो अब ये आप जितनी भी चीज़ें देख रहे हैं दोस्तों ये सब रिलेटेड हैं सोशल मीडिया से। तो फॉर एग्जांपल हम एक दो चीज़ों को यहाँ पर मैं आपको बना के दिखाता हूँ किस तरीके से आप बना सकते हैं। देखो लोगों का भी पूरा यहाँ पर जो है आपके सामने ऑप्शंस है, आप यहाँ से मल्टीपल लोगोज जो है उनकी टेम्पलेट सेलेक्ट कर सकते हैं और लोगोज को क्रिएट कर सकते हैं। यूट्यूब की भी थंबनेल्स हैं, ठीक है, जो यूट्यूब वीडियोस होते हैं उनमें जो थंबनेल लगती हैं तो उसके लिए भी यहाँ पर ऑलरेडी प्री मेड टेम्पलेट्स है, बस थोड़े बहुत चेंजेस आपको करने हैं और आपकी जो डिज़ाइन है वो रेडी हो जाएगी। तो फॉर एग्जांपल मैं आपको कुछ चीज़ें करके दिखाता हूँ। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग इंस्टाग्राम की स्टोरीज़ को डिज़ाइन करते हैं, ठीक है, इंस्टाग्राम की स्टोरीज। तो मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पर इंस्टाग्राम स्टोरी पे, तो आप देखोगे यहाँ पर जो आप राइट साइड में देखोगे तो इंस्टाग्राम स्टोरीज़ की जो साइज़ है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर टेम्पलेट दिख जाएगी और यहाँ बड़े सारे आपके पास दोस्तों ऑप्शन हो जाएंगे कि किस टाइप की आप इंस्टाग्राम स्टोरी जो है ये आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैं फॉर एग्जांपल अगर मैं ट्रैवल से रिलेटेड चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर ट्रैवल टाइप करता हूँ एक बार, ठीक है, ट्रैवल इंस्टाग्राम स्टोरी, बस मैंने टी आर ए टाइप किया तो वो सजेस्ट करने लगा। तो आप देखो यहाँ पर बहुत सारी जो आप देख सकते हो स्टोरीज जो है वो ट्रैवल से रिलेटेड हैं। जैसे ये देखो, मैं बस, मुझे बस क्या करना है, इसको यहाँ से ड्रैग करके, ठीक है, सेलेक्ट करके ड्रैग करके यहाँ पर ड्रॉप करना है बस, और मुझे कुछ नहीं करना है, ठीक है। और उसके बाद ये देख रहे हो आप सारे ये जितने भी ऑप्शंस आपके सामने हैं।
इन सारे ऑप्शंस को आप चेंज कर सकते हो। अगर आपको लगता है यहाँ पर आपको कुछ चेंज करना है, जैसे अपनी ब्रांड का नाम डालना है, जैसे ये हो सकता है कि किसी ट्रैवल कंपनी के लिए आप कर रहे हो, तो मैं यहाँ नाम डाल देता हूँ, जैसे आ, ये हो गया हमारा एबीसी ट्रैवल कंपनी, ठीक है, एबीसी ट्रैवल कंपनी, ठीक है, और यहाँ लिख देता हूँ मैं एक्सप्लोर द वर्ल्ड, ठीक है, एक्सप्लोर एंड डिस्कवर वर्ल्ड, ये ये ऐसे ही लिखा रहने देते हैं हम लोग, ठीक है, और यहाँ भी हम लोग एबीसी लिख देते हैं एक बार के लिए, ठीक है। तो आपके पास ये सारे कस्टमाइजेशन यहाँ पर अवेलेबल होते हैं, ठीक है, आप अलग-अलग चीज़ों को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। जब आपकी पूरी डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगी तो बस सिंपली आपको यहाँ पर डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना है और डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको पीएनजी फॉर्मेट में डाउनलोड करना है, हाई क्वालिटी होती है और इसको आप डाउनलोड कर लेंगे, फिर जहाँ भी चाहें आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आपको बड़े सॉफ्टवेयर चलाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये मैंने एक एग्जाम्पल लिया, इसी के ऊपर मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पर दिखा देता हूँ आपको दूसरा। यहाँ पर देखो दूसरी भी हम लोगों ने इमेज ली, बहुत सारी चीज़ें हम लोग कर सकते हैं। जैसे ये है, ठीक है, हम इसमें एनिमेशंस वगैरह भी हम चाहें तो लगा सकते हैं। जैसे आप एनिमेट देख रहे हो, ठीक है, ये देखो ये जो टेक्स्ट है ये एनिमेट होके आएगा, अब चाहो तो फेड होके यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है, इस टाइप से भी आपको ये जो है इफेक्ट दिख रहे हैं, इस टाइप से आप इफेक्ट्स बना सकते हो। तो आप इनको एनिमेट भी करा सकते हो, स्टोरीज में इनको यूज़ कर सकते हो, ठीक है, एनिमेट करा सकते हो आप इनको। तो ये बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिलते हैं। मैंने स्टोरीज के ऑप्शन दिए और दोस्तों मैंने आपको बताया था कि हमें हमेशा कोशिश क्या करनी है गाइस कि हमें इंगेजिंग कंटेंट बनाना है। अब इंगेजिंग कंटेंट का मतलब क्या होता है? इंगेजिंग कंटेंट का मतलब ये होता है कि स्टोरीज को देखकर या जो स्टोरीज है उसके ऊपर कुछ इस टाइप का कंटेंट हो कि वो क्लिक करें, इंगेज करें, रिप्लाई करें, कुछ एक्शंस लें, ठीक है। तो मैं वापस आता हूँ एक बार, आ, मैं इंस्टाग्राम स्टोरीज के ऊपर वापस आऊँगा और, और भी ज़्यादा मैं आपको टेम्पलेट्स दिखाता हूँ। तो आप देखोगे यहाँ पर ऐसी भी टेम्पलेट्स हैं जिन पे इंगेजमेंट बहुत ज़्यादा आएगा। जैसे, जैसे कि हम लोग कुछ टेम्पलेट्स यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं, एक बार इसे लोड हो जाने देते हैं और वापस मैं यहाँ पर क्विज़, इस बार मैंने जो टेम्पलेट रखी वो क्विज़ है, क्विज़ इंस्टाग्राम स्टोरी। तो आप देखो यहाँ पर जैसे आ, हम लोग कुछ सेलेक्ट करते हैं, ये मैं यहाँ सेलेक्ट करता हूँ एक जो क्विज़ है, क्विज़ वाली। तो यहाँ पर आप अपना क्वेश्चन का स्टिकर जो है वो पेस्ट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम में जब आप जाएंगे तो आपको दिखाई देगा क्वेश्चन का एक स्टिकर होता है, ठीक है। इंस्टाग्राम स्टोरीज जब आप सेलेक्ट करते हैं, जब अपलोड करने जाएंगे तो वहाँ पर स्टिकर्स होते हैं, तो क्वेश्चन का स्टिकर्स आप यहाँ पर डाल सकते हैं और यहाँ पर आप अपने आंसर्स जो हैं उनको बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर अपने आंसर्स लिख सकते हैं। तो ये क्विज के पॉइंट ऑफ व्यू से बनी हुई टेम्पलेट्स हैं, ठीक है। क्वेश्चंस आंसर्स आप यहाँ पर कर सकते हो। ये सारी चीज़ें आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो है इंगेजमेंट्स प्रोवाइड करती हैं, ठीक है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा आपको इंगेजमेंट मिलता है, मतलब क्वेश्चंस आप पूछ रहे हैं, आप इंटरेक्ट कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें। अभी जैसे कोविड जो है बहुत ज़्यादा फेमस है, तो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है, तो मैं अगर कोविड यहाँ पर डालता हूँ Let's see कोविड से रिलेटेड, देखो कोविड से रिलेटेड आपको टेम्पलेट्स मिल जाएंगे। मैं एक बार इसको, आप चाहें तो इसमें बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, आप इनको रिमूव कर सकते हैं, आप चाहें तो कलर चेंज कर सकते हैं। मैं अभी आपको ये सारी चीज़ें भी करके दिखा रहा हूँ, बट अभी मैं क्या करता हूँ, जैसे कोविड नाइन्टीन जो हॉटलाइन है, ठीक है, या जो हमारे स्टेप्स हैं, ठीक है, वो मैं यहाँ सेलेक्ट कर लेता हूँ। देखो ये स्टेप्स हो गए हमारे, prevent the spread of COVID nineteen in seven steps, ठीक है। तो इस टाइप की आप स्टोरीज जो है वो लगा सकते हैं, इस टाइप की मल्टीपल स्टोरीज को आप यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो ये देखो यहाँ पर ये जैसे पहला वाला है और उसके बाद ये सेकंड स्टोरी में बना देता हूँ यहाँ पर ये वन, ठीक है। तो Instagram के ऊपर ये ऐसा सीक्वेंस की तरह चलेगा, ठीक है। ये वन हो गया, ये टू हो गया, ठीक है। तो ये देखो ऑलरेडी बनी हुई टेम्पलेट्स हैं। अब आप क्या करना है दोस्तों, आपको केवल इसमें ब्रांडिंग करनी है अपनी। आप यहाँ पर अपनी ब्रांडिंग कर सकते हैं छोटी सी। अब देखो इसमें अगर आपको बाहर से कुछ इमेज लगानी है तो कैसे कर सकते हैं। बाकी ये जितने भी एलिमेंट, जैसे मुझे लग रहा है ये मुझे रिमूव करनी तो मैं रिमूव कर सकता हूँ। यहाँ पर देखो आप इसके साइजेस के साथ कुछ चेंज करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। अगर आपको कलर कॉम्बिनेशन में कुछ चेंजेस करने से, जहाँ पर रेड है वहाँ पर ये आपको पर्पल चाहिए तो आप पर्पल कर सकते हैं, ठीक है। जहाँ पर वाइट है वहाँ पर आपको कुछ चेंज करना है अगर कलर, तो मैं ये वाला कलर सेलेक्ट कर देता हूँ और इसकी जगह मैं ब्लू कलर ले लेता हूँ। तो ये सारे आपके पास दोस्तों ऑप्शंस रहते हैं, ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं, ठीक है। ये लॉक है, इसको आप नहीं चेंज कर सकते। अब यहाँ पर सोर्स है, ठीक है, ये भी लॉक है क्योंकि ऑलरेडी बने हुए, इनको नहीं चेंज कर सकते आप। बट यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया कि अपनी पर्सनल ब्रांडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से आप क्या कर सकते हैं, अपने लोगोस को अपलोड कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पर नीचे आएंगे जब आप, तो मैं जाता हूँ एक बार मोर में, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे आपको ऑप्शंस दिखते हैं, मैं बैक करता हूँ एक बार इसको, ठीक है। और यहाँ पर आप बहुत सारी चीज़ें जो है वो दोस्तों कर सकते हैं। जैसे अपलोड्स का ऑप्शन यहाँ दिख रहा है हमें टॉप में, तो हम अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे और बहुत सारी चीज़ों को हम यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं मान के चलता हूँ ये हमारा लोगो है, जो सी लिखा हुआ है ये हमारा लोगो है, हम ऐसा मान के चलते हैं। तो हम इसको क्लिक करेंगे, ठीक है, और यहाँ पर देखो ये जो है प्रेजेंट हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, इसको हमें कहीं पर भी यूज़ कर देना है, जैसे मैं यहाँ पर यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। अब इसको सब में लगाना है, मतलब जितनी भी नीचे आप देख रहे हो स्टोरीज हैं, तो मैं बस कॉपी करूँगा, इसके ऊपर आऊँगा और कंट्रोल भी करूँगा, पेस्ट करूँगा, ठीक है। फिर कॉपी तो है ही, इसको सेलेक्ट करके यहाँ पेस्ट करो, तो ऑटोमेटिकली जहाँ पर ये ऊपर सेलेक्टेड है वहीं पर ये नीचे भी सेलेक्ट होता जाएगा। अगर आपको अपलोड करनी है तो आप अपलोड एंड इमेज और वीडियो कर सकते हैं यहाँ से, और जो भी आपके यहाँ पर डेस्कटॉप के ऊपर जो भी आपके पास इमेजेस वगैरह हैं उनको सेलेक्ट करके आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं कोई इमेज लूँ, जैसे ये एक इमेज है और इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पर, तो आप देखेंगे ये इमेज यहाँ अपलोड हो जाएगी। अब मैं इसको सेलेक्ट करूँगा तो इस इमेज को मैं यहाँ पर यूज़ कर सकता हूँ। तो बहुत सारे दोस्तों ऑप्शंस मिलते हैं हमें यहाँ पर चीज़ों को यूज़ करने के लिए, बहुत ज़्यादा ही कस्टमाइजेशन है हमारे पास। तो एक बार मैं क्या करता हूँ दोस्तों, इन सभी को मैं रिमूव करता हूँ।
और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इसको भी मैं रिमूव कर देता हूँ और इसको भी मैं रिमूव कर देता हूँ। यहाँ पर आप देख रहे हो ये आपको बिल्कुल प्लेन मिल गया। आप चाहो तो बहुत सारे एलिमेंट्स आप खुद यहाँ पर क्रिएट कर सकते हो। मैं एलिमेंट्स में आ रहा हूँ तो एलिमेंट्स में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर बहुत सारे आपको आइकॉन्स, शेप्स, ये सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड होंगी, ठीक है। जैसे ये फ्रेम है दोस्तों, तो ये मैं फ्रेम अगर यहाँ पर ड्रॉप करता हूँ तो अगर आप कोई इमेज वगैरह डालेंगे तो वो इस फ्रेम के अंदर आएगी। मैं दिखाता हूँ आपको, जैसे मैं अपलोड्स में वापस जा रहा हूँ और कोई मैं एक इमेज ले लेता हूँ, कोई भी रैंडम सी अगर कोई इमेज है यहाँ पर, जैसे यही है, तो इसको मैं सेलेक्ट करके अगर ड्रॉप करता हूँ तो वो इमेज देख रहे हो आप इस सर्किल के अंदर आ रही है, ठीक है। ये इमेज जो है ना अब इस सर्किल के अंदर आ गई। तो आपको लोगो लगाने हैं, आपको अपनी फोटो लगानी है, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप इस तरीके से कर सकते हैं। अदरवाइज अगर मैं इसको हटा दूं तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ये इस टाइप से स्क्वायर इमेज ही आती। अगर आप उसको, उसको स-, अ, सर्किल में करना था तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। तो एलिमेंट्स का यहाँ पर पूरा सेक्शन है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो एलिमेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से आप यूज़ कर सकते हैं। देखो ग्रेडियंट्स हैं, कुछ स्टिकर्स हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं, कुछ एरो हैं, कुछ कोरोना वायरस से रिलेटेड अगर आप खुद का बना रहे हैं, देखो कोरोना वायरस से रिलेटेड बहुत सारी यहाँ पर इमेजेस हैं। जैसे ये मास्क, अ, मास्क और यहाँ पर ग्लव्स वगैरह से भी रिलेटेड चीज़ें हैं। तो जैसे यहाँ पर ग्लव्स है, ठीक है, आप कुछ स्टे सेफ वगैरह का अगर आप करना चाहते हैं या वियर ग्लव्स इस टाइप से कुछ अगर आप ऐड करना चाहते हैं, अवेयरनेस करना चाहते हैं, तो फिर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। कहने का मतलब है दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको आप अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। ये तो ये चीज़ हो गई, एलिमेंट्स के बारे में बताया मैंने आपको। टेक्स्ट, जैसे टेक्स्ट की अलग-अलग हेडिंग्स हैं, मैं यहाँ अगर ये हेडिंग सेलेक्ट कर लेता हूँ, दिस इज़ अ हेडिंग, मैं रैंडम सा कुछ लिख रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। और आप चाहें तो देखो थैंक यू है, थैंक यू यहाँ पर बनी हुई, ऑलरेडी बनी हुई टेम्पलेट्स हैं, इनको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इनको आपको कुछ चेंज करना है, इनमें कुछ और लिखना है, वो आप कर सकते हैं, इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं। ये सारे, सारी जो ऑप्शंस हैं आपको, ये आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं। उसके बाद जब आप अपनी डिज़ाइन बना लेंगे, उसके बाद सिंपली आपको जो है डाउनलोड करना है। तो जैसे यहाँ पर भी आप देखो एक ये ग्लोइंग इफेक्ट है, ठीक है। तो ये मैं आपको फ्री वर्जन बता रहा हूँ, ठीक है। वैसे बहुत सारे, आ, जो है प्रीमियम एलिमेंट्स भी इसके अंदर, मतलब आपको फिर सब्सक्रिप्शन इसका लेना पड़ेगा, but I will not suggest you. Starting में मैं आपको नहीं सजेस्ट करूंगा कि कैनवा का आप किसी भी तरीके का, अ, सब्सक्रिप्शन लें, क्योंकि बहुत सारी जो चीज़ें हैं, बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो आपकी यहीं पर हो जाएंगी, ठीक है, मतलब फ्री वाले में ही हो जाएंगी। जैसे बैकग्राउंड, तो अगर हमें इनिशियली इसका कुछ बैकग्राउंड रखना है तो उसके भी हमें ऑप्शंस मिल रहे हैं। जैसे अगर आप देखो तो ये हमारा एक बैकग्राउंड है, मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ बाय डिफ़ॉल्ट से। ये देखो एक हमारा बैकग्राउंड है। अब इसके ऊपर अगर हम कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो हम कर सकते हैं। कुछ इफेक्ट्स अगर हम लगाना चाहते हैं तो इफेक्ट्स के भी हमारे पास ऑप्शन है। तो ये काफ़ी पावरफुल चीज़ है जिसको आप यूज़ कर सकते हो अपने क्रिएटिव्स बनाने के लिए। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो यही है कि जो आपको अलग-अलग डायमेंशंस मिल जाते हैं, आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, अलग-अलग आपको डायमेंशंस मिल जाते हैं। जैसे मैं यहाँ टाइप करता हूँ फेसबुक पोस्ट, बहुत सिंपल सा हमें टाइप करना है फेसबुक पोस्ट, और मैं किसी भी एक टेम्पलेट को यहाँ सेलेक्ट कर लूँगा दोस्तों। तो देखो मैं फेसबुक पोस्ट को यहाँ सेलेक्ट कर रहा हूँ। अब बहुत सारी जो है फेसबुक पोस्ट आ रही है, जैसे ये वर्किंग फ्रॉम होम यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जैसे ये फेसबुक पोस्ट आ रही है, ठीक है। तो अब मैं इसमें कुछ भी चेंजेस करना चाहूँ तो देखो यहाँ पर इसकी आप क्या देख रहे हो दोस्तों, इसकी डायमेंशंस आपको चेंज दिख रही हैं, ठीक है। तो working from home with kids और यहाँ पर ये कुछ पॉइंट्स हैं, तो ये देखो इसकी डायमेंशन चेंज हो रही है। अब आपको इसमें डायमेंशन में कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ के एलिमेंट्स बस चेंज करने हैं, बाकी कोई भी चीज़ जो है वो आपको चेंज नहीं करनी है। तो यहाँ पर देखो बहुत सारी ये टेम्पलेट्स बन के आ गई हैं। अब जैसे मैं यहाँ पर ही ट्रैवल डालता हूँ तो वहाँ पर तो मैंने स्टोरी के पॉइंट ऑफ व्यू से ट्रैवल डाला। अब यहाँ मैं पोस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर दोस्तों ट्रैवल डाल रहा हूँ तो आप देखोगे यहाँ पर पोस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेंगी, ठीक है। तो ये सारे जो ऑप्शंस हैं, ये सारी जो चीज़ें हैं, ये आपको कैनवा में मिलते हैं। आप लोगो भी क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है, लोगो भी आप क्रिएट कर सकते हैं। ये योर डिज़ाइन आपकी यहाँ पर दिखाई देंगी, जो मैंने पहले कुछ डिज़ाइन की थी, तो मैं एक बार इनको आप चाहें तो डिलीट भी कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पोस्ट लोगोज, मैं लोगोज पे क्लिक करता हूँ तो आप देखोगे बहुत सारे लोगो आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, ठीक है। और आप यहाँ पर देख सकते हो, जैसे मैंने ये वाला जो है एक लोगो सेलेक्ट किया, आप यहाँ पर दूसरे दूसरे लोगोज भी सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ टेम्पलेट में टाइप करता हूँ दोस्तों स्पोर्ट्स, ठीक है, स्पोर्ट्स लोगो। इस बार मैं स्पोर्ट्स लोगो टाइप कर रहा हूँ तो आप देखोगे कि बहुत सारे जो लोगो हैं जो स्पोर्ट्स थीम के ऊपर डिपेंड हैं वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। अगर मैं यहाँ फूड डालूंगा, आपका कोई रेस्टोरेंट है तो जनरली आप फूड से रिलेटेड लोगो देखोगे तो आप देखो यहाँ पर ये जो सारे आपको लोगो दिख रहे हैं ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं थोड़े से फूड वाली निश को, ठीक है। मैं यहाँ रेस्टोरेंट ही डालता हूँ थोड़ा सा, ठीक है, रेस्टोरेंट लोगो मैं डाल रहा हूँ। तो देखो रेस्टोरेंट से रिलेटेड अगर आपको लोगोज बनाए, देखो ये सारे यहाँ पर आप देख रहे हो फॉक है, तो ये सारे लोगो ऑलरेडी बने हुए हैं, केवल आपको थोड़ा सा कलर कॉम्बिनेशन वगैरह में जो आपको चेंजेस करने हैं वो आप कर सकते हैं। यहाँ पर मैं जैसे ट्रैवल से रिलेटेड भी एक बार देखता हूँ, ट्रैवल लोगो, तो ट्रैवल से भी रिलेटेड आपको लोगो मिल जाएंगे। यहाँ पर देखो ये ट्रैवल से रिलेटेड बहुत ही अच्छा लोगो है। तो अगर आप कुछ ट्रैवल कंसल्टेंट हैं या आपकी कोई फर्म है जो ट्रैवल कंसल्टेंसी प्रोवाइड करती है, ठीक है, तो आप इस टाइप के जो लोगोज हैं, ट्रैवल से रिलेटेड जो लोगोज हैं, उनको आप यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत सारी कैटेगरीज हैं, बहुत सारे जो चीज़ें हैं, बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो मैंने आपको बताया डायमेंशंस वगैरह के लिए बहुत ज़्यादा आपको सोचना नहीं पड़ता है। बड़ी आसानी से आप यहाँ पर लोगोज, जो पोस्ट हैं, जो स्टोरीज हैं, वो आप क्रिएट कर सकते हैं, सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको कोई ग्राफिक डिज़ाइनर होने की ज़रूरत नहीं है, कोई आपको फोटोशॉप जैसे बड़े सॉफ्टवेयर से टूल्स चलाने आने चाहिए, ये ज़रूरत नहीं है। गाइस लास्ट के कुछ वीडियोस में हम लोग बात कर रहे हैं सोशल मीडिया के बारे में, और पिछले कुछ वीडियोस की अगर हम बात करें तो हम लोगों ने डिस्कस किया है किस तरीके से हम फेसबुक के ऊपर अपने बिजनेस को प्रमोट कर सकते हैं, फेसबुक पेजेस को किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम लोगों ने इंस्टाग्राम की बात करी। अभी हम लोग एक और social media platform को एक्सप्लोर करने वाले हैं जो है हमारा ट्विटर, राइट।
तो गाइस ट्विटर एक ऐसा social media platform है जो बेसिकली शॉर्ट कंटेंट को सपोर्ट करता है। मतलब यहाँ पर आप बहुत लेंदी कंटेंट, बहुत लेंदी टेक्स्ट, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर नहीं कर सकते। और अगर आपको ट्विटर को यूज़ करना है, ट्विटर को यूज़ करके अपने बिजनेस को प्रमोट करना है, अपनी सर्विसेज को प्रमोट करना है, तो जो लेटेस्ट ट्रेंड्स हैं आपको उनका ध्यान रखना पड़ेगा। एंड लेटेस्ट जो कंट्री लेवल पर या वर्ल्ड लेवल पर या सिटी लेवल पर जो लेटेस्ट टॉपिक्स हैं, जो बर्निंग टॉपिक्स हैं, उनका आपको ध्यान रखना पड़ेगा, तभी आप ट्विटर को अच्छे तरीके से यूज़ कर पाओगे। वैसे अगर हम बात करें तो ट्विटर जो होता है गाइज वो है सेलिब्रिटीज़ का, प्रोफेशनल्स का जो प्लेटफॉर्म है, ये वो प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर आप देखते हो लेटेस्ट जो इन्फॉर्मेशन है बड़ी जल्दी आपको यहाँ पर दिखाई देती है। कोई भी वायरल होने वाले जो एलिमेंट्स हैं वो यहाँ पर आपको जल्दी देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर आप अपनी कंपनी का प्रेजेंस बना सकते हैं, यानी नॉर्मल आप अपनी कंपनी की आईडी बना सकते हैं। अब आप यहाँ पर जो अपनी कंपनी की प्रोफाइल आईडी बनाएंगे उसमें आपको किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना है वो मैं आपको बता देता हूँ, प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ कहाँ पर वो सारी चीज़ें अवेलेबल होती हैं। और एक और चीज़ कि जो आप यहाँ पर ट्वीट करेंगे, यहाँ पर जो पोस्ट होती हैं, जैसे फेसबुक के ऊपर हम लोगों ने पोस्ट बोला, इंस्टाग्राम के ऊपर भी हम उसे पोस्ट बोलते हैं, बट यहाँ पर हम क्या बोलते हैं, ट्वीट्स बोलते हैं। तो ट्वीट्स की हम किस तरीके से एनालिटिक्स देखते हैं उसकी हम लोग बात करेंगे। तो गाइस यहाँ पर अगर हम बात करें किस तरीके से हमें ट्विटर को यूज़ करना है, तो आप देख सकते हैं create your perfect profile, Twitter handle is very important. जो हमारा ट्विटर के ऊपर नेम होता है ये दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं तो आप देख सकते हो यहाँ पर WsCube Tech आपको जरूर दिख रहा है, बट ये जो at the rate W S cube है ये हमारी आइडेंटिटी है। यानी कि अगर कोई सर्च करेगा ट्विटर के ऊपर at the rate W S cube तो वो हमारे जो प्रोफाइल है उसको टैग कर सकता है। मतलब at the rate W S cube tech, cube tech नहीं है बल्कि at the rate only W S cube है, तो उससे वो हमारी प्रोफाइल तक पहुंच सकता है। जैसे मैं एट द रेट यहाँ पी एम ओ लिखता हूँ तो आप देखोगे at the rate P M O India, ठीक है, at the rate P M O India, at the rate J P N P M O, ठीक है, ये आपको जापान के पी एम ओ जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस है उसका ये ट्विटर हैंडल है। तो इसको हम बोलते हैं ये ट्विटर हैंडल होते हैं दोस्तों, और ये हैंडल्स हमें ध्यान से बनाए जो हमारी बिजनेस को रिप्रेजेंट कर सके। बड़े कॉम्प्लिकेटेड ना हो, ऐसा ना हो कि इतना कॉम्प्लिकेटेड आप बना दो अपना ट्विटर हैंडल कि लोगों को आपको बताने में प्रॉब्लम हो, लोगों को उसको याद रखने में प्रॉब्लम हो। तो ये चीज़ हमें नहीं करनी है। दूसरी बात, वही हैंडल हमारा यहाँ पर भी रिफ्लेक्ट होता है, जैसे H T T P S Twitter dot com slash जो हमारा हैंडल होगा वो यहाँ पर रिप्रेजेंट होगा। तो हम जितना ज़्यादा इसको कॉम्प्लिकेट करते जाएंगे उतनी ज़्यादा हमारे लिए प्रॉब्लम होगी। यहाँ पर होगा तो फिर हम कहीं यू आर एल देंगे तो लोगों को याद नहीं रहेगा। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों जिसको हमें अवॉइड करना है। उसके बाद आप देख रहे हो यहाँ पर आपको कुछ सपोर्ट मिलता है, कुछ आप यहाँ पर कुछ टेक्स्ट लिख सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे आपको जो भी आपका बिजनेस है उसके बारे में आपको लिखना है, लोकेशन आपको प्रॉपरली लिखनी है, वेबसाइट आप यहाँ पर लगा सकते हैं। और ये बाय डिफ़ॉल्ट जब भी आप ट्विटर को ज्वाइन करेंगे ये आपको यहाँ पर दिखाई देगा।
और आप कितने लोगों को फॉलो कर रहे हैं और कितने लोग आपको फॉलो कर रहे हैं, ये चीज़ आपको यहाँ पर दिखाई देगी, राइट। तो अभी हम लोग और चीज़ों को देखते हैं। तो ट्विटर हैंडल के बारे में आप थोड़े से क्लियर हो गए होंगे और मैं आपको ट्विटर हैंडल दिखा देता हूँ। जैसे मैं सचिन तेंदुलकर यहाँ टाइप कर रहा हूँ, लेट्स सी सचिन तेंदुलकर से रिलेटेड कौन सा ट्विटर, यहाँ पर अगर आप ट्विटर अकाउंट देखेंगे तो सचिन तेंदुलकर से रिलेटेड बहुत सारे जो हैं ट्विटर अकाउंट्स हैं, बट कोई भी ऑफिशियल नहीं है। अगर आप ऑफिशियल जो देखते हैं, ऑफिशियल वो होते हैं जो अगर मतलब बड़ी सेलिब्रिटीज़ के, पॉलिटिशियंस के, बड़े इन्फ्लुएंसर्स के जो आप देखते हैं ट्विटर अकाउंट्स हैं, अगर वो वेरीफाइड हैं तब हम मान जाते हैं इस बात को लेकर कि भाई ये ऑफिशियल होगा। जैसे मैं यहाँ at the rate B C C I भी करता हूँ यहाँ पर, तो आप देखो ये बी सी सी आई के तीनों जो हैं ये आ, हम इनको इस तरीके से समझ सकते हैं कि तीनों जो ट्विटर हैंडल्स हैं ये ऑफिशियल ट्विटर हैंडल्स हैं। जैसे मैं यहाँ पर यूपी टाइप करता हूँ तो यूपी के से रिलेटेड देखोगे अगर आप, जैसे यूपी पुलिस का है तो ये ऑफिशियल है, जो वेरीफाइड होते हैं जनरली वो ऑफिशियल होते हैं। तो वेरिफिकेशन की अलग प्रोसेस है किस तरीके से आपके ट्विटर हैंडल वेरीफाई होते हैं। बट अगर आप फेमस पर्सनालिटी हैं अपनी निश में, अपने डोमेन में, ठीक है, आप फेमस पॉलिटिशियन हैं, सेलिब्रिटी हैं, कोई एक्टर हैं, कोई इन्फ्लुएंसर हैं, ठीक है, तो आपका ट्विटर हैंडल जो है वो ऑटोमेटिकली वेरीफाइड हो जाता है, राइट। तो ट्विटर हैंडल जो आपको नाम रखना है बहुत ध्यान से रखना है। और उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करें, क्रिएशन ऑफ ट्विटर लिस्ट। दोस्तों आप ट्विटर लिस्ट यहाँ बना सकते हो। जैसे मैं अगर आपको दिखाऊं, यहाँ पर देखो आप लिस्ट का ऑप्शन है, तो लिस्ट बेसिकली क्या है, एक कलेक्शन है। तो आप यहाँ पर लिस्ट बना सकते हैं। मैं यहाँ पर अगर प्लस करूँगा तो हम देखेंगे न्यू लिस्ट, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ जैसे Digital Marketing लिस्ट, ठीक है, और यहाँ लिख देता हूँ accounts related to digital marketing. क्या अभी मैं यहाँ कोई भी फोटो नहीं लगा रहा हूँ, इसको मैं प्राइवेट कर देता हूँ एक बात के लिए, एक बार के लिए, ताकि लोगों को दिखाई ना दे, ठीक है। तो अब इसमें हम अलग-अलग लोगों को ऐड कर सकते हैं, मतलब उन लोगों को जो Digital Marketing से रिलेटेड है, तो हमें पता चलेगा हम, हम बेसिकली एक कलेक्शन बना रहे हैं, एक ग्रुप टाइप का बना रहे हैं, ठीक है, एक कैटेगरी टाइप का बना रहे हैं जहाँ पर हम एक टाइप के जो अकाउंट्स हैं उनको हम रख सकते हैं, ठीक है। तो गाइज ये होती है हमारी जो लिस्ट आप देख रहे हैं ये होती है। तो जैसे मैं यहाँ अगर सचिन टाइप करूँ तो देखो आप सचिन तेंदुलकर को मैं यहाँ पर इस लिस्ट में बेसिकली मैं ऐड कर सकता हूँ, ठीक है। मैं देख रहा हूँ यहाँ पर अगर आप देखो Digital Marketing लिस्ट, तो आप देखो यहाँ पर सचिन तेंदुलकर को आप ऐड कर सकते हो। तो जो सचिन तेंदुलकर से जो भी ट्वीट्स कर रहे होंगे वो आपको यहाँ पर दिखेंगे। तो ये इसलिए होता है ताकि जो जिन भी चीज़ों को आप फॉलो करना चाहते हैं, जिन भी चीज़ों को आप ध्यान रखना चाहते हैं, फॉलो करना चाहते हैं, बार-बार उन चीज़ों को देखना चाहते हैं, तो बार-बार आप उनकी प्रोफाइल में ना जाएं, आप लिस्ट बना दे रहे हैं। जैसे मैंने कहा कि भाई Digital Marketing के टूल्स की एक लिस्ट हो गई, Digital Marketing सर्विसेज की एक लिस्ट हो गई, Digital Marketing ट्रेनिंग से रिलेटेड जो अकाउंट्स हैं उनकी एक हो गई, Digital Marketing ट्रेनर्स की एक हो गई, ठीक है। तो इस तरीके से आप लिस्ट बना सकते हैं। तो यहाँ पर आपको लिस्ट बनाने का भी ऑप्शन मिलता है, ठीक है। वापस हम एडिट करना चाहें तो हम एडिट कर सकते हैं और यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। मैं आपको सिखा रहा था, तो आप लिस्ट बना सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। और लिस्ट से फिर आप बहुत ज़्यादा जो अलग-अलग एक टाइप की मिनी फीड्स आपकी बन जाती हैं, हम फीड्स बोलते हैं दोस्तों इसको। जब हम एक्सप्लोर होम पे जाएंगे और होम पे जाने के बाद आप देखते हो यहाँ पर ये जो सारी चीज़ें आपको दिख रही हैं, this is basically called as feed, इसको हम लोग फीड्स बोलते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें 280 कैरेक्टर्स, तो जब कभी भी आप यहाँ पर ट्वीट करोगे, ठीक है, तो आप देखोगे यहाँ पर ट्वीट करने के आपको ऑप्शंस तो बहुत सारे मिलते हैं, जैसे this is a testing tweet, ये मैंने कहा, ठीक है, this is a testing tweet. तो यहाँ पर ट्वीट करने के आपको ऑप्शंस तो मिलते हैं। आप इस ट्वीट के साथ जो है आप इमेज यूज़ कर सकते हैं, जिफ यूज़ कर सकते हैं, कोई पोल भी आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चंस आप इसको यहाँ पर ऐड कर सकते हैं तो लोग इंगेज होंगे, ठीक है। आप इमोजीज वगैरह को भी यूज़ कर सकते हैं, ये इमोजीज वगैरह को भी यूज़ कर सकते हैं। इवन आप अपने ट्वीट को शेड्यूल भी कर सकते हैं, बाद में ये ऑटोमेटिकली जो है पब्लिश हो जाए तो आप अपने ट्वीट्स को शेड्यूल भी कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। बट जैसे मैंने आपको बताया, यहाँ पर आप कोई बहुत ही लेंदी टेक्स्ट नहीं लिख सकते, ये आपके पास एक लिमिटेशन होती है, ये एडवांटेज भी है क्योंकि अभी तक कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है ट्विटर जैसा जिसमें आप छोटे-छोटे जो है कंटेंट पोस्ट करें, बट यहाँ पर आप देखते हो तो छोटे कंटेंट पोस्ट करने का आपको ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर मिल जाता है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर ट्वीट्स कर सकते हैं। Ensure your content is shareable, ये हमें हमेशा ध्यान रखना है कि हमें कोशिश करनी है कि जो हमारा कंटेंट है वो शेयरेबल हो, ठीक है, लोग उसको शेयर करें, इस टाइप का हम कंटेंट लिखें जो लोग पसंद करें, उसको शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वो पहुँचे, ठीक है। देन यूज़ यूनिक हैशटैग्स, हमें यूनिक हैशटैग्स यूज़ करने हैं। हैशटैग्स के बारे में मैंने Instagram में आपको बताया, जैसे मैंने हैशटैग्स हम यूज़ कर रहे हैं केवल गुड, तो this is not a hashtag basically. Hashtag क्या है? गुड न्यूज़, गुड मॉर्निंग, ये सारे हैशटैग्स हमारे, तो हम इनको यूज़ कर सकते हैं। बट आपको हैशटैग्स कौन से यूज़ करने में बता देता हूँ दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हो व्हाट्स हैपनिंग, इसमें आप देखोगे तो यहाँ आपको पता चलेगा कि कौन से पॉपुलर हैशटैग्स हैं। तो यहाँ पर जो आपको पॉपुलर हैशटैग दिख रहे हैं, आपको कोशिश करना है कि उन्हीं हैशटैग्स को आप यूज़ करें, उन्हीं हैशटैग से रिलेटेड जो है आप कंटेंट पोस्ट करें, तो ज़्यादातर लोगों तक आपका जो ट्वीट है उसको पहुंचने के चांसेस ज़्यादा है, आपका ट्वीट ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा, वायरल होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। तो इन सारी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और आप देख सकते हो यहाँ पर जैसे मैं शो मोर के ऊपर जाऊँगा तो आपको और ज़्यादा जो है क्लियरिटी हो जाएगी कि कौन-कौन से जो हैं फेमस ट्वीट्स हैं या कौन-कौन से जो ट्वीट्स हैं वो अभी हो रहे हैं, किस किस हैशटैग के अंडर हो रहे हैं। तो मैं यहाँ पर आता हूँ जैसे हैशटैग वाले सेक्शन में, तो आप देखोगे फॉर यू ये है, मतलब जो आप जिस टाइप का कंटेंट पसंद करते हैं उससे रिलेटेड आपको यहाँ पर दिख रहा है। उसके बाद कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड जो ट्रेंडिंग कंटेंट है वो यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। नॉर्मल जो ट्रेंडिंग चीज़ें हैं वो देखो यहाँ पर बहुत सारा जो है आपको यहाँ पर ट्रेंडिंग जो है हैशटैग्स दिख रहे हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं अपने ट्वीट्स में, उस टाइप का कंटेंट यूज़ करके। न्यूज़ से रिलेटेड चीज़ें आपको यहाँ पर दिख जाएंगी, ठीक है, फन, तो ये सारी चीज़ें दिख जाएंगी। बेसिकली आप ट्रेंडिंग और फॉर यू से आप हैशटैग्स का जो है आइडिया वो ले सकते हैं। और उसके बाद देखेंगे आप तो interact with your current followers and retweet their content, तो they are more likely to do the same for you. देखो इंगेजमेंट बहुत ज़रूरी है दोस्तों। तो फॉर एग्जांपल जो आपके अभी करंट फॉलोअर्स हैं, ठीक है, या आपको अगर किसी का ट्वीट पसंद आता है, जैसे आपको ये ट्वीट पसंद आता है, तो आपको क्या करना है दोस्तों, इसको रीट्वीट करना है। आप इसको रीट्वीट कर सकते हैं, ठीक है, रीट्वीट कर सकते हैं, मतलब आपके पोस्ट के थ्रू, आपके ट्विटर अकाउंट के थ्रू ये रीट्वीट हो जाएगा। तो ये करना ज़रूरी होता है दोस्तों। और इसका रीज़न ये है कि अगर आप रीट्वीट करेंगे, ठीक है, बार बार अगर आप जो आपके फॉलोअर्स हैं उनके जो कंटेंट है, उनके जो ट्वीट्स हैं, जो अच्छे ट्वीट्स हैं, उनको आप रीट्वीट करेंगे तो वो भी आपके कंटेंट को रीट्वीट करेंगे। और जब वो रीट्वीट ट्वीट करेंगे तो फिर आपके कंटेंट की जो स्प्रेड है, जो रीच है, वो बढ़ेगी, राइट दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद चेक ट्विटर एनालिटिक्स, दोस्तों ये भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है कि जो भी आप ट्वीट्स करते हैं, मैं अगर आपको दिखाऊं, जो मैं वापस आता हूं प्रोफाइल के ऊपर, और फॉर एग्जांपल मैंने ये ट्वीट किया तो इसके साथ आप ये थ्री बार्स देख रहे हैं, ये बताते हैं आपको एनालिटिक्स। तो मैं जब एनालिटिक्स पे क्लिक करूंगा तो मुझे दिखेगा यहाँ पर कि मेरे ट्वीट के कितने इंप्रेशंस हुए, ठीक है, मेरे ट्वीट के कितने इंप्रेशंस हुए। तो ये सारी चीज़ें भी हैं। और अगर आपको और डिटेल्ड एनालिटिक्स में जाना है तो फिर यहाँ पर देखो आप, ये आप मोर में जाएंगे और यहाँ से फिर आप पहुँचेंगे सीधे एनालिटिक्स में। ये आपको और ज़्यादा डिटेल्ड एनालिटिक्स प्रोवाइड करेगा कि आपका जो अकाउंट है वो किस तरीके से परफॉर्म हो रहा है। यानी कि आपके जो टॉप ट्वीट्स हैं वो आप देखो, जो मेरा टॉप ट्वीट है वो ये है, और अगर हम लोग देखें यहाँ पर तो ये एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड के बीच के लिए है। जैसे जून 2020 में जो मेरा टॉप ट्वीट है वो ये है, मतलब इसको 542 इंप्रेशंस मिले, ठीक है, और टॉप मेंशन ये हैं, दो इंगेजमेंट्स हमें मिले हैं, ठीक है, मतलब दूसरे लोगों ने हमें आ, कहीं ना कहीं मेंशन किया है, ठीक है। देन टॉप फॉलोअर्स हैं हमारे, ठीक है, फॉलोअर्स जो हैं वो हमारे ये हैं, टॉप मीडिया ट्वीट हमारी ये है। तो ये जो हम एक्टिविटी करते हैं, ठीक है, उस ये तो था बेसिकली जुलाई का। तो उससे पहले जून में अगर आप देखो तो जून में हमारा ये टॉप ट्वीट था, मतलब हमारा सबसे जो पॉपुलर ट्वीट था वो 763 इंप्रेशन वाला ये था। इसी तरीके से मई में अगर हम देखें तो 740, तो अगर हम एवरेज देखें तो हम लगभग 700 के आसपास, यहाँ पर थोड़ा सा हम डाउन हो गए टॉप ट्वीट, बट अभी ये मंथ कंप्लीट भी नहीं हुआ है। तो दोस्तों आप किस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं इसके बारे में आपको पता चलता है। तो हम देखें अगर तो जुलाई की अगर हम बात करें तो 50 ट्वीट्स हम सो फार कर चुके हैं, टोटल हमें 14,000 इंप्रेशन मिल चुके हैं, एक सौ चौवन प्रोफाइल विजिट हो चुकी हैं, एक जगह हमें मेंशन किया गया है और 25 नए फॉलोअर्स हमने गेन किए। तो हमें पता चलता है दोस्तों कि जो हम एफर्ट्स कर रहे हैं वो किस डायरेक्शन में जा रहे हैं। तो ये भी ज़रूरी है, हम ये चीज़ भी जो है फॉलो करेंगे टाइम टू टाइम कि जो भी हम एफर्ट्स कर रहे हैं, जो भी ट्विटर के ऊपर हम एक्टिविटी कर रहे हैं, उसमें से हमें क्या रिस्पॉन्स आ रहा है, किस तरीके से हमारी एनालिटिक्स जो है दोस्तों वो क्या कह रही है, एनालिटिक्स में हमारी क्या इन्फॉर्मेशन आ रही है, ये भी दोस्तों बहुत ही ज़रूरी है। तो हमें इसे भी ध्यान रखना है, हमें इसे भी जो है वो फॉलो करना है कि हमारी एनालिटिक्स क्या कह रही है, उसके हिसाब से हम फर्दर क्या चेंजेस कर सकते हैं।
इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपको रेगुलर रहना है। और एक और बहुत बड़ा कंफ्यूजन लोगों को रहता है, रेगुलर रहने का मतलब आपको आ, ऐसा नहीं है कि आज आपने पोस्ट किया फिर गायब हो गए, फिर आपने ट्वीट किया फिर गायब हो गए। जितने भी social media platform है, किसी भी social media platform की बात करें, उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों वो होती है कंसिस्टेंसी और रेगुलरिटी। अगर आप कंसिस्टेंट नहीं है, ट्वीट्स को कंसिस्ट आप सीरियसली किसी प्लेटफॉर्म को नहीं ले रहे हैं, तो कभी भी आप ऑर्गेनिकली ग्रो नहीं कर पाएंगे। उसके लिए फिर आपको फिर पेड एड्स वगैरह का सहारा लेना पड़ेगा। Twitter के ऊपर भी पेड एड्स होते हैं, तो मैं आपको दिखाऊं Twitter के ऊपर पेड एड्स आपको किस तरीके से दिखते हैं। तो मैं एक बार गूगल पे जाके आपको इमेजेस दिखा देता हूं Twitter पेड एड्स, कि Twitter के ऊपर जो पेड एड्स होते हैं वो एक्चुअली दिखते किस तरीके से हैं। तो अगर आप देखेंगे, जैसे मैं इमेजेस पे जा रहा हूँ एक बार, तो Twitter में आप देखते होंगे प्रमोटेड टाइप का आपको दिखता है, ठीक है, वो हमारे पेड एड्स होते हैं। तो आप भी पेड एड्स रन कर सकते हैं, बट एक्चुअली बहुत सारे लोग दोस्तों Twitter के ऊपर जो है पेड एड्स रन नहीं कर रहे हैं। एंड द रीज़न इज़ कि बहुत सारे लोग जो है वो फेसबुक वगैरह के ऊपर ही रन कर रहे हैं। तो जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो, ये एक आपको ट्वीट दिख रहा है, उसमें नीचे देखो आप यहाँ पर थोड़ा सा येलो कलर का प्रमोटेड बाई लिखा हुआ है। तो प्रमोटेड इज बेसिकली आप अपने ट्वीट को भी प्रमोट कर सकते हो, मतलब अपने ट्वीट को एज अ एड आप चला सकते हो दूसरों के फीड में। तो जब कभी भी आप ज़्यादा रीच करना चाहते हो तब आप ये चीज़ करते हो। पर दोस्तों जैसे कि हमारे पास फेसबुक है, Instagram है, गूगल है, तो बहुत सारे जो लोग हैं वो Twitter का ऐड प्लेटफॉर्म यूज़ नहीं करते हैं। ज़्यादातर जो लोग यूज़ करते हैं वो फेसबुक का या Instagram का जो ऐड प्लेटफॉर्म है या गूगल का जो सर्च ऐड है या यूट्यूब ऐड है, उनको ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ आपको समझ में आई होंगे ये सारे कॉन्सेप्ट्स। और भी अगर मैं बात करूँ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ Twitter में एक और है, वो है दोस्तों टाइम, किस टाइम हमें Twitter पे पोस्ट करना चाहिए। तो गाइस जो रिसर्च है वो ये हमें टाइम शेड्यूल एक देती है कि जो लोग इस टाइम पीरियड के बीच में पोस्ट कर रहे हैं उनके ट्वीट्स के वायरल होने के, उनके ट्वीट्स के ज़्यादा इंगेजमेंट आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो वेडनेसडे को 9 AM पे एंड फ्राइडे को 9 AM पे अगर मॉर्निंग में देखा जाए तो अच्छा टाइम है। Tuesday and Wednesday are the best days to post on Twitter. Most consistent engagement जो है वो Monday to Friday 8 AM से 4 PM के बीच में आता है। वर्स्ट डे जो है वो सैटरडे जो है वो लीस्ट इंगेजमेंट का दिन है Twitter के ऊपर दोस्तों। सैटरडे जो है लीस्ट इंगेजमेंट का दिन है और जो लोएस्ट इंगेजमेंट है वो लगभग अगर टाइम की बात करें, ऑल डेज के टाइम की बात करें तो 10 बजे से 4 बजे मॉर्निंग तक, 10 शाम के रात के 10 बजे से 10 PM से 4 AM तक जो है वो उस वक्त इंगेजमेंट जो है वो काफ़ी कम होते हैं। तो ये हमारा Twitter के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारे जो है हमारा टाइम है जो बेस्ट है पोस्ट करने के हिसाब से, मतलब रिसर्च बोलती है या इंगेजमेंट की जो मैट्रिसेस हैं वो बोलती हैं कि इन टाइम में अगर आप पोस्ट करेंगे तो आपके ज़्यादा चांसेस हैं कि जो आपकी पोस्ट है वो ज़्यादा लोगों तक पहुंचे, वो वायरल हो सके। दोस्तों आशा करता हूँ आपको समझ में आएगा Twitter को आप किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं।
गाइस, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग एक और जो हमारा social media platform है उसको एक्सप्लोर करने वाले हैं और इस social media platform का नाम है लिंक्डइन। तो गाइस, जिस तरीके का हमारे पास फेसबुक है, जिस तरीके से हम लोगों ने देखा Instagram है, Twitter है, उसी तरीके से एक और social media platform है जिसको हम बोलते हैं लिंक्डइन। और ये जो प्लेटफॉर्म है दोस्तों, ये है हमारा प्रोफेशनल नेटवर्क प्लेटफॉर्म। यानी कि अगर आप कहीं जॉब करते हैं या आप किसी कंपनी के सीईओ से या कंपनी के जो एम्प्लॉयज़ हैं उनसे कनेक्ट होना चाहते हैं, प्रोफेशनल नेटवर्क आप अपना ग्रो करना चाहते हैं, तो ये प्लेटफॉर्म आपके लिए है। मतलब मैं बात कर रहा हूँ आपके इंडिविजुअल पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप एक इंडिविजुअल हैं और आप कहीं जॉब कर रहे हैं या आप जॉब ढूंढ रहे हैं, ठीक है, आप प्रोफेशनल अपना नेटवर्क ग्रो करना चाहते हैं, then this platform is for you. ये लिंक्डइन का जो प्लेटफॉर्म है ये आपके लिए है। जैसे मैंने आपको बताया, प्रोफेशनल अगर आप एक इंडिविजुअल हैं तब भी ये आपके लिए है, और अगर आप कोई कंपनी है तो भी आप अपनी कंपनी को लिंक्डइन के ऊपर रिप्रेजेंट कर सकते हैं। कहने का मतलब है यहाँ पर जो आपको इंटरेक्शंस दिखेंगे वो Instagram जैसे विजुअल इंटरेक्शंस नहीं दिखेंगे। यहाँ पर जो आपको कंटेंट दिखेगा वो कोई Instagram जैसा कंटेंट नहीं दिखेगा। यहाँ पर आपको कंटेंट इस टाइप का होगा जो प्रोफेशनल कंटेंट होता है। जैसे कि आ, मैं यहाँ पर हूँ अपने लिंक्डइन के प्लेटफॉर्म के ऊपर और मैं आपको फीड में कुछ ब्राउज करके दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर कुछ कोर्सेज के बारे में डिस्कशन चल रहा है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी with the rapid acceleration of digital adaptation, यानी Digital Marketing की यहाँ पर बात हो रही है। नीचे हम लोग आते हैं तो डीबीएस बैंक है, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो जो वीडियो है वो प्रोफेशनल वीडियो, यानी यहाँ पर आपको पर्सनल चीज़ें नहीं दिखाई देंगी। यहाँ पर जनरली आपको प्रोफेशनल जो एनवायरनमेंट है वही दिखाई देगा। और यहाँ पर आप देखोगे कि जो बड़े-बड़े पर्सनैलिटीज़ हैं, किसी भी कंपनी के सीईओ को आप यहाँ पर रिक्वेस्ट भेज सकते हो कनेक्ट होने के लिए बेसिकली, यानी आपके नेटवर्क में ज्वाइन होने के लिए। मतलब किसी भी कंपनी के टॉप मैनेजमेंट से आप यहाँ पर डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हो। ये चीज़ फेसबुक के ऊपर आप नहीं कर सकते। किसी भी जो कन्वर्सेशन यहाँ पर हो रहा होता है, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर हम लोग नीचे आते हैं तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जैसे आप देख रहे हो 139 कमेंट्स है। तो यहाँ पर आप पॉपुलर जो भी आ, जिस भी निश में आप काम करते हैं, जिस भी कैटेगरी में काम करते हो, उससे रिलेटेड अगर आपको कंटेंट दिखता है तो यहाँ आप नीचे जो है कमेंट्स में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखोगे जितना भी कंटेंट आपको दिखेगा वो प्रोफेशनल कंटेंट आपको यहाँ पर दिखाई देगा। साथ ही साथ दोस्तों जिस तरीके से हम लोगों ने फेसबुक के लिए Facebook page बनाया था, उसी तरीके से दोस्तों यहाँ पर लिंक्डइन के ऊपर हमें भी बिजनेस पेज बनाने की फैसिलिटी प्रोवाइड होती है, यानी कि कंपनी पेज बनाने की हमें यहाँ पर फैसिलिटी प्रोवाइड होती है। आप अपने कंपनी को रिप्रेजेंट कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर अभी आपको दिखा रहा था, जो यहाँ पर देखो आप डीबीएस बैंक है, तो मैं डीबीएस बैंक के ऊपर यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो ये एक कंपनी प्रोफाइल है, एक कंपनी का पेज है, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो मैं इसको फॉलो कर रहा हूँ और इस कंपनी से रिलेटेड जितने एम्प्लॉयज़ हैं वो आप देख सकते हो, यहाँ पर वो आपको एम्प्लॉयज़ दिख रहे हैं। तो आज के टाइम में अगर कोई प्रोफेशनल कंपनी है तो ये ज़रूरी है उसके लिए कि उसका प्रेजेंस, यानी कि उसकी जो आइडेंटिटी है, प्रोफाइल जो है, पेज जो है, वो यहाँ पर होना चाहिए, लिंक्डइन के ऊपर होना चाहिए।
तो डीबीएस बैंक में कितने एम्प्लॉयज़ हैं जो कि लिंक्डइन के ऊपर प्रेजेंट हैं और उन्होंने अपनी प्रोफाइल में लिख रखा है कि वो डीबीएस में जॉब करते हैं, तो वो यहाँ पर आप देख सकते हो वो सभी लोग हैं। तो इन केस फॉर एग्जांपल आप मान के चलो आप इसमें जॉब करना चाहते हो तो आप इन एम्प्लॉयज़ से डायरेक्टली कॉन्टेक्ट कर सकते हो, इनसे आप कनेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर देख रहे हो आप कनेक्ट, इनसे आप कनेक्ट कर सकते हो और कनेक्ट करने के बाद आप इनसे डिस्कशंस कर सकते हो, बट वो डिस्कशंस पर्सनल नहीं होंगे, वो सारे डिस्कशंस आपके प्रोफेशनल होंगे, राइट। पर्सनल डिस्कशंस के लिए आपके पास फेसबुक है, आपके पास Instagram है, बट यहाँ पर आप पर्सनल डिस्कशंस नहीं करते हैं, यहाँ पर आपकी आइडेंटिटी एक दूसरे तरीके से रिप्रेजेंट होती है। तो यहाँ पर मैं वापस आता हूँ और ये देख रहे हैं आप पेज, यहाँ पर आपको एम्प्लॉयज़ दिख रहे हैं, जो भी एम्प्लॉयज़ हैं, मैं ये इस पेज को फॉलो करता हूँ तो यहाँ पर फॉलोइंग दिख रहा है। ये पेज का होम है, अबाउट है, ठीक है। पेज इस कंपनी में जो लाइफस्टाइल है वो आप यहाँ पर दिखेगा, मतलब क्या लाइफस्टाइल, एम्प्लॉयज़ किस तरीके से यहाँ पर काम करते हैं। अगर कोई ये कंपनी कोई जॉब अगर पब्लिश कर रही है, ठीक है, तो यहाँ पर वो चीज़ दिखती है, यानी कि कंपनी अगर कोई जॉब पब्लिश कर रही है तो वो यहाँ पर आपको दिखेगी कि किन किन लोगों को लोगों की ज़रूरत है इस कंपनी को। तो जो जॉब ओपनिंग्स हैं वो भी यहाँ पर आप लिंक्डइन पे देख सकते हैं। पीपल, यहाँ पर पीपल में आप आ जाएंगे तो आप एम्प्लॉयज़ वगैरह को और इन सबको यहाँ से सर्च कर सकते हैं, ठीक है। जितने लोग हैं इस कंपनी से रिलेटेड वो कहाँ रहते हैं, एम्प्लॉयज़ जो हैं वो कहाँ रहते हैं, कहाँ उन्होंने पढ़ाई करी, ठीक है, क्या उनके एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। वीडियोस जो हैं वो यहाँ पर दिख जाएंगे। इन केस अगर देख वो कोई एड्स वगैरह रन कर रहे हैं तो वो भी आपको यहाँ पर दिख जाएंगे कि वो कोई एड्स रन कर रहे हैं। तो गाइस सबसे पहले क्योंकि हम Digital Marketing सीख रहे हैं, फॉर एग्जांपल मान के चलते हैं कि आपके आप किसी बड़ी कंपनी में as a digital marketing manager हैं या as a digital marketing executive हैं या as a social media executive भी हैं, तो उस केस में सबसे पहला स्टेप दोस्तों आपको क्या लेना होगा कि आपको इसके ऊपर प्रोफाइल बनानी होगी, राइट। तो अगर आपको लिंक्डइन के ऊपर प्रोफाइल बनानी है, सबसे पहले आपको क्या करना है गाइस, सबसे पहले जैसे आपकी कोई प्रोफाइल तो आपको यहाँ पर वर्क में जाना है। यहाँ पर राइट साइड में आप देख सकते हो वर्क में जाना है, अभी बहुत सारे फीचर्स हैं, मैं एक एक करके आपको इसके बारे में बताऊंगा। सबसे पहले आपको वर्क में जाना है और वर्क में जाने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर क्रिएट अ कंपनी पेज लिखा हुआ है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा, क्रिएट अ कंपनी पेज। अब आपकी कंपनी है वो किस कैटेगरी में फॉल होती है। अगर आपका स्मॉल बिजनेस है, मतलब आपके पास 200 से कम एम्प्लॉयज़ हैं तो स्मॉल बिजनेस है, मीडियम टू लार्ज मतलब मोर देन 200 है, ठीक है, शोकेस पेज होता है। और अगर आप एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन हैं, राइट, अगर आप किसी यूनिवर्सिटी वगैरह के लिए कर रहे हैं, स्कूल के लिए कर रहे हैं, तो स्कूल जनरली दोस्तों बिजनेस में नहीं जो है काउंट होते हैं, तो उनको हम एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन वाला जो पेज है उसके थ्रू हम लोग क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर बात करता हूँ स्मॉल बिजनेस की। मैं स्मॉल बिजनेस के ऊपर क्लिक करूँगा और यहाँ पर हमें पेज की पूरी आइडेंटिटी यहाँ पर सेलेक्ट करनी है, क्रिएट करनी। तो मैं एक बार आपके सामने क्रिएट करता हूँ। मैं यहाँ टाइप करता हूँ WsCube Tech, ठीक है, ये हो जाएगा WsCube Tech. वेबसाइट जो है हमारी वो यहाँ पर हम डाल सकते हैं, तो मैं वेबसाइट एंटर कर देता हूँ यहाँ पर एक बार, राइट, WsCube Tech.
ओके, और भी हमें इंफॉर्मेशन जो है वो हमारी कंपनी से रिलेटेड यहाँ पर एंटर करनी पड़ेगी। तो मैं कंपनी की और ज़्यादा डिटेल्स जो है उनको यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। इंडस्ट्री, ठीक है, इंडस्ट्री में सेलेक्ट कर लेता हूँ हमारी कौन सी इंडस्ट्री है। वैसे हम एजुकेशनल इंडस्ट्री में काम करते हैं, एजुकेशन इंडस्ट्री में काम करते हैं, आईटी में काम करते हैं। तो इन केस मैं आईटी यहाँ पर सर्च करता हूँ, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या उससे रिलेटेड कोई सर्विसेज। तो आप देख सकते हो यहाँ पर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आपको दिख रही है। मैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पे क्लिक करूँगा और ये हमारी कैटेगरी, ये कैटेगरी बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर कोई जो है हमारी कैटेगरी को सर्च कर रहा है, हमारे बिजनेस से रिलेटेड, हमारी कंपनी से रिलेटेड कोई कैटेगरी को शो सर्च कर रहा है, तो उसे फिर हमारी जो कंपनी वो दिखाई देनी चाहिए, राइट। तो इंडस्ट्री में सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद कंपनी का साइज़ मैं मान लेता हूँ यहाँ पर 51 टू 200 एम्प्लॉयज़ हैं। कंपनी का टाइप, ठीक है, अलग-अलग जो है लीगल लीगली कंपनीज जो है वो रजिस्टर होती हैं, तो मान लेते हैं हम प्राइवेटली हेल्ड है, तो ये हम कर लेंगे। और यहाँ से मैं लोगो सेलेक्ट कर लेता हूँ। लेट्स सी, मुझे कोई लोगो यहाँ पर सेलेक्ट करना है तो मैं लोगो टाइप करता हूँ। मेरे पास यहाँ पर लोगो से रिलेटेड कोई फ़ोटो नहीं है आई बिलीव, बट मैं कुछ रैंडम सा यहाँ पर ले लेता हूँ और उसको सेलेक्ट कर लूँगा मैं, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल मैं इसी को, इस नाम को यहाँ पर लोगो के फॉर्म में अपलोड कर देता हूँ, ठीक है। अपलोड कंप्लीट हो गया। अब आपको दोस्तों एक और चीज़ का ध्यान रखना है, वो ये है कि आपको इस चीज़ को देखना है कि यहाँ पर जो डायमेंशंस आपको दी हुई हैं, जो रिकमेंडेशंस दी हैं कि आपका लोगो किस साइज़ का होना चाहिए, उसका थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है कि मेरा लोगो किस साइज़ का होना चाहिए, तो उसी टाइप का आप लोगो बनाएंगे तो ये ज़्यादा अच्छा आपको यहाँ पर दिखाई देगा, ठीक है। और उसके बाद आपको यहाँ पर टैगलाइन जो लिखनी है, आपके बिजनेस की जो टैगलाइन है वो मैं यहाँ लिख देता हूँ, providing, okay, providing digital solutions solutions since last decade. It's it's very random, ये मैं बहुत ही रैंडम चीज़ यहाँ पर लिख रहा हूँ, ठीक है। और ये मैं इसको वेरीफाई कर देता हूँ, ठीक है, और मैं कर देता हूँ इसको क्रिएट पेज। तो यहाँ देखो प्रोवाइडिंग डिजिटल सॉल्यूशंस ये दिख रहा है, ये लोगो हो जाएगा और ये आपका पेज क्रिएट हो जाएगा। तो मैं क्रिएट पेज के ऊपर क्लिक करूँगा तो ये आपका लिंक्डइन के ऊपर पेज क्रिएट हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, और भी बहुत सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको एंटर करनी है, जैसे कवर इमेज है उसको एंटर करना है, डिस्क्रिप्शन आपको प्रॉपर एंटर करना है। तो मैं अगर ऐड करूं यहाँ पर, ठीक है, ऐड करता हूँ, तो देखो डिस्क्रिप्शन के लिए आपके पास 2000 वर्ड्स हैं। तो मैं एक बार यहाँ से जो डिस्क्रिप्शन है हमारा वो मैं WsCube Tech website से ही ले लेता हूँ एक बार, क्योंकि WsCube Tech हमारा बिजनेस है तो हम इसी वेबसाइट से डिस्क्रिप्शन जो हैं वो कॉपी कर लेंगे। तो मैं जैसे यहाँ से इस चीज़ को मैं कॉपी कर लेता हूँ एक बार, आपको समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से है, तो मैं यहाँ पर डिस्क्रिप्शन कॉपी करके इसको पेस्ट कर दूंगा। थोड़ा सा ये देखने में अच्छा लगे इसके लिए हम लोग यहाँ पर जो है थोड़े से पैराग्राफ वगैरह ब्रेक कर देंगे, जो ऑलरेडी यहाँ पर ब्रेक है, और यहाँ से मैं कुछ ब्रेक कर दूंगा, ठीक है, यहाँ से मैं ब्रेक कर दूंगा। ओके ओके, तो ये चीज़ आप देख सकते हो, ये यूआरएल यहाँ पर हो गया, ठीक है। अगर आपके पास वेबसाइट नहीं है तो आप इसको चेक कर सकते हैं। इंडस्ट्री हो गया, company size, privately held, phone number आप डाल सकते हो, ईयर फाउंड वो डाल सकते हो, स्पेशलिटी अगर आपकी कोई है तो उसको भी यहाँ पर आप ऐड कर सकते हो। जैसे मैं ऐड कर देता हूँ।
Digital Marketing, ये हमारी स्पेशलिटी है, तो मैं इसको ऐड कर देता हूँ। दूसरी हमारी स्पेशलिटी है एंड्रॉयड डेवलपमेंट, तो मैं उसको भी ऐड कर देता हूँ, ठीक है। एंड्रॉयड डेवलपमेंट, इस चीज़ को भी मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। और उसके साथ एंड्रॉयड डेवलपमेंट हो गया, आईओएस डेवलपमेंट यानी वेब डेवलपमेंट भी लिख देता हूँ। तो ये आपकी जो सर्विसेज हैं, जो आपकी स्पेशलिटी है, उसको आप यहाँ पर डाल सकते हो, ठीक है। डेवलपमेंट, ओके, ये मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। तीन चीज़ें मैंने यहाँ पर ऐड कर दी, तो ये इन्फॉर्मेशन हमारी यहाँ पर हो गई। अब मैं इसको कर देता हूँ सेव, ठीक है। तो ये हमारा पेज बन रहा है। तो लिंक्डइन के ऊपर या किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर जब दोस्तों आप पेज बनाते हो, आपको ध्यान रखना है कि सारी इन्फॉर्मेशन को आपको फिल करना है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई यहाँ पर। और अगर मैं किसी और लैंग्वेज में भी जो है अपना डिस्क्रिप्शन डालना चाहता हूँ तो वो भी मैं कर सकता हूँ। यहाँ पर जैसे मैंने एक बार इंग्लिश में डाला, अगली बार मैं किसी दूसरी लैंग्वेज में जैसे अरबिक में डालना चाहता हूँ तो वो भी मैं यहाँ पर डाल सकता हूँ, ठीक है। तो ये इस चीज़ का भी हमें ऑप्शन यहाँ पर दिखता है। तो एक बार जब आप इस चीज़ को कंप्लीट कर लेंगे, देखो यहाँ पर ये आपसे बोल रहा है कि आप थर्टी परसेंट इसको कंप्लीट कर चुके, थर्टी परसेंट जो है वो आपका आ, जो पेज है वो एटलीस्ट जो है होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर लोकेशन भी हमें ऐड करनी है, मतलब हमारी कंपनी कहाँ पर एग्जिस्ट करती है फिजिकली। तो मैं जैसे ये मान लेता हूँ इंडिया हो गया, ठीक है। स्ट्रीट एड्रेस हो गया, तो आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा जो भी आपका एड्रेस है। तो मैं यहाँ टाइप कर देता हूँ Bhaskar circle, okay, Bhaskar circle, Ratanada, Jodhpur, ठीक है, फाइन। ये हमारा एड्रेस हो गया। सिटी भी लिख देता हूँ मैं एक बार, जोधपुर हो गया यहाँ पर, ठीक है। जो पोस्टल कोड है वो मैं डाल सकता हूँ यहाँ, स्टेट प्रोविंस, प्रोविंस जो है वो आ, राजस्थान हो जाएगा हमारा। तो जस्ट हम इसको ऐसे कह सकते हैं ये हमारा लोकेशन है और इसको मैं कर देता हूँ यहाँ पर सेव। तो ये आपको ध्यान रखना है, मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, बट ये बहुत ज़रूरी है दोस्तों कि आपको इन सारी चीज़ों को करना है, ठीक है। और उसके बाद योर फर्स्ट पोस्ट, मतलब आप इस आप, पेज के थ्रू कुछ आपको पोस्ट करना है, ठीक है। तो ये पेज आपका इस तरीके से दिखाई देगा, कोई अगर इसके ऊपर आएगा, इस पेज के ऊपर आएगा तो इस तरीके से दिखाई देगा। इवन आप एनालिटिक्स भी देख सकते हैं कितने लोग आपके पेज के ऊपर आ रहे हैं, ठीक है, और वो किस एज ग्रुप के हैं, किस डायमेंशंस के हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग देख सकते हैं कि जो लोग हमारे लिंक्डइन पेज के ऊपर आ रहे हैं वो कहाँ से आ रहे हैं, किस दिन आ रहे हैं और उनकी डायमेंशंस क्या है और वो क्या-क्या कर रहे हैं, यूनिक विजिटर्स कितने हैं। यूनिक विजिटर्स का मतलब ये होता है, देखो यहाँ पर दो चीज़ आपको दिख रही है, पेज व्यू। जैसे मैं आपके लिंक्डइन पेज के ऊपर आया एक बार, ठीक है, और मैं फिर से आता हूँ शाम को या अगले दिन फिर से आपके लिंक्डइन पेज के ऊपर आता हूँ, तो गाइज पेज व्यू तो दो हो गए। एक बार मैंने पहली बार आया तब भी मैंने पेज व्यू किया, दोबारा मैं आ रहा हूँ तब भी मैं पेज व्यू कर रहा हूँ, तो पेज व्यू तो हमारे दो हो गए। लेकिन यूनिक विजिटर्स की अगर हम बात करें तो यूनिक विजिटर में केवल सिंगल रहेगा क्योंकि मैं ही दो बार आया हूँ, ठीक है, तो वो होता है यूनिक विजिटर। तो ये चीज़ यहाँ पर हमें आ, मिल रही है और उसके बाद क्या क्या एक्टिविटी है हमारे पेजेस की वो भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो ये एडमिन व्यू है, बेसिकली मैंने क्रिएट किया यहाँ पर, तो ये एडमिन व्यू है। तो दोस्तों इसी तरीके से आप जो है लिंक्डइन का पेज क्रिएट कर सकते हैं। और उसके बाद मैं वापस आता हूँ प्रोफाइल के ऊपर। गाइज आपकी प्रोफाइल भी कंप्लीट होनी चाहिए। अगर मैं लिंक्डइन प्रोफाइल की बात करूँ तो देखो यहाँ पर आपको प्रॉपरली लिखना है, ठीक है, कि आप क्या काम करते हैं, कहाँ पर जॉब करते हैं, सारी चीज़ें। नेम आपका सिंपल होना चाहिए यहाँ पर, और प्रोफाइल फ़ोटो आपकी थोड़ी सी आ, हम इसको इस तरीके से मान सकते हैं, क्लोज अप प्रोफाइल फ़ोटो होनी चाहिए। आप लाइट प्रोफाइल फ़ोटो यहाँ नहीं लगा सकते, मतलब फुल लेंथ वाली profile photo, blur profile photo, ठीक है, साइज पोज वाली प्रोफाइल फ़ोटो या कोई इस टाइप की प्रोफाइल फ़ोटो जिसमें आप फैशन या उस टाइप की चीज़ करें, वो सारी चीज़ आप नहीं कर सकते। LinkedIn is a professional platform, तो उसी को पॉइंट ऑफ व्यू से या उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए आपको यहाँ पर प्रोफेशनल प्रोफाइल्स जो हैं उनको यूज़ करना है, राइट गाइस। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। प्लस सारी इंफॉर्मेशन आपकी फिल होनी चाहिए, ठीक है, सारी इंफॉर्मेशन जो भी है यहाँ पर वो आपकी फिल होनी चाहिए। अबाउट अस आपको प्रॉपरली लिखा होना चाहिए, उसमें कॉल टू एक्शंस होने चाहिए। देखो मेरे पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर अबाउट अस में लिखी हुई है, मेरे पास क्या Digital Marketing की स्किल्स हैं, क्या मेरी की कॉम्पिटेंसीज हैं, दूसरी मेरी क्या स्किल्स हैं, ये सारी चीज़ हमें लिखनी है अबाउट में, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर मुझे छोटा सा एक डैशबोर्ड दिखाई देता है कि मैंने जो लास्ट पोस्ट करी उसके व्यूज़ कितने थे, उस हमारी जो पेज है उसको कितने लोगों ने, प्रोफाइल, यहाँ पर मैं पेज की अब बात नहीं कर रहा हूँ, पेज की बात हम लोगों ने कंप्लीट कर ली, किस तरीके से हम पेज क्रिएट करते हैं। अब यहाँ पर मैं आ चुका हूँ तो प्रोफाइल की मैं बात कर रहा हूँ कि प्रोफाइल में हमें यहाँ पर पोस्ट व्यूज़ दिख रहे हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें हमें दिख रही हैं। और उसके बाद यहाँ पर एक्सपीरियंस, मतलब कहाँ कहाँ आपने जॉब करी है और उस जॉब में आपने क्या क्या काम किए हैं, वो सारी चीज़ें आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको दिख रही हैं, ठीक है। इससे पहले जो जितने भी जॉब्स हैं, जो भी जो आपने इंडिविजुअल काम किए, वो आपको सब यहाँ पर दिख रहे हैं। अगर आपको इनमें कुछ ऐड करना है, रिमूव, इवन जो सर्टिफिकेशंस हैं वो भी आपको यहाँ पर दिख रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो। ये सारी चीज़ें सिंपली आप कहाँ से कर सकते हो, देखो जब आप यहाँ पर आओगे तो ऐड प्रोफाइल सेक्शन आपको दिखेगा, तो इंट्रो में आप कुछ ऐड करना चाहते हो, अबाउट में आप कुछ ऐड करना चाहते हो, फीचर्ड में आप कुछ ऐड करना चाहते हो, ठीक है, पोस्ट, बैकग्राउंड, स्किल्स में आप कुछ ऐड करना चाहते हो तो आप स्किल्स में ऐड कर सकते हो, ठीक है। वॉलंटियर अगर आपका एक्सपीरियंस है तो वो ऐड कर सकते हो। तो बड़ी सारी चीज़ें, जैसे यहाँ पर मैं जब स्क्रॉल कर रहा हूँ तो नीचे यहाँ पर भी मुझे ऐड प्रोफाइल सेक्शन जो है वो दिखाई दे रहा है। तो वर्क एक्सपीरियंस में मैं अगर क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हो कि मैं यहाँ पर अपना पूरा वर्क एक्सपीरियंस जो है एंटर कर सकता हूँ। टाइटल मतलब मैं किस टाइप की जॉब कर रहा हूँ, जैसे मैं अगर Digital Marketing मैनेजर की जॉब कर रहा हूँ तो मैं यहाँ टाइप कर दूंगा digital marketing manager. It's very simple, बहुत ही सिंपल है, बड़ी आसानी से आप कर सकते हो इन चीज़ों को। Digital marketing manager, employment type क्या है, मैं फुल टाइम हूँ या आ, मैं फ्रीलांस कर रहा हूँ, तो मैं जैसे फ्रीलांस अगर लिख रहा हूँ तो लिख सकता हूँ। कंपनी में लिख सकता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल मैं एच सी एल टाइप करता हूँ तो वो जो पेजेस है वो यहाँ शो हो जाएंगे, ठीक है। अगर मैं यहाँ WsCube Tech टाइप करता हूँ तो देखो WsCube Tech का जो ऑफिशियल पेज ऑलरेडी जो क्रिएटेड पेज है वो यहाँ पे शो हो गया, जो मैंने अभी बनाया वो भी यहाँ पर पेज हो गया। तो अगर कोई जो इस कंपनी के साथ जॉब कर रहा है वो यहाँ इसको ऐसे सेलेक्ट कर सकता है, राइट। लोकेशन कहाँ पे आप जॉब कर रहे हो वो सेलेक्ट कर सकते हैं आप। जैसे मैंने रैंडमली मैं जो है लखनऊ यहाँ पर टाइप कर देता हूँ।
आप यहाँ पर कितने टाइम से काम कर रहे हो, ठीक है, वो सारी चीज़ें करके आप इसको सेव कर दोगे। डिस्क्रिप्शन मतलब आप यहाँ पर क्या काम कर रहे हो, ठीक है, वो कर सकते हो, अपलोड कर सकते हो। यहाँ के जो आपके कुछ सर्टिफिकेट्स हैं, अचीवमेंट्स हैं, उनको भी आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हो। दोस्तों ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपको मिलती हैं लिंक्डइन में। तो ये पूरा प्रोफेशनल है। आप जितनी भी चीज़ें आप यहाँ पर देखोगे, ये देख रहे हो सब मैं जॉब प्रोफाइल्स एंटर कर रहा हूँ, या यहाँ पर मेरे पास जो सर्टिफिकेशंस हैं वो भी मैं यहाँ पर जो है एंटर कर सकता हूँ। जैसे मेरे पास अगर Digital Marketing सर्टिफिकेशन है या जो भी मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ वो सर्टिफिकेशन यहाँ पर शो हो जाते हैं। तो मैं यहाँ पर जैसे digital marketing, let me type digital marketing और आपको दिख जाएगा। तो ये जैसे I A B digital marketing and media foundation certification, अगर आप ये कर रहे हैं, ठीक है, ये सर्टिफिकेशन आप कर रहे हैं या करा हुआ है आपने, तो वो लिख सकते हैं कि कब जो है आ, कौन सी इशूइंग ऑर्गेनाइजेशन थी इसकी, आपने कब किया, इस सर्टिफिकेशन का सर्टिफिकेट नंबर क्या है, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं और फिर वो जो सर्टिफिकेशन है वो यहाँ पर आपको शो करेगा। राइट गाइज, मैं दिखा देता हूँ आपको, यहाँ पर वो सर्टिफिकेशन शो करेगा। तो जो मेरे सर्टिफिकेशन है वो मैंने ऐड कर रखे हैं, वो सारे यहाँ पर शो हो रहे हैं। इसको बोलते हैं दोस्तों हम लोग प्रोफाइल optimization. ये सारी चीज़ें करनी बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे लोग जो हैं ये गलती करते हैं और ये सारी इन्फॉर्मेशन वो फिल नहीं करते हैं, और दोस्तों ये बहुत ही बड़ी गलती है। आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन को फिल करना है। उसके बाद स्किल्स एंड इंडोर्समेंट्स हैं, ठीक है, तो जो भी आपकी स्किल होगी उसको लोग एंडोर्स कर सकते हैं, मतलब उस पर एक अपवोट कर सकते हैं, एक उसको थम्स अप दे सकते हैं कि भाई ये इनकी स्किल है और ये इस स्किल में अच्छे हैं। तो एक तरीके का रिकमेंडेशंस। बाकी अगर देखा जाए तो रिकमेंडेशंस का सेक्शन यहाँ पर भी है, आप यहाँ पर जा सकते हैं और आस्क फॉर रिकमेंडेशन कर सकते हैं। जैसे आप आस्क फॉर रिकमेंडेशन कर रहे हैं और आपने यहाँ टाइप किया कुछ WsCube Tech, तो यहाँ पर आप WsCube Tech से रिकमेंडेशन के लिए कह रहे हैं कि आप मुझे रिकमेंड करो। दोस्तों रिकमेंडेशंस क्या होता है, देखो यहाँ पर जब लोग आपके बारे में रिकमेंड करते हैं, पॉजिटिव चीज़ें लिखते हैं, तो लोगों को आ, पता चलता है, दूसरे लोग जो आपकी प्रोफाइल पे आते हैं कि हाँ भाई इनकी रिकमेंडेशन बहुत ज़्यादा है, ये एक आ, इस फील्ड के नोन पर्सन हैं, या लोग आ, आपको अगर रिकमेंड करें तो आपकी प्रोफाइल और ज़्यादा जो है वो स्ट्रांग होती है। तो आपको कोशिश करनी है कि आपको रिकमेंडेशंस भी यहाँ पर मिले, राइट। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी कि आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है लिंक्डइन में दोस्तों वो ये है कि सबसे पहले तो आपको अपनी जो प्रोफाइल है उसको परफेक्टली आपको ऑप्टिमाइज करना है, सारी ही चीज़ें लिखनी है और उसके बाद रेगुलरली आपको पोस्ट करते रहना है। पोस्ट दोस्तों कैसे करोगे, आपको जाना है होम के ऊपर और होम पे जाने के बाद यहाँ पर जैसे फेसबुक पे हम लोग दोस्तों पोस्ट करते हैं उसी तरीके से आप यहाँ पर भी कर सकते हैं। आप जाएंगे और यहाँ पर पूरा आप कंटेंट लिखेंगे, दिस इज अ पोस्ट, ठीक है, और उसके बाद हैशटैग जैसे मैंने आपको बताया था हैशटैग कितने पॉपुलर है वो यहाँ पर आप लिखेंगे और उसके बाद आप पोस्ट कर देंगे, तो आपकी पोस्ट यहाँ पर शो होने लगेगी, राइट। जैसे ये इन सभी लोगों की पोस्ट हो रही है वैसे आपकी पोस्ट भी शो होने लगेगी। तो मेरी जो लास्ट पोस्ट है मैं अगर उसको आपको दिखाऊं तो जैसे ये मैंने लास्ट में पोस्ट किया था, आप देखें इसको मैंने किस तरीके से इसको पोस्ट किया, प्रॉपर देखो गैप है, थोड़ा बहुत इमेजी का भी यूज़ किया, और मैं हमेशा अपनी फील्ड से रिलेटेड ही लिंक्डइन के ऊपर पोस्ट करता हूँ। अगर मुझे कुछ पर्सनली पोस्ट करना है तो मैं फेसबुक के ऊपर पोस्ट कर सकता हूँ, बट यहाँ पर मैं जो है प्रोफेशनल ही पोस्ट करता हूँ। उसके बाद कितने लोगों ने मेरी पोस्ट को देखा ये मुझे दिखाई दे रहा है यहाँ पर। और अगर आप इसके ऊपर जाएंगे तो और ज़्यादा आपको एनालिटिक्स मिलेगी कि कौन से लोग कहाँ से देख रहे हैं, ठीक है। आ, बहुत सारे 141 पीपल वो थे जो ऑनलाइन Digital Marketing मैनेजर हैं, उन्होंने मेरी पोस्ट को देखा। 167 लोगों ने न्यू दिल्ली से देखा। तो इससे दोस्तों क्या होता है, आपका नेटवर्क बढ़ता है, ज़्यादातर लोगों के पास आपकी पोस्ट जाती है, लोग आपके बारे में जानते हैं, फिर वो आपकी प्रोफाइल के ऊपर आते हैं, ठीक है। आपकी प्रोफाइल को कौन-कौन देख रहा है ये आपको पता चलता है, ठीक है, कितने लोगों ने आपकी प्रोफाइल को देखा ये पता चलता है आपको। तो मैं अगर यहाँ पर आऊँ, हु व्यूड योर प्रोफाइल, किन लोगों ने मेरी प्रोफाइल को देखा, तो 273 लोगों ने मेरी प्रोफाइल को देखा है। बट ये फ्री में मुझे सारे नेम नहीं बताएगा, ये कुछ नेम ही मुझे फ्री में बताएगा और उसके लिए आपको लिंक्डइन का प्रीमियम वर्जन लेना पड़ेगा। जैसे आप देख रहे हो तो इन्होंने जो है मेरी प्रोफाइल को देखा और उसके बाद इन्होंने देखा, ये सारे आपको दिख रहे हैं, बट इससे ज़्यादा मैं नहीं देख पाऊंगा क्योंकि अगर आपको और ज़्यादा देखने तो इन दैट केस आपको क्या करना पड़ेगा, देखो रीएक्टिवेट फॉर फ्री जो है यहाँ पर फिर आपको unlock the rest of the list with premium, premium membership इनकी लेनी पड़ेगी आपको। वो कुछ कॉस्टली मेंबरशिप है, ठीक है, मतलब पेड मेंबर अब आप लिंक्डइन के बन जाएंगे तब आप ये सारी इन्फॉर्मेशन को भी देख सकेंगे। तो ये सारी चीज़ें जो है दोस्तों ये प्रोफाइल optimization में काउंट होती हैं। आपको प्रॉपर पोस्ट करनी है और प्रोफेशनल पोस्ट हमेशा करनी है। आप आर्टिकल्स भी लिख सकते हैं, आप कोई डॉक्यूमेंट भी यहाँ पीडीएफ वगैरह जो है वो भी यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। कोई वीडियो है, वीडियो हमेशा कोशिश करें शॉर्ट वीडियो अपलोड करें, कोई फोटो है तो उसको भी आप अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर जो फ्रेंड लिस्ट है वो फ्रेंड लिस्ट के नाम से नहीं जानी जाती है, वो जानी जाती है दोस्तों नेटवर्क के नाम से, राइट। यहाँ पर आप देख सकते हैं नेटवर्क के नाम से चीज़ें आपको यहाँ पर शो होती हैं, ठीक है। तो ये नेटवर्क्स हैं। अभी नेटवर्क्स के बारे में और इन नेटवर्क को किस तरीके से ग्रो करना है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग एक और वीडियो में और ज़्यादा डिटेल में डिस्कशन करेंगे। दोस्तों अगर अभी तक आपकी पर्सनल प्रोफाइल लिंक्डइन पे नहीं है तो आप अपनी पर्सनल प्रोफाइल भी लिंक्डइन पे क्रिएट करें और उस पर्सनल प्रोफाइल के साथ आप पूरा का पूरा जो मैंने optimization आपको बताया ये सारे आपको optimization करने हैं। गाइस लास्ट के वीडियो में हम लोगों ने बात करी थी लिंक्डइन के बारे में, बहुत सारे जो फीचर्स हैं लिंक्डइन के हम लोगों ने समझने की कोशिश करी और हमें ये समझ में आ गया कि जो दोस्तों लिंक्डइन है ये बेसिकली एक प्रोफेशनल नेटवर्क को एस्टैब्लिश करने के लिए, प्रोफेशनल नेटवर्क को ग्रो करने के लिए ये एक प्लेटफॉर्म है जिसे हमें यूज़ करना होता है। तो गाइस इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके बारे में आपको और बता देता हूँ, और वो चीज़ है ये नेटवर्क। गाइस नेटवर्क क्या होता है, जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में थोड़ी सी हिंट दी थी कि नेटवर्क का मतलब ये होता है कि आपका फ्रेंड सर्किल। तो यहाँ पर जो आपका फ्रेंड सर्किल होता है, फेसबुक में आप फ्रेंड्स ऐड करते हो, यहाँ पर फ्रेंड्स नहीं होते, यहाँ पर नेटवर्क होता है, क्योंकि यहाँ हम बात कर रहे हैं प्रोफेशनल एनवायरनमेंट की, प्रोफेशनल वर्ल्ड की। तो प्रोफेशनल वर्ल्ड में कभी भी फ्रेंड्स नहीं होते हैं, प्रोफेशनल वर्ल्ड में जनरली नेटवर्क होता है, राइट। तो जब आप इस नेटवर्क के ऊपर क्लिक करोगे तब आप देखोगे कि यहाँ पर जो लोग भी आपसे जुड़े हुए हैं, जो कनेक्शंस हैं आपके, वो यहाँ पर दिखाई देंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हो कितने कनेक्शंस हैं आपके, राइट। तो मैं एक बार कनेक्शंस पे क्लिक करता हूँ और बहुत सारी आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ से पता चलेगी, राइट। तो ये सारे आपके डायरेक्ट कनेक्शंस अगर आप देखो तो ये सारे आपके डायरेक्ट कनेक्शंस हैं, आप इनको शॉर्ट लिस्ट कर सकते हो, आप इनको जो है जिस भी तरीके से आप यहाँ से चाहते हो मैसेज भेज सकते हो, ठीक है। किसी कनेक्शन को अगर आप रिमूव करना चाहो तो वो रिमूव कर सकते हो। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताता हूँ इसके बारे में, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आ जाता हूँ होम पे, कनेक्शन से ही रिलेटेड चीज़ है जो आपको समझनी है अभी। और फॉर एग्जांपल होम पे आने के बाद मैं यहाँ कुछ सर्च करता हूँ, राइट। मैं यहाँ सर्च करता हूँ, जैसे मैंने सर्च किया यहाँ digital marketing, right, digital marketing मैं सर्च करता हूँ। अब आप बहुत ध्यान से देखो, यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, सेकंड, ये देखो SEO Raghav digital marketing organic SEO expert services Delhi, और यहाँ पर आपको दिख रहा है सेकंड। तो जो दोस्तों कनेक्शंस होते हैं वो बेसिकली फर्स्ट, सेकंड और थर्ड होते हैं, राइट। जो आप यूजर्स देखोगे कनेक्शंस तो वो हो गए जो आपसे डायरेक्टली कनेक्ट हो गए, बट ये बंदा जो अभी आपसे कनेक्ट नहीं है, इसके आगे अगर यहाँ पर देख रहे हो आप सेकंड, तो बेसिकली इसका मतलब ये होता है कि ये सेकंड लेवल का जो है यूजर है आपके पॉइंट ऑफ व्यू से। इसका मतलब ये हुआ फर्स्ट लेवल के यूजर कौन होते हैं, जो आपके डायरेक्ट कनेक्शन में होते हैं, ठीक है, जो आपके नेटवर्क में आ गए, जो लोग आपसे जुड़ गए, वो हो गए हमारे first level of connection, right, first level of connection मतलब जो लोग आपसे जुड़े हुए हैं। उसके बाद सेकंड लेवल ऑफ जो कनेक्शन होता है वो होता है हमारा, जैसे अगर आप देखें शाबेज शाहबाज खान है और इसके आगे फर्स्ट लिखा हुआ है, तो अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा, देखो मेरे पास यहाँ पर इसको कनेक्ट करने का कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा, मतलब शाहबाज खान को मैं रिक्वेस्ट नहीं भेज सकता, जिसको आप फेसबुक में समझते हैं रिक्वेस्ट नहीं भेज सकता, या इसको मैं कनेक्ट नहीं कर सकता। क्यों मैं इसको कनेक्ट नहीं कर सकता? क्योंकि ये फर्स्ट कनेक्शन ऑलरेडी है मेरा, मतलब ये ऑलरेडी मेरे से कनेक्टेड है, ठीक है। तो मैं अगर पीछे आता हूँ और वापस मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ, जो मैंने अभी सर्च किया था, जैसे ये एसईओ राघव वाला, तो मैं वापस इसके ऊपर आता हूँ। यहाँ पर यहाँ पर देखो मेरे पास कनेक्ट करने का ऑप्शन है, और यहाँ पर अगर आप देखो तो आपको सेकंड यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो कनेक्शन जो है वो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, ये तीन लेवल के कनेक्शन हैं। सेकंड लेवल का क्या हुआ, मतलब ये उसका डायरेक्ट कनेक्शन है जो आपका कनेक्शन, मतलब आपके फर्स्ट लेवल के जो कनेक्शन है उनसे अगर ये जुड़ा हुआ है तो ये सेकंड लेवल ऑफ कनेक्शन होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जैसे टाइप करता हूँ और ज़्यादा चीज़ों को तो और आपको समझ में आएगा। मैं यहाँ टाइप करता हूँ सिंपली Digital Marketing, मैंने यहाँ पर सर्च किया और Digital Marketing में जब मैंने सर्च किया तो मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ पहले पीपल। मुझे जॉब वगैरह नहीं सर्च करनी है, मुझे Digital Marketing का कंटेंट नहीं चाहिए, मुझे लोग चाहिए Digital Marketing के। तो मैं एक बार पीपल पे अगर क्लिक करूँगा तो आप देखोगे यहाँ पर बहुत सारे जो है आपको ऑप्शंस दिख रहे हैं, और ये सब क्या दिख रहा है आपको, सेकंड सेकंड, ठीक है। देखो सब सेकंड कनेक्शंस हैं, क्योंकि फर्स्ट कनेक्शंस तो ऑलरेडी आपके में एडेड हैं। उसके बाद अगर आप यहाँ कनेक्शंस में जाएंगे तो आप देखेंगे कि ये आपको फर्स्ट, सेकंड और थर्ड प्लस कनेक्शंस आपको दिखा रहा है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि आप आ, किन लोगों के नेटवर्क में आना चाहते हैं, किन लोगों को आप ऐड करना चाहते हैं, वो सारे ऑप्शंस आपको दिखते हैं। अगर आप कंट्री के बेसिस पे आ, जो है फिल्टर लगाना चाहते हैं तो वो आप लगा सकते हैं। अगर आप कंपनीज़ के बेसिस पे, जो कंपनीज़ हैं उसके बेसिस पे, मतलब आपको Digital Marketing के वो लोग चाहिए जो अमेज़ॉन में या गूगल में या माइक्रोसॉफ्ट में हैं, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो, उससे रिलेटेड आपको यहाँ पर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है। जैसे digital marketing and campaigns at Amazon Web Services या आदित्य है, ठीक है। Digital marketing consultant at Google Pankaj, digital marketing strategist at Google, ठीक है, ज्योत्सना गौतम, ये यहाँ पर नाम लिखा हुआ है, ठीक है। Then Abhineet Rajput, digital marketing consultant at Google N I G S. तो इस तरीके से आप जो है फिल्टर कर सकते हैं। और अभी आपको एक बात समझ में आ रही होगी, जितनी भी चीज़ें आप देख रहे हैं ये सारी चीज़ें प्रोफेशनल चीज़ों से रिलेटेड है, ठीक है। तो दोस्तों इसको फिर मैं कर देता हूँ यहाँ पर क्लियर। और जॉब के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक्डइन बहुत ही पावरफुल चीज़ है। तो मैं जॉब वाले ऑप्शन के ऊपर एक बार आता हूँ और मैं जॉब सेलेक्ट करता हूँ, तो यहाँ से आप जो है सर्च कर सकते हो। जैसे मैं सर्च कर रहा हूँ यहाँ पर Digital Marketing में, यहाँ पर एक बार टाइप करता हूँ digital marketing, okay fine. Digital marketing मेरी कोई स्किल है और मैं इससे रिलेटेड जॉब सर्च कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ टाइप करूँगा Digital Marketing, राइट। तो अभी मुझे यहाँ पर पता चल जाएगा कि Digital Marketing से रिलेटेड कौन-कौन सी जॉब्स हैं और कहाँ-कहाँ पर वो जॉब्स अवेलेबल हैं। तो अभी यहाँ पर जैसे जो जॉब्स है उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो कि किस कंपनी की जॉब आपको चेक करनी है, ठीक है। एक्सपीरियंस लेवल, आपका एक्सपीरियंस लेवल कितना है, किस एक्सपीरियंस लेवल की आप जॉब जो है वो देखना चाहते हो, ठीक है, कब वो जॉब पोस्ट हुई है, ठीक है। तो जैसे पास्ट 24 आवर्स है, तो ये आ, मतलब रिसेंटली जो अभी रीसेंट जॉब पोस्ट हुई हैं वो 9 जॉब्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रही हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर कर सकते हो। शॉर्ट बाई है यहाँ पर, ठीक है, मोस्ट रिसेंट आप देख सकते हो। तो यहाँ पर ये सारी आपको जो है जॉब्स दिखाई दे रही हैं कि किन किन कंपनीज में जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ है और यहाँ पर वो सारे जॉब रोल्स क्या क्या है, मतलब वहाँ पर आपको कौन कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, कौन कौन सी एक्टिविटीज़ हैं जिनका आपको ध्यान देना है। एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको मैं आपसे और डिस्कस करता हूँ, वो है article publishing feature of LinkedIn. यानी लिंक्डइन के ऊपर आप आर्टिकल्स भी पब्लिश कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर तो हम पोस्ट करते हैं, बट ये देखो आपको ऑप्शन दिख रहा है राइट आर्टिकल्स, तो आप लेंदी आर्टिकल्स भी लिख सकते हैं और ये आपकी प्रोफाइल को और ज़्यादा स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है क्योंकि आर्टिकल्स बहुत सारे लोगों को दिखते हैं। तो आप यहाँ पर आर्टिकल्स क्रिएट कर सकते हैं, प्रॉपर आर्टिकल्स लिख सकते हैं और उसको फिर पब्लिश कर सकते हैं। मैं आपको दिखा सकता हूँ, मैंने जो एक आर्टिकल लिखा हुआ है, एक या दो जो भी आर्टिकल्स यहाँ पर होंगे मैं आपको उनको दिखाता हूँ तो आपको और ज़्यादा क्लियरिटी होगी। मैं एक बार यहाँ से अपनी पोस्ट्स में आ जाऊँगा और पोस्ट में आप देख रहे हो ये मेरे सारे जो एक्टिविटीज़ हैं वो यहाँ पर शो होंगी, जो मैंने एक्टिविटीज़ करी हैं, जो मैंने पोस्ट करी हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पर शो होंगी। अब मैं यहाँ पर देख रहे हो आप आर्टिकल्स, तो मैं आर्टिकल्स के ऊपर आ जाता हूँ। जो भी मैंने आर्टिकल्स पब्लिश किए हैं वो यहाँ पर दिखाई देंगे। जैसे मैंने ये आर्टिकल पब्लिश किया एक, ठीक है, how to market your business on social media in 2019, और ये कि Google algorithm change history Medic core update ये है।
उसके बाद आप देखो 2018 में पब्लिश किया हुआ एक ये आइडिया जो है आर्टिकल है which is compilation of Google's product and services you probably don't know. तो ये सारे जो हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर ये सारे अलग-अलग जो है आर्टिकल्स हैं जो मैंने पब्लिश किए। प्रॉपरली देखो किस तरीके से ये चीज़ें लिखी गई हैं। तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं, बहुत से लोगों का इसके ऊपर रिएक्शन आएगा, बहुत सारे लोग इसके ऊपर कमेंट्स करेंगे, लोग इंगेज होते हैं ऐसी चीज़ों से। जैसे यहाँ पर कोई कमेंट नहीं है, बट अगर आप देखो तो बहुत से लोगों का इंगेजमेंट है यहाँ पर। तो गाइज इस तरीके से आप आर्टिकल्स भी लिख सकते हैं लिंक्डइन के ऊपर। बट लिंक्डइन के ऊपर जो सबसे ज़्यादा चीज़ जो वैल्यू रखती है, इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि आपको यहाँ पर प्रोफाइल प्रॉपरली आपको क्रिएट करनी है। बल्कि ये जो चीज़ है ये सभी सोशल मीडिया अकाउंट्स के लिए है कि आपकी जो प्रोफाइल है वो बिल्कुल एक्यूरेट होनी चाहिए, अप टू डेट होनी चाहिए और कंप्लीटली फिल्ड प्रोफाइल होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप आधे ऑप्शंस उसमें डाले आपने और आधे ऑप्शंस उसमें से गायब कर दिए। तो प्रोफाइल आपकी फिल्ड होनी चाहिए और उसके बाद रेगुलरली आपको कंटेंट पोस्ट करना है। और उसके बाद जो भी फेमस लोग हैं, जैसे आप यहाँ पर जा रहे हो और आप जैसे ब्राउज कर रहे हो अपने लिंक्डइन को, ठीक है, यहाँ पर भी कर सकते हो, मोबाइल में भी कर सकते हो। और अगर आपको लगता है कि आपको कोई ऐसी पोस्ट दिखी, जैसे ये पोस्ट दिखी, तो आप क्या कर सकते हो, इसके नीचे कमेंट्स कर सकते हो। जब आप यहाँ पर कमेंट करोगे तो ये लोग जो बाकी के लोग हैं वो इस चीज़ को नोटिस करेंगे। तो लिंक्डइन के साथ खास बात यह है कि आपको हमेशा दूसरों की पोस्ट वगैरह के ऊपर जो है वो पार्टिसिपेट करते रहना पड़ेगा। उनकी पोस्ट वगैरह पे आपको कमेंट्स वगैरह टाइम टू टाइम आपको वहाँ पर जाके कमेंट्स वगैरह करने पड़ेंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको रेगुलरली करते रहना पड़ेगा, तभी आप लिंक्डइन के ऊपर बहुत अच्छी तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो लिंक्डइन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। और एक और दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग फीचर लिंक्डइन प्रोवाइड करता है, that is LinkedIn learning feature. अगर आप यहाँ पर आए तो आप देख रहे हैं यहाँ पर पोस्ट अ जॉब का ऑप्शन है, ग्रुप्स है, प्रोफाइंडर है, सैलरी है, इनसाइट्स है, फाइंड लीड्स है और लर्निंग है। मैं लर्निंग को आपको ओपन करके दिखाता हूँ। मतलब अगर आप बहुत सारे कोई जो कोर्सेज हैं उनको आप करना चाहते हैं तो फिर आप यहाँ से कर सकते हैं, बट इसको करने के लिए आपको प्रीमियम मेंबरशिप लेनी पड़ेगी। और उसके बाद अगर आप देखें तो आपको यहाँ पर बहुत सारे जो कोर्सेज हैं वो यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। बहुत सारे जो कोर्सेज हैं वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। आप कोई भी कोर्स जो है वो ऑप्ट कर सकते हैं और उससे सीख सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा फीचर जो है वो लिंक्डइन का है। यहाँ से आप बहुत सारे कोर्सेज कर सकते हैं। और अगर मैं ब्राउज पे जाऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे कोर्सेज कैटेगरी, मतलब टेक्नोलॉजी में आप कोर्स करना चाहते हैं, किस उसमें करना चाहते हो, तो ये भी एक फीचर है जो यहाँ पर हमें लिंक्डइन प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो ये लर्निंग वाला जो टैब है वो भी आप लिंक्डइन का यूज़ कर सकते हैं। बट social media optimization के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक्डइन के ऊपर आपको रेगुलरली पोस्ट करना है और आपको ऐसा वैसा कंटेंट नहीं डालना है। जो कंटेंट आपको डालना है वो प्रोफेशनल कंटेंट आपका होना चाहिए, वो आपके निश से रिलेटेड होना चाहिए। आपको पर्सनल फोटोज़, कहीं घूमने गए, उन सारी चीज़ों की पोस्ट आपको यहाँ पर नहीं डालनी। आपको कोशिश करना है जैसे वो ऑफिस की फ़ोटोज़ हैं, ये सारी चीज़ें हैं, वो आपको यहाँ पर डालनी है। अपना जो आपका ऑफिस का एक्सपीरियंस है उसको यहाँ पर शेयर करना है। तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर करनी है, राइट गाइज। तो गाइज ये है हमारा बहुत ही पावरफुल टूल जो है लिंक्डइन।
और इसके साथ साथ एक और चीज़ की इंसाइट आपको मिलती है यहाँ पर, विच इज़ सैलरी. अगर आप देखना चाहते हो, जैसे मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि Digital Marketing की इस वक्त जो सैलरी है वो इंडस्ट्री में क्या है, तो ये चीज़ भी आप यहाँ से कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ टाइप करता हूँ Digital Marketing, ठीक है, तो इससे हमें जैसे Digital Marketing मैनेजर यूएस में, यूएस में सर्च करते हैं, एक बार मैं सर्च करता हूँ तो यूएस में आपको पता चलेगा कि Digital Marketing फील्ड की जो सैलरी है वो कितनी है, which is like 75,000 per year, $75,000 per year, which is huge, right. India के कॉन्टेक्स्ट में हम देखें तो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। 3M, which is one of the biggest advertising companies of the globe, सबसे बड़ी एडवर्टाइजिंग कंपनीज में से एक वर्ल्ड में, यहाँ पर आपको एक लाख इकतीस हज़ार डॉलर पर ईयर मिल सकता है। दिस इज ह्यूज, ठीक है। तो गाइज ये सारे आपको इंसाइट्स मिलते हैं कि लगभग एवरेज सैलरीज यहाँ पर इतनी है। और इसी को मैं थोड़ा सा अगर लोकेशन चेंज करता हूँ और यहाँ पर मैं आ जाता हूँ इंडिया में और इसको करता हूँ मैं सर्च, तो आप देखोगे इंडिया में जो सैलरीज हैं वो जैसे एसेंचर, मैंने आपको शुरुआत में बताया था, शायद आपको याद हो कि एसेंचर जैसी एमएनसीज भी Digital Marketing के लिए हायरिंग करती हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखो तो सैलरी 8 लाख, 10 लाख, ठीक है, 48,000 and 17 lakh, 4 lakh, 17 lakh per annum. This is again huge. 4 lakh eighty eight thousand, 8 lakh sixty eight thousand, 31,000, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो यहाँ पर। ये सारी आपको जो है सैलरी के इंसाइट्स भी मिल जाती हैं यहाँ पर, मतलब मार्केट में क्या सैलरी है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि लिंक्डइन जो है वो एक प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म है, तो यहाँ पर आपको अपनी प्रोफेशनल जो है आइडेंटिटी उसी को डेवलप करना है। गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट शॉर्ट वीडियोस और शॉर्ट वीडियोस की सोशल मीडिया के ऊपर क्या इंपॉर्टेंस है, किस तरीके से वो हमारे Digital Marketing के जो एफर्ट्स हैं, strategies हैं और जो सोशल मीडिया के ऊपर हम मार्केटिंग कर रहे हैं उसमें किस तरीके से हमारे लिए ये जो शॉर्ट वीडियोस हैं ये हेल्प कर सकते हैं। गाइस एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं, ऐसा नहीं है कि अगर मैं शॉर्ट वीडियोस के ऊपर यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ, शॉर्ट वीडियोस को आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि लॉन्ग फॉर्म ऑफ वीडियोस जो है वो चलते नहीं है। बट ये बात डिपेंड करती है कि आपका वीडियो का कंटेंट किस तरीके का है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपका वीडियो का कंटेंट ट्यूटोरियल है, जैसे मुझे मैथमेटिक्स का कोई सब्जेक्ट समझाना है या मैथमेटिक्स सब्जेक्ट का कोई पार्ट, चैप्टर या क्वेश्चन बताना है, इन दैट केस मैं शॉर्ट वीडियोस नहीं बना पाऊंगा। आपको लगता है क्या मैं 10 सेकंड के या 20 सेकंड के या 1 मिनट के वीडियो में पूरे मैथमेटिक्स के क्वेश्चन सॉल्व करा सकता हूँ? ये ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। तो ये इस बात पे भी दोस्तों डिपेंड करता है कि आपका जो वीडियो कंटेंट है वो किस टाइप का वीडियो कंटेंट है। अगर आपका वीडियो कंटेंट ट्यूटोरियल बेस्ड है, लॉन्ग ट्यूटोरियल बेस्ड है, तब फिर आपको लॉन्ग फॉर्म ऑफ वीडियोस की तरफ जाना पड़ेगा, लॉन्ग फॉर्म ऑफ ट्यूटोरियल्स की तरफ जाना पड़ेगा और फिर उनको यूट्यूब वगैरह पे आप अपलोड करके वहां से फिर प्रमोशन करेंगे।
बट आप इस चीज़ को इस तरह से समझिए, जब यूज़र फेसबुक को ब्राउज कर रहा होता है तब वो किसी भी वीडियो को 10 मिनट तक नहीं देखेगा, किसी भी वीडियो को 15 मिनट तक नहीं देखेगा, ठीक है। अगर आपको किसी भी चीज़ के बारे में बताना है, अब चाहे वो खुद आप वहां पर यानी कि वहां पर ह्यूमन इंटरैक्शन हो, राइट, यानी कि कोई ह्यूमन वीडियो में कुछ बोल रहा है, कुछ ऐड है, वो कर सकता है, या वहां पर एनिमेशन भी आ सकता है। तो ये दोनों ही चीज़ें हम बात कर रहे हैं शॉर्ट वीडियोस के पॉइंट ऑफ व्यू से, राइट। तो सोशल मीडिया पे जो आज के टाइम में सबसे पॉपुलर कंटेंट है वो है शॉर्ट वीडियोस। साथ ही साथ मीम्स भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। मतलब मीम एक ऐसा टाइप ऑफ कंटेंट आज के टाइम में सोशल मीडिया के ऊपर हो चुका है जो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलैरिटी और बहुत ही ज़्यादा इंगेजमेंट, और वो भी इस टाइप का इंगेजमेंट जिसको बहुत ज़्यादा लोग शेयर कर रहे हैं, बहुत सारे लोग जो है मीम्स के नीचे जो है वो कमेंट करते हैं। तो ये बहुत ही पॉपुलर फॉर्म ऑफ कंटेंट हो गया है। और आज के टाइम में जो मीम्स क्रिएटर हैं वो लोग लगभग हर कैटेगरी में मीम्स को क्रिएट कर रहे हैं। मतलब चाहे वो रियल एस्टेट की बात हो तो रियल एस्टेट से रिलेटेड मीम्स है, अगर हम Digital Marketing की बात करें तो Digital Marketing से रिलेटेड मीम्स है, अगर हम पॉलिटिक्स की बात करें तो पॉलिटिक्स से रिलेटेड मीम्स है, और जो भी ट्रेंडिंग टॉपिक आता है उससे रिलेटेड आप देखते हो तो तुरंत ही मीम्स जो है वो आपको दिखने लगती हैं। तो मीम्स को लोग अपने पेजेस को प्रमोट करने के लिए, अपने पेजेस को दूसरों तक ले जाने के लिए भी मीम्स का बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं और मीम टाइप ऑफ कंटेंट का बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं। तो मीम केवल एक एंटरटेनमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से कंटेंट नहीं रह गया है, बहुत सारे लोग स्ट्रैटेजिकली मीम्स को यूज करके अपने Facebook पेजेस को, अपने Instagram अकाउंट्स को भी प्रमोट कर रहे हैं। वापस आते हैं दोस्तों हम लोग टॉपिक के ऊपर और हम लोग बात कर रहे हैं शॉर्ट वीडियोस की। तो शॉर्ट वीडियोस बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं आ, सोशल मीडिया के ऊपर। अगर आप फेसबुक के ऊपर वीडियो मार्केटिंग करना चाहते हैं तो आपको कोशिश करनी है कि आपको शॉर्ट वीडियोस भी पब्लिश करने हैं। शॉर्ट वीडियोस का मतलब वो वीडियोस जिनका जो लेंथ है वो एक मिनट के आसपास हो या एक मिनट के अंदर हो, वो ज़्यादा इंगेजमेंट जो है ऐसे वीडियोस ज़्यादा इंगेजमेंट कैरी करते हैं। चलिए बात करते हैं और ज़्यादा डिटेल में कि किस तरीके से हमें शॉर्ट वीडियोस को क्रिएट करना है। तो नॉर्मली आप अपने मोबाइल कैमरे से शॉर्ट वीडियोस को क्रिएट कर सकते हैं और अगर आप शॉर्ट वीडियोस को एनिमेटेड फॉर्म में क्रिएट करना चाहते हैं तो बहुत सारे टूल्स हैं, उनके बारे में आपको बता दूंगा कि एनिमेशन के लिए आप बहुत सारे टूल्स का सहारा ले सकते हैं। टूल्स मतलब छोटे से सॉफ्टवेयर का सहारा ले सकते हैं। और अगर आप अगर आप मोबाइल से वीडियोस रिकॉर्ड कर रहे हैं, शॉर्ट वीडियोस मोबाइल से रिकॉर्ड कर रहे हैं, इन दैट केस भी उसको और अच्छे से एडिट करने के लिए बहुत सारी पॉपुलर मोबाइल ऐप्स हैं, उसके बारे में आपको क्लियर कर दूंगा। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने लिखा videos have been making inroads in digital marketing, emerging as a powerful promotional tool. बहुत ही पावरफुल प्रमोशनल टूल है for businesses to promote their wares in exciting and engaging way, right. अब यहाँ पर कुछ टिप्स हैं जो हम वीडियोस जिस वक्त हम क्रिएट करेंगे और मार्केट करेंगे तो इन इन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। Make sure the introduction stands out. Introduction होना चाहिए। देखो वीडियो कहीं से भी नहीं शुरू हो सकता। जैसे मैं वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, तो मैं क्या बोलता हूँ कि hello and once again welcome to digital marketing course या digital marketing class by WsCube Tech. This is basically introduction, ठीक है। एक इंट्रोडक्शन होना चाहिए आपके वीडियो में, कुछ भी हम नहीं शुरू कर देंगे तो आपका इंट्रोडक्शन होना चाहिए और इंट्रोडक्शन बहुत ही कैची होना चाहिए। Second is create a stimulating title. देखो वीडियो का टाइटल मतलब जब कभी भी आप देखते होगे इस चीज को आप फील करो, अगर हम यूट्यूब पे बात करते हैं तो यूट्यूब पे थंबनेल होती है दोस्तों, यूट्यूब के ऊपर थंबनेल होती है और वो थंबनेल के ऊपर लोग बड़े ही जो है क्लिक बेट टाइप के टाइटल्स को लिखते हैं। क्लिक बेट टाइटल्स वो होते हैं जो बहुत ज़्यादा आपको एक्साइट करते हैं एकदम से क्लिक करने के लिए। जैसे मैं यहाँ पर अगर टाइटल लिख दूं earn two thousand dollars right in thirty days, ठीक है, तो ये क्या हो गया, ये क्लिक बेट हो गया। या how I earn two thousand dollars in a single day, ठीक है, तो ये क्लिक बेट जो है एलिमेंट्स हो गए। ये सारे हमारे जो एलिमेंट्स हैं ये क्लिक बेट एलिमेंट्स हैं। तो हमें बहुत ज्यादा क्लिक बेट एलिमेंट्स तो नहीं यूज करना है, लेकिन स्टिमुलेटिंग टाइटल जरूर यूज करना है, क्योंकि जब यूजर अपने फेसबुक में ब्राउज कर रहा होगा या अपने इंस्टाग्राम में ब्राउज कर रहा होगा तो वो जो वीडियो उसको यहाँ पर दिखाई देता है, उस वीडियो का जो कवर फोटो है, मैं बताऊंगा आपको भी इसके बारे में, कवर फोटो जो होती है, यानी जब आप वीडियो अपलोड करने जाएंगे तो आपसे पूछेगा कि इस वीडियो की कवर फोटो आपको क्या रखनी है, तो जो भी आप इस वीडियो की कवर फोटो रखेंगे वो कवर फोटो जो आप रखेंगे उसके ऊपर क्या है और उसमें क्या इंफॉर्मेशन है उस कवर फोटो में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसी को देखकर दोस्तों लोग जो है वो आपके वीडियो को वॉच करेंगे। नॉर्मली आपने वीडियो डाल दी और उसमें ना तो कोई प्रॉपर थंबनेल है, ना कोई प्रॉपर कवर फोटो है, कुछ भी क्लियरिटी नहीं है, इन दैट केस लोग आपके वीडियो को वॉच नहीं करेंगे। तो इस चीज का भी आपको बहुत ज्यादा ध्यान देना है। Focus on the mission and less on the product. देखो हमेशा हमें प्रोडक्ट बेचना तो है, अगर हम अपने प्रोडक्ट या अपनी सर्विस के बारे में बता रहे हैं, जैसे मेरा अगर कोई Digital Marketing Course है तो मैं Digital Marketing Course के बारे में बता रहा हूँ, लेकिन शुरुआत से एंड तक मैं ये कोशिश नहीं करूंगा केवल केवल मैं अपने Digital Marketing Course के बारे में बता रहा हूँ, नहीं, हम उसको अपने जो Digital Marketing फील्ड है उसके बेनिफिट्स के बारे में बताएंगे। जब उसे हमारे बेनिफिट्स के बारे में पता चलेगा तब वो हमारे कोर्स को लेगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि हमेशा हम अपने प्रोडक्ट के बारे में ही बात करते रहेंगे। अगर वीडियोस की हम बात करें या वीडियो जो है उसमें उसमें मिशन होना चाहिए, मतलब वो आपके कंपनी की आइडेंटिटी को शो करना चाहिए, वहां पर कंपनी का लोगो होना चाहिए, कंपनी का क्या विजन है, क्या मिशन है, वो मैसेज भी थोड़ा सा उसमें होना चाहिए, ना कि पूरे की पूरी जो हमारी बात है वो प्रोडक्ट और सर्विस के अराउंड होनी चाहिए। तो वीडियोस, हमें पता है कि वीडियोस आज के टाइम में मार्केटिंग के बहुत ही अच्छे टूल्स हैं, मार्केटिंग का बहुत ही पावरफुल टूल है, लेकिन अगर हम उसे प्रॉपरली यूज करें तो, अगर हम उसे प्रॉपरली नहीं यूज करेंगे तो ये टूल हमारे लिए किसी भी तरीके से काम नहीं करेगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं और भी ज्यादा पॉइंट्स की जो हमें ध्यान रखना है। डोंट बी बोरिंग, ठीक है, आपको बोरिंग कंटेंट नहीं बनाना है, क्योंकि वीडियोस में रिटेंशन टाइम भी अगर देखा जाए तो बहुत कम होता है, ठीक है, वीडियोस का रिटेंशन टाइम भी बहुत कम होता है, मतलब लोगों ने आपके वीडियो को देखना स्टार्ट किया। अब वो देखते हैं, फॉर एग्जांपल आपका वीडियो है 2 मिनट का, एग्जांपल के तौर पे मानते हैं 2 मिनट का आपका वीडियो है और लोग फर्स्ट 15 सेकंड्स में ही बाहर निकल गए, तो क्या होगा, आपका वो जो मेन कंटेंट है, जो मेन मैसेज है, वो तो निकल गया आपका, क्योंकि बहुत सारे यूजर्स, हो सकता है 80% यूजर्स यहीं से निकल गए, तो ब-, बचे 20% यूजर्स ने ही आपके वीडियो को देखा और उनमें से भी जो 18% यूजर्स थे उन्होंने 50% देखा या 30% देखा। तो आप क्या देख रहे हो कि आपका जो वीडियो 2 मिनट का था, इस तक पूरा तो किसी ने देखा ही नहीं, इवन 80% भी किसी ने नहीं देखा। तो ये एक बहुत ही निगेटिव चीज़ है। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको आपके वीडियो के बहुत प्रॉपरली देखना है। जब आप वीडियो क्रिएट कर लेते हैं उसके बाद भी आपको देखना है, चाहे वो एनिमेशन फॉर्म में वीडियो हो, चाहे वो आप खुद बोल रहे हो, चाहे वो आपके ऑफिस का कोई वीडियो रिकॉर्ड किया हो, किसी भी टाइप का जो वीडियो है उसको आपको प्रॉपरली एनालाइज करना है सोशल मीडिया पे डालने से पहले कि आखिर इस वीडियो में रिटेंशन है या नहीं। कहीं पर ऐसा तो नहीं लग रहा है 2 मिनट के वीडियो में कि यहाँ इस पॉइंट पे ऑडियंस हमसे टूट जाएगी, तो हमें उन एलिमेंट्स के ऊपर वापस काम करना होगा, ठीक है। तो ये बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है जो हमें ध्यान रखनी है। Be focused with your goal, ठीक है। वीडियो में इधर उधर की बात नहीं करनी है, नॉर्मली जो आपका गोल है उस पर बात करनी है। Write your videos script and work accordingly. बहुत सारे लोग होते हैं जो सीधे डायरेक्ट वीडियो स्टार्ट करना शुरू करते हैं, तो उसके बाद बार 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 बहुत सारे उनके चेंजेस आते रहते हैं। इस प्रॉब्लम से बचने के लिए आपको क्या करना है, शुरुआत में आपको एक स्क्रिप्ट प्रिपेयर करनी है, एक स्क्रिप्ट, एक लेआउट प्रिपेयर करना है, फिर उस स्क्रिप्ट के अकॉर्डिंग, उस लेआउट के अकॉर्डिंग आपको जो है कंटेंट को डिलीवर करना है, या जो भी, आ, जो भी आपको बोलना है उस वीडियो में, तो उस स्क्रिप्ट के अकॉर्डिंग वो आपको बोलना है। उससे दोस्तों होगा क्या कि जो एरर के चांसेस हैं आपके, जो गलती होने के चांसेस हैं, वो बहुत ही ज़्यादा कम हो जाते हैं। तो इस बात का भी दोस्तों आपको ध्यान रखना है, ठीक है। सेलेक्ट प्रॉपर रिकॉर्डिंग टूल्स, ठीक है। देखो वीडियोस में एक चीज बहुत ही मायने रखती है, वो होती है आपकी वॉइस क्वालिटी। तो आप उससे कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते, आपको वॉइस बहुत क्लियर रखनी है, क्योंकि अगर वॉइस में डिस्टर्बेंस होगा तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होगी, ठीक है। हम लोग भी इस बात को सजेस्ट करते हैं कि कोई ऐसी जरूरत नहीं कि आप बहुत बड़े प्रोफेशनल कैमरा यूज करें, आप मोबाइल कैमरा को भी यूज कर सकते हैं, बट कोशिश करें कि नॉइस कैंसिलेशन कर सकें आप। उसके लिए बहुत सारे टूल्स भी आते हैं जिनके बारे में मैं आपको बताऊंगा। सेलेक्ट योर एडिटिंग टूल्स। तो एडिटिंग टूल्स की अगर हम बात करें तो एडिटिंग टूल्स बेसिकली दो तरीके के हैं। एक तो अगर हम बात करें प्रोफेशनल, बहुत ही प्रोफेशनल और पावरफुल एडिटिंग टूल्स हैं, पावरफुल एडिटिंग टूल्स हैं। अब ये जो प्रोफेशनल और पावरफुल एडिटिंग टूल्स हैं, जैसे इनकी हम बात करें तो ये प्रीमियर प्रीमियर प्रो हो गया, ठीक है, फिल्मोरा हो गया। तो इनके लिए थोड़ा सा आपको चीज़ें समझनी पड़ेंगी, अदरवाइज बहुत सारे ऐप बेस्ड हैं और इनमें से one of the very बेस्ट जो है वो इन शॉर्ट्स है। अगर आप इसको देखेंगे तो ये इन शॉर्ट्स दोनों ही मोड्स में अवेलेबल है, मतलब ये फ्री भी अवेलेबल है और इसका प्रीमियम वर्जन भी है, मतलब पेड वर्जन भी है। सॉफ्टवेयर जनरली फ्री और पेड दोनों ही आते हैं। तो फ्री वर्जन से, इन शॉर्ट के फ्री वर्जन से भी आपका बहुत ज़्यादा काम हो जाएगा। तो मैं शुरुआत में आपको नहीं सजेस्ट करूंगा कि आप इसके पेड वर्जन की तरफ जाएं, बट इन शॉर्ट्स के ऊपर आप काम करें, बहुत ही पावरफुल टूल है ये और बहुत सारी जो एडिटिंग है आपकी वो मोबाइल लेवल पर ही हो जाएगी, ठीक है। और भी हैं बहुत सारे, जैसे काइन मास्टर है, ये भी एक टूल है, ठीक है। अगर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं, जैसे आप हमारे वीडियोस में देखते होंगे कि हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग होती है हमारे वीडियोस में, मतलब जिस लैपटॉप के ऊपर मैं काम करता हूँ उसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो जाती है, तो उसके लिए भी बहुत सारे टूल्स आते हैं। इनके बारे में अभी आपको बता दूंगा कि बहुत सारे टूल्स हैं। हम जो टूल यूज़ करते हैं दैट इज़ OBS, ठीक है। OBS स्टूडियो हम यूज़ करते हैं, तो OBS स्टूडियो है, कैमटेशिया है, ठीक है। और एक क्रोम एक्सटेंशन है दोस्तों जिसके बारे में आपको बताऊंगा, बहुत ही यूजफुल क्रोम एक्सटेंशन है जिसको हम बोलते हैं लूम, ठीक है। तो लूम क्रोम एक्सटेंशन को आप इंस्टॉल कर लेंगे तो इससे भी आप जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। बाकी बहुत सारे केसेस में मोबाइल रिकॉर्डिंग की भी ज़रूरत पड़ती है, जैसे आपने देखा होगा जो मेरा Instagram वाला वीडियो था जहां पर मैं मोबाइल पे कुछ काम कर रहा था और नेक्स्ट साइड आप देख रहे थे कि मोबाइल की रिकॉर्डिंग जो है वो चल रही थी। तो मोबाइल की जो रिकॉर्डिंग चल रही थी दोस्तों, वो मोबाइल की रिकॉर्डिंग मोबाइल रिकॉर्डर्स होते हैं, मोबाइल स्क्रीन रिकॉर्डर्स होते हैं, उससे स्क्रीन हमने रिकॉर्ड करी थी और फिर उसको जो है हम लोगों ने यूज़ किया था। और जो भी आप देखते हैं हमारे जो भी वीडियोस में आप एडिटिंग देख रहे हैं वो प्रीमियर प्रो से ही होती है, प्रीमियर प्रो से होती है because we have dedicated editors, तो हमें प्रॉब्लम नहीं होती इस चीज़ में। बट मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, जैसे मैंने आपको इन शॉर्ट बताया और लैपटॉप, ये तो मोबाइल के लिए बताया मैंने आपको, और लैपटॉप के लिए मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूँ। लैपटॉप के लिए आप जा सकते हो फिल्मोरा के लिए, ठीक है, ये भी आपका अच्छा काम करता है, तो आप इस इन दोनों ही टूल्स को यूज कर सकते हैं। Include call to action, videos में हमेशा हमें दोस्तों कॉल टू एक्शन इंक्लूड करना, मतलब वीडियो हमने पूरा दिखा दिया, बता दिया, उसके बाद क्या क्या हम करवाना चाहते हैं। जैसे अगर मैं यूट्यूब के ऊपर वीडियोस डाल रहा हूँ तो जनरली कॉल टू एक्शन क्या होते हैं, सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को, ठीक है। या अगर मैं वीडियो में किसी टूल सॉफ्टवेयर की बात कर रहा हूँ, अपनी वेबसाइट अपने बिजनेस की बात कर रहा हूँ, तो मैं बिजनेस की बात करके निकल नहीं जाऊंगा वहां से, ठीक है। मैं बिजनेस की बात कर, करने के बाद वीडियो को बंद नहीं कर दूंगा। नेक्स्ट स्टेप दोस्तों मेरा क्या होगा कि मैं उसको बताऊंगा कि भाई अगर आप आ, जो है मेरी सर्विसेज वगैरह लेना चाहते हैं या और इन्फॉर्मेशन के लिए आप मेरी वेबसाइट के ऊपर जा सकते हैं। तो when I am telling them कि मेरी वेबसाइट के ऊपर जा सकते हैं आप, this is basically call to action. मैं जब बता रहा हूं उनको कि भाई ये लास्ट वीक है, इस वीक के बाद ऑफर एंड हो जाएगा, तो अभी आप जाएं वेबसाइट के ऊपर और ऑफर जो है आप ले सकते हैं। तो वो जो चीज़ है जो मैं इनकरेज कर रहा हूं उनको, जो मैं बोल रहा हूं उनको कि आप जाओ वेबसाइट के ऊपर जाओ, आप फोन करो, that is basically call to action, right. तो कॉल टू एक्शन हमें इंक्लूड करने हैं। दोस्तों कॉल टू एक्शन भी दो तरीके के होते हैं। वीडियो में हो सकता है कॉल टू एक्शन लिख के आ रहा हो, जैसे offer available for next two days only, हो सकता है कॉल टू एक्शन लिख के आ रहा हो, हो सकता है कॉल टू एक्शन हम बोल रहे हों। तो दोनों ही चीज़ें हैं, आप देख सकते हैं कि कौन सी चीज़ ज़्यादा फिट हो रही है। बट गाइज वीडियो आज के टाइम में सोशल मीडिया के ऊपर इतना ज़्यादा पॉपुलर है, बट किसी भी वीडियो को आप ऐसे ही शेयर कर देंगे, किसी भी वीडियो को आप ऐसे ही अपलोड कर देंगे तो ये चीज़ काम करने वाली नहीं है। प्रोफेशनली आपको देखना पड़ेगा, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, उनको समझना पड़ेगा और ये जो सारे पॉइंट्स मैंने बताए इनको ध्यान रखना पड़ेगा, इनको कंसीडर करते रहना पड़ेगा। आगे हम लोग बात करते हैं कि वीडियो कंटेंट के आइडियाज़ क्या-क्या हैं, मतलब कितने तरीके से वीडियो कंटेंट हो सकते हैं। तो गाइज व्लॉग्स हो सकते हैं, व्लॉग्स जैसे मैं कहीं ट्रैवल करने जा रहा हूँ तो मैं उसकी रिकॉर्डिंग कर सकता हूँ, those are basically vlogs. Behind the scene company culture, right, मेरा ऑफिस है उसमें कोई इवेंट हो रहा है, उन सारी चीज़ों का मैं रिकॉर्डिंग कर सकता हूँ। इंटरव्यू जो है मैं किसी के साथ कर सकता हूँ, क्वेश्चन आंसर पे रिलेटेड वीडियोस बना सकता हूँ, वेबिनार कर सकते हैं, इवेंट कर सकते हैं, प्रेजेंटेशन का वीडियो हो सकता है, ट्यूटोरियल का वीडियो हो सकता है। गाइस अगर आपके दिमाग में यह है कि हम वीडियो बनाएं किस टॉपिक के ऊपर, तो वो ये सारे ऑप्शन है। प्रोडक्ट अगर आपका कोई है तो उसका रिव्यू आप कर सकते हैं, टेस्टिमोनियल के वीडियोस डाल सकते हैं, मतलब अगर आपकी कंपनी को लेकर आ, कोई कुछ पॉजिटिव चीज़ बोल रहा है, ठीक है। इवन हो सकता है वो वीडियो ना दे आपको, जैसे मैं क्लाइंट हूँ किसी कंपनी का और आ, मैं अगर उससे सेटिस्फाइड हूँ तो मैं एक टेस्टिमोनियल देता हूँ, इसको आप रिव्यूज़ बोलते हैं। मैं रिव्यू दे रहा हूँ तो रिव्यू देने के दो तरीके होते हैं, या तो मैं बोल के रिव्यू दे दूँ या मैं टाइप करके रिव्यू दे दूँ। तो अगर मैं टाइप करके रिव्यू दे रहा हूँ तो जो भी लोग, जैसे 10 लोगों ने टाइप करके रिव्यू दिया तो उसके हम आ, जो है शॉर्ट्स ले लेंगे, स्क्रीन शॉट्स ले लेंगे, इमेजेस ले लेंगे और इनको वीडियो के फॉर्म में हम चला देंगे। अगर कोई बोल के कर रहा है तो हम उनको कंपाइल कर देंगे अलग-अलग वीडियोस को और वो हम यूज़ कर सकते हैं अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटजी में, दैट इज टेस्टिमोनियल. हम आ, जो है लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हैं, ब्रांड फिल्म बना सकते हैं, मतलब ब्रांड से रिलेटेड जो है वीडियो ईमेल्स जो है वो 360 डिग्री में जो 360 वीडियोस होते हैं आज के टाइम में जो बहुत फेमस है उनको हम यूज़ कर सकते हैं। यूजर जनरेटेड कंटेंट वही रिव्यूज़ वगैरह से रिलेटेड होता है, कॉन्टेस्ट गिव अवे से रिलेटेड और पर्सनलाइज्ड वीडियो। तो दोस्तों इतने तरीके के वीडियो कंटेंट की अगर हम बात करें, अगर आप ये कंफ्यूज होते हैं कि कौन सा वीडियो, क्या वीडियो में बनाएं क्या, तो ये सारे देखो इतने सारे ऑप्शंस हैं, इनको आप बना सकते हो जो आपके कंपनी से, आपके प्रोडक्ट से, आपके सर्विस से रिलेट करते हो। तो आई बिलीव गाइस अभी बहुत सारी चीज़ें जो हैं शॉर्ट वीडियोस के बारे में क्लियर हो गई होंगी। शॉर्ट वीडियो का मतलब होता है 1 मिनट के अराउंड का वीडियो या उससे भी कम का भी हो सकता है शॉर्ट वीडियो। अगर आपका मैसेज 30 सेकंड्स में, 25 सेकंड्स में डिलीवर हो रहा है तो वो भी एक शॉर्ट वीडियो ही है। गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टूल या सॉफ्टवेयर के बारे में बात करने वाले हैं। गाइस हम लोग बात कर रहे हैं social media optimization की, और जब हम social media optimization की बात करते हैं तो सोशल मीडिया अकाउंट्स का क्रिएशन, सोशल मीडिया पेजेस का क्रिएशन, ये सारी चीज़ भी रहती है जिनको हम लोगों ने सीख लिया। किस तरीके से हम Facebook page क्रिएट करते हैं, किस तरीके से हम लिंक्डइन के ऊपर अपनी बिजनेस प्रोफाइल बनाते हैं, इन सारी चीज़ों को या बिजनेस पेज बनाते हैं उसको भी हमने सीख लिया। फिर Instagram के ऊपर भी हम लोगों ने देखा था कि जब हम प्रोफाइल क्रिएट कर लेते हैं उसके बाद कितना इंपॉर्टेंट होता है हमारे लिए उसको बिजनेस अकाउंट में कन्वर्ट करना। तो ये जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इनको हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। अब एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो ये है कि जब कभी भी आप कुछ पोस्ट करना चाहते हैं, जैसे कि आपके कंपनी में कोई इवेंट हो, कुछ फोटोज हुई, अब उनको आपको पोस्ट करना है।
तो अगर आपको उनको पोस्ट करना है तो आपको फेसबुक में लॉगिन करना पड़ेगा, फेसबुक में पोस्ट करना पड़ेगा, आपको लिंक्डइन में लॉगिन करना पड़ेगा, वहाँ पर भी पोस्ट करना पड़ेगा, आपको ट्विटर में लॉगिन करना पड़ेगा, वहाँ पर भी पोस्ट करना पड़ेगा, Instagram में करना पड़ेगा, वहाँ पर भी करना पड़ेगा। अब फेसबुक के ऊपर कोई आपकी पोस्ट के ऊपर कमेंट कर रहा है, तो अगर आप फेसबुक में लॉगिन नहीं है तो आप नहीं देख पाएंगे, ठीक है। अगर आपके पास नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है तो आपको नहीं पता चलेगा कि फेसबुक पे हमारी पोस्ट के ऊपर किसने कमेंट किया है और लिंक्डइन पे हमारी पोस्ट के ऊपर किसने कमेंट किया। उसके लिए आपको लिंक्डइन के प्रोफाइल पे जाना पड़ेगा और वहां से आपको रिप्लाई देना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है आपको? तो कहने का मतलब ये है कि social media platforms ही बहुत ज़्यादा हैं। अ, अगर देखा जाए ऐसे हम ऑन एन एवरेज देखें तो 4-5 social media platform तो हैं ही हैं जिनके ऊपर आप काम करेंगे। तो ऐसे में प्रॉब्लम ये अराइज होती है कि हमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, हमें अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स में लॉगिन करना पड़ता है, अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स को इंडिपेंडेंटली हमें मैनेज करना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि हम सारे प्लेटफॉर्म्स को एक जगह मैनेज कर लें। तो ये जो प्रॉब्लम है कि अगर हम सारे ही प्लेटफॉर्म्स को एक जगह मैनेज करना चाहते हैं, हम सारे ही प्लेटफॉर्म्स को एक जगह कनेक्ट करना चाहते हैं, तो वो उस चीज़ को करने के लिए हमारे पास बड़े सारे टूल्स अवेलेबल हैं, बहुत सारे टूल्स अवेलेबल हैं। उनमें से एक टूल जो हम यूज़ करते हैं जिसका नाम है जोहो सोशल, राइट गाइस। तो देख सकते हो आप मेरे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर मैं जोहो सोशल की वेबसाइट के ऊपर हूँ और अगर आपने इसके ऊपर कोई अकाउंट नहीं बनाया तो बहुत ही सिंपल है, आप मैं बता देता हूँ आपको कैसे आपको स्टेप्स फॉलो करने हैं और किस तरीके से आप इसके ऊपर अकाउंट बना सकते हो। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है लॉगिन, ठीक है, तो आपको लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। बेसिकली हम लोग करेंगे क्या, ये एक जोहो सोशल का प्लेटफॉर्म है, एक सॉफ्टवेयर है जिससे हम अपना Facebook page, अपना लिंक्डइन, अपना Instagram, अपना ट्विटर, अपना फेसबुक, ये सारी चीज़ें हम कनेक्ट कर देंगे और फिर यहीं से हम सारी चीज़ें मैनेज करेंगे। सबसे पहले मैं आपको अकाउंट बनाना बता देता हूँ। जब आपका अकाउंट बन जाएगा उसके बाद में जो हमारा ऑलरेडी अकाउंट है उसको हम दिखा देंगे आपको, तो और ज़्यादा आपको क्लियरिटी हो जाएगी। तो दोस्तों किस तरीके से हम अकाउंट बनाना है आप देख सकते हो, यहाँ पर साइन इन यूजिंग गूगल लिखा हुआ है, तो आप चाहो तो फेसबुक के थ्रू साइन इन कर सकते हो, आप चाहो तो गूगल के थ्रू साइन इन कर सकते हो। तो गूगल के थ्रू साइन इन करता हूँ मैं, यहाँ पर अपनी आईडी यहाँ पर ये जो है मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो इस आईडी से कोई अकाउंट नहीं है, अगर कोई ऑलरेडी अकाउंट नहीं बना है तो ये बोल रहा है create a Zoho new Zoho account welcome, और यहाँ पर हमें पूरी डिटेल्स एंटर करनी है। तो ये इंडिया यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है, मैं इसको I agree कर दूंगा, कंटिन्यू कर दूंगा। बहुत ही सिंपल सिंपल से स्टेप्स हैं वो हम करते चलेंगे और यहाँ पर जो है हमारा जोहो का अकाउंट क्रिएट हो जाएगा, राइट गाइस। तो मैं यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक कर दूँ। अब देखो ये बोल रहा है getting your dashboard ready, dashboard जो है वो हमारा रेडी हो रहा है और यहाँ पर ये हमें अपनी इन कंपनी वगैरह के बारे में हमें इंफॉर्मेशन यहाँ पर देनी है, सोशल मॉनिटरिंग हमें करनी है, इसलिए मैं अकाउंट बना रहा हूँ यहाँ पर। और कंपनी का साइज मैं मान लेता हूँ फिफ्टी टू हंड्रेड एम्प्लॉयज़, कुछ कॉन्टैक्ट नंबर चाहिए बट वो मैं यहाँ पर रैंडम सा कर दे रहा हूँ, और आप चाहो तो इस पार्ट को स्किप भी कर सकते हो, टेक मी इन मैं कर दे रहा हूँ। अब आप देखोगे ये क्या बोल रहा है आपको, क्या ऑप्शन बोल रहा है ये कि आप इतनी सारी चीज़ों को कनेक्ट कर सकते हैं अपने जोहो सोशल के अकाउंट में। सारे क्या है, फेसबुक को, ट्विटर को, लिंक्डइन को, गूगल माई बिजनेस को और Instagram को। तो फॉर एग्जांपल मैं फेसबुक के ऊपर जाता हूँ और यहाँ मैं क्लिक करता हूँ कनेक्ट फेसबुक, तो यहाँ पर ये पासवर्ड मांगेगा और फिर आप इससे कनेक्ट कर सकते हैं, राइट।
इसी तरीके से Twitter को भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये सारे अकाउंट्स को आप यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। आपके जितने भी अकाउंट्स हैं उन सभी अकाउंट्स को आप यहाँ अपने जो आपका ज़ोहो का अकाउंट है उसमें कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो जब आपका ज़ोहो के अकाउंट में यहाँ कनेक्ट हो जाएगा तो ये तो मैं आपको प्रोसेस बता रहा हूँ किस तरीके से आप करेंगे। उसके बाद मैं मेरा जो यहाँ पर स्टैब्लिश्ड अकाउंट है, मतलब हमारा जो दूसरा अकाउंट है जिसमें हम ऑलरेडी काम कर रहे हैं, वो मैं आपको दिखा देता हूँ, तो और ज़्यादा आपको क्लियरिटी हो जाएगी, राइट गाइस। तो मैं यहाँ से हो जाता हूँ एक बार साइन आउट। ये तो मैंने आपको बताया किस तरीके से आप बनाओगे जब आपका अकाउंट बन जाएगा, और ये जो मैंने कनेक्ट करने के ऑप्शंस बताए आपको, ये जब आप कनेक्ट कर लोगे उसके बाद आपको कुछ इस टाइप से अकाउंट दिखाई देंगे। मुझे आपको दिखाना है एक बार, मैं वापस आता हूँ और यहाँ पर वापस ही गूगल से ही हम लोग साइन इन कर लेते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत ही सिंपल है। गूगल के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम बड़ी आसानी से साइन इन कर लेते हैं। तो लेट्स सी, मैं इस वाली आईडी को यूज़ कर लूँ या यहाँ पर ये जो आईडी है इसको यूज़ कर लूँ। तो अगर इससे जो गूगल गूगल इस गूगल आईडी से जो ज़ोहो का अकाउंट बना है हम उसमें बड़ी आसानी से लॉगिन कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो, अब इस टाइप की जो है आपको यहाँ पर इंफॉर्मेशन दिख रही है। मैं वापस यहाँ पर क्लिक करूँगा, ठीक है, और हमें यहाँ पर ज़ोहो अकाउंट्स का ये सेक्शन दिख रहा है, ठीक है। तो हम ज़ोहो अकाउंट्स पे नहीं जाएंगे, हमें जाना है ज़ोहो सोशल के ऊपर, ठीक है। तो हम ज़ोहो सोशल एक बार ओपन कर लेते हैं वापस से। आ, यहाँ पर आप चाहें तो यहाँ से भी आप जा सकते हैं ज़ोहो सोशल के ऊपर, ठीक है। यहाँ कहीं आपको दिखेगा, ये देखो ज़ोहो सोशल दिख रहा है, आप यहाँ से भी ज़ोहो सोशल के ऊपर जा सकते हैं। नॉर्मली गूगल के ऊपर टाइप करेंगे तब भी आप ज़ोहो सोशल में आ जाएंगे। तो ये देखो वही चीज़ आ रही है, गेटिंग योर डैशबोर्ड रेडी। तो अब आपको यहाँ पर चीज़ें दिखेंगी। देखो यहाँ पर क्या हुआ, मैंने जो चीज़ें कनेक्ट करके रखी हुई वो दिख रही हैं हमें। WsCube Tech Facebook मैंने कनेक्ट कर रखा है, Twitter कनेक्ट कर रखा है और लिंक्डइन कनेक्ट कर रखा है, तो ये दिख रहा है। और इस पेज की क्या परफॉर्मेंस है वो भी हमें दिख रहा है कि टोटल ऑडियंस हमारी कितनी है, मतलब कितने लाइक्स हैं, बारह हज़ार हैं। डब्ल्यू एस क्यूब Twitter पे कितने फॉलोवर्स हैं वो दिख रहा है, लिंक्डइन पे कितने फॉलोवर्स हैं वो हमें दिख रहा है। हम चाहें तो फेसबुक ग्रुप अपना कनेक्ट कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें दोस्तों हम लोग यहाँ पर कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखो जो रीसेंट पोस्ट है वो भी आपको यहाँ पर दिख रही है कि हमारी रीसेंट पोस्ट कौन-कौन सी हमने जो है फेसबुक पे रीसेंट पोस्ट कौन सी करी, हमने डब्ल्यू एस क्यूब पे रीसेंट पोस्ट कौन सी करी, हमने यहाँ पर Instagram के ऊपर रीसेंट पोस्ट कौन सी करी और इनमें क्या-क्या जो है इंगेजमेंट आए, लाइक्स क्या आए, कमेंट्स क्या आए, ठीक है। ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पर दिखाई देती है, ठीक है। अब हमें नई पोस्ट करना है दोस्तों, किस तरीके से हम कर सकते हैं। मैं यहाँ पर न्यू पोस्ट पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर देखोगे अगर आप तो जैसे कि ये मेरे लॉगिन नहीं है तो इनमें हमें कोई भी यहाँ पर चीज़ नहीं दिख रही है, ठीक है। तो यहाँ पर केवल अगर आप देखो तो एक्टिव जो अभी अकाउंट है, जो अभी कनेक्टेड अकाउंट है वो है केवल Twitter, ठीक है। तो मैं आपको दूसरी प्रोफाइल के ऊपर ले चलता हूँ, ठीक है। तो आपको ये इंटरफेस समझ में आ रहा है। मैं आपको दूसरी प्रोफाइल पर ले चलूँगा जहाँ पर हमारे दूसरे जो और भी अकाउंट्स हैं वो कनेक्टेड हैं और वो जो लाइव अकाउंट है हमारा, मैं उसके ऊपर आपको ले चलता हूँ यहाँ से।
तो दोस्तों आप देख सकते हो मैं एक दूसरे अकाउंट के ऊपर आ चुका हूँ और यहाँ पर आप देखो तो ये 25 जुलाई को 12 बजे ये जो पोस्ट है ये देखो फेसबुक पे भी हुई है, ट्विटर पे भी हुई है, लिंक्डइन पे हुई है, लिंक्डइन पे यहाँ पे भी हुई है और WsCube Tech Google my business पे भी हुई है। तो ये देखो सारी पोस्ट हमें यहाँ पर दिख रही हैं। जो आप देख रहे हो ये चार पोस्ट जो हैं वो इस बैनर की हुई हैं। तो ये किस तरीके से हम करते हैं, हम न्यू पोस्ट के ऊपर जाएंगे और न्यू पोस्ट के ऊपर आप देखोगे पांचवें जो आपको यहाँ पर अकाउंट दिख रहे हैं इनके ऊपर आप पोस्ट कर सकते हो। जैसे मैं लिख रहा हूँ दिस इज़ अ पोस्ट, ठीक है। तो अब मैं जब यहाँ पर पोस्ट नाउ करूँगा तो क्या होगा, ये जो मेरी लाइन है फेसबुक के ऊपर भी, ट्विटर के ऊपर भी, लिंक्डइन के ऊपर भी और यहाँ पर लिंक्डइन कंपनी पेज के ऊपर भी और गूगल माई बिजनेस, इन सभी के ऊपर, सभी social media platforms के ऊपर ये लाइव हो जाएगी। उसके साथ साथ आप देख सकते हो जो लोग भी आपकी पोस्ट के ऊपर कमेंट कर रहे हैं, जैसे यहाँ पर हम देखें तो इन्होंने किस चीज़ के ऊपर कमेंट करा हुआ है, ठीक है। आ, तो यहाँ पर ये आपको दिख रहा है, ठीक है। इन्होंने अगर यहाँ पर कनेक्ट कमेंट किया हुआ है तो यहाँ पर दिख रहा है, इन्होंने किस चीज़ के ऊपर कमेंट किया वो यहाँ पर दिख रहा है। तो ये लोग जिन्होंने फेसबुक के ऊपर कमेंट किया है वो आपको यहाँ पर दिख रहा है, ज़्यादा ज़्यादा जो कमेंट्स आए हैं वो यहाँ पर दिख रहे हैं आपको। तो आपको इंडिविजुअली फेसबुक के ऊपर, आपको इंडिविजुअली लिंक्डइन के ऊपर, इंडिविजुअली आपको इंस्टाग्राम के ऊपर, इन सब जगहों पर इंडिविजुअली आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। यहीं से आप इन सारी चीज़ों को मॉनिटर कर सकते हैं। तो मैं वापस आता हूँ एक बार पोस्ट पे, ठीक है। वो तो होम था, अब हमारी यहाँ पर आप देख सकते हो पोस्ट पे किस पोस्ट पे कितने एंगेजमेंट आए हैं, राइट। और यहाँ पर कौन सी हमारी प्रमोटेड पोस्ट है, मतलब अगर हमने ऐड चलाए हैं तो वो भी देख सकते हैं हम, कौन कौन से मैसेजेस आए हैं तो भी देख सकते हैं और यहीं से हम जो है आ, जो है यहाँ पर रिप्लाई कर सकते हैं, राइट। यहाँ पर देख रहे हो आप। तो आपको बार बार अपने अलग अलग प्लेटफॉर्म्स में लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं है, यहीं से आप चीज़ों को मॉनिटर कर सकते हो। इसके लिए आपको अपग्रेड करना पड़ेगा, मतलब पेड की तरफ आपको जाना पड़ेगा। यहाँ पर हम कनेक्शंस देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर हम कोलेबोरेशंस देख सकते हैं और यहाँ पर हम रिपोर्ट्स देख सकते हैं। बट ये जो चीज़ें हैं, दो तीन चीज़ें, वो तभी आपको दिखेंगी जब आपके पास जोहो का जो पेड वर्जन है वो होगा। अदरवाइज जो पोस्टिंग है, जो ऑटोमेटेड पोस्टिंग हमें करनी है कि हम एक जगह पोस्ट करें और ऑटोमेटिकली हमारे अलग अलग प्लेटफॉर्म्स के ऊपर पोस्ट हो जाए, वो फैसिलिटी हमें जोहो सोशल प्रोवाइड करता है। और जो यहाँ पर चैनल्स नहीं ऐड हैं उनको भी हम ऐड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये हमें सजेस्ट कर रहा है कि आपके पास दो और अपॉर्चुनिटीज़ हैं, दो और चैनल्स को आप ऐड कर सकते हैं, राइट। और यहीं पर हमें दिख जाता है, हमें बार बार ट्विटर फेसबुक पे नहीं जाना है कि कहाँ पर कितना, यहाँ पर अड़तालीस लोगों तक ये पोस्ट पहुँची और कितने कमेंट्स आए, कितने लाइक्स आए, ये सारी चीज़ें हमें यहीं पे दिख जाती हैं, बार बार हमें नहीं जाना पड़ता है उन प्लेटफॉर्म्स के ऊपर। तो ये सारी फैसिलिटी हमें एक बहुत ही powerful tool Zoho social provide करता है। दोस्तों गाइज इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सोशल मीडिया से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट मैट्रिसेस के बारे में, कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट केपीआईज के बारे में। तो गाइज इसको समझाने से पहले या जो इंपॉर्टेंट मैट्रिसेस हैं उनके बारे में डिस्कस करने से पहले सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि आखिर ये मैट्रिक का मतलब क्या होता है या केपीआईज का मतलब क्या होता है, की परफॉर्मिंग इंडिकेटर्स का मतलब क्या होता है। तो केपीआईज का, जैसे मैंने आपको फुल फॉर्म बताया, केपीआईज का जो फुल फॉर्म होता है वो की परफॉर्मिंग मैट्रिसेस होता है। जैसे हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ें जो अभी तक है वो सोशल मीडिया के बारे में पढ़ी और बहुत सारे टूल्स देखे, किस तरीके से अकाउंट्स बनाते हैं, सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी। अब हम सोशल मीडिया के ऊपर अपने एफर्ट्स स्टार्ट करते हैं। आपने अपने फेसबुक का पेज बना लिया और फेसबुक के पेज के ऊपर आप आपने काम करना स्टार्ट कर दिया। अब आप वो काम सही डायरेक्शन में कर रहे हैं या सही डायरेक्शन में नहीं कर रहे हैं, इस चीज़ को कैसे मेजर किया जाएगा? इस बात को समझने की कोशिश करें कि आप जो वर्क कर रहे हैं, आप जो टास्क कर रहे हैं सोशल मीडिया पेज के ऊपर जो एक्टिविटी कर रहे हैं, वो एक्टिविटी सही डायरेक्शन में हो रही है या नहीं हो रही है, इसको किस तरीके से हम मेजर करेंगे। जैसे मेजरमेंट की बात आई है तो मैं आपको बताऊं, जैसे कि कोई स्टूडेंट है वो साल भर पढ़ता है और साल भर पढ़ने के बाद जब उसका रिजल्ट आता है तो रिजल्ट हम उसके परसेंटेज से जज करते हैं, उसकी मेहनत हम नहीं देखते हैं। At the end of the day हम क्या बोलते हैं कि तुम्हारे कितने परसेंटेज आए, वो हमें बोलता है कि हमारे 60 प्लस परसेंटेज आए, हम बोलते हैं कि फर्स्ट डिवीजन आप पास हो गए, राइट। तो जो भी आप एफर्ट्स करते हो उसको हम किस तरीके से मेजर करेंगे वो कहलाती है हमारी केपीआईज। मतलब किस चीज को मेजर करना है हमें। हमने पोस्ट डाल दिया, उसके बाद हमें हम बैठ जाएंगे क्या? नहीं, हम एनालिटिक्स चेक करेंगे कि वो पोस्ट कैसे परफॉर्म कर रही है, बट कैसे परफॉर्म कर रही है इसका मतलब क्या है, क्या देखेंगे जाके हम उसमें जिससे हमें पता चलेगा कि ये चीज़ ठीक चल रही है या नहीं चल रही, राइट। तो उनको हम केपीआईज बोलते हैं, उनको हम मैट्रिक बोलते हैं। तो हमें इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना है कि जब हम सोशल मीडिया के ऊपर एफर्ट्स करते हैं तो हमारे दिमाग में ये चीज़ बहुत क्लियर होनी चाहिए कि नेक्स्ट हमें मेजरमेंट्स किस चीज़ के करने हैं। मतलब अगर हमने कोई पोस्ट डाली तो हमें ये देखना है कि उसके कितने इंप्रेशंस आए, कितने लोगों को वो दिखा। तो ये सारी जो इंप्रेशंस, रीच, क्लिक्स, ये सारी जो चीज़ें हैं ये क्या है, हमारी मैट्रिक्स हैं, ये हमारे की परफॉर्मिंग इंडिकेटर्स हैं। इन्हीं के बेसिस पे आप जज करते हो, इन्हीं के बेसिस पे आप देखते हो कि आपके जो सोशल मीडिया के एफर्ट्स हैं वो ठीक डायरेक्शन में हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। अब सोशल मीडिया की बात हो रही तो बड़े सारे social media platforms हैं, जो फेसबुक है, ट्विटर है, Instagram है। तो सभी प्लेटफॉर्म्स के लिए जो केपीआईज हैं वो अलग-अलग होती हैं। जैसे ट्विटर में रीट्वीट्स का ऑप्शन होता है, फेसबुक पे रीट्वीट का ऑप्शन ही नहीं होता है। तो ट्विटर पे आप रीट्वीट को आ, जो है उसको फॉलो करोगे, मतलब रीट्वीट को आप जो है मेजर करोगे, बट फेसबुक पे थोड़ी ना रीट्वीट को मेजर करोगे। बात क्लियर हो रही है? चलिए आगे बात करते हैं। अब थोड़े से एक एक social media platform को पकड़ते हैं और देखते हैं कि वहां पर कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट मैट्रिक है। तो दोस्तों सबसे पहले जो आप यहाँ पर देख रहे हो वो है हमारे फेसबुक, राइट। फेसबुक यहाँ पर है और देखते हैं हम लोग कि फेसबुक के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सी इंपॉर्टेंट केपीआई होती है। तो जो पहली इंपॉर्टेंट केपीआई है वो है रीच और जो दूसरी इंपॉर्टेंट केपीआई है वो है इंप्रेशंस। गाइस रीच और इंप्रेशंस जो हैं ये बहुत ही ज्यादा कंफ्यूज करते हैं हमें, तो हमें पता होना चाहिए रीच और इंप्रेशंस में क्या डिफरेंस है। फॉर एग्जांपल ये आपने एक पोस्ट बनाई और ये पोस्ट जो है तीन लोगों को दिखी, ठीक है, तीन लोगों को दिखी, ये तीन पर्सन है, हम मान लेते हैं this is user one, this is user one, ठीक है, और ये जो है हमारा यूजर नंबर टू है और ये जो है वो हमारा यूजर नंबर थ्री है। तो अब ये पोस्ट तीन लोगों को दिखी, ठीक है, ये पोस्ट तीन लोगों को दिखी फेसबुक पे, तो हम बोलेंगे कि जो इसकी रीच हुई वो कितनी हुई, थ्री हुई।
वहीं पर ऐसा भी हो सकता है कि इस यूजर को ये वाली जो पोस्ट है वो दो बार दिखी हो, इस यूजर को ये पोस्ट दो बार दिखी हो और इस यूजर को ये पोस्ट एक बार दिखी हो, ऐसे केसेस हो सकते हैं। तो टोटल जो हमारी पोस्ट के इंप्रेशंस हुए, अब वर्ड समझिएगा, जो हमारी टोटल पोस्ट के इंप्रेशंस हुए वो कितने हुए, दो, दो, चार और एक पांच। तो यहां पर दोस्तों जो इंप्रेशंस हुए वो हुए फाइव और जो रीच हुई गाइस वो रीच हुई थ्री। तो कितने यूनिक यूजर्स तक हमारी पोस्ट पहुंच रही है वो हमारी रीच कहलाती है। और हमारा ऐड कितनी बार दिखा, वो हो सकता है एक यूजर को दो बार दिखाओ, एक यूजर को तीन बार दिखाओ, ऐसा हो सकता है, वो हमारे इंप्रेशंस कहलाते हैं। तो हमेशा जो हमारे इंप्रेशंस होंगे, ये जो अगर हम इसको देखें मैथमेटिकली, तो हमारे इंप्रेशंस हमेशा रीच से ज्यादा होंगे, ठीक है, रीच से हमेशा इंप्रेशन ज्यादा होंगे। तो ये दो चीजें हैं जिनको हमें फॉलो करना है और इस बात का भी हमें ध्यान रखना है कि ऐसा ना हो कि हमारे इंप्रेशन एक ही बंदे को हमारे इंप्रेशंस इतने ज्यादा हो जाएं कि हम रीच ज्यादा नहीं कर पा रहे। तो हमें ये एक प्रोपोर्शन समझना है कि हम अगर जो है अपनी पोस्ट डाल रहे हैं तो वो यूनिक लोगों तक पहुंचे, रीच भी बढ़े। ऐसा नहीं कि केवल इंप्रेशंस ही इंक्रीज हो, रीच भी इंक्रीज होनी चाहिए। उसके बाद जो थर्ड इंपॉर्टेंट मैट्रिक है फेसबुक के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो है हमारी इंगेजमेंट। इंगेजमेंट का मतलब होता है कि उस पोस्ट के ऊपर क्लिक्स आ रहे हैं कि नहीं, वहां पर कोई कमेंट कर रहा है कि नहीं, उस पोस्ट को कोई सेव कर रहा है या नहीं, उस पोस्ट को किसी दूसरे के साथ शेयर कर रहा है कि नहीं, दूसरे लोगों को टैग कर रहा है उस पोस्ट में कि नहीं, ये सारी चीजें हमारी इंगेजमेंट में काउंट होती हैं। तो ये सारी चीजें हम मेजर करते हैं। जब आप फेसबुक की पोस्ट करेंगे तो आप देखेंगे एनालिटिक्स में आपको दिखाई देगा ये सारे ऑप्शंस वहां पर प्रेजेंट होते हैं और इन सारे ऑप्शंस को आपको देखना है कि चीजें हो रही हैं या नहीं हो रही। उसके बाद पेज लाइक्स एंड फॉलोज, मतलब ये सारे तो पोस्ट के रिस्पेक्ट में चीजें हो गई। ये जितनी भी बात हमने करी, तीन जो ऊपर के हम लोगों ने मैट्रिक लिए, ये केपीआईज ली, इसमें हमने बात करी पोस्ट की कि पोस्ट की रीच क्या हो रही है, पोस्ट के इंप्रेशंस क्या हो रहे हैं, पोस्ट के एंगेजमेंट क्या हो रहे हैं। बट यहाँ पर जो हमारा फोर्थ पॉइंट है, फोर्थ पॉइंट में हम पेज की ग्रोथ की बात कर रहे हैं कि पेज के लाइक्स जो हैं वो किस तरीके से बढ़ रहे हैं, पेज के जो फॉलोज हैं वो किस तरीके से बढ़ रहे हैं, क्योंकि हमें पोस्ट को तो जो है पोस्ट को तो जो है वायरल कराना ही है या पोस्ट को तो ज़्यादातर लोगों तक पहुंचाना ही है, लेकिन उसके साथ साथ हमें पेज की भी ग्रोथ चाहिए। तो पेज के पॉइंट ऑफ व्यू से, फेसबुक के पेज के पॉइंट ऑफ व्यू से पेज लाइक्स और पेज फॉलोज किस तरीके से बढ़ रहे हैं, इसको भी हमें देखना है। Then fifth is page views, हमें देखना है कि हमारे पेज के व्यूज कितने हैं, और केवल देखना नहीं है दोस्तों, इसको कंपेयर करना है, इसको कंपेयर करना है। जैसे मैं आपको बताता हूं यहाँ पर कि आप देखोगे कि पेज लाइक्स हमारे जो हैं वो for the month of July वो हमने जो पेज लाइक्स गेन किए वो एक हज़ार गेन किए एग्जाम्पल के तौर पे। तो अब अगस्त में जो हमारे पेज लाइक्स हैं वो अगर हमारे पेज लाइक्स आठ सौ रह गए तो इसका मतलब हम बुरा परफॉर्म कर रहे हैं, राइट। यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि अगर हमारे आठ सौ रह गए तो हम बुरा परफॉर्म कर रहे हैं, ये एक अच्छी मैट्रिक नहीं है। वहीं पर अगर यहाँ पर जो नंबर है वो मान लेते हैं कि 1200 हो जा रहा है। अगर 1200 हो जा रहा है, इसका मतलब हम ठीक परफॉर्म कर रहे हैं। तो आप देख रहे हो ये इवैल्यूएशन बहुत ज़रूरी है, इस वर्क हम ठीक परफॉर्म कर रहे हैं, अगर इससे कंपेयर हम करें तो यही सारी मैट्रिक होती हैं, यही सारी की परफॉर्मिंग इंडिकेटर्स होते हैं। अब आप केवल पोस्ट करते जा रहे हो, पेज बना दिया, ना लाइक्स देख रहे हो, ना उसको कंपेयर कर रहे हो। ये तो कंपैरिजन मैंने आपको दिखाया मंथ का, ये कंपैरिजन जो है वीक लेवल पर भी हो सकता है कि पिछले 7 दिन में हमने 10 जो है वो आ, लाइक्स गेन किए थे, अब नेक्स्ट इस वाले 7 दिन में हमने कितने लाइक्स गेन किए और पिछले जो हमने ज़्यादा लाइक्स गेन किए थे तो उस वक्त हमने क्या पोस्ट किया था, किस पोस्ट की वजह से ज़्यादा जो हमें लाइक्स मिले, उस टाइप की हम फिर से पोस्ट की प्लानिंग करेंगे और उस टाइप की पोस्ट हम वापस करेंगे। तो ये सारे जो चीज़ें हैं यही हमारी एनालिटिक्स है। तो यही सारी चीज़ें आप करते हो, यही सारे जो है डिसीजंस आप लेते हो जब आप अलग अलग मैट्रिक को और अलग अलग केपीआईज को देखते हो। तो ये तो जो हमारी मैट्रिक है ये इंपॉर्टेंट है फेसबुक के पॉइंट ऑफ व्यू से। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हम लोग ट्विटर के पॉइंट ऑफ व्यू से। ट्विटर के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन से लोग हमारे हैशटैग्स को यूज करें दोस्तों, हैशटैग को, जैसे हमारा हैशटैग है hashtag W S cube tech, तो क्या बहुत सारे लोग इस हैशटैग को यूज कर रहे हैं या नहीं कर रहे, इससे पता चलता है कि हमारी पॉपुलैरिटी क्या है, तो हम इसको मेजर करेंगे। क्लिक्स ऑन अ लिंक, अगर हमने जो हमारा ट्विटर का ट्वीट है जैसे हम लोगों ने देखा था, और उस ट्वीट में हमने कोई लिंक दे रखा है जिसके ऊपर कोई यूजर क्लिक करेगा, तो अगर कोई यूजर इस लिंक के ऊपर क्लिक करता है तो लिंक पे क्लिक करने के बाद कितने लोग उस लिंक को क्लिक कर रहे हैं, इन सारी चीजों को हम मेजर करेंगे। कौन से लोग हमें फॉलो करते हैं, कौन से लोग हमारे ट्वीट के ऊपर रिप्लाई कर रहे हैं, या कितने, एक वही वाली बात हो गई जो हम लोगों ने अभी पहले देखा था, मंथली बेसिस पर हम कंपेयर करेंगे, वीकली बेसिस पर हम कंपेयर करेंगे कि इस मंथ हमारे जो ट्वीट्स के ऊपर रिप्लाईज हैं वो कितने आए, इस वीक हमारे ट्वीट के ऊपर रिप्लाई कितने आए, और वो पिछले वीक और पिछले मंथ के कंपैरिजन में हम इंप्रूव कर रहे हैं रेगुलरली या नहीं इंप्रूव कर रहे हैं। तो इन सारी चीजों को हमें देखना है। उसके बाद रीट्वीट्स, तो रीट्वीट्स को भी हम कंपेयर करेंगे। तो गाइस हर प्लेटफॉर्म के हिसाब से हमारी जो मैट्रिक है वो बदल जाती है और हर ऑब्जेक्टिव के हिसाब से भी हमारी मैट्रिक बदल जाती है। दोस्तों अगर हमारा ऑब्जेक्टिव पेज के लाइक्स को इंक्रीज करना है तो हम पोस्ट लाइक्स को उतनी तवज्जो नहीं देंगे, उतने ध्यान से उनको मेजर नहीं करेंगे, बट हमारा फोकस, हमारी स्ट्रेटजी इस चीज के अराउंड होगी कि किस तरीके से हम पेज के लाइक्स को इंक्रीज कर सकते हैं। बात क्लियर हो रही? तो ऑब्जेक्टिव क्या है इस पे भी बड़ी सारी चीजें जो है वो डिपेंड करती हैं। उसके बाद जो थर्ड है वो यहाँ पर है Instagram के लिए। तो Instagram में इंप्रेशंस कितने आ रहे हैं आपकी पोस्ट के, एंगेजमेंट क्या आ रहा है, ट्रेंडिंग और ब्रांड हैशटैग्स जो है, मतलब ट्रेंड आप कर रहे हैं, आपकी पोस्ट एकदम से वायरल हो रही है या नहीं, आप ट्रेंडिंग हैशटैग्स को यूज कर रहे हैं, ये सारी ये सारी चीजों को आप मेजर करेंगे। Click through from your bio link, bio के बारे में मैंने आपको बताया था, अगर याद हो तो मैंने आपको बताया था कि जब आप बायो में जाते हैं तो बायो में वहां पर आपको लिंक जो है मेंशन करने का ऑप्शन मिलता है और उस लिंक पे कितने लोग क्लिक कर रहे हैं ये भी आप मेजर कर सकते हो। तो बायो पे हमारे कितने लोग क्लिक कर रहे हैं ये भी हम मेजर कर सकते हैं। फॉलोअर्स की किस तरीके से ग्रोथ है, ये ग्राफ में आपको दिखेगा कि फॉलोअर्स हमारे किस तरीके से ग्रो हो रहे हैं, नए फॉलोअर्स हम गेन कर रहे हैं। और Instagram स्टोरी इंगेजमेंट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि Instagram में स्टोरीज बहुत इंपॉर्टेंट। जो आप स्टोरीज अपलोड करोगे Instagram में उसके आप इंसाइट्स देखोगे, इंसाइट्स में जाके आप चेक करोगे तो आप देखोगे कि स्टोरीज के ऊपर लोग किस तरीके से इंगेज करें, उसके ऊपर इंगेजमेंट आ रहा है या नहीं। तो ये Instagram के पॉइंट ऑफ व्यू से, Instagram की ओवरऑल ग्रोथ के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ इंपॉर्टेंट मेट्रिक हैं जिनको आप फॉलो करना है। इस वीडियो का कॉन्सेप्ट ये है कि हमें एनालिटिक्स पे भी फोकस करना है। केवल और केवल आप सोशल मीडिया के ऊपर अकाउंट बनाना सीख गए ये काम नहीं करने वाला है। अकाउंट बनाने के बाद आपको क्या बनाना है दोस्तों, मैंने आपको एक कैलेंडर के बारे में बताया था। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको कैलेंडर दिखाऊंगा कि किस तरीके से हम लोग कैलेंडर बनाते हैं और किस तरीके से उसके बेसिस पर हम पोस्टिंग करते हैं, फर्दर पोस्टिंग स्टार्ट करते हैं। बट पोस्टिंग स्टार्ट करने के बाद हमें मेट्रिक जो हमने परफॉर्मेंस दी है उसको भी तो हमें मेजर करना है, जो हम पोस्ट कर रहे हैं उसको भी तो हमें मेजर करना है। तो उसको मेजर करने के लिए किससे मेजर करेंगे? जैसे मैंने शुरुआत में कौन सा एग्जांपल लिया, स्टूडेंट। तो स्टूडेंट ने अच्छा परफॉर्म किया या नहीं परफॉर्म किया, वो साल में जब एग्जाम देगा तो उसके जो परसेंटेज आएंगे उससे पता चल जाएगा। वही चीज यहाँ पर भी है। तो दोस्तों I believe आपको बहुत सारी चीजें समझ में आ गई होंगी सोशल मीडिया की। अभी एक दो और बहुत ही इंटरेस्टिंग चीजें हम लोग इस मॉड्यूल में सीखेंगे और उसके बाद हम लोग फर्दर नेक्स्ट मॉड्यूल में मूव करेंगे। गाइस, सोशल मीडिया के इस मॉड्यूल में हम लोगों ने कई बार डिस्कशन किया है कि सोशल मीडिया का एक कैलेंडर होता है, यानी किस मंथ में किस डेट को हमें किस टाइप का कंटेंट जो है उसे हमें पोस्ट करना है। इसको हम ऑलरेडी ही डिसाइड करके रखते हैं ताकि जब हम कंटेंट पोस्ट करने जाएं तो हमें कंफ्यूजन ना रहे कि आज हमें कौन सा कंटेंट पोस्ट करना है, कल हमें कौन सा कंटेंट पोस्ट करना है। उस दिन मॉर्निंग में पता चला हम ऑफिस जा रहे हैं या कंटेंट पोस्ट करने जा रहे हैं, तब हम सोच रहे हैं कि हमें कौन सा कंटेंट पोस्ट करना है। तो ये सारी चीज़ें जो है बहुत सारी प्रॉब्लम दोस्तों क्रिएट करेंगी। तो इसलिए ज़रूरी है कि पहले ही हम लोग कंटेंट कैलेंडर बना के रखें, जिसका हम लोग कहते हैं, जिसका नाम है basically social media content calendar. तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये एक एग्जाम्पल है हमारे पास जिस तरीके का जो है कंटेंट कैलेंडर होता है। मान सकते हो किसी भी social media platform के लिए हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल हम लोग मान लेते हैं कि Instagram के लिए है और अब देखते हैं कि इस कंटेंट कैलेंडर में क्या-क्या इंफॉर्मेशन है। सो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे जनवरी 2020 के लिए कंटेंट कैलेंडर। हम लोग आ जाते हैं जुलाई के ऊपर। तो जुलाई में देखो जैसे फर्स्ट को हम लोग क्या बोल रहे हैं, be the expert do a live coaching session, कोई कोचिंग सेशन आप ले सकते हैं, ठीक है। आज का क्वेश्चन, कोई क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं सेकंड डे को, जो है सेकंड डेट जो है बेसिकली थर्सडे को। थर्ड को आप सेल्फ केयर, स्ट्रेस, इससे रिलेटेड कुछ कर सकते हैं। फोर्थ को आप यूट्यूब पे कोई वीडियो अपलोड कर सकते हैं। फिफ्थ को आप कोई जो पुरानी इमेज है उसको रीपोस्ट कर सकते हैं, ठीक है, आप प्रमोट कर सकते हैं अपने आप को कोई आर्टिकल, वीडियो। ये सिक्स्थ को है। सेवन्थ को कोई आप इंस्पिरेशन से रिलेटेड जो है वो आ, जो है कोट सेलेक्ट कर सकते हैं। और एट्थ को आप फेवरेट थिंग्स जो है, नाइन्थ को फिर से आप प्रमोट कर सकते हैं अपने को, टेंथ को फिर से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, eleventh live videos, twelfth photos and videos, thirteen promote yourself, fourteen ask a question. तो ये क्या है दोस्तों, ये ये चीज़ है ताकि आप आके कंफ्यूज ना हो। अब यहाँ पर तो ये फॉर्मेट में बना हुआ है, ज़रूरी नहीं है कि आपको इसी फॉर्मेट में बनाना है, ठीक है, ये बात ज़रूरी नहीं कि आपको इसी फॉर्मेट में बनाना है, आप अलग फॉर्मेट में भी बना सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर ओपन करता हूँ और आपके सामने ही मैं बनाने की कोशिश करता हूँ। देखो जैसे मैं बना रहा हूँ यहाँ पर सोशल मीडिया कैलेंडर जो है मैं यहाँ पर बना रहा हूँ और मैं यहाँ लिखता हूँ social media calendar for YouTube. For example YouTube के लिए मैं बना रहा हूँ। तो आ, हमारे पास क्या होगा, बेसिकली हमारे पास डेट्स होंगी और हमारे पास डेज होंगे, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, डेज के वाइज बना लेते हैं हम लोग। फॉर एग्जांपल यहाँ मैं लिखता हूँ Monday, perfect, Monday, Tuesday, Wednesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. Okay fine, Saturday. तो ये मैंने यहाँ पर लिख दिया। संडे भी मैं यहाँ पर इंक्लूड कर देता हूँ। मे भी हो सकता है संडे को हम कोई भी वीडियो ना पोस्ट करें, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। तो यहाँ पर हमारे पास हो गए डेज और उसके बाद दोस्तों हम क्या कर सकते हैं, डेज के साथ साथ हमारे पास जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो होती है हमारे आ, आ, जो है टाइमिंग्स, राइट। हम टाइमिंग्स को भी नहीं इग्नोर कर सकते। तो इस वाले एक्सिस पे हमने डेज रखा हुआ है, यहाँ पर हमारे पास डेज हैं, ठीक है, यहाँ पर हमारे पास डेज हैं और इस साइड हम लोग टाइम ले लेते हैं यहाँ पर, ठीक है, इस एक्सिस पे हम लोग टाइम ले लेते हैं। तो टाइम जो होगा हमारे वो इस तरीके से हो जाएगा। जैसे टाइम अगर देखें तो टाइम हम लोग ले सकते हैं यहाँ nine A M, perfect, nine A M ले लिया। और उसके बाद मैं ले लेता हूँ यहाँ for example four P M, right, four P M मैं ले लेता हूँ इसको। Okay, it is four P M. Okay, मैं इसको वापस जो है ठीक कर देता हूँ एक बार, इसको रिमूव करते हैं, इसको कॉपी करेंगे, इसको पेस्ट करेंगे और यहाँ मैं लिख देता हूँ पी एम, ठीक है, फोर पी एम। ओके, ये अभी यहाँ से हुआ नहीं है, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ एक बार, यहाँ से ही लिख सकते हैं हम लोग, तो मैं लिख देता हूँ फोर पी एम, परफेक्ट, ये फोर पी एम हो गया। नेक्स्ट मैं यहाँ लिख सकता हूँ सिक्स पी एम, राइट, यहाँ मैं लिख देता हूँ six P M, okay great, ये सिक्स पी एम हो गया हमारा। फिर हम लिख सकते हैं वापस नाइन पी एम। तो ये हमारे पोस्टिंग टाइम्स हैं दोस्तों, ये हमारे पोस्टिंग टाइम्स हैं, हम इस तरीके से लिख सकते हैं, राइट। और थोड़ा सा इसमें क्लियरिटी हो जाए तो मैं इसमें कुछ गैप्स भी बना देता हूँ आपके लिए यहाँ पर इंसर्ट करके। ओके, ये हो गया और यहाँ पर भी मैं इंसर्ट करके एक गैप बना देता हूँ, ठीक है, तो थोड़ा सा क्लियर दिखने लगा। अब मंडे को मैं फॉर एग्जांपल मैं Digital Marketing के स्टफ्स के बारे में यूट्यूब के ऊपर पोस्ट करता हूँ, तो मैंने बना रखा है मंडे को हम लोग एसईओ के बारे में बात करेंगे, ट्यूसडे को हम लोग जो है वो फेसबुक एड्स के बारे में बात करेंगे, वेंसडे को हम लोग गूगल एड्स के बारे में बात करेंगे, थर्सडे को हम इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग के बारे में बात करेंगे, फ्राइडे को हम लोग किसी और चीज़ को ले लेते हैं, वीडियो मार्केटिंग की बात करेंगे। सैटरडे को एक live question and answer session होगा और संडे को व्लॉग्स होंगे, राइट गाइस। तो ये मैंने शेड्यूल बनाया। अब ये शेड्यूल नाइन ए एम का ये शेड्यूल है, नाइन ए एम को इस टाइप के वीडियोस जाएंगे। फिर फोर पी एम को क्या वीडियो जाएंगे, फोर पी एम को हो सकता है लाइव हो, तो ये जो है फोर पी एम को डेली हम लाइव आ रहे हैं, जैसे मान लेते हैं कि डेली हम लाइव आ रहे हैं। तो ये शेड्यूल है, दिस इज बेसिकली. देखो इसमें कोई फॉर्मेट नहीं है। आपको अगर ये लग रहा है कि सोशल मीडिया कैलेंडर बनाने का कोई बहुत लंबा चौड़ा फॉर्मेट होगा, तो दोस्तों किसी भी तरीके के फॉर्मेट की यहाँ ज़रूरत नहीं है। ये आपकी कन्वीनियंस के ऊपर डिपेंड करता है कि आप सोशल मीडिया कैलेंडर किस तरीके से बनाते हैं। यहाँ पर जो आप देख रहे हैं, जैसे मैं आपको वापस दिखाता हूँ यहाँ पर, राइट, सो, आ, मैं एक बार वापस आ जाता हूँ यहाँ पर, जो हम लोगों ने अभी देखा हुआ है सोशल मीडिया कैलेंडर, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ पर देखो बहुत सारी चीज़ें हैं, फेवरेट थिंग्स जो है जुलाई में। फिर हम लोग अगस्त में आ जाते हैं, तो अगस्त में भी उसी टाइप की चीज़ें हैं। इवन जो हॉलीडेज़ वगैरह उनको भी हम मेंशन करेंगे। जैसे अगस्त में थर्ड को रक्षाबंधन है, तो share your pic with your brother और सिस्टर, राइट, तो ये रक्षाबंधन हो गया। फिर अगर आप देखो तो बहुत सारे जो है जन्माष्टमी यहाँ पर है, इंटरनेशनल यूथ डे है, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए कि एक स्पेसिफिक मंथ में आपके पास कौन-कौन से फेस्टिवल्स हैं, उनसे रिलेटेड भी चीज़ें आपको पोस्ट करनी, जो जनरली बड़े फेस्टिवल्स होते हैं उनके बारे में पता होता है। लेकिन अगर आपको अपनी फील्ड से रिलेटेड चीज़ें भी पता होनी चाहिए, जैसे मैं Digital Marketing की फील्ड में हूँ तो मुझे पता होना चाहिए कि Digital Marketing डे कब होता है, सोशल मीडिया डे कब होता है, तो उससे रिलेटेड मैं चीज़ें पोस्ट कर पाऊँ, उससे रिलेटेड मैं कंटेंट पोस्ट कर पाऊँ। तो आप किस फील्ड में हैं इस पर भी डिपेंड करता है कि आपको किस टाइप का जो है कंटेंट पोस्ट करना है। और अगर आप इतना कंटेंट नहीं पोस्ट करेंगे, इस टाइप से अगर आप जो है सोशल मीडिया कैलेंडर्स नहीं बनाएंगे तो प्रॉब्लम होने वाली है, क्योंकि फिर आप आउट ऑफ कंटेंट हो जाएंगे, आपको समझ में नहीं आएगा कि मुझे कौन सा कंटेंट पोस्ट करना है। तो इसको आप और ज़्यादा रिफाइन कर सकते हैं, जैसे आप और ज़्यादा रिफाइन कर सकते हैं, आप मंथ वाइज आप जो है डिवाइड कर सकते हैं। इस दिन मैं ये पोस्ट तो करूंगा, लेकिन इस दिन ये किस फॉर्मेट में होगा, मेरे को वीडियो पोस्ट करना है, इमेज पोस्ट करना है, क्या पोस्ट करना है, तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। तो बेसिकली ये वो चीज़ है कि आप किस तरीके से कन्वीनियंट फील कर रहे हैं, आप किस तरीके से कन्वीनियंट है, कितनी आसान तरीके से जो है आप सोशल मीडिया कैलेंडर बना सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। इसमें कोई ऐसा फॉर्मेट वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको लगता है कि बड़ा अजीब गरीब मेरे को फॉर्मेट चाहिए, वो चाहिए, तो उसकी ज़रूरत नहीं है। साथ ही साथ हमने जैसे सितंबर है, फिर अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, अगर आप देखो तो सभी कुछ बना रखा है यहाँ पे। आगे अगर हम बात करें यहाँ पर तो लिस्ट ऑफ हॉलीडेज़ भी हैं, देखो कौन कौन से हॉलीडेज़ पढ़ रहे हैं, वो लिस्ट ऑफ हॉलीडेज़ है हमारे पास। तो ये काम हमारा आसान कर देता है। इंस्पायरिंग कोट्स, ठीक है, आप कोट्स को लेकर आउटडेट ना हो जाएं, ठीक है, कोट्स को लेकर आप आउट ऑफ आइडियाज ना हो जाएं, इसलिए यहाँ पर कोट्स भी हैं। क्वेश्चन जो मैंने लिखा था आस्क का क्वेश्चन, तो उससे रिलेटेड बड़े सारे क्वेश्चंस हैं, जैसे what are you most thankful for today, right, and what is your all time favourite book, and what is your earliest memory. तो ये सारी चीज़ें अगर आप डालेंगे तो लोग क्या करेंगे, उसके साथ इंगेज होंगे, कुछ ना कुछ आंसर देंगे। और आपको पता है कि सोशल मीडिया के ऊपर इंगेजमेंट जो है वो बड़ी ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, बहुत ही वैल्यूएबल चीज़ होती है अगर आप सोशल मीडिया के ऊपर इंगेजमेंट्स लेकर आ रहे हैं। तो बात क्लियर हुई आपको। तो ये हो गए हमारे इंस्पायरिंग कोट्स, क्वेश्चंस हो गए। उसके बाद देखो वीडियो आइडिया भी है।
यहाँ पर कि जिस दिन हम वीडियो पोस्ट करेंगे उस दिन हम क्या है, try a simple boomerang Instagram के लिए। Instagram में जो वीडियोस आप क्रिएट करते हैं, जैसे स्टोरीज में जाके आप वीडियोस क्रिएट कर रहे हैं, तो वहाँ पर बड़े सारे इफेक्ट्स वगैरह होते हैं, उन सभी इफेक्ट्स को, उन सारी चीज़ों को भी आपको यूज़ करना है, उनको इग्नोर नहीं करना है, ठीक है। तो ये सारे आप देख रहे हो, इतने सारे ऑप्शंस हैं आपके पास, तो इनको अगर आप ऑलरेडी पहले से ही बना के रखोगे, सोशल मीडिया कैलेंडर अगर आप पहले से ही बना लोगे, तो आपकी जो बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं वो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आपके लिए बहुत जल्दी आसान हो जाएंगी और कोई भी आपके लिए हैक्टिक वर्क नहीं रहेगा। फिर से मैं याद दिला देता हूँ, इसकी कोई वो ज़रूरत नहीं है कि हम किस टाइप का, किस फॉर्मेट में सोशल मीडिया कैलेंडर बना रहे हैं, बस हमारा कंटेंट पहले से रेडी होना चाहिए अलॉन्ग विद कंटेंट फॉर्मेट। जैसे मैंने कहा कि मैं आज रक्षाबंधन के ऊपर पोस्ट करूंगा, बट वो किस फॉर्मेट में होगी, वीडियो होगी, इमेजेस होगी, किस फॉर्मेट में होगी, ये भी हमें पता होना चाहिए। और उसके बाद अगर वो पोस्ट हो चुकी है तो हम टिक कर देंगे उसके आगे, राइट। अगर हमने इस टाइप का कैलेंडर बना रखा है कि ये पोस्ट हम ऑलरेडी कर चुके हैं तो हम बोल देंगे कि ठीक है ये पोस्ट डन हो चुकी है। तो शीट में हमने जैसे यहाँ पर देखा था, तो शीट में फॉर एग्जांपल ये हमने शीट बनाई और उसके बाद मैंने यहाँ पर जो है डेट वाइज शीट बना दी है। मैंने डेट वाइज शीट बना दी, जैसे आज 25 है तो इसके बाद मैंने डेट वाइज यहाँ जो है एलिमेंट्स अपने लिखे हुए हैं कि यहाँ पर जो है 25 को फेसबुक पे, ठीक है, Twitter पे और लिंक्डइन पे, राइट। तो ये डेटाबेस मेंटेन करने जैसा भी है, ठीक है, कि यहाँ पर फेसबुक पे क्या पोस्ट हुई, जो पोस्ट हुई इसका लिंक यहाँ डाल सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर ऑल पोस्ट जो है वो डन हो गई हैं। तो दिस इज बेसिकली जब आप एक सिस्टम के अंडर काम करते हैं, एक टीम के अंदर काम करते हैं, टीम के साथ बेसिकली काम करते हैं, आ, कहीं जॉब कर रहे होते हैं, तो इन दैट केस ये सारी चीज़ें थोड़ी सी इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाती है कि आप इस टाइप के जो रिकॉर्ड्स हैं उनको बना के रखें। दोस्तों आशा करता हूँ आपको सोशल मीडिया कैलेंडर को लेकर बड़ी सारी क्लैरिटी हो गई होगी और किस तरीके से सोशल मीडिया कैलेंडर काम करता है इसके बारे में आपको पता होगा। गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग सोशल मीडिया से रिलेटेड या सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन से रिलेटेड दो और बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स की हम लोग बात करने वाले हैं, जो कि हमारे सोशल मीडिया के एल्गोरिदम किस तरीके से काम करता है, कि सोशल मीडिया किस तरीके से काम करता है, हमारी जो पोस्ट है वो किस तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचती है, इसको हमें थोड़ा समझना पड़ेगा, इस प्रोसेस को हमें समझना पड़ेगा कि सोशल मीडिया के बैकएंड में काम किस तरीके से होता है, सोशल मीडिया को किस तरीके से डिजाइन किया गया है, पहली चीज़। दूसरा जो कॉन्सेप्ट है वो है बायर्स पर्सोना का। तो हम लोग समझेंगे कि बायर्स पर्सोना क्या होता है और इसकी हमें क्यों जरूरत पड़ती है। तो दो कॉन्सेप्ट हैं जो कि हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो में कवर करेंगे। तो सबसे पहले जो मैं कॉन्सेप्ट कवर करने वाला हूँ वो है हमारा social media algorithm. Social media algorithm या सोशल मीडिया सिस्टम किस तरीके से काम करता है। आपने एक पोस्ट डाली, क्या चांसेस बनेंगे, कैसे चांसेस बनेंगे कि वो पोस्ट ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को दिखे। यही तो हम चाहते हैं, हमेशा हमारी रिक्वायरमेंट यही तो रहती है कि अगर हम कोई पोस्ट डालते हैं तो कैसे वो पोस्ट ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोफाइल तक पहुंचे। तो गाइस फॉर एग्जांपल हम मान के चलते हैं।
जैसे कि मैंने कोई पोस्ट डाली और उस पोस्ट को मैंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट के ऊपर डाला, सोशल मीडिया प्रोफाइल पे डाला, फेसबुक पे डाला, फेसबुक मान लेते हैं, फेसबुक के ऊपर डाला। अब उस पोस्ट के साथ दोस्तों इंगेजमेंट्स आने शुरू होंगे, राइट। हम लोग को पता है कि इंगेजमेंट क्या होते हैं, इंगेजमेंट्स हो जाते हैं हमारे लाइक, जैसे मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, आप बड़ी आसानी से देख सकते हैं इसे। इंगेजमेंट्स हमारे हो सकते हैं लाइक, इंगेजमेंट हो सकता है हमारा कमेंट, ठीक है, जब कोई कमेंट करता है तो इंगेजमेंट हो सकता है हमारा कमेंट, और तीसरा एक इंगेजमेंट हो सकता है हमारा शेयर, राइट। तो अब इसको इस तरीके से हम समझते हैं कि सोशल मीडिया का जो एल्गोरिथम है या सोशल मीडिया जो है, सोशल मीडिया का जो सिस्टम है, वो तीनों ही चीज़ों को एक जैसा नहीं मानता। अगर आपको लगता है कि आपकी जो पोस्ट है उसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक्स आ रहे हैं, राइट, आपकी पोस्ट पे ज़्यादा ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं, या आपकी पोस्ट के ऊपर 10 लाइक आए, मानते हैं आपकी पोस्ट के ऊपर 10 लाइक आए और आपकी पोस्ट के ऊपर 10 कमेंट भी आए, तो क्या ये सेम चीज़ है? नहीं, ये सेम चीज़ नहीं है। हर एक इंडिकेशन एक अलग टाइप का सिग्नल प्रोवाइड करता है सोशल मीडिया के सिस्टम को, एल्गोरिथम को, या हर एक अलग टाइप का इंगेजमेंट एक अलग टाइप का सिग्नल प्रोवाइड करता है सोशल मीडिया के एल्गोरिथम को। इसे हमें समझना होगा। अब यहाँ पर देखो, जैसे हमारे पास 10 लाइक आए और हमारे पास 10 कमेंट्स आते हैं और हमारे पास 10 शेयर आते हैं, तो ये सारी ही चीज़ें सेम वैल्यू कैरी करेंगी, ऐसा नहीं होता है। शेयर जो है, शेयर सबसे इन तीनों में अगर हम कंपेयर करें तो शेयर जो है उसकी सबसे ज़्यादा वैल्यू होती है। मतलब अगर आपकी पोस्ट शेयर हो रही है, लोग उसको शेयर कर रहे हैं, तो फेसबुक के सिस्टम को क्या सिग्नल जाता है कि ये पोस्ट वैल्यूएबल है, लोग इसको शेयर कर रहे हैं, तो उस पोस्ट की वैल्यू फेसबुक के सिस्टम में बढ़ती है और वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आपकी पोस्ट को दिखाने की कोशिश करता है। तो शेयर, कमेंट्स और अगर लाइक्स की हम बात करें तो शेयर की ज़्यादा वैल्यू होती है जब हम कंपेयर करेंगे उसे कमेंट से और लाइक से। तो आपको जो मैं हमेशा बताता हूँ और शुरुआत के कुछ वीडियोस में आपको बताया मैंने कि आपको क्या करना है, शेयरेबल कंटेंट बनाना है। आपको ऐसी पोस्ट बनानी है, आपको ऐसा कंटेंट बनाना है जिसको ज़्यादा से ज़्यादा लोग शेयर कर सके। तो ये सारी चीज़ें मैं इसी पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा था कि आप समझें कि जो एक्टिविटी मतलब हमने पोस्ट कर दी, उसके बाद वो पोस्ट कितने लोगों तक पहुंचेगी, वो पोस्ट कितनी ज़्यादा वायरल होगी, ये इस बात पे डिपेंड होता है कि उसके ऊपर आप किस टाइप से इंगेजमेंट आना शुरू होंगे। अगर उसको लाइक कर रहे हैं लोग तो इतनी ज़्यादा उसमें वायरलिटी नहीं आएगी, लेकिन अगर वहीं पर वो ज़्यादा ज़्यादा शेयर हो रही है, ज़्यादा ज़्यादा अकाउंट तक पहुँच रही है, तो गूगल भी गूगल हो या अगर हम यूट्यूब की बात करें तो यूट्यूब में, क्योंकि यूट्यूब जो है गूगल का है, तो गूगल भी उसको पुश करेगा। और अगर हम यहाँ पर फेसबुक का एग्जाम्पल ले रहे हैं तो फेसबुक का सिस्टम भी उसको पुश करता है। तो इस चीज़ को हमें समझना है कि जो हमारी पोस्ट की रीच है, ठीक है, पोस्ट होने के बाद वो इस बात पे डिपेंड होती है कि उसके ऊपर आप किस टाइप के इंगेजमेंट्स आने शुरू हुए। तो अभी आपको थोड़ी सी हिंट लग गई होगी कि जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं, जैसे लाइक का होना, कमेंट का होना, शेयर का होना, ये सारी चीज़ें कुछ ना कुछ इंडिकेशन ज़रूर प्रोवाइड करती हैं सिस्टम को पोस्ट के बारे में। इसीलिए आप देखते होंगे यूट्यूब के ऊपर बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हमारे चैनल को लाइक करें, हमारे चैनल पे कमेंट करें। तो वो कमेंट क्यों चाहते हैं? क्योंकि कमेंट शो करता है कि इस वीडियो के प्रति लोगों में इंटरेस्ट है, इस वीडियो को लोग पसंद कर रहे हैं, ये वीडियो जेन्युइन है, लोग इस पर इंटरेक्ट कर रहे हैं, ये वीडियो सही है, ठीक है। तो जब जो फेसबुक है, अगर फेसबुक को इंडिकेशन जाएगा, अगर गूगल है, यूट्यूब है, तो यूट्यूब को इंडिकेशन जाएगा कि ये वीडियो सही है, तो वो क्या करेगा, ज़्यादा ज़्यादा लोगों तक आपके वीडियोस को पहुंचाने की कोशिश करेगा। तो दोस्तों ये सोशल मीडिया के एल्गोरिथम की बेसिक्स हैं और सोशल मीडिया का एल्गोरिथम इसी तरीके से काम करता है। ये तो बात हो गई सोशल मीडिया के एल्गोरिथम की। एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो मैंने आपको बताया था, बायर्स पर्सोना। दोस्तों बायर्स पर्सोना क्या होता है? देखो, जब कभी भी हम किसी के लिए एडवर्टाइजिंग करना स्टार्ट करते हैं सोशल मीडिया के ऊपर या सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन करना शुरू करते हैं, तो हमें पता होना चाहिए हमारी हर एक पोस्ट, हमारा ये सोशल मीडिया का पेज, हमारा ये बिजनेस किस टाइप के लोगों को सर्व कर रहा है। तो जो हमारे प्रॉस्पेक्ट होते हैं, प्रॉस्पेक्ट मतलब वो लोग जिनको हम टारगेट कर रहे हैं, जो भविष्य में हमारे क्लाइंट या कस्टमर बन सकते हैं, उनको दोस्तों हम लोग क्या बोलते हैं, उनको हम बोलते हैं प्रॉस्पेक्ट। तो जो हमारे प्रॉस्पेक्ट होते हैं उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, यही बायर्स पर्सोना होता है। जैसे हमने माना कि अगर हम मानते हैं इंजीनियरिंग कॉलेज को, कि इंजीनियरिंग कॉलेज का कोई Facebook page है तो वो किसको टारगेट करेगा दोस्तों, वो एमबीए वालों को नहीं टारगेट करेगा। बात समझ में आ रही है? क्या उसमें उसकी टारगेटिंग में या उसके प्रॉस्पेक्ट में मैरिड लोग आएंगे? चांसेस बहुत कम है, ठीक है। वैसे चांसेस बिल्कुल जीरो के बराबर हैं कि मैरिड लोग आएंगे। क्या उसके जो टारगेट ऑडियंस है उसमें वो लोग, वो स्टूडेंट्स आएंगे जो थर्ड क्लास में है, सेकेंड क्लास में है, वो लोग आएंगे क्या? नहीं आएंगे। तो ये क्या चीज़ है कि हमें बिजनेस के हिसाब से हमारा जो बिजनेस है, हमारा जो Facebook page है, किस टाइप की हम ऑडियंस को अट्रैक्ट करना चाह रहे हैं, उसके हिसाब से हमारे पास बायर्स पर्सोना होनी चाहिए। तो बायर्स पर्सोना क्या है कि किस टाइप की हम ऑडियंस को टारगेट कर रहे हैं, किस टाइप की जो है हम ऑडियंस को अपनी पोस्ट दिखाना चाहेंगे, कौन सी टाइप की ऑडियंस जो है वो हमारे लिए फ्यूचर में वैल्यूएबल हो जाएगी, वो ऑडियंस किस टाइप की है। तो मैंने माना कि बायर्स पर्सोना का मैं एग्जाम्पल लेके चलता हूँ कि वो ऑडियंस जो है, अगर हम उसकी एडुकेशन की बात करें, एजुकेशन की, तो मान के चलते हैं वो ऑडियंस ग्रेजुएट होनी चाहिए एटलीस्ट, यहाँ लिख देता हूँ मैं, ग्रेजुएट होनी चाहिए। तो ये सारी चीजें क्या बन रही है दोस्तों, ये बायर्स पर्सोना बन रहा है। बायर्स पर्सोना कुछ नहीं है, बायर्स पर्सोना एक टाइप की लिस्ट है, एक टाइप की इंफॉर्मेशन है जो आप एक जगह रखते हैं ताकि आपको पता सकते हैं कि मेरा जो आइडियल प्रोस्पेक्ट है वो इस टाइप का होता है, इस टाइप के लोगों को हमें जो है अपनी पोस्ट या अपना ऐड दिखाना है। अगर आपको ये बात पता चल जाएगी कि हमारा जो आइडियल प्रोस्पेक्ट है, आइडियल कस्टमर या आइडियल जो प्रोस्पेक्ट है वो इस टाइप का है, तो आपको कंटेंट बनाने में या सोशल मीडिया को समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और आपके लिए ये भी क्लैरिटी बड़ी आसान हो जाएगी कि जिस भी टाइप की मैंने बायर्स पर्सोना डिजाइन करी है, जो भी हमारी बायर्स पर्सोना है, उसके हिसाब से कौन सा प्लेटफॉर्म, कौन सा सोशल प्लेटफॉर्म हमारे लिए बेस्ट रहेगा, किसके ऊपर हम जाएं। तो ये भी बहुत ज़रूरी है, ये स्ट्रैटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू है। तो जैसे मैंने एजुकेशन लिख लिया, उसके बाद मैं यहाँ एज लिख लेता हूँ, एज होगी, ये एग्जाम्पल है केवल, ये 18 टू मान लेते हैं 25, ये हमारी एज है। उनकी लोकेशंस क्या होंगी, उनकी जो लोकेशन है वो थ्रू आउट इंडिया है, राइट, लोकेशन। इसके अलावा हम बहुत सारे जो साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स हैं उनको भी लिखते हैं, उनके पेन पॉइंट्स हैं क्या हैं, वो किस प्रॉब्लम में है, ठीक है, वो पेन पॉइंट्स उनके क्या हैं, ठीक है। तो पेन पॉइंट्स क्या है गाइस, अगर मैं इंजीनियरिंग कॉलेज की बात कर रहा हूँ, जैसे मैं एजुकेशन इसको लिख देता हूँ ट्वेल्थ पास, ट्वेल्थ पास, और इस फिल्टर को मैं और कम करता हूँ, इसको लिखता हूँ सोलह साल से तेईस साल तक, ठीक है, सोलह साल से तेईस साल के बीच में, आ, या इसको और छोटा कर देता हूँ मैं, फिफ्टींथ भी हो सकता है, और इसको लिख देते हैं ट्वेंटी वन। फिफ्टीन से ट्वेंटी वन एज के ग्रुप के लोग जो ट्वेल्थ पास हैं, इंडिया में रहने वाले हैं, उनके पेन पॉइंट्स क्या हो सकते हैं, वो जॉब करना चाहते हैं, वो गवर्नमेंट जॉब करना चाहते हैं, राइट, वो गवर्नमेंट जॉब करना चाहते हैं। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये हमारे पेन पॉइंट्स होते हैं, ये हमारे टारगेट ऑडियंस के पेन पॉइंट्स होते हैं जिनको हमें ध्यान रखना है, और यही होती है हमारी बायर्स पर्सोना। तो बेसिकली बायर्स पर्सोना कुछ नहीं है, आपको अपने हिसाब से सोचना है, अपने दिमाग से सोचना है कि जो भी हमारे बिजनेस के रिलेवेंट ऑडियंस है उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, उनके बारे में हमें पता होना चाहिए, क्योंकि उसी के अराउंड हम सारा अपना कंटेंट जो है वो क्रिएट करेंगे। यहाँ पर मेरे पास एक इमेज भी है जो कि आप देख सकते हो, जैसे यहाँ पर आप देखो तो ये एक बायर्स पर्सोना ही है कि डेमोग्राफिक्स उसका क्या है, उसकी इनकम कितनी है, किस लोकेशन में वो लोग रहते हैं, उनके आइडेंटिफायर्स क्या हैं, उनके पेन पॉइंट्स क्या हैं, उनकी वैल्यूज़ क्या हैं, उनकी प्रायोरिटीज़ क्या है, किन चीज़ों पे वो ज़्यादा फोकस करते हैं, उनकी प्रायोरिटीज़ क्या है, उनको आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, उनके साइकोग्राफिक जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो क्या हैं, ये सारी चीज़ें बायर्स पर्सोना में ही आती हैं। आप जो अपने आइडियल कस्टमर के बारे में जो सोच सकते हैं उसको आपको फॉर्मुलेट करना है, उसको आपको फॉर्म करना है, और उसी के बेसिस पर आप फर्दर जो अपनी strategies हैं सोशल मीडिया से रिलेटेड उनको आप डिवाइस करते हैं। तो बायर्स पर्सोना हमारे दिमाग में होनी चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि सोशल मीडिया पे हमें किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए कि हमारे जो social media profile है, social media page है, उसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा इंगेजमेंट आ सके। Guys at the end of the day तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ social media optimization की वो यही है कि हमारे जो पोस्ट हैं, हमारी वीडियोस हैं, जिस भी फॉर्म में हम पोस्ट कर रहे हैं, उसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा इंगेजमेंट आ सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है उस पोस्ट से, उस कंटेंट से इंगेज हो सके, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, दूसरे लोगों तक उसको स्प्रेड करें, तभी हमारे जो पेज है उसके बारे में ज़्यादातर लोगों को पता चलेगा। यही हमारा मेन जो पर्पस होता है social media optimization का, वो ये होता है। तो आखिर at the end of the day जब हम सारी चीज़ों को सीख चुके हैं, टूल सीख चुके हैं, बहुत सारी चीज़ें सीख चुके हैं, अभी भी हमें जो है इस पॉइंट पे और ज़्यादा क्लियरिटी होने की ज़रूरत है कि आखिर हम सोशल मीडिया के ऊपर किस तरीके से ज़्यादा ज़्यादा इंगेजमेंट ला सकते हैं, कौन से ऐसे चेक पॉइंट्स हैं, कौन से ऐसे बुलेट पॉइंट्स हैं जिनका हमेशा हमें ध्यान रखना होगा। तो इन्हीं को हम लोग शुरू करते हैं और बात करते हैं हम लोग। यहाँ पर आप देख रहे हो, सबसे पहले हमें क्या करना है दोस्तों, अपनी सोशल मीडिया प्रोफाइल को ऑप्टिमाइज करना है। इस पॉइंट को मैंने कई बार आपको इस सीरीज में बताया है और जो सबसे पहली चीज है वो है कि एक easy to remember user name लिखना है। अब आप क्या करते हो, आप अपना Facebook page बना रहे हो और Facebook page बनाने पर आपने क्या किया, Facebook page का जो नाम है वो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा रख दिया। अब आपने अगर बहुत कॉम्प्लिकेटेड Facebook page का नाम रख दिया तो क्या होगा दोस्तों, अगर बहुत कॉम्प्लिकेटेड आपने Facebook page का नाम रख दिया, इन दैट केस बहुत से लोग उसको समझ ही नहीं पाएंगे, बहुत से यूजर्स उसको रिकॉल ही नहीं कर पाएंगे, राइट। तो ये भी एक प्रॉब्लम की बात है। अ रिकॉग्नाइजेबल फोटो या ब्रांड लोगो भी ऐसा होना चाहिए जिसको लोग याद रख सके, कीवर्ड रिच डिस्क्रिप्शंस होने चाहिए, ठीक है, और एक लिंक ऐसा जरूर होना चाहिए जो आपकी वेबसाइट पे जाए। शुरुआत को याद होगा आपको, जब हम लोगों ने शुरुआत में बात करी थी Digital Marketing, मैंने बताया था कि Digital Marketing में जो सबसे पहली आइडेंटिटी आपकी होती है वो होती है वेबसाइट। यानी डिजिटल प्रेजेंस में आपके पास कोई ना कोई वेबसाइट होनी चाहिए ताकि आप सारे का सारा ट्रैफिक जो है सब लोगों को जो है वो एक वेबसाइट के ऊपर डायरेक्ट कर सको। सारे ही सोशल मीडिया अकाउंट्स के थ्रू आप ये भी कोशिश करते हो कि आपकी वेबसाइट के ऊपर ज्यादा से ज्यादा ट्रैफिक आ सके। तो भाई ट्रैफिक आएगा तो लिंक तो होना चाहिए, मतलब आपकी जो वेबसाइट है वह मेंशन तो होनी चाहिए सोशल मीडिया प्रोफाइल के ऊपर। अगर वो वेबसाइट सोशल मीडिया प्रोफाइल के ऊपर मेंशन ही नहीं है, वहां लिंक ही नहीं प्रेजेंट है, तो ट्रैफिक आएगा तो आएगा कैसे? बात क्लियर हुई? तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जिनका हमें ध्यान रखना है। उसके बाद हमेशा हमें एवरग्रीन कंटेंट पोस्ट करना है, या ज्यादा ज्यादा जो चांसेस है हमारे, जैसे 70% ऑफ द कंटेंट जो है हमारा वो एवरग्रीन होना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए जैसे आप इलेक्शन से रिलेटेड जो है वो कंटेंट पोस्ट कर रहे हो, तो अगर इलेक्शन की बात कर रहे हैं हम, यूनियन इलेक्शन की बात कर रहे हैं, तो वही वो तो 5 साल के बाद आने वाला है, 5 इयर्स के बाद आने वाला है, उसके बीच में आप क्या पोस्ट करोगे, ठीक है। या कोई भी अगर आप ट्रेंडिंग टॉपिक के ऊपर कंटेंट पोस्ट कर रहे हो तो उसके लिए आपके पास Twitter है, लेकिन अगर हम Facebook की बात करें, Instagram की बात करें, तो कोशिश करनी है हमें एवरग्रीन कंटेंट, मतलब अगर आज मैं कंटेंट डाल रहा हूं तो इसको साल भर बाद भी लोग समझ सकें, 2 साल बाद भी समझ सकें, तो ज्यादा ज्यादा कोशिश ये करनी है कि हमें एवरग्रीन कंटेंट को के ऊपर फोकस करना है। जेंडर, ये बायस पर्सोना से रिलेटेड है, gender, relationship status, education level, age, age, location, language, interest and post and date, इन सारी चीजों के बारे में भी हमें पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो हमें हेल्प करते हैं आ, हमारी ऑर्गेनिक रीच को इंक्रीज करने में। और उसके बाद post the right type of content. जैसे आज के टाइम में देखो क्या चल रहा है दोस्तों, वीडियोस आप देख रहे हो तो वीडियोस ज्यादा यूज हो रहे हैं, तो वीडियो की ज्यादा ऑर्गेनिक रीच है, स्टेटस की उसके बाद, लिंक की उसके बाद, और फोटो की सबसे लीस्ट, ठीक है। इन दोनों में आप थोड़ा शफल भी कर सकते हैं, यहाँ फोटो ला सकते हैं, यहाँ लिंक ला सकते हैं, बट ये नहीं कर सकते आपकी वीडियो को सबसे लो प्रायोरिटी पे आप रखें। ये एक बहुत बड़ी गलती होगी। आज के टाइम में जो वीडियो कंटेंट है वो सबसे हाई प्रायोरिटी पे है, ना कि सबसे लो प्रायोरिटी पे। तो दोस्तों इसका आपको ध्यान रखना है। आगे हम लोग बात करते हैं।
कि और क्या क्या करना चाहिए। इंगेज विद योर फॉलोअर्स। ऐसा नहीं दोस्त अगर कि आपको एक हज़ार लोग फॉलो कर रहे हैं तो गाइज ऐसा नहीं करना है आपको एक हज़ार लोग फॉलो कर रहे हैं, अब आप कोई कमेंट कर रहा है तो आप उसका रिप्लाई नहीं कर रहे हो, कोई आपको डीएम कर रहा है, पर्सनल मैसेज कर रहा है तो आप उसको रिप्लाई नहीं कर रहे हो। इन सारी चीजों का आपको ध्यान देना है, इंगेज होना है उनके साथ, राइट। अगर वो आपको कहीं टैग कर रहे हैं तो आपको उस चीज को अप्रिशिएट करनी है और आपको वहां पर इंगेज होना है। तो आपको उनसे जितना ज्यादा आप अपने फॉलोअर्स से इंगेज हो गए, पर्सनली इंगेज हो गए, उतना ज्यादा जो है वो आपके प्रोफाइल के ऊपर और ज्यादा जो है इंगेजमेंट बढ़ाएंगे। तो यही रीजन है, आप थोड़ा सा इंगेज हो गए वो और ज्यादा आपकी प्रोफाइल के साथ इंगेज करेंगे। Post the right balance of promotional and useful content. ऐसा नहीं है जैसे मैं Digital Marketing की बात करता हूं तो हमेशा मैं अपने कोर्सेज को प्रमोट करता रहूं, क्या ये एक अच्छी चीज है? नहीं, पहले मैं Digital Marketing की कुछ टिप्स, ट्रिक्स, इन सारी चीजों की मैं बात करूंगा और साथ ही साथ मैं अपने कोर्सेज को भी बीच में प्रमोट करूंगा। तो उसका जो रेशियो है दोस्तों वो हमारा 80 टू 20 हो सकता है, 80 टू 20। कहने का मतलब यह है कि 10 में से 8 पोस्ट हमारी यूजफुल पोस्ट होंगी तो 2 पोस्ट हमारी जो होंगी वो आ, जो हमारे कोर्सेज हैं इस एग्जाम्पल के तौर पे, या हमारा जो प्रोडक्ट है, सर्विस है, प्रमोशनल पोस्ट हम कह सकते हैं, मार्केटिंग से रिलेटेड हम पोस्ट कह सकते हैं। बट सारी पोस्ट हम मार्केटिंग से रिलेटेड करें तो हमारे जो फॉलोअर्स हैं वो भी अनॉय हो जाएंगे, हमें छोड़ के चले जाएंगे, यानी कि हमारे जो पेज को फॉलो करने वाले हैं, लाइक करने वाले, वो ज्यादा इंगेज नहीं होंगे। हर कोई हमेशा सोशल मीडिया के ऊपर आपके मार्केटिंग एफर्ट्स को देखने थोड़ी ना आता है, वो नॉलेज के लिए आता है, वो इंगेज होने के लिए लोगों से, क्योंकि ये सोशल मीडिया है, ठीक है, सोशल मीडिया। तो सोशल टर्म जो इसमें लगा हुआ, इसका मतलब जो ह्यूमंस हैं वो ह्यूमन से इंटरेक्ट होने आते हैं। हमेशा मार्केटिंग जो उनसे बात करोगे तो काम नहीं चलने वाला है। Do the cross promotion of your website, इसका क्या मतलब है? या हम इसको वेबसाइट भी यहाँ कह सकते हैं और यहाँ पर हम सोशल मीडिया अकाउंट्स भी कह सकते हैं। यानी कि आप Instagram की स्टोरी में आप अपने लिंक्डइन के बारे में बात कर सकते हो कि भाई यहाँ पर मेरा लिंक्डइन अकाउंट है, आप इसको फॉलो कर सकते हैं। आप अपने लिंक्डइन अकाउंट पे आप अपने Facebook page की बात कर सकते हो, तो क्रॉस प्रमोशन आप कर सकते हो, ठीक है, प्लेटफॉर्म्स का क्रॉस प्रमोशन कर सकते हो, अपनी वेबसाइट को जो है सभी प्लेटफॉर्म्स के थ्रू प्रमोट कर सकते हो। तो ये ऐसी चीजें हैं जिनको अगर आप ध्यान देंगे, जिनका अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपकी सोशल मीडिया प्रोफाइल के ऊपर और आपकी वेबसाइट के ऊपर दोनों ही जगहों पर आपको अच्छा एंगेजमेंट मिलेगा। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.